Hello everyone, this is Shailendra Tanwar. आप सभी लोगों का पार्ट वन टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। होपफुली वो टेस्ट आपका बहुत अच्छा गया होगा, क्योंकि जो साल भर आपने जो मेहनत की है उसी को आजमाने का टाइम आ गया है। बहुत जरूरी हो जाता है कि आपने जो भी एग्जाम दिया है उसको आप एनालिसिस करें, क्योंकि एनालिसिस से ही पता चलेगा कि आपने जो गलतियां इस एग्जाम के अंदर की है वो वापस से बार-बार रिपीट ना हो। क्योंकि इतने एग्जाम कराने का सिर्फ एक ही मकसद है कि जो आपकी गलतियां हैं वो आपको पता चले और आप उन पर वर्क करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि अभी भी हमारे पास में एक दो महीने का सफिशिएंट टाइम है जहां पर हम अपनी गलतियों पर काम कर सकते हैं और उनको रेक्टिफाई कर सकते हैं। तो होपफुली आप लोगों ने भी पेपर को घर जाने के बाद में देखा होगा और उसमें अपनी गलतियां पहचानी होगी, और ऐसा हो सकता है कुछ क्वेश्चन में ऐसा पाया भी हो कि यार इसमें कंसेप्ट की कमी है या फिर इसमें मैंने सिली मिस्टेक की है। तो चलिए उन्हीं चीजों पर हम बात करते हैं और हमारे पार्ट वन टेस्ट फिजिक्स का हम सॉल्यूशन की बात करना स्टार्ट करते हैं। अ, पेपर का लेवल अगर मैं बात करूं, जहां तक मुझे पता है पेपर जो है वो एकदम मॉडरेट लेवल का था, उसको मॉडरेट से थोड़ा सा हाई माना जा सकता है, लेकिन वो टफ एग्जाम नहीं था। और नीट का एग्जाम भी इसी लेवल पर आता है जहां पर वो कम टाइम के अंदर आपको आपकी स्पीड और एक्यूरेसी को परखता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन जो था आपका ग्रेविटेशन पर बेस्ट क्वेश्चन आया था, और ग्रेविटेशन में क्वेश्चन में बोला गया है हमारे पास में हमसे पूछा जा रहा है ratio of radius of earth to the moon is ten. अरे अर्थ और मून की रेडियस का रेशियो दिया हुआ है टेन, उनके एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है अर्थ और मून का उसका रेशियो भी दिया हुआ है सिक्स, और पूछा जा रहा है कि ratio of escape velocity from the earth surface to moon surface. बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, शायद आपको पता होना चाहिए। ऐसे क्वेश्चन में जब भी आपको ऐसे एस्केप वेलोसिटी के बारे में पूछा जाए तो आपके दिमाग में आना चाहिए पहले तो ये तो बता दें कि एस्केप वेलोसिटी लिखते कैसे हैं। तो एस्केप वेलोसिटी लिखने का तरीका तो हमें क्या पता है, अंडर रूट में टू जी एम अपॉन में आर, लेकिन ये कहां से है, सरफेस से है, क्योंकि अगर हमने यहां पर आर लिखा है तो यानी कि एस्केप वेलोसिटी की वैल्यू जो है वो हम सरफेस से बात कर रहे हैं। अब रेशियो पूछा जा रहा है, लेकिन क्वेश्चन में देखो क्या क्या दिया हुआ है, रेडियस दिया हुआ है, अच्छी बात है। क्वेश्चन में अगली चीज दी हुई है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, जबकि यहां तो जी कांस्टेंट सबके लिए सेम है और यहां पर मून और अर्थ का मास है, मास के बारे में नहीं दिया जा रहा है, तो हमें कुछ काम अलग से करना पड़ेगा। हमें पता है कि यार एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो होता है उसकी वैल्यू तो जी एम अपॉन में आर स्क्वायर होता है, ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एक सरफेस होता है। तो हम भैया हम क्या करेंगे, जी एम की वैल्यू आ जाएगी यहां से जी आर स्क्वायर, यहां पुट कर दो, तो एस्केप वेलोसिटी की जो वैल्यू आएगी वो वाली वैल्यू आ जाएगी two G R square upon में ये आर, आर से आर गया। तो यहां से देखिए एस्केप वेलोसिटी किस किस पर डिपेंडेंसी हमें मिल चुकी है, जी पर मिली है और आर पर मिली है। मेरे ख्याल से जी और आर ही दिया हुआ है मून और अर्थ के लिए, और वहीं से आंसर निकालना है।
तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले एस्केप वेलोसिटी अर्थ के लिए तो यहां पर अर्थ लिख दिया, और दूसरा एस्केप वेलोसिटी मून के लिए तो यहां पर मून लिख दिया। तो यहां पर रेशो में भी टू तो कांस्टेंट है, हट जाएगा साहब। अर्थ के लिए जी और मून के लिए जी का रेशो, अर्थ के लिए आर और मून के लिए आर का रेशो, इससे हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा। अच्छा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है मून और अर्थ की सरफेस पर उनका रेशो सिक्स दिया हुआ है, तो ये वैल्यू हमने यहां पर ये सिक्स ले लिया, दी के चलो भाई ठीक है, ये सिक्स ले लिया। रेडियस का रेशो टेन दिया हुआ है, तो अर्थ और मून का रे देख लेना यार ये रेशो किसका दिया हुआ है, यहां पर सिली मिस्टेक होने के चांसेस हो जाते हैं। ये रेशो जो है वो हर बार हमने हर एक चीज का रेशो अर्थ टू मून पूछा है और दिया भी वही है, तो हम उसमें कुछ ज्यादा सोच नहीं रहे। तो ये आ जाएगा हमारे पास में अंडर रूट में sixty by one, root sixty four होता तो एट आता, तो ये वाली जो वैल्यू आने वाली है नियरली एट आने वाला है। तो यहां से हमें पता चला हमारा आंसर थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन। एस्केप वेलोसिटी के बारे में उसने जानना चाहा कि आपको पता है या नहीं है एस्केप वेलोसिटी के बारे में। साथ में उसने ये भी जानना चाहा कि अगर मास, अगर आपको पता है कि मास के फॉर्म में आता है और मास नहीं दिया है, कुछ और वैल्यूज दी हैं, तो क्या आपको वहां पर कन्वर्ट करना भी आता है या नहीं आता है। फिजिक्स के किसी भी चैप्टर में इस तरह की प्रॉब्लम्स बन सकती है जहां पर फॉर्मूला हमें कुछ और याद है और वैल्यूज कुछ और देकर हमें उस फॉर्मूले को इंटरनली डिराइव करवाया जा रहा है। यही तो लॉजिकल क्वेश्चंस बन जाते हैं, थोड़ा सा आपको थोड़ा सा उसमें अपने आप को इनोवेटिव बनाना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारे पास है बोला जा रहा है अर्थ को एक होमोजीनियस स्फीयर जो है वो कंसीडर करो, अच्छी बात है। एक साइंटिस्ट जो है D goes, scientist A goes deep down in a mine and scientist B goes high up in a balloon. तो वैल्यू ऑफ जी, शायद आपको पता हो कि अगर हम अगर हम अर्थ बनाएं तो ये मान लो अर्थ है, तो इसके सेंटर पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की अगर मैं बात करूं तो सेंटर पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो होता है ना उसकी वैल्यू जीरो होती है, तो यहां से स्टार्ट होगा। सरफेस तक जाएंगे तो सरफेस तक एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है, जो कि अर्थ की ग्रेविटेशन फील्ड इंटेंसिटी है, वो लीनियरली इंक्रीज होती है। फिर उसके बाद में इनवर्सली प्रोपोर्शनल में डिक्रीज होती है। इनवर्सली प्रोपोर्शनल मतलब स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल में डिक्रीज होती है। तो अगर हम सरफेस पर हैं, सरफेस से अगर हम माइन में अंदर जाएंगे तो जी की वैल्यू देखो यार, जी की वैल्यू यहां से यहां पर जी की वैल्यू कम हो रही है, और अगर हम हाइट से ऊपर की तरफ जाएंगे तो भी देखो जी की वैल्यू कम हो रही है। तो दोनों ही साइड पे अगर मैं अर्थ की सरफेस से माइंस में जाऊं या फिर अर्थ की सरफेस से किसी हाइट पर बलून में जाऊं, तो दोनों ही साइड पर हमारे जी की वैल्यू यानी कि ग्रेविटेशन फील्ड इंटेंसिटी कम होने वाली है।
लेकिन क्या ये सेम रेट से कम हो रही है? नहीं, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर सेम रेट, डिफरेंट रेट, ये सारी चीजें भी दी हुई है। तो एक और चीज वो सोचने के लिए मजबूर कर रहा है कि आपको ये भी पता होना चाहिए कि डेप्थ पे जाने पर और हाइट पे जाने पर क्या सेम वेराइटी में सेम जो चेंज होते हैं वो सेम लेवल पर होते हैं या नहीं। यहां पर देखें यार, यहां पर स्ट्रेट लाइन में डिक्रीज हो रहा है, यहां पर ये हाइपरबोला में डिक्रीज हो रहा है, तो सेम रेट पे तो नहीं हो रहा साहब, तो डिफरेंट रेट पे डिक्रीज हो रहा है, लेकिन दोनों ही केस में डिक्रीज हो रहा है। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन, नॉलेज बढ़ाने वाला क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दौड़ते हैं। फिर से हमारे पास में एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट आई है और सर्कुलर मोशन कर रहा है। साफ साफ क्वेश्चन बहुत अच्छे से रीड करना आना चाहिए। क्वेश्चन रीड नहीं किया तो आप कुछ ना कुछ सिली मिस्टेक करेंगे। घर पर सॉल्व करोगे तो आराम से हो जाएगा, लेकिन एग्जाम के जो एक कंस्ट्रेंट टाइम का जो एक सिचुएशन होती है वहां पर आप अगर ढंग से रीड नहीं करते हैं तो हो सकता है बहुत बेसिक क्वेश्चन में भी आप बहुत सिली मिस्टेक कर दें, फिर उसमें ज्यादा परेशानी होती है यार ये तो आता था, ये तो बन जाना चाहिए था। तो क्वेश्चन रीडिंग आपकी बहुत परफेक्ट होनी चाहिए। एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट दी हुई है जो सर्कुलर ऑर्बिट में अर्थ के चारों तरफ घूम रही है और उसकी टोटल काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम ई नॉट है। पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी? बेसिक सा क्वेश्चन एटॉमिक स्ट्रक्चर में भी आ जाता है। इलेक्ट्रॉन भी तो न्यूक्लियस के चारों तरफ ऐसे ही घूमता है। सैटेलाइट मोशन में अर्थ के चारों तरफ कोई सैटेलाइट घूम रही है, वो भी वो सेम चीज है, सबके अंदर सेम चीज है। तो अगर हमने यहां पर यह अर्थ बनाया है और अगर हम इसके चारों तरफ कोई सैटेलाइट को घुमाएं तो हमें पता है यार ये बाउंड स्टेट में होगा और बाउंड स्टेट में जो इसकी एनर्जी होती है टोटल एनर्जी वो नेगेटिव होनी चाहिए। तो इसने जो वैल्यू दी हुई है ना हमें यहां पर, ये जो वैल्यू दी हुई है ई नॉट, एक्चुअल में ये it should be E naught की वैल्यू में नेगेटिव इंक्लूडेड है। मतलब ई नॉट की वैल्यू मान लो टेन है तो वो एक्चुअल में टेन नहीं माइनस टेन है, क्योंकि यार अगर कोई ऑब्जेक्ट इलेक्ट्रॉन घूम रहा है न्यूक्लियस के चारों तरफ तो उसकी टोटल एनर्जी नेगेटिव होनी चाहिए। कोई सैटेलाइट घूम रहा है किसी प्लेनेट के चारों तरफ तो उसकी टोटल एनर्जी नेगेटिव होनी चाहिए। तो मतलब E naught includes negative with it. और पोटेंशियल एनर्जी पूछा जा रहा है, शायद हमें एक चीज तो बिल्कुल क्लियर होगी कि अगर मुझे काइनेटिक एनर्जी जो कि हमेशा या तो जीरो होगी या फिर पॉजिटिव होगी, वो टोटल एनर्जी जो होता है उसके नेगेटिव के इक्वल होता है। ये नेगेटिव इंटू नेगेटिव बन जाएगा पॉजिटिव। अच्छा, पोटेंशियल एनर्जी के बारे में बात करूं तो पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी जो कि पॉजिटिव है और पोटेंशियल होता है नेगेटिव, उसका ट्वाइस होना चाहिए और साथ में नेगेटिव होना चाहिए। या फिर पोटेंशियल एनर्जी जो है वो टोटल एनर्जी जो कि नेगेटिव होती है उसका डबल होता है। सब एक ही चीज है। हमारे पास में मेरे ख्याल से टोटल एनर्जी दी हुई है और पोटेंशियल पूछा जा रहा है। टोटल एनर्जी जो है वो ई नॉट दिया हुआ है, माना है इसमें ई नॉट में साइन नहीं, क्योंकि हम जानते हैं टोटल एनर्जी नेगेटिव होती है तो पोटेंशियल भी बाय डिफॉल्ट नेगेटिव से नेगेटिव ही आएगा, क्योंकि ई नॉट के अंदर वैल्यू नेगेटिव है। तो हमारा आंसर चला जाएगा पोटेंशियल एनर्जी के लिए टू ई नॉट. यहाँ नेगेटिव लगाने की कोशिश ना करें क्योंकि ऑब्वियसली टोटल एनर्जी ही ई नॉट दिया है तो इटसेल्फ ये नेगेटिव ही है। बेसिक सा क्वेश्चन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ दौड़ते हैं। आ, हो सकता है आपको इस बीच में कहीं, हो सकता है कई बार क्वेश्चन में कुछ परेशानी भी आए किसी क्वेश्चन में, तो उसमें परेशान ना हो। हो सकता है सोचिए कि यार हो सकता है कि हमारे दिमाग में ये ये थिंकिंग आ गई हो कि यार अभी हमारे साथ में बहुत बड़ा पेपर बचा हो इसलिए दिमाग उस टाइम पे काम नहीं कर रहा। तो अगर किसी क्वेश्चन में आप उलझते हैं उसको छोड़िए, उस पर अननेसेसरी टाइम वेस्ट ना कीजिए, अगले क्वेश्चन पे जाइए, एक राउंड पेपर का कंप्लीट कीजिए, फिर वापस से उस क्वेश्चन पर आएंगे। हो सकता है आपका वो क्वेश्चन आपसे बन जाए। चलिए अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। दो प्लेनेट्स दिए हुए हैं जिनकी रेडियस जो है, रेडियाई, उनका रेशियो टू बाई थ्री दिया हुआ है, सेम मटेरियल से बना हुआ है, नहीं सेम मटेरियल नहीं है, सॉरी, उनमें बोला है कि made of a material of density in ratio of three by two. Material अलग है, डेंसिटी अलग हो गई। प्लेनेट्स का रेडियाई का रेशियो दिया हुआ है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पूछा जा रहा है। चलिए भाई देखते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कैसे आएगा। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कैसे निकाल सकते हैं हम, उसके बारे में बात करते हैं। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के लिए अगर हम बात करें, हमें पता है acceleration due to gravity that is gravitation field intensity, ये जीएम अपॉन में आर स्क्वायर. रेडियाई का रेशियो दिया हुआ है, लेकिन यहां तो मास है, मास दिया ही नहीं, ऐसा फर्स्ट क्वेश्चन भी आया था। यहां तो डेंसिटी दिया है, तो क्यों ना मैं इस मास को वॉल्यूम इनटू डेंसिटी से कन्वर्ट करूं, शायद क्या पता काम बन जाए। तो यार हमारे पास में जी की वैल्यू, ये जी ऐसा लिखा, अरे स्फेरिकल माना जाता है अर्थ को, तो ये आ जाएगा प्लैनेट्स को, तो ये four by three pi r cube into density upon में ये आर स्क्वायर. तो यहां से आर स्क्वायर से ये कैंसिल हुआ, क्या क्या कांस्टेंट है, क्या क्या वेरिएबल है, साफ पता चल रहा है। जी कांस्टेंट है, four by three pi constant है, आर का अलग अलग वैल्यू दिया है तो ये वेरिएबल हो गया दोनों प्लैनेट्स के लिए, और डेंसिटी भी दोनों के लिए अलग अलग है। तो यहां से हमारे पास जी की जो वैल्यू आई है वो रेडियस और डेंसिटी इन दोनों के प्रोडक्ट के प्रोपोर्शनल है। अब जब काम यहां बन ही चुका है आधा, तो बाकी बचा हुआ काम भी हम कर लेते हैं। प्लेनेट वन और प्लेनेट टू, इन दोनों के एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के लिए दोनों की रेडियस का रेशो, क्योंकि मल्टीप्लाई में, और दोनों की डेंसिटी का रेशो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। रेडियस का जो रेशो है वो हमारे पास में टू बाय थ्री आने वाला है, यह है, और डेंसिटी का जो रेशो है वो थ्री बाय टू है। मेरे ख्याल से बहुत बेसिक सी कैलकुलेशन थी, यहां पर भी उसने आपको बस जो फॉर्मूला आपको याद था उसको बस नया सा चेंज, कुछ इनोवेटिव क्वेश्चन के जरिए कि मास और रेडियस ना देकर मास को डेंसिटी में कन्वर्ट करवाया, वो वाला काम करने की कोशिश की है। हमारा आंसर आएगा ratio one raise to one, it is one.
I think clear है। चलिए और क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए भाई आ गए हैं हम कैपेसिटर में, जहां पर ज्ञान आपको यूज करना पड़ेगा करंट इलेक्ट्रिसिटी का, कैपेसिटर का, साथ में कैपेसिटर और करंट इलेक्ट्रिसिटी के कॉम्बिनेशन का। देखते हैं। आ, मेरे ख्याल से आपको कोई भी क्वेश्चन अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं ना तो उसमें आपको सोचना आना चाहिए सब चीजें। कोई भी सर्किट दे दे, सबसे पहले देखें क्या सब सोर्स है या बैटरी है, DC supply, DC supply, DC supply, AC के बारे में सोचना नहीं है, इंपिडेंस इंपिडेंस जो आपने पढ़े होंगे जिंदगी में कभी वो सब नहीं सोचना है, रिएक्टेंस नहीं सोचना है, ये सब क्या है, बैटरी, डीसी सप्लाई। और डीसी सप्लाई में आपको यहां रेजिस्टेंस मिला, यहां रेजिस्टेंस मिला, यहां रेजिस्टेंस मिला और यहां पर कैपेसिटर मिल गया। मतलब ये आर और सी सर्किट का कॉम्बिनेशन है। और जब भी डीसी सप्लाई में हमें आर और सी सर्किट दिखता है तो हमारे दिमाग में एक चीज आती है कि यार इसको सॉल्व कब करना है, जैसे कनेक्शन किया होगा तब करना है टी इक्वल्स टू जीरो पर, बहुत टाइम हो गया स्टेडी स्टेट आ गया, T equals to infinite time पर सॉल्व करना है, या किसी टाइम टी इंस्टेंट पर बोलना है। और आपको शायद बताया गया होगा आपकी क्लास में कि जब भी डीसी सप्लाई के अंदर आर और सी सीरीज में दिया जाता है और अगर कुछ आपको मेंशन नहीं किया जा रहा है तो आपको उस क्वेश्चन को स्टेडी स्टेट यानी कि टी इक्वल्स टू जीरो पर सॉल्व करके बताना है। और हम जानते हैं टी इक्वल्स टू जीरो पर तो ये जो कैपेसिटर है वो कंप्लीटली चार्ज हो जाता है, और अगर वो कंप्लीटली चार्ज हो जाएगा तो हमें यहां पर ये ओपन सर्किट बन जाएगा। अब ये फर्दर कुछ नहीं लेगा। जैसे ही ये ओपन सर्किट हो जाएगा तो यहां पर भी कार्यक्रम खत्म, ये रेजिस्टेंस किसी काम का नहीं रहा, क्योंकि यार अगर ये ओपन, उसका चार्ज पूरा स्टोर हो चुका है ओपन स्टेडी स्टेट में, तो अब ये फर्दर चार्ज नहीं लेगा। तो हमारे पास में सर्किट में ये दोनों रेजिस्टेंस बचे हैं और एक ये रेजिस्टेंस बचा है। यार ये दोनों रेजिस्टेंस है तो पैरेलल में देखें, पैरेलल में है ये दोनों, तो थ्री और टू, तो इनका क्या आने वाला है R equivalent, R one R two upon में R one plus R two, six by five, ये वन पॉइंट टू ओम इसका आया कार्य चीज। ये वन पॉइंट जो टू है ये तो अब हमारे पास में मिडिल वाली जो लाइन है वो तो सर्किट का पार्ट ही नहीं है, क्योंकि अब वो ओपन सर्किट जैसा बिहेव कर रहा है, हुआ नहीं है, ओपन सर्किट जैसा बिहेव कर रहा है। यहां पर ये है 1.2 और ये है 2.8, तो सीरीज में कहलाएंगे तो हमारे पास में जो यहां पर आर इक्विवेलेंट आएगा वो आर इक्विवेलेंट 1.2 प्लस 2.8, ये आ जाएगा हमारे पास में 4 ओम, इतना सा ये 4 ओम आ गया है। मुझे बैटरी दिया हुआ है 6 वोल्ट का, तो अगर हम चाहें तो करंट निकाल सकते हैं। करंट की जो वैल्यू आएगी वो आएगी six by four V by R equivalent, ये वाली वैल्यू आ गई हमारे पास में 1.5 एम्पियर। इसका मतलब हमारा जो इस बैटरी है इससे 1.5 एम्पियर करंट निकला। देखते हैं पूछा क्या है। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है अगर कैपेसिटर जो दिया हुआ है इसकी कैपेसिटेंस कैपेसिटी 2 माइक्रोफैराड है तो 2 ओम वाले रेजिस्टर में कितना करंट हुआ। कुछ नहीं बोला तो स्टेडी स्टेट में ही सॉल्व करना था, हम वहीं कर रहे हैं, वहीं पर कर रहे हैं।
यहां से हमारे पास में दो एम्पियर करंट आएगा, सॉरी 1.5 एम्पियर करंट आएगा, ये यहां जाएगा। अच्छा पैरेलल में है, मुझसे पूछा जा रहा है यार यहां करंट कितना होगा, मैंने इसको I one बोला, इसको आई टू बोला। बहुत सारे चैप्टर में ऐसे करंट निकालने के लिए तरीके बहुत सारे होते हैं। मेरे ख्याल से मुझे ऐसा लगता है कि एक तरीका सबसे बढ़िया चीज है, क्योंकि दो ओम और तीन ओम एक दूसरे के पैरेलल हैं और तो हमें और करंट निकालना, हम जानते हैं V equals to I R. तो अगर हमारे पास में V equals to I R है तो V equals to I R अगर हम यहां पर यूज करें, पैरेलल है तो दोनों में ये सेम, करंट निकालना है तो करंट रेजिस्टेंस के इनवर्स में होगा। तो अगर मुझे दो वाले में करंट निकालना है, इनवर्स में रेजिस्टेंस है, तो उसमें जुगाड़ क्या लगता है, उसमें मुझे रेजिस्टेंस दूसरे वाले का लेना चाहिए। तो पहले वाले में रेजिस्टेंस दूसरे वाले का लूं, अपॉन में total resistance into total current. ये टोटल करंट सबसे बढ़िया जुगाड़ है क्वेश्चन सॉल्व करने का। सीरीज में होता तो आई सेम रख दे तो V proportional to R, तो आर पर वी पूछा जाता। तो R2 इस पर पूछा जा रहा है इनवर्स में है तो इसका रेजिस्टेंस उठाना पड़ेगा तीन अपॉन में total, three plus two into total जो आया 1.5, तो ये पांच पॉइंट फाइव पॉइंट थ्री ये वाली वैल्यू आ जाएगी हमारे पास में three by five into one point five point three, its value point nine ampere. तो यहां पर हमारे पास में पॉइंट नाइन एम्पियर जाना है, 1.5 में से पॉइंट नाइन यहां जाएगा साहब, तो यहां पर पॉइंट सिक्स ही बचना है। सिंपल है, किसी पर भी काम कर सकते हैं। अच्छा और चीज बताएं क्या क्या कर सकते हैं हम, तुम्हें चाहो तो एक काम और करवाया जा सकता है। हमें पता है यार ये तो स्टेडी स्टेट में इस वाली लाइन पे तो कोई करंट नहीं जाएगा, और जब इस पर कोई करंट नहीं जाएगा तो रेजिस्टेंस पे करंट नहीं तो कोई पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा, तो जितना भी ड्रॉप होगा वो इस पर ही होने वाला है। ये 6 वोल्ट है, 6 वोल्ट के कारण 2.8 पर कुछ ड्रॉप होगा, 2.8 point eight into R into I one point five से यहाँ ड्रॉप आ जाएगा, इसमें से ये ड्रॉप होगा, यहाँ का हमारे पास में चीजें मिल जाएंगी, वो वाला काम भी कर सकते हैं। या फिर ये पूरा रेजिस्टेंस है हमारे पास में 1.2, 1.2 पर 1.5 से ड्रॉप जो होगा वही ड्रॉप यहाँ होगा, यहाँ कोई ड्रॉप नहीं होना तो यहाँ ड्रॉप होना है, वो चीज भी हम निकाल सकते हैं इसके अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Six question number, next question जो है I think पूरा कैपेसिटर पर बेस लग रहा है हमें। एक 400 पिको फैरेड का कैपेसिटर है, पिको फैरेड मतलब 10 to the power minus twelve, उसको चार्ज किया है 100 वोल्ट की बैटरी से, उसको बाद में डिस्कनेक्ट किया है हमने और बाद में हमने उसको जोड़ दिया है एक दूसरे कैपेसिटर से जो भी 400 पिको फैरेड है। तो एनर्जी लॉस क्या होगा? तो देखो क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, हमारे पास में एक कैपेसिटर है जो 400 पिको फैरेड का है, इसको हमने चार्ज किया है किससे, एक बैटरी से 100 वोल्ट की, उसके कारण इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना बन गया होगा भाई, 100 वोल्ट। तो हमने यहां पर इसका अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस 100 वोल्ट बना दिया।
यहां पर हमारे पास में ये 100 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस यहां पर बन गया। अब हमने इसको दूसरे एक कैपेसिटर से जोड़ा है, यहां पर मैं स्विच बना देता हूं जानबूझ के, ये स्विच बना दिया। ये जो दूसरा कैपेसिटर है ये भी 400 पिकोफैरेड का है, चलिए कोई बात नहीं, लेकिन यार चार्ज इसको किया गया है, इसको चार्ज नहीं किया गया है, तो ये अनचार्ज है और यहां पर इसको चार्ज किया गया है। और जब इसको चार्ज किया गया था तो हमें पता है जब भी किसी कैपेसिटर को किसी बैटरी से चार्ज करते हैं तो उसके अंदर एनर्जी स्टोर हो जाती है, और अगर अब उसको किसी दूसरे कैपेसिटर के साथ जोड़ा जाएगा तो अब जो पहला वाला कैपेसिटर था जो कि चार्ज था वो ही एज अ बैटरी काम करने लगेगा और दूसरे को चार्ज करना स्टार्ट करेगा। तो यहां से चार्ज का फ्लो जो है हमारे पास में, जो यहां पर ये चीज दी हुई है, यहां से चार्ज का फ्लो जो है इस पर जाएगा, लेकिन इस दौरान चार्जिंग में कोई भी बैटरी या कैपेसिटर कुछ हीट का लॉस करता है, तो वही पूछ रहा है वो क्या हीट का लॉस किया होगा, निकाल लेते हैं। शायद आपको पता हो हीट लॉस निकालने का एक सिंपल सा तरीका। अगर हमें हीट लॉस निकालना है दो कैपेसिटर में तो उसका एक सीधा सा तरीका है, या तो आप कंसेप्चुअली करें या फिर इस फॉर्मूले से करें। इसकी value half C one C two upon में C one plus C two, जिन दो कैपेसिटर के लिए हम बात कर रहे हैं, इनटू पहले वाले का पोटेंशियल माइनस दूसरे वाले का पोटेंशियल उसका स्क्वायर। इससे हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं अगर इन दोनों कैपेसिटर को सेम पोलैरिटी में जोड़ा गया है तो। कुछ नहीं बोला तो बाय डिफॉल्ट सेम पोलैरिटी में ही जोड़ा गया होगा। चलिए भाई वैल्यू रखना स्टार्ट करते हैं अननेसेसरी टाइम वेस्ट करते हुए। पहला कैपेसिटर 400 पिकोफैरेड है, दूसरा कैपेसिटर भी 400 पिकोफैरेड है, दोनों के pico pico 10 to the power minus twelve minus twelve कितना बन जाएगा 10 to the power minus twenty four upon में C one plus C two, four hundred और 400 कॉम ऐड किया तो कितना बन जाएगा 800, कॉमन लिया 10 to the power minus twelve, ये तो आ गया C one C two C one plus C two. पहले वाले को 100 वोल्ट तक किया था, दूसरा वाला अनचार्ज था तो पोटेंशियल भी जीरो ही होगा, इंटू स्क्वायर। यहां से हमारे पास में ये दो बार गया, ये दो और दो से ये 100 बचेगा। यहां पर हमारे पास में 10 to the power minus twelve बचा इंटू टेन, ये कितना आ जाएगा 10 to the power minus ten बचा। 100 का स्क्वायर अगर हम बात करें, 100 का स्क्वायर अगर हम बात करें तो 100 का स्क्वायर क्या हो जाएगा हमारे पास में, 100 का square 10 to the power four, तो ये वैल्यू आ जाएगी 10 to the power minus six joule. ये लॉस हुआ होगा जब भी हम इस एक कैपेसिटर को दूसरे अनचार्ज के साथ में जोड़ रहे हैं, वन माइक्रो जूल का लॉस हुआ। ठीक है, I think समझ में आया होगा, बेसिक सा क्वेश्चन है। देखिएगा अगर कहीं पर भी आपको मिस हुआ है थोड़ा सा वीडियो को पीछे करके आप देख सकते हैं इस चीज को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। आह, मजेदार क्वेश्चन, बहुत सारा ज्ञान बढ़ाएगा ये वाला क्वेश्चन आपका। एक सर्किट दिया हुआ है जिसमें आपको मैच the column करना है। मैच the column देखो, पहले तो सर्किट समझ लेते हैं। यहां से क्या पता चला, 30 वोल्ट बैटरी है, डीसी सप्लाई है, कैपेसिटर है, कैपेसिटर है, कैपेसिटर है, सिर्फ डीसी सप्लाई में कैपेसिटर का सर्किट दिया हुआ है। हमें क्या पूछा जा रहा है, बैटरी ने कितना चार्ज दिया होगा, चार माइक्रोफैरेड पे कितना चार्ज होगा, दो माइक्रोफैरेड पे कितना होगा, तीन पर होगा, और उसको मैच the column वाला काम करना है। चलिए भाई करते हैं।
सबसे पहले तो यार ये और ये एक दूसरे के पैरेलल में, तो पैरेलल में है तो यहां से हमें क्या पता चलेगा, पैरेलल में तो 6 माइक्रोफैरेड आएगा कैपेसिटेंस, ये 6 और ये 3 सीरीज में है तो सी इक्विवेलेंट 6 और 3 से C one C two upon में C one plus C two, direct भी याद होगा, 6 और 2 का कॉम्बिनेशन 2 माइक्रोफैरेड होता है, मैंने बस कुछ लोगों के लिए कर दिया। इसका मतलब है हमारे पास में नेट कैपेसिटर जो है वो 2 माइक्रोफैरेड का मान सकते हैं और बैटरी जो हमने जोड़ी है वो 30 वोल्ट की जोड़ी है। तो 30 वोल्ट की बैटरी अगर हमने जोड़ी है तो 30 वोल्ट की बैटरी के कारण यहां पर हमारे पास में, कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा, 30 वोल्ट की बैटरी के कारण यहां पर जो चार्ज स्टोर होने वाला है उस चार्ज की value C into V, C कितना है 2, वी कितना है 60, तो ये कितना जाएगा 60 माइक्रोकुलाम। पहले कुछ चार्ज नहीं था तो एक्चुअल में 60 माइक्रोकुलाम यहीं से गया होगा। तो बैटरी ने कितना चार्ज फ्लो करवाया है, बैटरी ने चार्ज फ्लो करवाया है 60, तो बैटरी ने जो चार्ज फ्लो करवाया है 60, तो हमारे पहले का तो C आ गया, पहले का C आ गया, फर्स्ट का C, तो ये और ये तो हम पहले कट कर देंगे। ये दो पॉसिबिलिटी है, आगे का काम करते हैं। सेकंड के लिए, थर्ड के लिए, फोर्थ के लिए चाहो तो अगर आपको ज्ञान नहीं बढ़ाना है, पेपर के अंदर ज्ञान कौन बढ़ाना चाहेगा, ज्ञान तो अब हम अभी बढ़ा रहे हैं। पेपर के अंदर देखें या सेकंड ऑप्शन दोनों के लिए सेम है तो उस पर सॉल्व करने की कोशिश ना करें, थर्ड पर काम कर दें या फोर्थ पर काम करना स्टार्ट कर दें, जो सही होगा उसको ही टिक कर देंगे। चाहते तो फर्स्ट पर भी काम नहीं करते, सीधा थर्ड और फोर्थ पर काम करते क्योंकि वही ऑप्शन अलग है। लेकिन आपको पता होना चाहिए था कि फर्स्ट पर काम क्यों नहीं करना है, कि फर्स्ट पे हमें सेकंड और फोर्थ ऑप्शन सेम है, वो यहीं से पता चला, तो ये तो करना ही पड़ेगा। आ, चलो फिर भी हम सेकंड के लिए भी काम कर लेते हैं। 4 माइक्रोफैरेड पे कितना चार्ज होगा, यार यहां से क्या पता चला, यहां से चार्ज कितना आया 60 माइक्रो, 60 माइक्रोकुलम, 60 माइक्रोकुलम। अब यहां कितना जाएगा और यहां कितना जाएगा, यार मुझे पता है यार ये दोनों पैरेलल में है, तो यहां पर लिख देते हैं 2 एंड 4 जो है वो पैरेलल में है। 2 और 4 अगर पैरेलल में है तो हमें पता है उसको सॉल्व करने के लिए Q equals to C V, parallel में है तो V same, तो Q proportional to C, ये अब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो अगर हमें 4 वाले पर चार्ज चाहिए था तो कैपेसिटेंस भी 4 वाले का ही रखना है, तो 4 अपॉन में टोटल 4 प्लस 2, ये भी थोड़ी देर पहले ही हमने ऐसा काम किया था, इंटू टोटल, टोटल कितना है 60, तो ये वाली वैल्यू आ जाएगी हमारे पास में 40 माइक्रोकुलम। तो सेकंड में आएगा 40 माइक्रोकुलम। यार अगर यहाँ 40 माइक्रोकुलम आया, यहाँ 60 आया था, तो यहाँ कितना जाएगा 20, तो हमारे पास में सेकंड माइक्रोफैरेड के लिए 20 आ जाएगा, मतलब थर्ड का आंसर ए आएगा, फोर का आंसर फोर का आंसर फोर्टी यानी कि डी आएगा सेकंड का। तो सेकंड का डी ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन थर्ड के लिए हमारा आंसर क्या जा रहा है ट्वेंटी, that is a. तो हमारा आंसर यही हो जाएगा। तीन माइक्रोफैरेड पर चार्ज पूछा है, तीन माइक्रोफैरेड पर चार्ज कितना आने वाला है, सी ही आएगा। तीन माइक्रोफैरेड पे तो सिक्सटी आने वाला है, तो तीन माइक्रोफैरेड पर तो सिक्सटी सी आएगा। तो सी जो है वो दो का आंसर है। बहुत बेसिक सी चीज है, बहुत आराम से सॉल्व कर सकते हैं। आपको बस तोड़ फोड़ और डिसइंटीग्रेशन अंदर घुसना है सर्किट के अंदर और चीजें सीखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। चलिए, ये बहुत फेमस क्वेश्चन जो नीट के अंदर, एम्स के अंदर या जेईई मेंस के अंदर न जाने कितनी बार रिपीट हो चुका है। इवन आपके जो भी टेस्ट हुए होंगे साल भर में कहीं पर भी, वहां पर भी आपने इस वैरायटी पे क्वेश्चन बहुत बार देखा होगा। हमसे बोला जा रहा है कोई कैपेसिटर है जिसका एरिया ए है और सेपरेशन डी है। एक कैपेसिटर दिया हुआ है जिसका एरिया ए है और सेपरेशन डी है, उसके अंदर एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम कितना स्टोर हुआ होगा। शायद एनर्जी के बारे में पता हो, एनर्जी जो स्टोर होती है किसी पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में, इसकी वैल्यू होती है half epsilon naught E square area into D. लेकिन अगर यही चीज हम एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम, जिसको हम स्मॉल you से लिख दें, तो ये वाली वॉल्यूम से डिवाइड करेंगे तो एप्सिलॉन not E square आएगा। अब क्वेश्चन में half epsilon naught E square, energy density बोलते हैं इसको, एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम। ये अगर ई के फॉर्म में दिया होता तो काम कर लेता, लेकिन है ही नहीं। अच्छा, इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में शायद आपको पता हो, इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है ना वो पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन में उन दो पॉइंट्स के बीच का सेपरेशन, जिनके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस है, उससे भी काम बन जाता। तो मेरे ख्याल से half epsilon naught V square by D square इसका आंसर जाना चाहिए, और फर्स्ट ऑप्शन ही वही है। बेसिक सा क्वेश्चन था। नीट के अंदर जो पहले पीवाईक्यू के अंदर क्वेश्चन आ चुके हैं वो half epsilon naught E square था, इसमें थोड़ा सा हल्का सा इनोवेशन किया है, ई को we by D के फॉर्म में रिप्रेजेंट करने का सोचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन। I think इस क्वेश्चन के अंदर कुछ दिक्कत नहीं हुई होगी। हमसे बोला जा रहा है कि करंट थ्रू रेजिस्टेंस आर, इस पर करंट चाहिए, और कुछ क्या क्या दिया हुआ है, बैटरीज दी हुई है, इंटरनल रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, इस पर करंट। यार अगर मैं यहां पर देखूं तो करंट से मुझे क्या चाहिए, यहां का करंट चाहिए आई। यहां पर पांच एम्पियर से यहां पर करंट कितना जा रहा है, पांच। यहां कितना एंट्री मार रहा है इसके अकॉर्डिंग आठ। यार ये तो के सी एल हो गया ना, किरचॉफ करंट लो, कि किसी भी जंक्शन पर अगर हम बात करें, किसी भी जंक्शन पर जितना इनपुट होता है उतना ही आउटपुट। इस जंक्शन पर इनपुट नीचे से आया आठ एम्पियर, इधर चला गया पांच एम्पियर, तो भैया ऊपर कितना जाने वाला है, तीन एम्पियर। सिंपल सा क्वेश्चन, बस सर्किट बना दिया, इसलिए हो सकता है कुछ घबरा गए हो, वरना दम तो नहीं था इस क्वेश्चन में। लेकिन कई बार बहुत इजी क्वेश्चन ही आपको सिली मिस्टेक करवाते हैं, ध्यान रखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, ये भी बहुत बेसिक सा क्वेश्चन। एक कॉपर का वायर है जिसको स्ट्रेच किया जा रहा है, कितना स्ट्रेच किया जा रहा है, उसको 0.1% स्ट्रेच किया जा रहा है, तो रेजिस्टेंस में परसेंटेज चेंज या इंक्रीज क्या होगा। अच्छा, रेजिस्टेंस लिखने का तरीका रो एल अपॉन में ए, यहां लिखा हुआ है स्ट्रेच, डायमेंशन कुछ अलग मटेरियल ऐड नहीं किया है, स्ट्रेच किया है। अगर किसी वायर को स्ट्रेच करूंगा, लेंथ बढ़ेगी तो एरिया कम होगा, वॉल्यूम सेम रहेगा सॉलिड का। अगर बोला जाता किसी कॉपर वायर की रेडियस डबल कर दे तो कुछ और मटेरियल ऐड किया होगा, लेकिन अगर स्ट्रेच कर रहे हैं, कंप्रेस कर रहे हैं तो लेंथ चेंज होगा तो एरिया भी चेंज होगा, वॉल्यूम कंजर्व रहता है। और जब वॉल्यूम कंजर्व रहता है तो आपको पता होगा इसको लिखने का तरीका एल स्क्वायर या फिर वन अपॉन में ए स्क्वायर लिखा जा सकता है प्रोपोर्शनलिटी में। शायद इसी से काम बन जाएगा, लेंथ का काम दिया हुआ है। बाइनोमियल परसेंटेज चेंज कराएं तो डेल्टा आर अपॉन में R initial into hundred equals to two times of delta L upon में L initial into hundred. Percentage change जो दिया हुआ है ये हमारे पास में दिया हुआ है 0.1%, तो यहां से हमारे पास में फाइनल आंसर कितना आ गया, 0.2%। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन, मजेदार क्वेश्चन, मार्क्स लाने लायक क्वेश्चन। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मैं अननेसेसरी कोशिश कर रहा हूं कि जो अपना ये सेशन है वो ज़्यादा लंबा ना हो, क्योंकि आपका टाइम भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जहां पर आपको लगता है कि यार इस क्वेश्चन के अंदर मुझे इशू आ रहा है, जिस सर ने सोचना कैसे सिखाया है, वहां पर आप उसको ज़्यादा टाइम दे सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जिसके अंदर बोला जा रहा है दो पार्टिकल है जिनका मास सेम है m और दोनों का चार्ज q है सेम, एक डिस्टेंस 16 सेंटीमीटर पे रखा है। तो हमने क्या किया, एक पार्टिकल ये लिया, एक पार्टिकल ये लिया, दोनों का मास m ले लिया, लो m मास ले लेते हैं, दोनों का चार्ज q ले लिया, ले लिया, इन दोनों के बीच का सेपरेशन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 16 सेंटीमीटर हमने ये ले लिया। चलो ठीक है, क्वेश्चन में बोला जा रहा है वो दोनों एक कोई भी एक फोर्स एक्सपीरियंस नहीं कर रहे। अरे ये कैसे पॉसिबल है, मास है तो ग्रेविटेशन फोर्स लगेगा, चार्ज है तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा, लेकिन दोनों कोई भी फोर्स एक्सपीरियंस नहीं कर रहे हैं। इसका मतलब नेट फोर्स जीरो हो गया होगा। कैसे हुआ होगा देखिए यार, ग्रेविटेशन फोर्स तो अट्रैक्शन का फोर्स होता है, तो दोनों ने एक दूसरे को अट्रैक्ट करने की कोशिश की होगी। लेकिन अगर इलेक्ट्रो की बात करें, सेम नेचर के चार्ज हैं, तो ये दोनों एक दूसरे को रिपेल करने की कोशिश कर रहे होंगे। अब अगर कोई भी पार्टिकल या सिस्टम पर नेट फोर्स जीरो है तो यार जरूर इस पर लगने वाला ग्रेविटेशन फोर्स और इस पर लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हर एक पार्टिकल पर शायद अपोजिट डायरेक्शन पे है, तो इक्वल मैग्नीट्यूड में हो जाए तो नेट फोर्स जीरो भी हो जाएगा। तो यही काम होगा ना कि इस पर ग्रेविटेशन और इलेक्ट्रो बराबर होगा, ग्रेविटेशन इलेक्ट्रो बराबर होगा, नेट फोर्स जीरो, कोई फोर्स एक्सपीरियंस नहीं कर रहे हैं। अच्छा, gravitation force, Newton's law of gravitation, G M one M two अपॉन में सेपरेशन 16 का स्क्वायर आर चलने दें। यहां पर electrostatic Newton's law point charge के लिए वैलिड है। के क्यू वन क्यू टू ये वाली वैल्यू हम अगर बात करें K Q one Q two upon में आर स्क्वायर, इससे काम करें तो क्यू तो दोनों के सेम है, अपॉन में ये आर स्क्वायर, तो डिस्टेंस अगर ना भी दिया जाता क्या ही फर्क पड़ता। तो यहां से ये एम स्क्वायर बनेगा, ये क्यू स्क्वायर बनेगा, तो हमारा फाइनल जो आंसर आने वाला है Q square by M square, Q square by M square equals to G by K. तो यहां से हम लिख सकते हैं क्यू बाई एम की वैल्यू अंडर रूट में जी बाय के, तो जी की वैल्यू हमें रखना पड़ेगा, के की वैल्यू रखना पड़ेगा, क्या देखते हैं। नहीं भाई जी के फॉर्म में आंसर है लेकिन के नहीं दिख रहा, के की जगह तो कुछ लिखा जा सकता है ना, के की जगह क्या लिख सकते हैं हम, इधर देखिए के की जगह one upon four epsilon naught, तो G into one upon four epsilon naught ये हमारा आंसर आ जाएगा। और मेरे ख्याल से फोर्थ आंसर सबसे सही लग रहा है, सबसे सही क्या यही सही लग रहा है, ठीक है। तो हम नेट फोर्स जीरो करना था किसी पर, इलेक्ट्रो और ग्रेविटेशन फोर्स ने एक दूसरे को बैलेंस कर लिया और कुछ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दो स्मॉल स्फीयर दिए हुए हैं, दोनों पर चार्ज क्यू सेम है और एक दूसरे से आर मीटर की डिस्टेंस पर रखे हुए हैं। क्वेश्चन पढ़े अच्छे से। If one of the sphere is taken around the other one in circular path of radius r, मतलब जो एक दूसरे का इनका सेपरेशन है उसके बारे में बात कर रहे हैं। मान लीजिए हमारा स्फीयर ये है, एक स्फीयर ये है, इस पर चार्ज ये क्यू है, ये एक दूसरे से आर डिस्टेंस पर है, दूसरा चार्ज इस पर भी चार्ज क्यू है और इसको इसी रेडियस पर हमने घुमा दिया है। तो एक तरह से तो सर्कुलर पाथ पे घुमा दिया साहब, और अगर सर्कुलर पाथ पे घुमा दिया है तो सर्कुलर पाथ के लिए तो एक फोर्स चाहिए होगा जिसको सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं। और शायद आपको कंसेप्चुअल नॉलेज हो अच्छी खासी तो उसमें पता होगा यूनिवर्स में कोई भी नया एक फोर्स सेंट्रीपिटल फोर्स नहीं होता है। यूनिवर्स के जो फंडामेंटल फोर्स हैं, जो फोर्स एग्जिस्ट करते हैं, उनमें से ही कोई ना कोई सेंट्रीपिटल की तरह काम करने लगता है। तो यार क्योंकि दो चार्ज हैं तो दोनों के बीच में जो फोर्स लगेगा वो तो इलेक्ट्रोस्टैटिक लगेगा, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक ही सेंट्रीपिटल की तरह काम करेगा। क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, घुमाया जा रहा है तो वर्क डन कितना होगा। यार घुमा रहे हैं तो इधर चल रहा होगा, इसकी इस इंस्टेंट पर वेलोसिटी इधर होगी, इस इंस्टेंट पर वेलोसिटी इधर होगी तो फोर्स डिस्प्लेसमेंट भी इधर ही होगा। फोर्स है इधर रेडियली, ये है टेंजेंशियल, टेंजेंशियल और रेडियस एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं, तो इस टाइम पर ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे। मान लो ये यहां पहुंच गया तो भी टेंजेंशियल तो भी सेंट्रीपिटल, एक दूसरे के परपेंडिकुलर। तो हम लिख सकते हैं displacement vector perpendicular to force है, तो भैया वर्क डन जो होगा वो तो शून्य होगा।
I think basic सा क्वेश्चन। चार्ज की जगह मास रख दो, ग्रेवि सेंट्रीपिटल फोर्स ग्रेविटेशन वाला होगा, डिस्प्लेसमेंट अभी भी tangential, centripetal that is force, वो अभी भी सेंटर की तरफ रेडियल, अभी भी फोर्स वर्क डन जीरो होगा। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला जा रहा है कि हमारे पास में एक अल्फा पार्टिकल दिया हुआ है और ये अल्फा पार्टिकल का मास है 6.4 point four into ten to the power twenty seven, charge दिया हुआ है और बोला जा रहा है उसको एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा जा रहा है, तो उसकी वेलोसिटी कितनी होगी कब, जब वो इतनी डिस्टेंस ट्रेवल कर चुका होगा। साथ में एक काम की चीज दी हुई है कि रेस्ट से स्टार्ट हो रहा है तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो। तो अगर हमारे पास में कोई अल्फा पार्टिकल है तो उसके पास तो चार्ज होता है, दिया भी है, इसने चार्ज दे दिया इत, इतना, लेकिन हमें पता है चार्ज होता है टू ई होता है, अरे ये टू ई ही तो है, ई की वैल्यू रखो यही आएगा। उसका मास जो होता है अल्फा पार्टिकल का वो four times of mass of proton होता है, तो मास के प्रोटॉन के मास को रखो, उसको फोर टाइम्स करो, यही वैल्यू आएगा। तो उस वैल्यू में बहुत कुछ परेशान करने की कोशिश नहीं की, गिवन वैल्यू है। लेकिन अगर यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, किसी भी यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई alpha particle positive charge particle रख देंगे तो उस पर उसी डायरेक्शन में एक फोर्स लगता है जिसकी वैल्यू उसका चार्ज इनटू ई। फोर्स के कारण एक्सेलरेशन आएगा, वो एक्सेलरेशन आ जाएगा फोर्स अपॉन में मास, तो Q E by mass. Q constant है, एम कांस्टेंट है, ई कांस्टेंट है, तो भैया एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। और बच्चा बच्चा जानता है जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है तो इक्वेशन ऑफ मोशन यूज किया जा सकता है, तो हम भी यही करेंगे। इनिशियल वेलोसिटी जीरो दिया है, एक्सेलरेशन हम क्यू ई बाय एम से जो गिवन वैल्यूज है उनसे निकाल सकते हैं, और हमसे पूछा जा रहा है कितनी स्पीड होगी। स्पीड निकालने के लिए इक्वेशन ऑफ मोशन के अंदर दो इक्वेशन है, फर्स्ट और थर्ड, लेकिन फर्स्ट में v equals to u plus a t, जब टाइम दिया हो तो स्पीड निकाल सकते हो, वेलोसिटी निकाल सकते हो, और थर्ड इक्वेशन में डिस्टेंस दिया है तो स्पीड या वेलोसिटी निकाल सकते हो, v square equals to u square plus twice of a s, क्योंकि डिस्टेंस दिया है तो मेरे ख्याल से थर्ड इक्वेशन ही लगाना ज्यादा सही रहेगा। तो v square equals to u square plus twice of a s, तो u initial velocity zero, v square twice a s, a की value Q E by M. अब मैं सीधा क्यू ई बाय एम की वैल्यू रखना चाह रहा हूं। क्यू की वैल्यू है 3.2 point two into ten to the power minus nineteen, A की वैल्यू है सिक्स पॉइंट फोर इंटू, ये नहीं आएगा सॉरी, यहां पर हमें इसकी वैल्यू, क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड है वो रखना पड़ेगा। यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है साहब, 1.6 point six into ten to the power five, ये आ जाएगा Q E by M, M रखते हैं वो 6.4 point four into ten to the power minus twenty seven. ये आया एक्सेलरेशन, डिस्टेंस कितना चलना है साहब, two into ten to the power minus two metre, सब एसआई में है तो स्पीड या वेलोसिटी भी एसआई में मीटर पर सेकंड में ही आना है। चलिए भाई सॉल्व करते हैं। आ, हमारे पास में ये two into six, three point two, six point two, six point four, ये सिक्स पॉइंट फोर गया, माइनस नाइनटीन और फाइव, माइनस नाइनटीन और फाइव जो होगा उससे हमारे पास में माइनस फोर्टीन बचेगा, माइनस फोर्टीन और माइनस ट्वेंटी सेवन ऊपर जाकर प्लस थर्टीन बचेगा, तो we square की वैल्यू प्लस थर्टीन है, one point six into ten to the power plus thirteen into two, ये बाहर का है, डिस्प्लेस डिस्टेंस भी तो बच रहा है, ये रखना पड़ेगा। ये वैल्यू हो जाएगी three point two into ten to the power eleven, three point two को थर्टी टू लिख दूं into ten to the power ten. इसको सॉल्व कर देते हैं, we square है, रूट लेना पड़ेगा, तो वी की वैल्यू आ जाएगी, अच्छा सिक्सटीन इंटू टू का root four root two into ten to the power ten का root ten to the power five. Basic सा क्वेश्चन, बस काइनेमेटिक्स का ज्ञान इसमें आजमा रहा है। Fourth option I think clear है। अगर किसी को कुछ कहीं पे किसी भी स्टेप में डाउट हो, थोड़ा सा हम हो सकता है फास्ट चले गए हो, लगता है किसी के अकॉर्डिंग सबका लेवल अलग अलग होता है, तो वहां पर इस वीडियो को पॉज करें और उस चीज को अच्छे से वापस से सुने देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, मजेदार क्वेश्चन हमारे पास है, बोला जा रहा है total electric flux through a cube when a charge eight Q. ध्यान रखें ये वाली चीज के बारे में हमारे पास है, नहीं चलोगे, कलर चेंज करना है। एट क्यू चार्ज दिया हुआ है, चलिए भाई हम एक क्यूब बनाने की कोशिश करते हैं। ये हमारा क्यूब, पुराने स्टाइल से बनाते हैं क्यूब। यहां पर हमारे पास में ये क्यूब है, इस क्यूब के किसी भी एक पॉइंट पर यहां पर हमने कोई चार्ज रख दिया है, कॉर्नर पर कितना चार्ज रखा है, एट क्यू। तो बोला जा रहा है इस क्यूब से फ्लक्स कितना होगा, क्यूब से फ्लक्स कितना होगा। यार शायद आपको फ्लक्स का नाम आते गाउसियन सरफेस और गाउस लॉ के बारे में याद आने लगती है, हमें भी आती है, कोई अलग बात नहीं है। लेकिन यार अगर ये एट क्यू के कारण फ्लक्स पूछा जा रहा है तो गाउसियन सरफेस जो होती है ना उस चार्ज को पूरे सिमेट्रिकली कवर करती है, तब जाकर हम यूनिफॉर्मिटी मेथड से हर एक के लिए काम कर लेते हैं। तो अगर ये चार्ज जो है वो उस चार्ज के लिए ये जो एक क्यूब है ये गाउसियन सरफेस नहीं हो सकता, क्योंकि इस क्यूब के कॉर्नर पे रखा हुआ है चार्ज और ये सर्फ जो क्यूब है यानी कि ये जो सरफेस है ये पूरे चार्ज को कवर नहीं कर रहा है, यानी कि ये क्यूब क्योंकि चार्ज को पूरा कवर नहीं कर रहा है तो ये गाउसियन सरफेस नहीं कहलाएगा। तो हमें कुछ इतने क्यूब रखने पड़ेंगे कि ये जो एट क्यू चार्ज है वो पूरा का पूरा उसके अंदर और सिमेट्रिक पोजीशन पर आ जाएगा। सिमेट्रिक क्यों आ जाएगा? ताकि हम हर एक क्यूब से भी यूनिटरी मेथड से काम करवा पाए। तो हमें टोटल आठ क्यूब चाहिए होंगे, दो एक इधर है, एक यहां रखना पड़ेगा, दो इसके पीछे रखने पड़ेंगे, चार उसके ऊपर। और अगर ऐसे जमा देंगे, एक क्यूब ये रहा, एक क्यूब ये रहा, दो इसके पीछे रख दो, अभी भी बीचों बीच है, खुला है, चार और ऊपर जमा दो, तो बन जाएंगे आठ क्यूब। तो आठ क्यूब जो है वो हमारे पास में बनेंगे गाउसियन सरफेस, और गाउसियन सरफेस बन गया तो अब फ्लक्स जो आएगा, लेकिन कितने क्यूब के लिए, आठ क्यूब के लिए, वो आएगा क्यू इनसाइड जो कि क्यू नॉट है अपॉन में एप्सिलॉन not. आठ क्यूब के लिए इतना आया तो यूनिटरी मेथड से, क्योंकि चार्ज अब बीचों बीच है तो एक क्यूब के लिए कितना आएगा, आठ Q naught Q upon epsilon naught का वन बाय एट। तो आंसर आने वाला है क्यू अपॉन में एप्सिलॉन not, ये वाली वैल्यू। तो मेरे ख्याल से फोर्थ ऑप्शन बेसिक सा क्वेश्चन, इसमें ज्यादा टाइम वेस्ट भी नहीं करते हम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। बोला जा रहा है एक डायपोल है दिया हुआ है, दो अपोजिट चार्ज है इतना, और उसको सेपरेट किया है तीन सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर, इलेक्ट्रिक फील्ड में मैक्सिमम टॉर्क। मैग्नेटिज्म में भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं, यहां पर भी आते हैं। शायद टॉर्क जो है वो वेक्टर क्वांटिटी है, उसको लिखने का तरीका होता है डायपोल मोमेंट इनटू ई, और इसका मैग्नीट्यूड लिखने का तरीका पी ई साइन थीटा। मुझे अगर टॉर्क की मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो मुझे ये वाली वैल्यू भी मैक्सिमम चाहिए होगी, और ये वैल्यू मैक्सिमम कितनी आएगी, ये वाली वैल्यू वन, यानी कि P into E maximum value है। P को क्या लिख सकते हैं, either charge into separation between them into E, बस ये वैल्यू रखनी है। चलो भाई रखो चार्ज की वैल्यू, टॉर्क की मैक्सिमम वैल्यू निकाल रहे हैं, अब तो आ जाएगा टॉर्क की मैक्सिमम वैल्यू। चार्ज की वैल्यू दिया हुआ है, इधर चार्ज कोई सा भी एक चार्ज ले लेते हैं। ये वाला चार्ज हमने ten to the power minus six लिया, separation three into ten to the power minus centimetre है टू लिया, यूनिट्स का ध्यान रखें, electric field two into ten to the power five ले लिया, तो ये हो जाएगा two three six twelve eight और फाइव, तो ये आ जाएगा twelve into ten to the power minus three. Torque है तो न्यूटन इंटू मीटर, कहीं है क्या ढूंढिए, सेकंड ऑप्शन क्लियर है, बेसिक सा क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारे पास में, जब हमने किसी dielectric when air in capacitor is placed by, हमारे पास में एक कैपेसिटर है, ये हमने कैपेसिटर यहां बनाया, इसमें स्टार्टिंग में यहां पर एयर है साहब, तो एयर है तो एयर में इसका कैपेसिटेंस कैसे लिखूंगा, epsilon naught, parallel plate capacitor है ना, एप्सिलॉन not a upon में डी, ए जो है इसका क्रॉस सेक्शन एरिया प्लेट का, और डी जो है दोनों प्लेट्स के बीच का सेपरेशन। बोला जा रहा है कि इस एयर को अगर हम किसी डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के के मीडियम से रिप्लेस कर दें, मतलब यहां पर हमने अब एक मीडियम दूसरा लगा दिया है और ये मीडियम हमने मान लिया के, तो पूछा जा रहा है अब क्या होगा कैपेसिटेंस पर। तो नया कैपेसिटेंस मीडियम में जो आएगा, जहां जहां मीडियम चेंज होता है एप्सिलॉन not के साथ में उस मीडियम का एप्सिलॉन आर रिलेटिव परमिटिविटी लगा देते हैं, तो ये वाला वर्ड लग जाएगा, तो ये वाली वैल्यू तो के है, तो K times of epsilon naught A upon में डी, ये नया कैपेसिटेंस बन जाएगा, यानी कि यार ये तो के टाइम्स हो गया यार, तो रिमेन्स कांस्टेंट तो नहीं होगा, इंक्रीज्ड के टाइम्स बढ़ने वाला है। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक गैल्वेनोमीटर दिया हुआ है जिस गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस 100 है। रेजिस्टेंस गैल्वेनोमीटर का कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? कैपिटल जी से। फुल स्केल डिफ्लेक्शन यानी कि वो करंट जिस पर गैल्वेनोमीटर में पूरा कंप्लीट डिफ्लेक्शन आ जाता है वो 20 है। इस करंट को क्या बोलते हैं? आई जी। ये वो करंट है, थोड़ा सा दिक्कत लग रहा है, चलिए छोड़िए इसको, ऊपर नहीं लिखा है। यहां पर हमारे पास में ये वाली जो वैल्यू है ये आई इंटू जी हो रहा है, शायद दिक्कत ही है, नहीं सही है, ये आई जी है। अभी देख लेते हैं इसको, है ना। उसने बोला अगर हम चाहते हैं कि यार ये एक वोल्ट मीटर की तरह काम करे, कुछ कचरा तो नहीं आ गया है, नहीं सही लग रहा है, तो रेजिस्टेंस कितना रिक्वायर्ड होगा उसको ऐड करने के लिए, यानी कि हमारे पास में एक गैल्वेनोमीटर दिया हुआ है, एक गैल्वेनोमीटर दिया हुआ है, चलिए हाथ से ही लिखते हैं, शायद ये चाहता है कि हम हाथों का यूज करें पढ़ाने के लिए। गैल्वेनोमीटर दिया हुआ है, इस गैल्वेनोमीटर में हमारे पास में IG maximum full scale deflection current यहां पर आने वाला है, और इस फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट के अंदर हमारे पास में ये 20 एम्पियर है, ये 100 एम्पियर है। मैं चाहता हूं इसको वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करूं। अगर मैं इसको वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करूंगा तो मुझे इसकी रेंज बढ़ाने के लिए इसके साथ में सीरीज में एक बड़ा रेजिस्टेंस जोड़ना पड़ेगा, लेकिन क्योंकि यहां जोड़ रहे हैं करंट में, इसमें तो चेंज नहीं होगा, लेकिन नेट रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा जिसकी वैल्यू जी प्लस are होगा। तो अब जो नया वोल्ट मीटर आने वाला है उसकी value I G G plus R, इससे इस चीज को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए भाई फिर से ट्राई करते हैं इसको। तो हमारे पास में ये कितना चाहिए, 10 वोल्ट। आई जी की वैल्यू 20 मिली एम्पियर, मिली मतलब 10 to the power minus three, G की वैल्यू 100 है, आर की वैल्यू चाहिए। सॉल्व करें साहब, यह जाएगा वन बाई टू, इधर जाएगा थाउजेंड, फाइव हंड्रेड, मेरे ख्याल से 400 आ रहा है। फिर से एक और बार देख लेते हैं, ये वन बाई टू थाउजेंड, तो यह आ जाएगा five hundred equals to hundred plus ये आर, तो यहां से आर की जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगा हमारे पास में 400। तो आर की जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास में आ जाएगा 400 ओम, ये 400। तो हमारा आंसर यहाँ पर ये कंप्लीट हुआ। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। आहा बढ़िया क्वेश्चन। वोल्ट और करंट के बीच में, वोल्टेज और करंट के बीच में किसी कंडक्टर से हमने ये ग्राफ दिया हुआ है। शायद आपको पता हो इसका जो ग्राफ जब भी दिया होता है तो उसका स्लोप क्या कहलाता है, V by I. शायद V by I he are होगा।
मतलब इसका स्लोप जो है वो रेजिस्टेंस है। और क्वेश्चन में बोला जा रहा है A point, B point, C point और डी पॉइंट पर रेजिस्टेंस पर चर्चा करो कि रेजिस्टेंस जो है वो वैल्यूज किसके लिए कम है ज्यादा है। स्ट्रेट लाइन तो है नहीं, स्ट्रेट लाइन नहीं है तो हर जगह का स्लोप सेम नहीं है, स्लोप सेम नहीं है यानी कि स्लोप ही तो रेजिस्टेंस है साहब, यानी कि रेजिस्टेंस सेम नहीं है। और जो सबसे बेसिक मैथ के अंदर ये चीजें बहुत आराम से पढ़ लेते हैं। यहां से यहां देखो ए पॉइंट का स्लोप सबसे ज्यादा है, ए पॉइंट का स्लोप ज्यादा है तो ए पॉइंट के लिए रेजिस्टेंस मैक्सिमम है। चलो हम ऐसा करते हैं डायरेक्ट देख लेते हैं। स्लोप सबसे ज्यादा किसका है? स्लोप सबसे ज्यादा ए का है, फिर बी का है, फिर सी पर कम हो रहा है और डी पर कम हो रहा है। स्लोप देख लो ना, फिसलन कम हो रही है, टेंजेंट बना लो, एंगल कम आएगा। तो स्लोप कम होगा तो शायद मेरे ख्याल से रेजिस्टेंस का भी ऑर्डर यही होने वाला है। आर ए का सबसे बड़ा, बी वाले पॉइंट पर रेजिस्टेंस छोटा, डी पर सबसे छोटा। सी और डी पर एक रेजिस्टेंस इक्वल है? जी नहीं साहब, बिल्कुल भी नहीं है। बी पर रेजिस्टेंस सी से ज्यादा है, हाँ बी का स्लोप सी से ज्यादा है तो बी पर रेजिस्टेंस सी से ज्यादा होगा, सही लग रहा है। सी का रेजिस्टेंस बी से ज्यादा नहीं, सी पर तो स्लोप कम है बी से, तो ये तो गलत हो जाएगा। None of this, we are not interested in none of this. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। चलिए, एक एलिमेंट्री पार्टिकल दिया हुआ है जिसका मास m है, चार्ज e है, उसको किसी वेलोसिटी v से बहुत more massive fixed particle of Z E की तरफ फेंका गया है। तो हमारे पास में लो एलिमेंट्री पार्टिकल ले लेते हैं जिसका मास m है, चार्ज e है, उसको किस स्पीड से फेंका गया है, v speed से, किसकी तरफ, मोर मैसिव फिक्स पार्टिकल। एक फिक्स पार्टिकल दिया हुआ है जिसका चार्ज, चार्ज क्या लिखूंगा मैं, z into E, ये दिया हुआ है। Z की वैल्यू एक जीरो से बड़ी है, चलो ठीक है। What is the closest approach of incident particle? यार सोचने की बात यह है कि ये पार्टिकल यहां आ रहा है तो पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो इस पर रिपेल होगा, और अगर इस पर रिपेल होगा तो यार ये रिपेल होने के कारण जो है धीरे धीरे रिटार्डेड होगा, रिटार्डेड होगा तो इसकी स्पीड कम होने वाली है, स्पीड कम होने वाली है तो पहले अगर वो यहां था बहुत दूर तो थोड़ी देर बाद में वो सेकंड नंबर पर पहुंचेगा और सेकंड नंबर पर पहुंचकर वो फाइनली आ जाएगा रेस्ट पर। और अगर वो रेस्ट पर आ गया है तो रेस्ट पर आने के बाद में उससे कम, उससे बीच की जो सेपरेशन है वो कम होगा ही नहीं, ये मिनिमम आएगा। तो ये मिनिमम जो आर है वो निकालना है। स्टार्टिंग में डिस्टेंस नहीं दिया हुआ है तो स्टार्टिंग में सेपरेशन जो है वो इनफाइनाइट पे बोला जा रहा होगा कि बहुत दूर है, कुछ नहीं बोला तो। तो हमें क्या करना है, फर्स्ट कंडीशन से सेकंड कंडीशन के बीच में कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगाना है। क्यों साहब? क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी दिया हुआ है, फोर्स लग रहा है repulsive force, electrostatic, electrostatic is conservative, और जब भी कंजर्वेटिव फोर्स आते हैं मैकेनिकल एनर्जी, काइनेटिक और पोटेंशियल का सम सेम रहना चाहिए। सर हमें पता है कैसे चलेगा कि कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगाए, जब भी स्पीड दिया जाए और पूछा जाए कंजर्वेटिव फील्ड फोर्स की प्रेजेंस में लगा दो, चलेगा।
तो पहले वाली कंडीशन में काइनेटिक एनर्जी कितनी है, हाफ एम वी स्क्वायर। पहले वाली कंडीशन में पोटेंशियल कितना है, जीरो, क्योंकि इनफाइनाइट पे थे दोनों चीजें। अच्छा, ये हाफ एम वी स्क्वायर सिर्फ इसके पास में था, ये तो रेस्ट पे है ना, फिक्स्ड है, तो यार इसकी काइनेटिक एनर्जी तो जीरो है और बाद में भी रहेगी, इसलिए नहीं लिखा। बाद में काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी और पोटेंशियल एनर्जी जो आएगी, वो पोटेंशियल एनर्जी जो आएगी उसकी वैल्यू लिखने का तरीका K Q one Q two upon में आर। तो यहां से हमारे पास में एक तरह से पता चला जो काइनेटिक एनर्जी थी वही potential energy K Q one Q two. Q one कितना है, Q sorry E, Q two कितना है, जेड ई, और जो डिस्टेंस आ रही है जहां पर वो मैक्स मिनिमम डिस्टेंस पर रहेगा वो आर मिनिमम। ये वैल्यू निकालनी है। तो आर मिनिमम की वैल्यू हमारे पास में क्या आने वाली है, ये आने वाला है two times of K Z E square, इसको उधर बाकी सबको इधर, एम वी स्क्वायर। मन कर रहा है कुछ और फॉर्म में चेंज करने का, के नहीं है, के को one upon four pi epsilon naught रखा होगा, तो इसको रखेंगे वन अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, नीचे फोर ऊपर टू, तो बचेगा टू। तो ये वाली वैल्यू आने वाली है one by two F pi epsilon naught Z E square upon में एम वी स्क्वायर। कहीं ऑप्शन में दिख रहा है टू, ये रहा फर्स्ट ऑप्शन, मेरे ख्याल से क्लियर है। स्पीड वेलोसिटी दिया हुआ है तो हम कर सकते हैं यहां पर कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी का यूज कंजर्वेटिव फोर्स के प्रेजेंस में। अगला प्रश्न, एक रेजिस्टेंस दिया हुआ है जिसपर दो ओम है, वो एक सेल के टर्मिनल्स पर कनेक्टेड है। बना लेते हैं जो बोला जा रहा है उसमें क्या है। हमारे पास में एक सेल है, उसे दो ओम का रेजिस्टेंस जो है हमने कनेक्ट किया है, तो हमने दो ओम का रेजिस्टेंस यहां पर कनेक्ट कर दिया। ये लीजिए साहब, ये दो ओम है रेजिस्टेंस। तब करंट जो है पॉइंट फाइव आ रहा है एम्पियर। अच्छा कुछ नहीं बोला, अच्छा पॉइंट फाइव आ रहा है, इसका मतलब इस पर ड्रॉप कितना होगा, दो का, तो ये बैटरी भी दो की होनी चाहिए इसके अकॉर्डिंग। लेकिन जब बोला है कि यार जब हमने पांच ओम कर दिया है, जब हमने रेजिस्टेंस दो की जगह पांच ओम कर दिया है, तो उसी सेल से करंट जो आया है वो point five ampere, point two five ampere आया है उसी सेल से। और अगर सेल यानी कि ईएमएफ अगर हमारे पास में सेम है, तो फिर यार पहले अगर हमारे पास में यहां से पता चल रहा है कि point five into I into R, I into R कितना आ जाएगा, आई इंटू are one, तो ये अगर वन, पहले शायद हमने दो वोल्ट बोल दिया था, आई इंटू आर अगर ये पहले एक वोल्ट का था तो अभी भी एक वोल्ट होना चाहिए, और एक वोल्ट के अकॉर्डिंग तो पॉइंट टू करंट जाना चाहिए। यानी कि ये जो करंट, ये जो बैटरी है वो अकेली नहीं, इसके साथ में इंटरनल रेजिस्टेंस भी है, इंटरनल रेजिस्टेंस भी है बैटरी के साथ। यहां से हमें पता चला। और अगर इतना सोचना भी नहीं है ना तुम, तो हमेशा ऐसे वैरायटी के क्वेश्चन में बैटरी के साथ इंटरनल रेजिस्टेंस भी ले लो, आना होगा तो जीरो आ जाएगा।
ठीक है, तो करंट की वैल्यू हमारे पास में आ रही है। अच्छा, करंट की वैल्यू लिखने का तरीका क्या है, जो ईएमएफ लगाया अपॉन में total resistance R plus small R, ये वाली वैल्यू। तो यहां से आई की वैल्यू कितनी है, पॉइंट फाइव, ई की वैल्यू नहीं पता है हमारे पास में, ई की वैल्यू नहीं पता है, टू और ये आर। यहां से ये एक इक्वेशन हमारे पास में बन गई। इस वाले के लिए कार्यक्रम चलाएं, ये आई की value point two five one by four ले लें साहब, ई अपॉन में आर की value five plus small R, ये वही रहेगा। तो यहां से अभी हमारे पास में कुछ चीजें बन गई हैं। अच्छा, यहां से ई की वैल्यू कुछ बना सकते हैं क्या, इधर से भी रख दो, चलो तो चाहो तो, चलो हम इधर से रखना स्टार्ट करते हैं। हम इधर से रखना स्टार्ट करें, ये वन बाई टू हो जाएगा, तो two plus R equals to two E, ये पहली इक्वेशन हम इसको मान लेते हैं। और यहां से इक्वेशन पहली क्या बनेगी, five plus R equals to four E, ये दूसरी इक्वेशन। अच्छा, हमें चाहिए क्या क्वेश्चन में, ईएमएफ। तो ईएमएफ चाहिए तो ऐसा करें, ये भी आर है, ये भी आर है, किसी ना किसी को माइनस कर दो। इक्वेशन टू माइनस वन कर दो, टू माइनस वन करेंगे तो फाइव प्लस are और टू प्लस are में से फाइव माइनस टू थ्री बचेगा, आर से आर कैंसिल, यहां पर फोर माइनस टू बचेगा तो ये टू ई हो जाएगा, तो ई की वैल्यू थ्री बाई टू यानी कि वन पॉइंट फाइव वोल्ट। मेरे ख्याल से बहुत बेसिक सा क्वेश्चन, कोई दिक्कत आई भी नहीं होगी करने में, और जिन लोगों को आई होगी उन्होंने यहाँ पर समझ भी लिया होगा कि यार इंटरनल रेजिस्टेंस का कुछ ना कुछ लोड तो है यहाँ। अगला प्रश्न, शार्पर the assertion reason, भाई बहुत इंपॉर्टेंट, वैरायटी चेंज हो रही है नीट पैटर्न की पिछले कुछ सालों में, एक दो क्वेश्चन दो क्वेश्चन असर्शन रीजन के आ रहे हैं, प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। Sharper the curvature of spot of a charge body is lesser will be the surface of charge density at that point. मतलब बोला जा रहा है किसी भी चार्ज बॉडी का किसी पॉइंट पर अगर कर्वेचर जितना शार्प होगा वहां पर लेसर will be, मतलब चार्ज सरफेस चार्ज डेंसिटी उतनी ही कम होगी। मतलब बोल रहा है कि वो शार्प जितना होगा कोई भी पॉइंट, कोई भी पॉइंट अगर शार्प जितना होगा तो वहां पर सरफेस चार्ज डेंसिटी कम होगी, ये पूछ रहा है, ऐसा पूछ रहा है असर्शन में। देख लेते हैं, मान लो हमने कोई कंडक्टर ले लिया। अच्छा, कंडक्टर के लिए तो हमें पता है कोई जो पॉइंट्स होते हैं, ये अगर ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है तो potential at A and B ये तो सेम होता है, क्यों? इक्वी पोटेंशियल सरफेस होती है कंडक्टर में। अगर ये कंडक्टर है तो इक्वी पोटेंशियल सरफेस है तो पोटेंशियल सेम होगा। तो यार यहां पर देखें पोटेंशियल लिखने का तरीका क्या होता है, सिग्मा आर अपॉन में एप्सिलॉन not, ये दोनों के लिए सेम होगा।
यानी कि सिग्मा इनटू are जो होगा वो दोनों के लिए सेम होगा। जो पॉइंट शार्प होगा उसके लिए आर कम, तो चार्ज डेंसिटी ज्यादा। आर कम का मतलब क्या है वो देख लो एक बार। आर कम का मतलब क्या है, अगर ये शार्प है ना तो यहां पर अगर मैं एक सर्कल बनाऊं तो बहुत छोटा सा बनेगा, लेकिन ये शार्प नहीं है ना तो यहां पर एक बड़ा सर्कल बनेगा। तो शार्पर पॉइंट पर रेडियस ऑफ कर्वेचर कम होता है। शार्पर पॉइंट पर रेडियस ऑफ कर्वेचर कम हुआ तो इस रिलेशन के अकॉर्डिंग सिग्मा ज्यादा, चार्ज डेंसिटी कम। लेकिन वहां तो क्या बोला, जितना शार्प होगा सिग्मा चार्ज डेंसिटी उतना ही कम होगा। शार्प ज्यादा तो आर कम, शार्प ज्यादा हुआ तो आर कम होगा रेडियस ऑफ कर्वेचर, और आर कम होगा तो सिग्मा ज्यादा होगा। ये तो अलग ही चीज है। तो साहब ये गलत स्टेटमेंट है। इलेक्ट्रिक फील्ड, रीजन देखिए, electric field is non zero inside a charge conductor. साहब कंडक्टर के अंदर तो हम जानते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता है, तो ये भी गलत है, असर्शन भी गलत, रीजन भी गलत। तो हमारा आंसर क्या जाने वाला है, हमारा आंसर जाने वाला है assertion and reason both are false. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। No work done is moving a test charge from a one point to another over an equipotential surface. मान लीजिए ए पॉइंट से बी पॉइंट की तरफ जा रहे हैं और ये किसी मेटल सरफेस के पॉइंट्स हैं जहां पर हमने मेटल है तो इक्विपोटेंशियल होंगे। वर्क डन की वैल्यू जानते हैं, ए से बी जा रहे हैं तो डेल्टा we, ए और बी के बीच में डेल्टा we की वैल्यू जीरो, तो वर्क डन जीरो। हाँ साहब, अगर किसी भी चार्ज को किसी इक्विपोटेंशियल सरफेस के एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाते हैं तो वहां पर वर्क डन होता ही नहीं है। तो सही बात है, सही बोला, कोई वर्क डन नहीं होगा। अब उसने बोला electric field is always normal to equipotential surface at any point. तो अगर हमारे पास में इस चीज को और भी अच्छे से समझाएं तो हम इसको समझाने की कोशिश करते हैं। यार अगर ये इक्विपोटेंशियल सरफेस हो गया ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो होंगी ना वो तो इक्विपोटेंशियल सरफेस के परपेंडिकुलर होती है। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस अगर इधर आ गया, फोर्स भी इधर ही आएगा, लेकिन डिस्प्लेसमेंट इधर आ गया, तो फील्ड और डिस्प्लेसमेंट, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे के परपेंडिकुलर हुआ तो भैया वर्क डन तो जीरो आना ही था। यानी कि एक तरह से एक स्टेप के डिफरेंस के साथ में ये इसका सही एक्सप्लेनेशन है कि इक्विपोटेंशियल पे ले जा रहे हैं, वर्क डन नहीं होता है, और मैकेनिक्स में पढ़ा है कि वर्क डन नहीं होता है तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे। तो यहां बोल दिया भाई अगर ए से बी जा रहे हैं तो भाई डिस्प्लेसमेंट इधर है, लेकिन इक्विपोटेंशियल सरफेस है, उस पर इलेक्ट्रिक फील्ड परपेंडिकुलर आएगा तो फोर्स भी परपेंडिकुलर होगा, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे के परपेंडिकुलर, वर्क डन जीरो। सही है भाई, एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। फर्स्ट आंसर मेरे ख्याल से करेक्ट एक्सप्लेनेशन है और दोनों ही सही है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं लास्ट अगले नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस पूछा जा रहा है हमसे।
कहां पर? पांच वोल्ट। टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस देखना है, टीपीडी बोला जाता है मेरे ख्याल से, टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस। हमें ये देखना पड़ेगा कि यार ये सेल जो फाइव ओम वाला है ये करंट ले रहा है या फिर ये सप्लाई कर रहा है, क्योंकि दोनों के अंदर ही टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस अलग अलग हो जाता है। इन दोनों को देखें, इसको और इसको, यहां पर करंट इधर जाना चाह रहा है, इस पर इधर, ये एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं, ये डोमिनेट करेगा ट्वेंटी है और ये थोड़ा कम है, तो भैया नेट तो यार यही जिएगा। तो हम इन दोनों को बीस और पांच से हम ऐसे लिख सकते हैं क्या, नेट जो होगा ये पंद्रह हो गया वोल्ट, और रेजिस्टेंस तो सब सीरीज में ही है, तो हमारे पास में पन, सॉरी पांच ओम का सब सीरीज में है, ये आ जाएगा। तो यहां से हम करंट निकालना चाहें तो करंट की वैल्यू आ जाएगी पंद्रह अपॉन में पांच, इट्स थ्री एम्पियर, मतलब सर्किट के अंदर तीन एम्पियर है। तो यहां से ये डोमिनेट कर रहा है तो तीन एम्पियर यहां से निकलेगा, यहां पर तीन एम्पियर एंट्री मारेगा, और अगर तीन एम्पियर एंट्री मारेगा तो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस, इसकी वैल्यू V, जो बैटरी करंट लेता है यानी कि खुद चार्ज हो रहा है, उसके लिए terminal potential V plus I R. अगर वो इसके लिए क्या होता है टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस, इससे करंट निकल रहा है, ये डिस्चार्ज हो रहा है, इसके लिए आता है V minus I R, इसके लिए V plus I R. V कितना है इसका खुद का पांच, करंट उसी सर्किट का पार्ट है तो I three, R की वैल्यू इसका टू है, तो ये आ जाएगा हमारे पास में इलेवन वोल्ट, तो इलेवन वोल्ट टीपीडी है। ठीक है साहब, ये हमारे पास में इस पर काम हो गया टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। बोला जा रहा है हमारे पास में दो आइडेंटिकल स्फीयर है, सेम चार्ज है, उनके बीच में फोर्स F है। हमने ये दो स्फीयर ले लिए, दोनों पर सेम चार्ज लिया है, तो इस पर जो फोर्स आएगा वो वाली वैल्यू कितना आने वाला है, K Q one Q two upon में इन दोनों के बीच का सेपरेशन are square. एक स्फीयर से 50% चार्ज, तो इसका 50% चार्ज अगर उधर ट्रांसफर कर दिया तो बचेगा कितना ये। अच्छा Q by two transfer कर दिया तो ये कितना हो जाएगा थ्री क्यू बाई टू। अब जो नया फोर्स आएगा एफ डैश मान लिया, सेपरेशन वही है साहब, तो अब ये कितना हो जाएगा K Q one Q two upon में आर स्क्वायर, सेपरेशन अभी भी वही है, तो यार ये three by sorry three by two, तो ये थ्री बाई फोर बाहर आ जाएगा, बाकी K Q one Q two upon R square पहले जैसा ये, तो जो नया फोर्स होगा वो three by four times of initial हो जाएगा। तो बेसिक सा क्वेश्चन, मार्क्स लाने वाले क्वेश्चन, क्योंकि तुम्हें पता है कि हर क्वेश्चन टफ नहीं आ सकता है, आएगा तो आपके जो तीन घंटे हैं पूरे फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में सब कम पड़ जाएगा, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन दो सौ हैं, आपको पढ़ना ही पड़ेगा, दो सौ और वन एट्टी करना ही पड़ेगा।
25 number question, distribution of charge given to a metallic sphere, metal conducting, does not depend on whether it is hollow or solid. वो होलो हो या सॉलिड हो, कंडक्टर को जब भी चार्ज दिया जाता है तो वहां रिपल्शन होता है और कंडक्टर होने के कारण वो एक दूसरे को रिपेल कर भी देते हैं, रीडिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है, इंडक्शन हो जाता है। रिपेल करते करते पूरा चार्ज सरफेस पर इकट्ठा हो जाता है, क्योंकि सरफेस पर जब चार्ज पहुंचता है उस टाइम पर पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम और स्टेबिलिटी मैक्सिमम हो जाती है। तो जब भी किसी चार्ज को, कंडक्टर को चार्ज दिया जाए, कहीं पर भी दो, वो सरफेस पर पहुंचना है। इसीलिए कहा गया है चाहे वो होलो हो चाहे वो सॉलिड हो, कोई मतलब नहीं होता, सरफेस पर ही पहुंचना है, क्योंकि वो रिपेल या अट्रैक्ट करें, रिपेल करेंगे और रिपेल करेंगे तो सरफेस पर जाना, उससे दूर जा नहीं सकते हैं। तो उसने बोल भी दिया कि कंडक्टर में सरफेस पर ही चार्ज रिसाइड करते हैं, सही चीज बोल दिया यार, रिपेल करता है। तो मेरे ख्याल से इसका आंसर दोनों चीजें सही हैं और ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो ये तो है 25 क्वेश्चन 1 टू 25। समय के अभाव के कारण बाकी के जो 25 क्वेश्चंस हैं वो एजी सर और परवेज सर वो डिस्कस करेंगे आपके साथ। होपफुली आपको थोड़ा सा ये बेनिफिशियल रहा होगा। मेहनत करते रहें, आ, अपना काम जो है कंटिन्यू जारी करते रहें। आ, ऐसा नहीं है कि एक ही दिन के अंदर आपका पूरा का पूरा जो सिलेबस है या फिर पूरा का पूरा नॉलेज है वो बढ़ जाएगा। अगले एक दो महीने आपके पास में है, पेपर दें, अपनी गलतियों को पहचानें और अपना काम कंटिन्यू जारी रखें। कहते हैं कि इस रात को गुजर जाने दो, या फिर अगर इसको और अच्छे शब्दों में बोलूं, रात को वक्त दो गुजरने का, रात को वक्त दो गुजरने का, क्योंकि सूरज तो अपने समय पर ही उगेगा। रात को वक्त दो गुजरने का, सूरज तो अपने समय पर ही उगेगा। आप मेहनत करिए अगले एक दो महीने, गलती होगी उनको पहचानिए, उनको रेक्टिफाई कीजिए, उनको एनालिसिस कीजिए, टाइम आने पर ही आपको उसका मेहनत का फल मिलेगा। चलिए भाई, जय हिंद, गुड बाय।
चलिए साहब, तो मैं डॉक्टर परवेज़ खान जो कि पार्ट टेस्ट वन का सेकंड पार्ट आपको सोल्व करके बताऊंगा। उम्मीद है आप सबका टेस्ट बहुत अच्छा हुआ होगा और जैसे कि आपकी प्रिपरेशन है, बेहतरीन प्रिपरेशन आप लोगों ने की है, पूरे साल आपने मेहनत की है, उसके अकॉर्डिंग तो आपका पेपर अच्छा ही हुआ होगा। अगर आपने कुछ गलतियां की थी तो आपको सोल्यूशन के अंदर हम बताते हैं कि आपको पेपर को कैसे हैंडल करना था। मैं आपको दो तरीकों से बताऊंगा, पूरा एलेबोरेट सोल्यूशन, then अगर आपको शॉर्ट में उस क्वेश्चन को ऑब्जेक्टिव अप्रोच से करना होता तो कैसे करना है, राइट। सो डिले नहीं करते हैं, फर्स्ट 25 क्वेश्चन एसटी सर ने सोल्व करवाए, उसके बाद ये क्वेश्चन मैं सोल्व करवाता हूँ, राइट। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन क्या है। क्वेश्चन नंबर वन मेरे लिए क्वेश्चन नंबर वन है बेसिकली, ये क्वेश्चन नंबर 26 है क्योंकि one to twenty five S T sir ने सोल्व करवा दिए थे। ये बहुत इंटरेस्टिंग और आसान सा क्वेश्चन है। अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन की प्रॉपर्टी ठीक से आती है तो आप ये क्वेश्चन गलत नहीं कर सकते थे। आप मुझे बताइए, आपसे कहा जाता है कि किसी भी पॉइंट चार्ज अगर कोई भी पॉइंट चार्ज है और पॉइंट चार्ज किसी मेटालिक शीट के सराउंडिंग में रखा हुआ है तो उसकी वजह से बनने वाली फील्ड लाइंस कैसी होंगी। जरा मुझे एक बात बताइए आप कि अगर ये पॉइंट चार्ज यहाँ रखा होता लाइक this, ये कोई पॉजिटिव पॉइंट चार्ज है, अगर इसके सराउंडिंग में कोई मेटल शीट नहीं होती तो इसकी फील्ड लाइंस कैसे होती? आप अच्छी तरह जानते हैं कि किसी पॉइंट चार्ज की field lines radially away from that charge होती हैं अगर वो आइसोलेटेड होता तो, लाइक this. किसी भी आइसोलेटेड पॉइंट पॉजिटिव चार्ज की field lines radially away from the charge होती है। कहानी क्लियर? अच्छा, मान लीजिए ये और अपन कुछ लाइंस बना लेते हैं लाइक this, ये इसकी फील्ड लाइंस, किसकी फील्ड लाइंस है ये? पॉइंट पॉजिटिव चार्ज की फील्ड लाइंस। अगर इसके सराउंडिंग में कोई दूसरा चार्ज नहीं रखा हुआ है, आपने पढ़ा होगा कि पॉइंट पॉजिटिव चार्ज की फील्ड लाइंस पॉजिटिव चार्ज से ओरिजिनेट होती हैं और अप टू the infinity जाती हैं अगर वो कोई आइसोलेटेड चार्ज है। और अगर उसके सराउंडिंग में नेगेटिव चार्ज रखा हुआ है तो वो पॉजिटिव चार्ज से ओरिजिनेट होंगी और नेगेटिव चार्ज पर टर्मिनेट होंगी। आपको ये भी बात अच्छी तरह पता होगी कि किसी भी पॉजिटिव चार्ज की वजह से उसके सराउंडिंग में कोई अगर मेटल बॉडी रख दी जाए तो उस पर चार्ज इंड्यूस्ड होते हैं। तो यहाँ पे भी क्या होगा कि मान लीजिए यहाँ पर कोई मेटल बॉडी रखी होती, आप मुझे बताइए बच्चा, पॉइंट पॉजिटिव चार्ज की वजह से, इस पॉइंट पॉजिटिव चार्ज की वजह से इस पर जो चार्ज इंड्यूस होगा यहाँ पर, वो चार्ज नेगेटिव इंड्यूस होगा लाइक this, और उतना ही चार्ज यहाँ पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस होगा। आपको पता होना चाहिए कि इंड्यूस चार्जेस हमेशा पेयर में आते हैं और इक्वल एंड अपोजिट आते हैं। आप जैसे ही एक न्यूट्रल प्लेट के सराउंडिंग में रखोगे, इंड्यूस चार्जेस पिक्चर में आ चुके हैं, इसलिए क्या होगा कि यहां से ओरिजिनेट होने वाली फील्ड लाइंस यहां पे टर्मिनेट हो जाएंगी लाइक this. और आपको ये बात अच्छी तरह पता होगी कि पॉजिटिव चार्ज की फील्ड लाइंस यहां से जब अराइज होंगी तो फील्ड लाइंस कंडक्टर के परपेंडिकुलर टर्मिनेट होती है लाइक this. और आपको ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि जितनी फील्ड लाइंस इधर टर्मिनेट हो रही हैं उतनी ही फील्ड लाइंस यहाँ पॉजिटिव चार्ज से फिर ओरिजिनेट हो जाएंगी। तो ये कुछ पैटर्न होगा फील्ड लाइंस का अगर किसी पॉइंट पॉजिटिव चार्ज के सराउंडिंग में कोई मेटल शीट रखी हुई है तो। अब देखिए इससे मैच करने वाला कौन सा पैटर्न है, पहला ही ऑप्शन इससे मैच कर रहा है तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट था। सेकंड ऑप्शन क्यों गलत है, आप देखिए कि सेकंड ऑप्शन में क्या कर रखा है कि देखो ये पॉजिटिव चार्ज था तो सारी सारी फील्ड लाइंस इधर आके इस पर टर्मिनेट होनी चाहिए थी, पर कुछ लाइन यहाँ से निकल के ऊपर दिखा रखी है और एक लाइन वर्टिकली डाउनवर्ड दिखा रखी है, तो ये गलत हो जाएगा। ये क्यों गलत है? ये इसलिए गलत है कि आप जानते हो कि जो फील्ड लाइंस है वो कंडक्टिंग सरफेस के परपेंडिकुलर ही एंटर करती हैं और परपेंडिकुलर ही बाहर निकलती हैं। यहाँ कुछ एंगल दिखा रखा है जो 90 डिग्री नहीं है, तो आपको ये बात समझ में आ जाना चाहिए कि ये गलत होगा। और फील्ड लाइंस कभी भी शार्प एजेस नहीं बनाती, यहाँ पे शार्प एजेस हैं इसलिए ये गलत हो जाएगा। तो ये कहानी क्लियर, ठीक है। तो एक आसान क्वेश्चन था, उम्मीद है आपके समझ में भी आ गया होगा और आपने किसी ने गलत नहीं किया होगा। अगर गलत किया था तो दोबारा गलत नहीं करना। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। An electric dipole has magnitude of its charge Q and dipole moment P, right?
It is placed in uniform electric field E. If it if its dipole moment is along the direction of field, the force and potential energy respectively. आपको ये बात पता होनी चाहिए कि अगर मान लीजिए आपने किसी एक्सटर्नल यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई डायपोल रख दिया है, तो जब आप किसी भी डायपोल को एक्सटर्नल यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हो तो ये बात अच्छी तरह आपको पता होना चाहिए कि उस पर लगने वाला फोर्स इक्वल एंड अपोजिट होता है। अगर बच्चा लोग यहाँ पर मेरा कोई डायपोल है जिसका नेगेटिव चार्ज यहाँ रखा हुआ था और यहाँ से किसी डिस्टेंस पर पॉजिटिव चार्ज रखा हुआ है और ये एक सिस्टम पूरा का पूरा जो है उसको हम डायपोल बोलते हैं। अब जरा मुझे एक बात बता दीजिए आप कि अगर मैं आपसे ये पूछूं कि यार पॉजिटिव चार्ज पे किस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, तो आप कहेंगे पॉजिटिव चार्ज पे लगने वाला फोर्स फील्ड के डायरेक्शन में होता है, तो इधर फोर्स लगेगा क्यू ई। फिर आपसे कहा जाए कि यार नेगेटिव चार्ज पे किधर फोर्स लगेगा, आप कहेंगे सर नेगेटिव चार्ज पे हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड का अपोजिट फोर्स लगता है, तो ये भी फोर्स हो जाएगा क्यू ई अपोजिट डायरेक्शन में। दोनों फोर्स इक्वल एंड अपोजिट हैं तो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, तो जो एफ नेट है वो तो जीरो मिलेगा। रही बात पोटेंशियल एनर्जी की, तो पोटेंशियल एनर्जी जो होती है डायपोल की एक्सटर्नल फील्ड के अंदर U that is minus P dot E which can be written as minus P E cos theta. अब इस पोटेंशियल एनर्जी की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज होती हैं, तो U जो मिनिमम होता है वो तब होता है जब थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री होगी। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड और डायपोल मोमेंट दोनों सेम डायरेक्शन में अगर हैं तो थीटा जीरो होगा, और जब कोस जीरो आप पुट करोगे तो U minimum मिल जाएगा आपको माइनस पी। ये मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी है। ये कब होगा? जब थीटा की वैल्यू क्या होगी? जीरो डिग्री। और U जो मैक्सिमम होता है वो कितना होगा? प्लस पी। और ऐसा कब होगा? जब थीटा की वैल्यू 180 डिग्री होगी। That means ये तो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया ई, और इलेक्ट्रिक फील्ड अगर राइटवर्ड है तो dipole moment vector opposite direction में होना चाहिए पी। ऐसे किस सिचुएशन के अंदर जो थीटा की वैल्यू है वो 180 डिग्री है, तो यहां you maximum होगा और यहां you minimum होगा, तो आपका जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो होगा थर्ड, कि साहब नेट फोर्स जीरो है, पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है। लेकिन आपको यहां एक कंसेप्ट और क्लियर करना है, और वो कंसेप्ट क्या है कि जब भी किसी सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होती है तो वो सिस्टम के लिए अनस्टेबल इक्विलिब्रियम होता है, और जब किसी भी सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होती है तो वो स्टेबल इक्विलिब्रियम होता है। तो वो ये भी पूछ सकता था कि इस पे लगने वाला फोर्स क्या है और इसके इक्विलिब्रियम का टाइप क्या है। तो इस सिचुएशन के अंदर इस पे लगने वाला नेट फोर्स जीरो है और ये इसकी स्टेबल इक्विलिब्रियम वाली कंडीशन है। होपफुली आपके समझ में आ गया होगा। Now we have to move to the next question, और ये क्वेश्चन आपके पास है हमारे पास next question, the height at which the weight of the body becomes one by ninth of its weight on the surface of the earth. बच्चा पार्टी, एक आसान सवाल था जो सबका सही होना चाहिए था कि मान लीजिए अर्थ का रेडियस are है, तो अर्थ के सरफेस पर जो g की वैल्यू होती है, g on the surface of the earth which is equal to g, which can be written as g m by r square, ये g है।
अब आपसे पूछा है कि साहब कितनी हाइट पर, मान लीजिए ये हाइट एच है, यहां से हाइट एच है, इस हाइट पर मुझे कितना वेट चाहिए, वन बाई नाइन्थ। तो वेट अगर वन बाई नाइन्थ चाहिए तो जी की वैल्यू भी वन बाई नाइन्थ हो जाएगी। तो यहां पर जो अगर मान लीजिए यहां से जो डिस्टेंस है ये तो एच है, यहां से ये हाइट एच है, लेकिन सेंटर से जो डिस्टेंस है अर्थ के सेंटर से, वो आर की वैल्यू लिखी जाएगी एच प्लस कैपिटल आर। और यहां पर जो जी की वैल्यू लिखी जाती है G dash which becomes equals to G capital M upon small R square. अब आप मुझे बताइए कि आर की वैल्यू क्या हो जाए कि जी डैश जो है वो वन बाई नाइन रह जाए। वेट का वन बाई नाइन रहने की शर्त क्या है कि जी की वैल्यू भी वन बाई नाइन रहनी चाहिए। तो अगर इसको मैं तीन गुना कर दूं, सेंटर से जो डिस्टेंस है वो तीन गुनी कर दूं तो तीन का स्क्वायर नाइन हो जाएगा। तो ये मैं लिख दूंगा कि सब G capital M upon three R का होल स्क्वायर मैं लिख सकता हूं, और ये बन जाएगा G capital M upon nine R square. ये मेरे पास पहले सरफेस वाला जी था तो जी डिवाइडेड बाई नाइन हो गया। इसका मतलब ये हुआ स्मॉल are की वैल्यू आपको थ्री आर चाहिए और स्मॉल are की वैल्यू है एच प्लस are, और यहां से आप एच की वैल्यू निकाल लेंगे, ये टू are हो जाएगा। इतना करने की जरूरत नहीं होती, आप सीधी सीधी बात करेंगे कि साहब अर्थ के सरफेस से सरफेस का जो डिस्टेंस है सेंटर से वो आर है, तब जी की वैल्यू जी होगी। G inversely proportional to R square होता है। अगर मुझे जी की वैल्यू वन बाई नाइन चाहिए तो सेंटर से डिस्टेंस जो है वो तीन गुनी करनी पड़ेगी क्योंकि वो स्क्वायर है, तो तीन गुनी करनी पड़ेगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहां से यहां तक का डिस्टेंस, सरफेस तक का डिस्टेंस अगर आर है और मुझे तीन गुना करना है तो फिर यहां से रेडियस का दो गुना करना पड़ेगा, तो two R will be the right answer, ये आपका आंसर होगा। Now move करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला जो हमारा सवाल है वो सवाल ये है, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट। ये क्वेश्चन समझना है बच्चा पार्टी। होगा क्या, मान लीजिए हमारे जो अर्थ है उसका मास कैपिटल एम है। अब हम जानते हैं कि जी की वैल्यू इफेक्टिव होने के लिए, जी की वैल्यू इफेक्टिव होने के लिए मास का एस्ट्रोनॉमिकल साइज का होना जरूरी है। हम मैकेनिक्स में क्या पढ़ते हैं, हम मैकेनिक्स में यह पढ़ते हैं कि जो आपका रेडियस है अर्थ का वो आर है, और स्मॉल हाइट्स की जब हम बात करते हैं और वहां पे स्मॉल पार्टिकल्स को रिलीज करते हैं तो उस खुद पार्टिकल, स्मॉल पार्टिकल का जो खुद का जी होता है, आप समझते हो कि हर मास अपने आप में acceleration due to gravity produce करता है या अपने सराउंडिंग में ग्रेविटेशनल फील्ड प्रोड्यूस करता है। अब अर्थ के सराउंडिंग में अगर इसका acceleration due to gravity G है तो अगर कोई मास नेग्लिजिबल ले लिया, जैसे मैं आपसे कहूं कि यार ये मेरे पास पॉइंटर है या ये मार्कर है, इसका खुद का जी होता है क्या इसके सराउंडिंग में? आप कहेंगे sir acceleration due to gravity तभी इफेक्टिव आता है किसी भी मास का जब वो एस्ट्रोनॉमिकल साइज का हो। छोटी बॉडीज का खुद का जी इफेक्टिव नहीं होता। तो यहां सवाल के अंदर बहुत ट्रिकी चीज आपको दी गई है कि एक बॉडी है जो सुपर डेंस मटेरियल की बनी हुई है, मतलब वो बॉडी है तो पार्टिकल की तरह, पर उसकी डेंसिटी इतनी ज्यादा है कि उस पार्टिकल के अंदर अर्थ का दोगुना मास छिपा हुआ। तो आप यहां क्या देखेंगे, with mass twice of the mass of the earth. इसका यह मतलब हुआ कि अगर मान लीजिए अर्थ के सराउंडिंग में, ये यहां तक का सेपरेशन मैं मतलब एच ले लेता हूं, अर्थ के सराउंडिंग में अर्थ की वजह से यहां अगर जी की वैल्यू जी लूंगा, आप जानते हो कि जो जी होता है मेरे पास वो G capital M upon R square होता है। तो आपसे कहा है मास डबल है, और अगर मैं मास को डबल कर दूं तो मास को डबल करते मेरा जो जी डैश है वो भी टू टाइम्स ऑफ जी हो जाएगा। तो आप एक बात बताइए मुझे कि यहां एक पार्टिकल है जो सुपर डेंस मटेरियल का बना हुआ है, इसका मास टू एम है, इन दोनों के सेंटर्स के बीच का कुछ ना कुछ डिस्टेंस था और उस डिस्टेंस के कंपैरिजन में एच छोटा है। मतलब मैं ये कहना चाहूंगा कि आप मुझे बताइए अर्थ को, हम इसको कंपेयर करते हैं, समझिएगा ध्यान से, यहां से अर्थ का पूरा का पूरा मास यहां कंसिडर कर लिया जाए एम मास, और अर्थ के सेंटर से इसका कुछ ना कुछ डिस्टेंस था, तो अर्थ की वजह से जो यहां जी होगा वो इस तरफ होगा जी, और जो सुपर डेंस मटेरियल है जिसका कि मास टू एम है उसकी वजह से अर्थ के सेंटर पे जो जी आएगा, क्योंकि मास डबल है तो वो आ जाएगा टू जी। तो जैसे आप इनको छोड़ोगे, अर्थ तो उस पार्टिकल की तरफ टू जी से एक्सेलरेट होगी और पार्टिकल अर्थ की तरफ जी से एक्सेलरेट होगा। आप मुझे बताइए दोनों एक्सेलरेशन अपोजिट डायरेक्शन में हैं, then what will be the relative acceleration? A relative की बात करूंगा बच्चा लोग तो ये हो जाएगा थ्री जी। आप सब जानते हो कि वेक्टर क्वांटिटी एक्सेलरेशन जब अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं और मुझे रिलेटिव निकालना होता है तो मैं एडअप कर देता हूं। अब हमने मैकेनिक्स में कई बार पढ़ा हुआ है कि जो टाइम टेकन मैं कैलकुलेट करता हूं वो होता है under root of two S by A. ये आप कब यूज करते हो? जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो और आपने पार्टिकल्स को रेस्ट से रिलीज किया हो। तो इनके सरफेसेस के बीच का सेपरेशन एच था, तो एस की जगह तो एच आ जाएगा, तो यहां तो लिख दूंगा मैं under root of two H. अब ए को रिलेटिव रखना पड़ेगा, तो रिलेटिव एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा थ्री जी, तो यहां लिख दिया मैंने three G. So our answer will be under root of two H by three G. So third is the right answer. था अच्छा क्वेश्चन, उम्मीद है आपने इसको सही किया होगा, नहीं किया तो अगली बार सही करेंगे। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला सवाल हमारा थर्टी है, ये अपने आप में बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। इसमें बच्चों ने गच्चा खाया होगा जिनके कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं होंगे। यहां एक मजेदार चीज लिखी हुई है, उस मजेदार चीज को मैं आपको समझाना चाहूंगा। If an earth satellite moves in lower orbit, जब भी वो लोअर ऑर्बिट की बात करेगा, इसका सिंपल सा मतलब है सैटेलाइट अर्थ के सराउंडिंग में वहां रिवॉल्व कर रहा है जहां एयर का रेजिस्टेंस अवेलेबल है। ये अंडरस्टूड होना चाहिए, ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। अब ध्यान से समझिएगा बच्चा पार्टी, अगर मान लो ये सैटेलाइट है, ये सैटेलाइट है और ये हमारी अर्थ है। मान लीजिए सैटेलाइट ऐसी जगह पे मूव कर रहा है जहां हवा का रेजिस्टेंस है। इन जनरल तो हमारे दिमाग में यह आता है कि हवा का जो रेजिस्टेंस होता है वो स्पीड को कम कर देता है, या किसी भी तरह का रेजिस्टेंस फोर्स स्पीड को कम कर देता है। यहां बहुत जबरदस्त चीज होगी, पहले एक चीज समझने की कोशिश कीजिए। मैं एक सवाल आपसे करता हूं कि कोई पार्टिकल किसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है और जिस तरफ मूव कर रहा है डेफिनेटली उसका मोमेंटम उधर ही होगा, और जिधर पार्टिकल का मोमेंटम है उसी डायरेक्शन में अगर मैं उस पर फोर्स अप्लाई कर दूंगा तो वो अप्लाइड फोर्स उसका मोमेंटम बढ़ाएगा या कम करेगा। आपका आंसर होगा सर अगर आप जिस डायरेक्शन में मोमेंटम है उधर ही फोर्स अप्लाई करेंगे तो डेफिनेटली मोमेंटम बढ़ा देगा। और अगर मोमेंटम बढ़ जाता है तो हम सीधी सीधी बात कह सकते हैं कि when applied force is in the direction of linear momentum, momentum will increase, and if applied force is opposite to the direction of linear momentum, definitely momentum will be decreases. Same condition torque के साथ होती है कि अगर एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन में टॉर्क आ जाए तो एंगुलर मोमेंटम को बढ़ा देगा, और एंगुलर मोमेंटम के अपोजिट डायरेक्शन में टॉर्क आ जाए तो एंगुलर मोमेंटम को कम कर देगा। अब यहां बहुत जबरदस्त कंसेप्ट क्या है, आपको पता है सैटेलाइट के रिवॉल्व करने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स मिलेगा G M M upon R square से, और ये प्रोवाइड करेगा M V square by R. I hope you all are aware about this formula. Now we can cancel out this R R, M cancel नहीं करना है क्योंकि यहीं से हमें एक रिलेशन निकालना है। इधर बचा G M M, G capital M small M, यहां बचा M V square, M V square को स्पीड करके लिखूंगा we into we, और जो यहां का आर बचा था उसको मैंने यहां लिख दिया। तो आप मुझे बताइए एक सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व करने वाले सैटेलाइट का मास अगर m है, स्पीड v है, तो उसका angular momentum m v r होगा नहीं होगा? तो इसको मैं लिख सकता हूं angular momentum multiplied by v, और ये g m और m सब कांस्टेंट है तो ये कांस्टेंट होगा। तो एक ब्रह्मास्त्र आपको मिला है, हर प्लेनेटरी मोशन के लिए कंसेप्ट वैलिड है। अब यहां एक जबरदस्त चीज आ जाएगी कि साहब अगर एंगुलर मोमेंटम और वेलोसिटी का प्रोडक्ट कांस्टेंट रहेगा तो जहां एंगुलर मोमेंटम बढ़ जाएगा वहां स्पीड कम हो जाएगी, और जहां एंगुलर मोमेंटम घट जाएगा वहां स्पीड बढ़ जाएगी। अब तुम्हारे काम की चीज आएगी जो सवाल में पूछी है, मैं सवाल बाद में पढ़ूंगा, पहले कंसेप्ट सिखा रहा हूं। तो मैं आपसे अगर ये जानना चाहूं कि बच्चा पार्टी मुझे एक बात बता दीजिए कि अगर आपसे कहूं कि यार अगर सैटेलाइट जहां रिवॉल्व कर रहा है लोअर ऑर्बिट के अंदर, वहां हवा का रेजिस्टेंस है, तो रेजिस्टेंस फोर्स तो डेफिनेटली वेलोसिटी के अपोजिट लगेगा। So this will be the direction of resistance force, F resistance. अब रेजिस्टेंस फोर्स का अर्थ के सेंटर के अबाउट टॉर्क जो आएगा वो किधर आएगा कि साहब ये पार्टिकल है, ये आर है, ये एफ आर था, तो डेफिनेटली जो टॉर्क आएगा वो इस सेंस में आएगा, आउट टू the plane बोल सकता हूं या मैं बोल सकता हूं anti clockwise. So this is the direction of torque due to the resistance force. कहानी के लिए ये समझना जरूरी है। Now if satellite is revolving in clockwise sense, definitely angular momentum will be also in this sense. अब बताइए रेजिस्टेंस फोर्स का जो टॉर्क आ रहा है क्या वो एंगुलर मोमेंटम के अपोजिट आ रहा है? तो रेजिस्टेंस फोर्स का टॉर्क एंगुलर मोमेंटम के अपोजिट आ रहा है तो डेफिनेटली ये एंगुलर मोमेंटम को डिक्रीज करेगा और इसलिए वेलोसिटी को बढ़ना पड़ेगा।
तो अब सवाल पे आ जाइए, if as an Earth satellite moves in a lower orbit, there is some dissipation of energy and but the satellite speed is increased. तो जिन बच्चों को नॉलेज नहीं थी कंसेप्ट की, उनके लिए तो बहुत मुश्किल सवाल था कि साहब एनर्जी डिसिपेटेड हो रही है because of resistance force और स्पीड बढ़ रही है। Yes, speed will be definitely increases. अब दूसरी चीज समझिएगा, रीजन लिखा हुआ है the speed of satellite is the constant quantity. Very sad. आपने यहां देख लिया कि जो सैटेलाइट की स्पीड होती है वो होती है under root of G M by small R, तो ये आर पे डिपेंड करेगा। और यहां आपने क्या देख लिया कि एयर रेजिस्टेंस अगर है या किसी भी तरह का रेजिस्टेंस फोर्स अवेलेबल है in case of planetary motion, तो स्पीड बढ़ना शुरू हो जाती है। और जब स्पीड बढ़ रही है तो ये तो कांस्टेंट है, ये पैरामीटर तो कांस्टेंट आप बदल नहीं सकते, अर्थ का मास नहीं बदल सकते, यूनिवर्सल कांस्टेंट नहीं बदल सकते, तो स्पीड बढ़ रही तो पक्का आर कम हो रहा होगा। मतलब ये जो सैटेलाइट है अपना रेडियस कम करता हुआ, स्पाइरल पाथ फॉलो करता हुआ अल्टीमेटली अर्थ की सरफेस पर आके कोलैप्स हो जाएगा। अब दूसरी चीज हमारे पास समझ में आती है कि साहब देखिए, डिसिपेशन ऑफ द एनर्जी की बात करते हैं, क्या उसका एनर्जी लॉस हो रहा है? यस, एनर्जी लॉस हो रहा है my dear. Just keep in mind, यहां दो तरह की एनर्जी इस पिक्चर में है, one is the potential energy and another is the kinetic energy. आप मुझे बताइए, जब अर्थ की सरफेस से बाहर ऊपर चलते हैं अपन, आपने ग्रेविटेशन में पढ़ा होगा, तो पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो इंफिनिटी पे मैक्सिमम होती है, वो जीरो होती है। और जो बाउंड एरियाज होते हैं वहां पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव होती है। तो आपको ये बात समझ में आ जाना चाहिए कि जैसे जैसे सैटेलाइट अर्थ की सरफेस की तरफ आएगा, इसकी पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज होगी और काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है, पर because of resistance force picture में आ गया तो ओवरऑल एनर्जी तो कम होगी। तो कहानी ये थी कि मेरा ये वाला जो हाथ है, मान लीजिए काइनेटिक एनर्जी ये तो बढ़ेगी और ये पोटेंशियल एनर्जी ये घटेगी। तो अगर जितनी काइनेटिक एनर्जी बढ़ी उतनी ही पोटेंशियल एनर्जी कम हो जाती है, तो एनर्जी कंजर्व रहता, एनर्जी में कोई लॉस नहीं आता। पर यहां होता क्या है कि जिस रेट से काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही होती है उससे ज्यादा तेजी से पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही होती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ओवरऑल एनर्जी की वैल्यू कम होती है। सो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, सीख लिया होगा, अगर नहीं पता था तो आज सीख लिया होगा, आज के बाद बात कीजिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग कंसेप्ट था। सो आंसर की बात करते हैं, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, लेकिन दूसरा स्टेटमेंट गलत है। तो which is the right answer? Assertion is true but reason is false. चलो मूव करते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला जो आपका सवाल है ये भी एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यहां देखिए कि दो लार्ज मेटल प्लेट्स हैं जिनको आपने चार्ज Q1 और Q2 दिया है। आपसे पूछा है कि B की इनर सरफेस पे यहां चार्ज कितना होगा। तो मैं एक आसान तरीका बताता हूं, आसान तरीका बहुत आसान है, ध्यान से देखिएगा। ये मेरे पास मान लीजिए कि ऊपर वाली प्लेट A है, इसको मैंने दिया Q1 charge. आप जानते हो कि जो मेटल प्लेट को दिया जाता है चार्ज वो दोनों सरफेस पे बराबर बराबर आता है। तो अगर ये आइसोलेटेड होती तो इधर आता Q1 by two, इधर भी आता Q1 by two. इसी तरीके से अगर मान लीजिए B एक आइसोलेटेड प्लेट होती और इसको मैं Q2 charge दूंगा तो बच्चा इधर आएगा Q2 by two, इधर भी आएगा Q2 by two.
राइट। अब इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि जब ये दोनों एक दूसरे के सराउंडिंग में रखी जाएंगी तो ये यहां इंड्यूस करेगा minus Q one by two और यहां इंड्यूस करेगा plus Q one by two. ये यहां इंड्यूस करेगा minus Q two by two और यहां इंड्यूस करेगा plus Q two by two. अब बताइए ये प्लेट ए थी और ये प्लेट बी है, तो बी के इनर सरफेस पे चार्ज कितना हो गया? आप कहेंगे सर ये है Q2 by two और ये है Q1 by two minus के अंदर, तो इसका जो चार्ज मिलेगा वो Q2 minus Q1 by two मिलेगा। आप देखिए ऑप्शन में कौन सा आंसर सही है, तो Q2 minus Q1 by two is the second answer, that's why this is the true answer. आपने एक तरीका और सीखा होगा कि जो मल्टीपल प्लेट्स एक दूसरे के सराउंडिंग में रखी जाती है उनकी आउटर सरफेस पे जो चार्ज आता है वो टोटल चार्ज का हाफ होता है। तो यहां टोटल चार्ज होगा Q1 plus Q2, तो यहां जो चार्ज आएगा वो Q1 plus Q2 by two आएगा और यहां जो चार्ज आएगा वो भी Q1 plus Q2 by two आएगा। अब इसका चार्ज कंजर्व रहना है, तो अगर मान लीजिए यहां का जो चार्ज है वो QA है, तो आप कहेंगे this plus QA must be equal to capital Q1, क्योंकि इसका चार्ज कंजर्व रहना है। इसी तरीके से अगर यहां का चार्ज मैं QB ले लूंगा तो this plus QB must be equal to Q2। जब यहां से QB solve करेंगे बच्चा पार्टी तो भी आंसर यही आएगा। ठीक, तो उम्मीद आपके कंसेप्ट समझ में आ गया होगा और इस तरह के सवालों की प्रैक्टिस आपको करनी है। मूव करते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। अगला सवाल हमारा है 32, which of the following is not possible by combination of four resistors of equal to 8 ohm। मेरे पास R equals to 8 ohm के चार रेजिस्टेंस है। कितने रेजिस्टेंस है? 4 रेजिस्टेंसेस। तो यार जब हम रेजिस्टेंस को सीरीज में जोड़ते हैं तो इफेक्टिव रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। तो अगर आप सारे के सारे रेजिस्टेंसेस को सीरीज में जोड़ दोगे, चारों के चारों सीरीज में जोड़ दोगे, तो बताओ आर इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या आएगी कि साहब अगर 8 ओम के चार रेजिस्टेंस सीरीज में जोड़ दूंगा तो जो मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी वो 32 ओम होगी। ये आर मैक्सिमम है। और अगर सबको पैरेलल में जोड़ देता तो आर इक्विवेलेंट की जो वैल्यू होती वो 8 ओम डिवाइडेड बाई 4 मतलब 2 ओम होती। ये आर मिनिमम है। तो आपको चार जो 8 ओम के रेजिस्टेंस दिए गए हैं उनसे मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू आप कितनी फाइंड आउट कर सकते हो, 32, और मिनिमम वैल्यू कितनी, 2 ओम। इसके बीच में हर वैल्यू पॉसिबल है, मिनिमम 2 ओम और मैक्सिमम 32। आप ऑप्शन देखिए, क्या 2 और 32 के बीच में जो लाइक करने वाली जितनी भी वैल्यूज होंगी वो सब एग्जिस्ट करेंगी, मतलब ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है, ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए हमारा आंसर भी यही हो जाएगा कि साहब आप 4 ओम के 4 रजिस्टर्स के कॉम्बिनेशन से वन ओम रेजिस्टेंस पॉजिटिव कर सकते हैं। So what is the right answer? आसान सवाल था वैसे ना। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The equivalent resistance between A and B, A और बी के बीच में इफेक्टिव रेजिस्टेंस क्या होगा? तो आप मुझे बताइए बच्चा पार्टी, ये और ये जो दो पॉइंट है इनके बीच में ये टू आर और टू आर पैरेलल में है, तो जब टू आर और टू आर पैरेलल में होगा तो इसका इक्विवेलेंट मिलेगा आर, मतलब इन दोनों से आपको आर मिला। अब आर और आर आपस में सीरीज में है तो ये कितना मिल जाएगा आपको, ये मिल जाएगा टू आर। फिर यहां पे भी टू आर है, टू आर और टू आर आपस में इसके बीच में पैरेलल में है, तो ये पूरा का पूरा जो आपको मिल जाएगा वो मिल जाएगा आर। अब बताइए आर के साथ ये पूरा आर सीरीज में है तो ये टू आर हो जाएगा और ये भी टू आर है, तो two R and two R in parallel will gives R, so answer should be R. फिर से समझाऊं, बहुत आसान था, फिर से बात कर लेते हैं। चलिए चलिए सर फिर से बात करते हैं। देखिए ये टू आर और टू आर पैरेलल में तो कितना देगा आर, आर के साथ ये आर सीरीज में है तो ये पूरा कितना बन जाएगा हमारे पास टू आर। अब इस टू आर के साथ ये टू आर पैरेलल में है तो यहां जो पूरा बनेगा आपके पास वो आएगा आर। इस आर के साथ ये आर सीरीज में है तो ये पूरा टू आर हो जाएगा और इधर भी टू आर है। अब टू आर और टू आर आपस में पैरेलल में है तो टू आर और टू आर अगर पैरेलल में होंगे तो कितना देगा बच्चा party R. So answer will be R. बहुत आसान सवाल था। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In a wire of cross section radius r, free electron travel with the drift velocity v when current I flows through the wire. ठीक है, what is the current in another wire of half of the radius? जब आप रेडियस को हाफ करोगे बच्चा पार्टी तो एरिया हो जाएगा A dash becomes equals to A by four. आप जानते हो जो रेजिस्टेंस वायर होता है वो सिलेंड्रिकल होता है और इसका जो एरिया होता है ए वो पाई आर स्क्वायर होता है। तो जब मैं रेडियस की वैल्यू हाफ कर दूंगा तो एरिया वन बाई फोर रह जाएगा। ये तो इन्फॉर्मेशन मुझे यहां से मिल गई। And same material, material same है, मतलब उसके जो number of free electrons per unit volume है वो भी सेम है। Then drift velocity is two V, drift velocity two V हो गई। आपको बताना क्या है कि करंट की वैल्यू क्या हो जाएगी। तो बच्चा party I becomes equals to होता है N A E V D. Material same है तो आपने एन सेम ले लिया, ई तो हमेशा सेम रहना ही रहना है, मतलब I is proportional to A and proportional to V D हो जाएगा। मतलब मैं सीधी सीधी बात कर सकता हूं आई डैश, अगर मैंने एरिया को कर दिया वन बाई फोर तो ये हो जाएगा वन बाई फोर, और ड्रिफ्ट वेलोसिटी कर दी डबल तो फिर हो जाएगा टू टाइम्स। तो एरिया की वजह से तो चार गुना वन बाई फोर्थ रह जाएगा और वेलोसिटी की वजह से दो गुना होगा। मतलब मैं सीधी सीधी बात कर सकता हूं, मेरी जो करंट है जब मैं एरिया को वन बाई फोर करूंगा तो करंट आई बाई फोर रह गई, फिर जब मैंने ड्रिफ्ट वेलोसिटी डबल की तो वो दोगुनी हो गई, तो आई बाई फोर का दो गुना कितना हुआ, आई बाई फोर का दो गुना अगर मैं करूंगा तो ये आंसर आएगा आपका आई बाई टू। तो आप डायरेक्ट निकाल सकते थे इसे, या फिर आप कंपेरिजन कर लें। आप ऐसे कर सकते हैं कि साहब आई टू by I one becomes equals to, हमें पता है प्रोपोर्शनलिटी आ रही है ए और वी डी के साथ, तो ये हो जाएगा मेरे पास A one V one upon A two V two. यहां से भी आप आई टू निकाल सकते हो, ठीक है। तो आंसर आपका क्या आ जाएगा बच्चा party, I by two, that is the what third is the right answer. एक इजी क्वेश्चन था, उम्मीद है आप इसको सोल्व कर चुके होंगे, आपने सही किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास, ये तो इंफॉर्मेटिव है, आपको पता होना चाहिए था। Arrange the following materials in increasing order of the resistivity. Resistivity का इंक्रीजिंग ऑर्डर की बात की जा रही है, तो आप मुझे बताइए क्या क्या है आपके पास, एक कॉपर है, नाइक्रोम है, जर्मेनियम है और सिलिकॉन है। तो इसमें सबसे ज्यादा अच्छा कंडक्टर जो होता है वो कॉपर होता है, तो कॉपर की रेजिस्टिविटी सबसे कम होगी। और जर्मेनियम और सिलिकॉन की अगर आप बात करेंगे तो सिलिकॉन जो है उसके कंपैरिजन में जर्मेनियम बेहतर कंडक्टर होता है, तो जर्मेनियम की रेजिस्टिविटी कम होगी। इंफॉर्मेटिव है, तो सबसे पहले सबसे बेहतर सबसे अच्छा जो कंडक्टर होता है वो तो कॉपर होगा, ठीक है, कॉपर सबसे अच्छा कंडक्टर होगा। उसके बाद नाइक्रोम की बात करेंगे आप, राइट, उसके बाद बात करेंगे जर्मेनियम की, और फिर बात करेंगे सिलिकॉन की, राइट। आप मुझे बताइए सबसे अच्छा कंडक्टर ये है तो इसकी रेजिस्टिविटी सबसे कम होगी, फिर नाइक्रोम। ये तो ऑर्डर बिल्कुल सही था यार, मतलब पहला ही आंसर सही है, इंफॉर्मेटिव था, आपको पता होना चाहिए कि किसकी कंडक्टिविटी ज्यादा होती है किसकी कम होती है। उसी ऑर्डर में आपको कंडक्टिविटी सेट कर लेना है और उसका रेसिप्रोकल आपको रेजिस्टिविटी सेट कर लेना है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि 36 है। A clock S is based on oscillation of the spring and a clock P। जो S clock है वो तो स्प्रिंग पे बेस्ड है और जो P clock है वो पेंडुलम पे बेस्ड है। आप जानते हो स्प्रिंग पे बेस्ड जो जितनी भी क्लॉक्स होती हैं उनका जो टाइम पीरियड होता है वो जी पे डिपेंड नहीं करता, ठीक है, जबकि पेंडुलम का टाइम पीरियड या पेंडुलम बेस्ड वॉच जो होती है उसका टाइम पीरियड जो है वो जी पे डिपेंड करता है, ठीक है। आपसे कहा जाता है based on the pendulum motion both clocks run at the same time on the surface of the earth. Earth पे दोनों सेम टाइम शो कर रही है। On a planet having the same density as the earth but twice of radius. अब वहां जी देखेंगे, जो जी की जो वैल्यू होती है वो G M upon R square होती है, जी बाई are square ये होता है four upon three pi R cube into rho, मतलब वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। आप आर से एक आर को कैंसिल कर देंगे तो स्क्वायर बचेगा, ये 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 सब कांस्टेंट है, तो आप कह सकते हो जी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रो होगा एंड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू जो है वो आर स्क्वायर होगा। मतलब ये हुआ, समझ में आ गई बात, आर स्क्वायर था, सॉरी ये आर स्क्वायर था तो ये आर बचेगा, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू are होगा, राइट।
अब मुझे बताइए, आपसे ऐसा कहा जाता है कि हम ऐसे प्लेनेट पे लेके चले गए वहां पर जहां डेंसिटी सेम है, मतलब डेंसिटी नहीं बदली है, पर जो रेडियस है वो दो गुनी है, तो रेडियस को दो गुना कर दोगे तो जो जी डैश है वो भी टू टाइम्स ऑफ जी हो जाएगा। अब आपको पता है कि यार स्प्रिंग पेंडुलम जो है उसका टाइम पीरियड चेंज नहीं होगा जी बदलने से, लेकिन जो हमारी पी वॉच है उसका जो टाइम पीरियड है टी पी जो है वो होगा two pi under root of L by G, G dash हो जाएगा। और क्योंकि आपका जी बढ़ चुका है तो टाइम पीरियड कम हो जाएगा, और अगर टाइम पीरियड कम हो गया इसका मतलब उसका ऑसिलेशन फास्ट हो जाएगा। याद रहे जी बढ़ने पर टाइम पीरियड कम हो जाएगा, टाइम पीरियड कम होगा तो ऑसिलेशन फास्ट हो जाएगा, तो जो पी वॉच है वो फास्ट हो जाएगी as compare to the S. अब आप देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, S will run faster than P, गलत, पी फास्ट हो जाएगी, P will run faster than S, so second is the right answer. उम्मीद है क्वेश्चन भी आपके समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब हम मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, कंडक्टर्स पे बेस्ड है, कंडक्टर की प्रॉपर्टीज पे क्वेश्चन था। अगर आपको प्रॉपर्टीज कंडक्टर की आती थी तो आप बहुत आसानी से इसको सोल्व कर सकते थे। आपसे क्वेश्चन में कहा जाता है if we have an irregular shaped conductor as shown and charge is given to it, choose the correct statement. सही बताना है बच्चा पार्टी। पहला स्टेटमेंट देखते हैं, the electric field and electric potential at P is maximum among all the points of the conductor. Wrong. Conductor की एक प्रॉपर्टी होती है कि कंडक्टर का जो वॉल्यूम इंक्लूडिंग सरफेस इक्विपोटेंशियल होता है, मतलब पोटेंशियल तो यहां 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 अंदर भी सब जगह सेम होगा। V will be same everywhere. V क्या होगा? सेम। V में कोई चेंज नहीं आएगा। लेकिन आपने एक चीज पढ़ी होगी कि कंडक्टर के शार्प एजेस पे चार्ज डेंसिटी ज्यादा होती है, सिग्मा जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू are होता है। तो जहां शार्प एज है वहां चार्ज डेंसिटी ज्यादा है और इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू होती है सरफेस पे वो सिग्मा बाय एप्सिलॉन not होती है। तो जो शार्प एजेस है, शार्प एजेस पे चार्ज डेंसिटी ज्यादा होने की वजह से वहां इलेक्ट्रिक फील्ड भी स्ट्रॉन्ग होगा, राइट। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि सभी पॉइंट्स पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल तो सेम होगा, लेकिन पी पॉइंट्स पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ज्यादा होगी। तो पहला तो गलत हो गया, दूसरे पर आते हैं, the electric field at P is maximum, बिल्कुल absolutely correct, and electric potential same is all points, so this is the right answer. The question is based on properties of the conductor. तो अब तक हम डिस्कस कर चुके हैं क्वेश्चन नंबर 37 तक। उम्मीद है यहां तक के सारे सवाल आपके समझ में आए होंगे। आगे मूव करते हैं 38 क्वेश्चन पे। देखिए क्वेश्चन क्या है, current drawn by the battery just after switch S is closed. जैसे ही स्विच को आप क्लोज करोगे कितना करंट ड्रॉ होगा? आप जानते हो बच्चा, at t equals to zero when Switch is closed, capacitor behave like conducting wire. तो जैसे आपने स्विच क्लोज किया, ये कैपेसिटर एक कंडक्टिंग वायर की तरह बिहेव करेगा। मतलब सर्किट कैसा बन गया आपका, ये रेजिस्टेंस आर, फिर ये वाला रेजिस्टेंस आर है हमारे पास, फिर ये एक रेजिस्टेंस आर हो गया, और स्विच आपने क्लोज कर ही दिया है, ये आपके पास वी हो गया। अब जरा मुझे बताइए, आर और आर पैरेलल में कितना देंगे, R by two. R by two के साथ आर किस में आएगा, सीरीज में। तो जो करंट यहां से ड्रॉ होगी आई, उसकी वैल्यू होगी V upon equivalent resistance three R by two, इतनी करंट। अब जब ये करंट यहां से आएगी तो ये करंट तो सेम होगी two V by three R, और ये दोनों पैरेलल में है। अगर पैरेलल में रेजिस्टेंस आइडेंटिकल हो तो करंट बराबर बराबर बढ़ जाएगी। इसका मतलब अगर यहां से आई करंट I तो इधर जाएगी आई बाई टू, इधर भी जाएगी करंट I by two. तो अगर आई की value two V by three R है तो I dash, अगर इसको मैं बोल देता हूं, मान लीजिए I dash है, तो I dash की जो वैल्यू होगी वो आई बाई टू होगी, which becomes equal to V by three R. हमसे क्या पूछा है कि current drawn by the battery, just अपन से तो बैटरी से ड्रॉ होने वाली करंट ही पूछी थी तो हमें आई बताना था, तो हमारा answer two V by three R हो जाएगा। So answer is two V by three R, first is the right answer, right. अब एक दिमाग लगाइएगा, after the long time when capacitor is fully charge, what will be the current drawn by the battery. जब कैपेसिटर फुली चार्ज हो जाता है तो वो डीसी के लिए इनफाइनाइट रेजिस्टेंस ऑफर करता है, मतलब इधर से कोई करंट नहीं जाएगी। इसके फुली चार्ज होने पर करंट सिर्फ इधर इधर जाएगी, और जब करंट इसमें जाएगी तो इफेक्टिव रेजिस्टेंस टू आर हो जाएगा, तो यहां से ड्रॉ होने वाली करंट we by two are हो जाएगी। तो टी इक्वल टू जीरो पे करंट जो ड्रॉ हो रही थी वो कितनी थी, two V by three R, और T equal to infinity after long time जो करंट ड्रॉ होगी वो होगी वी बाई टू आर. उम्मीद है यहां तक भी आपके समझ में आ गया होगा। Now we have to move to the next question. Assertion, the electrostatic force between the plates of the charge isolated capacitor decreases when dielectric fills whole space between them. जब भी आपसे between the plate word use करेगा तो आपके दिमाग में क्लिक करना चाहिए कोलम्बियन फोर्स की वो प्रॉपर्टी कि दो चार्जेस के बीच लगने वाला फोर्स किसी थर्ड चार्ज की प्रेजेंस या एब्सेंस से अफेक्ट नहीं होता। तो अगर आप डाइलेक्ट्रिक स्लैब इंसर्ट कर भी देंगे ना, तो प्लेट्स के बीच में लगने वाला जो फोर्स है वो तो एक प्लेट की वजह से दूसरी प्लेट पर तो वही रहेगा। हाँ, डाइलेक्ट्रिक इंसर्ट करने से रिजल्टेंट फोर्स बदल जाता है, राइट। तो जब भी दो प्लेट्स के बीच के फोर्स की बात करेंगे फोर्स वही रहेगा। So the electrostatic force between the plates of the charge isolated capacitor decreases when dielectric fills whole space between them. Decrease नहीं होगा बच्चा, वही रहेगा। इसका मतलब ये असर्शन है वो गलत हो चुका है। रीजन, अच्छा मैं एक बात और क्लियर कर देता हूं, this question is diplomatic.
अगर मैं आपसे कहूं किसी बॉडी पे लगने वाला फोर्स कितना है, तो आप जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं उनका वेक्टर सम बताओगे, राइट। तो यहां भी तरीका वही होना चाहिए था ना, पर क्योंकि ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आता रहता है इसलिए हमें वैसे ही समझाना पड़ेगा जैसा कि हम एग्जाम में जो लोग आंसर देते हैं। तो वो क्या बोलते हैं कि सब दो प्लेट्स के बीच लगने वाला जो फोर्स है वो चेंज नहीं होगा अगर मैं डाइलेक्ट्रिक स्लैब इंसर्ट कर भी देता हूं तो। हाँ, किसी एक प्लेट पे डाइलेक्ट्रिक स्लैब प्लस दूसरी प्लेट की वजह से लगने वाला रिजल्टेंट फोर्स बदल जाएगा। तो जब भी हम बात करते हैं तो रिजल्टेंट फोर्स की बात करते हैं तो आंसर तो चेंज ही होना चाहिए था, पर क्योंकि जब भी क्वेश्चन आता है एज it is आता है, वो दो प्लेट्स के बीच लगने वाले फोर्स की आपस की बात कर रहा होता है, स्लैब का फोर्स इंक्लूड नहीं करता है, इसलिए वो चेंज नहीं होगा, यही माना जाएगा। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो चुका है। दूसरे की बात करते हैं, the electric field the electric field between the plates of the charge isolated capacitor increases when dielectric fields हो। अब ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, ये समझना पड़ेगा आपको कि अगर मेरे पास एक चार्ज्ड कैपेसिटर है तो जब भी आइसोलेटेड चार्ज कैपेसिटर की बात करता हूं, मैंने सोर्स कनेक्ट नहीं किया हुआ है, तो यहां पे बच्चा क्या करते हो आप लोग, अगर आप स्लैब इंसर्ट करोगे इसके अंदर लाइक this, ये डाइलेक्ट्रिक स्लैब इंसर्ट करोगे आप इसके अंदर, तो आप मुझे बताइए Q equal to C V में क्या बदलेगा? आप कहेंगे कि सर अगर आपने सोर्स कनेक्ट नहीं किया हुआ तो Q constant हो जाता है। अगर Q constant हो गया है तो आपको पता है कि अगर Q नहीं बदलेगा तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर आता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होती है, E equal to होता है सिग्मा बाई एप्सिलॉन not. अब आप बताइए क्या Q में कोई चेंज आया? Q में कोई चेंज नहीं आया। जैसे स्लैब इंसर्ट करूंगा तो जो मेरा Q है वो तो कांस्टेंट है, स्लैब की वजह से C हो जाएगा K times of C, तो पोटेंशियल होना पड़ेगा V by K, right. अब आप यहां से देखोगे तो मुझे बताइए क्या चार्ज बदला? कि साहब चार्ज में कोई चेंज नहीं आया। चार्ज में कोई चेंज नहीं आया तो चार्ज डेंसिटी में भी चेंज नहीं आएगा, पर मीडियम तो आ गया, तो यहां के हो जाएगा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ जाएगा या कम हो जाएगा? जो ई डैश की वैल्यू होगी उसकी वैल्यू हो जाएगी sigma by K times of epsilon naught, और आप जानते हो कि ई डैश जो है वो कम हो चुका है ई से। तो दूसरा रीजन है the electric field between the plates of the charge isolated capacitor increases, जो कि गलत है, ये डिक्रीज होगा तो ये भी गलत हो गया। सो हमारा जो आंसर जाएगा assertion and reason both are false. उम्मीद है क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। अब तक हम 39 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। Now we will move to the next question 40। एक आसान सवाल है, बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, आप आराम से कर सकते हैं। मैं आपको तरीका बता के आगे निकलूंगा फटाफट। तो करना क्या है इस सवाल के अंदर, यहां पर 4 माइक्रोफैराड और 4 माइक्रोफैराड पैरेलल में है, तो ये हो कितना जाएगा कि साहब देखिए ये लाइक this. ये तो 12 माइक्रोफेरेड है, ये 20 माइक्रोफेरेड है, और ये चार और चार पैरेलल में दे देंगे 8 माइक्रोफेरेड, और यहां का पोटेंशियल डिफरेंस 300 वोल्ट है। अब मैं सबसे पहले इसका सी इक्विवेलेंट निकाल लूंगा, तो यहां से जो सप्लाई होने वाला चार्ज होगा Q, Q equals to होगा सी इक्विवेलेंट इंटू V, यहां से Q मिल जाएगा। अब जो भी चार्ज यहां से आएगा वो इधर बराबर बराबर डिवाइड हो जाएगा, तो आप सी इक्विवेलेंट निकाल लें, सी इक्विवेलेंट को आप V से मल्टीप्लाई कर दें, और जितना भी चार्ज यहां से आएगा, अगर मान लीजिए चार्ज यहां से Q आया तो इधर जाएगा Q by two, इधर भी जाएगा Q by two, तो जो यहां का पोटेंशियल डिफरेंस V हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, V equals to Q by two C, और C ये वाला पुट करना है तो आपका आंसर आ जाएगा, राइट। चलो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अभी मेरे पास टाइम कम है इसलिए थोड़ा सा मैं थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूँ। Figure shows the three similar lamps A B C, A B और सी तीन आइडेंटिकल लैंप्स है, connected across the power supply. If lamp C fuses, अगर सी फ्यूज हो जाता है, how will the light emitted by A and B changes. अगर सी फ्यूज हो जाता है तो आपने पढ़ा होगा कि सी के फ्यूज होने से ए और बी की जो करंट है वैल्यू बदल जाएगी। पर हमारे घर के अंदर हम हाउस होल्ड सप्लाई में पैरेलल में चीज़ें क्यों जोड़ते हैं, ताकि कोई एक अगर फ्यूज भी हो जाए तो दूसरा वर्किंग में रहे। तो सी के फ्यूज होने से क्या होगा, इधर जाने वाली करंट रुक जाएगी, तो ये दोनों सर्किट में आ जाएंगे। अब मैं आपको बहुत आसान तरीका बताता हूँ, इसको आप कैसे देखेंगे कि मान लीजिए इसका रेजिस्टेंस आर है, तो ये रेजिस्टेंस भी आर होगा और ये रेजिस्टेंस भी आर होगा, और ये अपन ने we apply किया हुआ है, ये भी आर है, ये भी आर है और ये भी आर है, राइट। अब आप मुझे बताइए यहां और यहां का पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा। तो आप कहेंगे साहब जो आई की वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी कि साहब आर और आर पैरेलल में आर बाई टू देंगे, आर बाई टू के साथ जो आर है वो सीरीज में है, तो करंट की वैल्यू आ जाएगी V upon R equivalent, R plus R by two three R by two देगा, तो ये थ्री आर बाई टू ये करंट होगी। तो यहां का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा we one, उस we one की वैल्यू क्या होगी, उस we one की वैल्यू होगी आई इंटू are, तो ये हो जाएगा टू we by three, मतलब जो मैं आई है ये I R होगा। अब यहां आने वाली जो करंट है और जो यहां आने वाली करंट है वो हाफ हो जाएगी। तो अगर मैं आपसे जानना चाहता हूं यहां और यहां का पोटेंशियल डिफरेंस क्या, मान लीजिए एक्स है और ये वाई है, तो we x Y की वैल्यू कितनी होगी, तो आप कहेंगे साहब एक्स और वाई के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा, या तो मैं सीधी बात कर लूं ये वी था, यहां आ गया टू we by three, तो we plus जो भी यहां आएगा, जैसे मान लो यहां का we x Y जो है we to है सपोज, तो आप क्या करेंगे V one plus V two equals to V कर देंगे, तो जो we to की वैल्यू है वो v minus we one हो जाएगी, V one two V by three है तो v minus two V by three क्या देगा, we by three.
तो यहां का पोटेंशियल डिफरेंस कितना आ गया, V by three, जो आप डायरेक्टली भी बात, ऑब्जेक्टिव अप्रोच क्या होती है कि सर इसका effective resistance R by two है और इसका रेजिस्टेंस आर है, और ये आर बाई टू और ये आर सीरीज में आएंगे, हमें पता है V equals to I R होता है। तो अगर रेजिस्टेंस का ratio two is to one है तो पोटेंशियल डिफरेंस का रेशियो भी टू इज टू वन ही जाएगा। मतलब ये जो V है उसको टू इज टू वन में डिवाइड कर दूंगा तो टू वी बाई थ्री और वी बाई थ्री आ जाएगा। अब जरा मुझे बताइए, अभी इसका जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो we by three है। अब जब ये फ्यूज हो जाएगा तो आपका सर्किट बनेगा ऐसा, ये वाला रेजिस्टेंस और सिर्फ ये वाला रेजिस्टेंस बचा, इधर कोई करंट पास नहीं होगी। अब आप मुझे बताइए, अगर मान लो ये V है, ये R है और ये भी R है, तो इधर से कोई करंट नहीं जाएगी, तो अब करंट ऐसे जाएगी और करंट ऐसे जाएगी तो इस पे जो पोटेंशियल ड्रॉप आएगा वो V by two आएगा और उसका भी V by two आएगा। अब आप मुझे बताइए, इस B bulb का पहले पोटेंशियल डिफरेंस 0.33 V था, अब 0.5 V है, तो इसका जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो तो बढ़ गया और इसका पोटेंशियल डिफरेंस कम हो गया। मतलब ये हुआ कि हमें पता है पावर की जो वैल्यू होती है वो V square by are होती है, तो यहां पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो गया, बढ़ चुका है, तो इसका जो ब्राइटनेस है वो तो बढ़ जाएगा और इसका जो ब्राइटनेस है वो कम हो जाएगा। तो ए का ब्राइटनेस कम होगा और बी का ब्राइटनेस बढ़ेगा। तो question is what, no change गलत हो गया, brilliance of A decreases right and that of B increases, यही सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद है क्वेश्चन भी आपकी समझ में आ चुका होगा। चलिए तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And next question is what, question number 42 की बात करते हैं। ये देखिए वापस दो प्लेट वाला क्वेश्चन इसी पेपर के अंदर आया है। दो क्वेश्चन इस पेपर के अंदर इस कंसेप्ट पे दिए गए थे। यहाँ आपसे पूछा क्या है कि charge on both surface of the middle plate X और एक्स डैश की वैल्यू बतानी है। बच्चा इस सवाल को सोल्व करने का सबसे बेहतरीन तरीका यही होता है, मैंने आपको पहले भी कहा है कि आप सबसे पहले टोटल चार्जेस का सम कर लें। तो three Q plus minus of two Q minus of two Q plus Q, ये सम कर लें तो कितना बचेगा, ये आपका टू क्यू हो गया। तो जो हमारी प्लेट्स हैं, जैसे मान लीजिए प्लेट ए है, ये बी है, ये सी है, तो जो आउटर प्लेट्स की आउटर साइड होती है वहां टोटल चार्ज का हाफ प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो यहां आप कितना चार्ज करेंगे कि साहब टोटल चार्ज टू क्यू था तो यहां क्यू आ जाएगा, और इसका चार्ज थ्री क्यू है तो डेफिनेटली फिर यहां कितना होगा टू क्यू, राइट, यहां का चार्ज टू क्यू होगा। और अंदर वाले फेसेस पे हमेशा चार्ज इक्वल एंड अपोजिट होता है, तो अगर ये टू क्यू है तो यहां होगा माइनस टू क्यू, और यहां कितना हो जाएगा, अब इसका total charge minus two Q तो पूरा का पूरा यहां आ गया तो यहां का चार्ज जीरो हो जाएगा। अब यहां जीरो तो यहां भी जीरो होगा, तो यहां का चार्ज जो है वो क्यू हो जाएगा। मतलब अगर आप ऐसे बात करें कि ये फेस वन था, फेस टू था, phase three, phase four, phase five और फेस सिक्स, राइट। तो फेस वन का जो चार्ज है वो Q है, फेस टू का जो चार्ज है वो टू क्यू है, फेस थ्री का जो चार्ज है मतलब जिसका x अपन जिसको बोल रहे हैं वो माइनस टू क्यू है, फेस फोर का जो चार्ज है बच्चा पार्टी वो जीरो है, फेस फाइव का जो चार्ज है वो भी जीरो होगा और फेस सिक्स का जो चार्ज है वो होगा Q। तो आपसे पूछा है कि मिडिल प्लेट जो है उसका चार्ज क्या होगा, मतलब x और x dash की वैल्यू क्या होगी। तो x की जो वैल्यू है वो तो टू क्यू है और x dash की जो वैल्यू है वो जीरो है, मतलब आंसर कितना जाएगा अपने पास two Q and zero minus sorry minus two Q and zero, या माइनस टू क्यू था तो minus two Q and zero. So first is the right answer. इस तरह क्वेश्चन की भी आप अच्छे से प्रैक्टिस करें, इस पर अच्छे सवाल पूछे जाते हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, which is forty three. बहुत फेमस सवाल है, आपको आना ही चाहिए, ठीक है। कुछ इक्वी पोटेंशियल सरफेसेस आपको दी गई हैं और आप क्या देख पा रहे हैं कि जो इक्वी पोटेंशियल सरफेसेस हैं वो सरफेसेस जिस एंगल से इंक्लाइंड है वो 30 डिग्री है, मतलब ये एंगल 30 डिग्री है। अब देखिए ये 10 वोल्ट है और ये 20 वोल्ट है, मैं दो सरफेसेस कंसिडर कर लेता हूं। तो आपको पता है इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो इक्वी पोटेंशियल सरफेसेस के परपेंडिकुलर होता है। तो अगर मैं यहाँ परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा लाइक this, तो this will be the direction of electric field. हाँ, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है, इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ होता है, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये होगा। So it will be the direction of electric field E. अब बात करते हैं डिस्टेंस की। आप जानते हो ये 10 सेंटीमीटर है और ये 20 सेंटीमीटर, तो ये वाला जो डिस्टेंस है, ये ये जो डिस्टेंस है वो 10 है। अब ये एंगल 30 डिग्री है तो ये एंगल कितना हो जाएगा 60 डिग्री। तो बताइए अगर ये 10 है तो ये जो वैल्यू होगी डी आर या डेल्टा आर जिसको मैं बोलूंगा वो होगी 10 कोस 60 डिग्री, मतलब ये हो जाएगा 10 बाई टू मतलब 5 सेंटीमीटर। अब इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू क्या होता है? इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू होती है delta V by delta R in magnitude. मैं मैग्नीट्यूड की बात, डायरेक्शन मैंने आपको ऑलरेडी बता दी, तो मैग्नीट्यूड की बात करेंगे। डेल्टा we कितना हो जाएगा इसका और इसका पोटेंशियल डिफरेंस हो गया 10, और डेल्टा आर की वैल्यू 5 सेंटीमीटर, तो 5 सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करूंगा तो 100 से ऊपर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सोल्व करने पे आ रहा है 200 वोल्ट पर मीटर। तो डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो तो इस तरफ है। अब आप मुझे बताइए ये एंगल कितना है 30 डिग्री, तो एक्स एक्सिस ने कितना एंगल बनाया, ये बनाया 120 डिग्री, क्योंकि 30 तो ये है और 90 ये है, तो 120। एक्स एक्सिस से इलेक्ट्रिक फील्ड का एंगल 120 डिग्री है और वैल्यू है 200 volt per metre. So what will be the answer? 200 volt per metre at an angle 120 degree with the x axis. Third is the right answer. उम्मीद आपने सही किया होगा क्वेश्चन, और नहीं किया तो नेक्स्ट टाइम सही करेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, 44।
ये क्वेश्चन क्या बोलता है, देखिए ये क्या है ना, केसीएल और केवीएल का क्वेश्चन है और बहुत आसान है। यहाँ तो सब कुछ आपको दे दिया तो कोई प्रॉब्लम होगी नहीं। आपसे पूछा जाता है a part of circuit given in the figure, find the potential difference between the point X and Y. यहां और यहां का पोटेंशियल डिफरेंस बताना है। आपको करना क्या है, देखिए ध्यान से देखिएगा, हम पोटेंशियल लिखना शुरू करते हैं। अगर इसका पोटेंशियल we x मान लूंगा तो आप करंट की डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। जब भी आप करंट की डायरेक्शन में मूव करते हैं तो पोटेंशियल डिक्रीज होता है। तो यहाँ चार एम्पियर की करंट है, पांच ओम का रजिस्टर है, तो कितना पोटेंशियल कम हो जाएगा इसके कंपैरिजन में यहाँ का, कि साहब चार पंजे बीस, बीस हो जाएगा। तो यहाँ का पोटेंशियल कितना कम हो जाएगा, अगर ये we x था तो यहाँ हो जाएगा we x minus बीस इसका पोटेंशियल। फिर नेगेटिव एंड से बाहर निकलूंगा तो हो जाएगा माइनस थ्री, मतलब यहाँ का जो पोटेंशियल हो गया वो V X minus twenty minus three हो गया। अब आप बताइए मुझे, इधर से आने वाली करंट चार एम्पियर है, इधर से आने वाली करंट तीन एम्पियर है, इधर जाने वाली करंट दो एम्पियर है, तो बताओ इधर कितनी करंट जाएगी। आप देखें चार इधर से आई, तीन इधर से आई, सात हो गई, सात में दो उधर चले गए तो इधर जाएगी फाइव एम्पियर की करंट। तो अगर इसका पोटेंशियल इतना है तो इसके कंपेरिजन में यहाँ कितना कम हो जाएगा, आप I R करेंगे, और जब I R करेंगे तो I R की वैल्यू हो जाएगी बीस, तो ये हो गया माइनस बीस and that must be equal to V Y. तो V X minus V Y की अगर मैं बात करूंगा तो माइनस माइनस और माइनस ऐड हो जाएंगे, तो ये बन जाएगा बच्चा 43 वोल्ट। तो V X minus V, V Y जो होगा वो 43 वोल्ट होगा। आपका क्वेश्चन का आंसर है सेकंड, और आपने भी यही किया होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे और मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। A hollow metal sphere of radius 5 centimetre is charged so that the potential on its surface is 10 volt. The potential at the centre of the sphere, बच्चा पार्टी आप जानते हो कंडक्टिंग सरफेस के ऊपर यहां का पोटेंशियल के क्यू बाई are होता है, अगर आपने इसको चार्ज दिया और रेडियस are है तो, और इसकी वैल्यू आपको दे रखी है 10 वोल्ट। तो जितना पोटेंशियल सरफेस पे होता है उतना ही पोटेंशियल अंदर वाले सभी पॉइंट पे होता है, तो सेंटर का पोटेंशियल होगा वो भी 10 वोल्ट ही होगा। मतलब आंसर क्या होगा, 10 वोल्ट। अब अगर ये नॉन कंडक्टिंग बॉडी होती तो आपका आंसर क्या होता वो आप खुद सोचिए। ठीक, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 46। यहां आपसे कहा जाता है the potential of the point A is greater than that of B. A के कंपैरिजन में बी का पोटेंशियल ज्यादा है, तो चार्ज अगर फ्लो करेगा तो हमेशा हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल फ्लो करेगा। मान लीजिए चार्ज क्यू फ्लो कर रहा है, ए का पोटेंशियल बी से ज्यादा है तो चार्ज करेगा हायर से लोअर फ्लो, राइट। आपसे कहा जाता है that of B by 19 volt, मतलब ए और बी का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो 19 वोल्ट है, मतलब V A minus V B आपको 19 वोल्ट गिवन है क्वेश्चन के अंदर। What is the potential difference in volts across the 3 microfarad capacitor? यहां का पोटेंशियल डिफरेंस आपको बताना है। मुझे केवीएल लगाना पड़ेगा starting from the point A. सबसे पहले लिखूंगा ए का पोटेंशियल, अब देखिए, क्योंकि चार्ज इधर फ्लो कर रहा है तो ये पॉजिटिव होगा और ये नेगेटिव होगा, ये बात ध्यान समझ लीजिए। अगर मान लीजिए किसी कैपेसिटर के अंदर चार्ज ऐसे फ्लो कर रहा है, प्लस क्यू चार्ज मैंने लिखा है, तो इस पे आके प्लस क्यू चार्ज आया तो इसका तो चार्ज प्लस हो जाएगा। अब जब न्यूट्रल प्लेट से प्लस क्यू चार्ज बाहर निकलेगा तो इस पर चार्ज छोड़ के जाएगा माइनस क्यू। तो अगर इसका कैपेसिटेंस सी है तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस क्या लिखा जाएगा, Q equal to C V से लिखोगे। कैसे लिखो, Q equal to C V से, V की वैल्यू लिखी जाएगी Q by C, पर क्योंकि आप नेगेटिव प्लेट से बाहर निकलेंगे तो माइनस क्यू बाई सी लिखी जाएगी। तो सबसे पहले लिखा मैंने वी ए, फिर यहां जब मैं आया तो minus Q by C, C की वैल्यू टू माइक्रोफैराड है तो मैंने टू लिख दिया। फिर मैं नेगेटिव प्लेट से बाहर निकला बैटरी के से तो माइनस एट हो जाएगा। फिर इसकी नेगेटिव प्लेट से बाहर निकला तो माइनस क्यू बाई थ्री हो जाएगा। फिर इसके पॉजिटिव टर्मिनल से बाहर निकला तो प्लस पंद्रह हो जाएगा। कैपेसिटर की फर्दर नेगेटिव प्लेट से बाहर निकलूंगा तो माइनस क्यू बाई फोर हो जाएगा और ये इक्वल टू वी बी हो गया। ठीक है, तो वी ए इसको इस तरफ लेके आता हूं माइनस वी बी। ठीक है, अब देखिए ये माइनस, क्योंकि सारा जो चार्ज वाली टर्म्स है उस तरफ लेके जाऊंगा मैं आर एच एस के अंदर, तो यहां रहा माइनस एट प्लस पंद्रह इक्वल टू, ये मेरे पास बन जाएगा Q by two plus Q by three plus Q by four, which becomes equals to thirteen Q by twelve. That means हम ऐसे लिख सकते हैं, अच्छा V A minus V B आपको ऑलरेडी गिवन है नाइनटीन, तो ये हो जाएगा nineteen minus eight plus fifteen equals to आ जाएगा thirteen Q by twelve, right. अब देखिए ये वैल्यू कितनी हो गई, nineteen minus eight plus fifteen, this becomes equals to twenty six, तो twenty six equals to thirteen Q by twelve, ये टू टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, ट्वेल्व टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आपको Q की वैल्यू मिल जाएगी 24 माइक्रोकुलम। अब आपको यहां का पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है तो V equal to हो जाएगा Q by C, और Q की वैल्यू कितनी है मेरे पास 24 माइक्रोकुलम, C की वैल्यू मेरे पास है 3 माइक्रोफैराड, तो आंसर कितना आ जाएगा बच्चा 24 by three will be the eight, then means second is the right answer. KVL से बनना था, प्रैक्टिस करना इस क्वेश्चन की। इस बार नीट के अंदर इस कंसेप्ट पे क्वेश्चन आ सकता है, इंडक्टर को इंक्लूड करके भी आ सकता है और यहां से भी आ सकता है। मेरी बात को याद रखिए, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 47, ये कंसेप्ट बहुत अच्छा है और जब भी मैच the column आपके पास आ जाएंगे तो आपकी स्मार्टनेस पर डिपेंड करता है कि आप कितना तेजी से सोल्व करते हो। किसी भी सबसे कंफर्टेबल पैरामीटर को सबसे पहले सोल्व कर लो और उसको मैच करवा के देखिए। अगर आपने चारों सोल्व किए तो आपको एक सवाल को सोल्व करने में चार गुना टाइम लगेगा।
तो यहां पे क्या पूछा गया आपसे, an isolated charge parallel plate capacitor has energy U1 and UV1 is the energy density, force between the plate is F1, electric field E1 given है and potential V1 given है। When dielectric slab of relative permittivity epsilon r is fully introduced, the corresponding parameters will becomes this. अब इनकी वैल्यू मैच करवानी। तो आप मुझे बताइए, एनर्जी डेंसिटी होती है half epsilon naught E square और एनर्जी होती है, अच्छा किसी को हो सकता है किसी को याद ही ना आए एनर्जी डेंसिटी क्या होती है, half epsilon naught E square, पर half C V square energy आपको पता है। <clears throat> तो मुझे बताइए, मेरे पास एक आइसोलेटेड कैपेसिटर था, अब क्योंकि ये आइसोलेटेड है मैं डाइलेक्ट्रिक स्लैब को इंसर्ट करूंगा जिसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट एप्सिलॉन आर है, ऐसे। तो बताइए पहले जो एनर्जी U1 थी वो क्या होगी, हाफ सी वी स्क्वायर। आप मुझे बताइए क्या स्लैब को इंसर्ट करने से V बदलेगा? कि साहब डेफिनेटली V बदलेगा, Q में कोई चेंज नहीं आएगा। Q equals to क्या होता है, CV, और आपने आइसोलेट कर दिया है तो Q constant हो गया, तो C तो हो जाएगा K times, तो V हो जाएगा V by K। तो बाद वाली जो पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी वो अगर V dash है तो इसकी वैल्यू हो जाएगी half, C becomes what, C becomes K times of C and this becomes V square by K square. देखिए यहां पर V by K हो चुका है, तो एक K से K cancel कर देंगे। तो अगर U dash की वैल्यू देखेंगे तो half C V square by K हो गया, और हमारा जो K है वो एप्सिलॉन R के बराबर है, तो मैं एप्सिलॉन R भी लिख सकता हूं। तो बताओ पहले जो मेरे पास पोटेंशियल एनर्जी थी वो U1 थी और बाद की पोटेंशियल एनर्जी U2 है, तो अगर ये U1 है और ये U2 है, सॉरी मैंने V dash लिख दिया, U2 है, then what will be the value of U1 by U2? U1 by U2 becomes equals to what, half CV square divided by half CV square by epsilon r. Half CV square cancel हो जाएगा, this becomes equals to epsilon r up to 1। तो U1 by U2 का रेशियो एप्सिलॉन r to 1 मिलेगा। अब आप देखिए U1 by U2 कहां पर है, Q के अंदर U1 by U2 है। अब बताइए किससे मैच कर रहा है, ये मैच कर रहा है एप्सिलॉन r is to 1, यानी इससे मैच कर रहा है। अब आप ऑप्शन पे नजर डालिए, पहले ऑप्शन पर अगर नजर डालेंगे तो देखिए पहले ऑप्शन मेरे पास ये है पी क्यू आर एस। यहाँ देखिए जो हमारा Q है, Q किससे मैच कर रहा है, B गलत, B गलत, बी गलत, ये सिर्फ एक ही जगह मैच कर रहा है यहां पर। तो तुम्हारे तो बल्ले बल्ले हो गई, तुम्हें तीन पार्ट सोल्व करने ही नहीं पड़े। इसका मतलब क्या हुआ, फोर्थ is right answer. इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि जब कभी भी मैच the column question आएंगे आप क्या करेंगे, एक जो सबसे कन्वीनियंट पैरामीटर हो आपका सबसे पहले उसको सोल्व करें। अगर आपको ऐसा लगे कि सी दो जगह आ रहा है, मान लो यहां भी सी आ रहा था और कहीं और भी सी आ रहा होता, तो जो दूसरा वाला है वो एक पैरामीटर और सोल्व कर लें, डेफिनेटली आप दूसरा सोल्व करने पर तो मैच कर ही जाएगा आपको ऑप्शन, तो आपका टाइम बच जाएगा बच्चा पार्टी, ठीक है। तो उम्मीद है आपको इस तरह से क्वेश्चन सोल्व कर लेंगे और आपने किया भी होगा। 48 पे आ जाते हैं। The three electric heaters in the following circuit all have the same resistance given that the total heat emitted by the heater is proportional to power dissipated. The total heat produced by the B and C is together. इनकी जो टोटल हीट है B और C के एक साथ, इससे कंपेयर करना है। अब यार मुझे बताओ, अगर यहाँ का पोटेंशियल V है तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस भी V होगा और इन दोनों का भी V होगा, पर अगर सारे आइडेंटिकल थे तो इसका रजिस्टर R है, इसका रजिस्टर भी R है, इसका रजिस्टर भी R है। अब इसकी कंबाइंड अगर मैं बात करूंगा तो यहां जो P2 है पावर, वो हो जाएगी potential difference V square by R equivalent, और R equivalent की वैल्यू जाएगी R by two, क्योंकि सीरीज में, सॉरी टू आर, सीरीज में तो टू आर हो जाएगा, तो ये V square by two R. I hope समझ में आ गया होगा। इसकी कंबाइंड जो हीट प्रोड्यूस होगी वो V square by two R है, जबकि इसकी जो हीट प्रोड्यूस है वो हो जाएगी, आ, तो इसकी जो पावर है P1 वो हो जाएगी V square by are. तो इन दोनों की जो कंबाइंड पावर है उसकी वैल्यू ऊपर वाले से हाफ है, या मैं ऐसे बोल सकता हूं एक की जो पावर है वो इनकी कंबाइंड वैल्यू से दो गुनी है, तो हीट प्रोड्यूस भी दो गुनी हो जाएगी। मतलब मैं किसी की बात कर सकता हूं, आपसे कहा है compare with the heat produce in A, A quarter as much of two, गलत बात, half of half as much, ठीक है, the same गलत हो गया, ट्वाइस ऑफ the much गलत हो गया, तो सेकंड is the right answer. समझ में आ गई बात? By heater is proportional to power dissipate दे रखा है। The total heat produce by B and C together, B और सी की जो टोटल हीट प्रोड्यूस है as compare to the heat produce in A, A के अंदर जो हीट प्रोड्यूस है उसके कंपैरिजन में ये हाफ होगी, that's why second is the answer. उम्मीद है समझ में आ गया होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। A piece of copper and other germanium are cooled from the temperature 100 degree centigrade. बच्चा ये तो है कंडक्टर और ये है सेमीकंडक्टर। आपने पढ़ा होगा कि सेमीकंडक्टर्स का टेम्परेचर बढ़ाने पर कंडक्टिविटी बढ़ती है, जबकि कंडक्टर्स का टेम्परेचर बढ़ाने पर कंडक्टिविटी कम होती है, मतलब रेजिस्टेंस बढ़ता है। तो आपसे कहा जाता है कि जब हम इन दोनों को टेम्परेचर, यहाँ देखना समय, आप यहां से इसका टेम्परेचर डिक्रीज कर रहे हो, कूल्ड फ्रॉम this, तो जब टेम्परेचर कम करूंगा तो टेम्परेचर कम करने पर कॉपर का जो रेजिस्टेंस है वो कम होगा, मतलब कंडक्टिविटी बढ़ेगी, जबकि उसकी कंडक्टिविटी कम होगी। तो आंसर क्या जाएगा आपका, ध्यान समझिए, conductivity of copper increases and that of germanium decreases. पहला ही आंसर सही हो गया। आपको यह भी पता होना चाहिए जो जर्मेनियम है उसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस है वो माइनस अल्फा होगा और इसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट रेजिस्टेंस जो है वो प्लस अल्फा होगा। मतलब जिसका temperature coefficient of resistance positive है उसका टेम्परेचर बढ़ाने पर रेजिस्टेंस बढ़ता है और जिसका नेगेटिव है उसका टेम्परेचर बढ़ाने पर रेजिस्टेंस कम होता है।
तो आप क्या देखेंगे कि आप यहाँ टेम्परेचर कम कर रहे हैं। अब, अब अगर आप टेम्परेचर कम कर रहे हैं तो डेफिनेटली जो रेजिस्टेंस है किसका, कॉपर का, वो कम होगा और जर्मेनियम का बढ़ेगा, ठीक है। और यहाँ बात की कंडक्टिविटी की, तो वो रेसिप्रोकल हो जाएगा, conductivity of the copper increases, that's all germanium की डिक्रीज होगी। बहुत आसान से पार्ट बन गया। तो first is right answer. Last one, a small sphere of radius R1 having charge Q1 is enclosed by the spherical conductor of radius R2 having charge Q2. Concentric है, ये मान लो मेरा रेडियस जो है इसका R1 है, इसका रेडियस R2 है, ये Q1 है और ये Q2 है। A small sphere of radius R1 and having charge Q1 enclosed by the sphere spherical shell of radius R2 having charge Q2, as it is बना लिया मैंने। Which charge will necessary flow from the sphere to the shell when they connected. अगर इनको कनेक्ट करेंगे तो इसका पूरा का पूरा चार्ज आउटर सरफेस पे चला जाएगा, तो Q1 flow के बाहर चला जाएगा। सिंपल सवाल था, ठीक है। तो उम्मीद है आपके सारे सोल्यूशन समझ में आए होंगे और आप ये सारे कंसेप्ट क्लियर कर लेंगे। और याद रहे, हम जिस तरह से आपके टेस्ट ले रहे हैं बच्चों, आप देखिए इलेवंथ और ट्वेल्थ के सिलेबस को हमने छः पार्ट में तोड़ दिया है और हर पार्ट के बीच का जो विंडो है प्रिपरेशन का वो आठ दिन है, जो कि कम नहीं होता, एक वीक है। तो अगर आप एक वीक लगातार मेहनत करेंगे, सात दिन लगातार मेहनत करेंगे, तो डेफिनेटली आप एक पार्ट टेस्ट की अच्छी तैयारी कर सकते हैं। और आप जानते हो मेरे टेलीग्राम चैनल लॉजिकल फिजिक्स पर मैं इसका जो है आ, आ, पार्ट टेस्ट के सभी मॉक टेस्ट पेपर डाल रहा हूँ, पाँच पाँच छः छः सात सात में मॉक टेस्ट पेपर डालूंगा। आप उन मॉक टेस्ट को रोजाना सोल्व करें, पाँच सात मॉक टेस्ट सोल्व करने के बाद डेफिनेटली आपका कॉन्फिडेंस काफ़ी बूस्टअप हो जाएगा और आपका पेपर अच्छा होगा। Wish you all the best. Confidence बनाए रखें और पढ़ते रहें और हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you so much.
Hello बच्चों, कैसे हैं सब लोग? कैसे चल रही है आपकी पढ़ाई? उम्मीद करते हैं अच्छी चल रही होगी। और आज से आपके टेस्ट सीरीज स्टार्ट हुई है, Major test सीरीज। तो Major test सीरीज का पार्ट फर्स्ट है, पार्ट टेस्ट फर्स्ट है, जिसमें इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री कंप्लीट आई हुई है। तो इसका डिस्कशन करने के लिए, पेपर डिस्कशन करने के लिए मैं आया हूँ। तो डिस्कस करते हैं कि क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। और इस आज फर्स्ट टेस्ट से ही आप अपना पूरा ध्यान रखिएगा लास्ट तक, लास्ट टेस्ट तक जो भी गलतियाँ होती जा रही है उनको आप लोग सुधारिए और लास्ट तक आपको वर्क करना है इस पर। तो फर्स्ट टेस्ट से हम लोग डिस्कशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है बच्चों। तो पहला क्वेश्चन अपने पास में आ रहा है, पहला क्वेश्चन अपने पास में है, हाँ, विच इज करेक्ट. प्रॉपर्टी दी हुई है बेटा, प्रॉपर्टी दी हुई है। प्रॉपर्टी के बाद में आपको क्या बोला गया है, प्रॉपर्टी यहाँ पर दे रखी है, प्रॉपर्टी आपको दे रखी है, विच इज करेक्ट पूछा गया है। प्रॉपर्टी आपको दे रखी है, प्रॉपर्टी में आपको बोला गया ये दे रखी है फ्लोरीन की, क्लोरीन की ये दे रखी है, आईपी दे रखी है और आईपी ऑफ क्लोरीन दे रखी है। तो आप एक बात हमेशा ध्यान रखना, जैसे फ्लोरीन की ई है, क्लोरीन की ई है और फ्लोरीन की आईपी और क्लोरीन की आईपी है, तो आईपी की वैल्यू ई से ज्यादा आएगी। तो जो ज्यादा वाली वैल्यू है वो किसकी है, जो ज्यादा वाली वैल्यू है वो किसकी है, आपके आईपी की है, और कम वाली वैल्यू किसकी है, ईए की है। तो यहां पर एक बात समझ सकते हैं कि जो आईपी है, आईपी की बात करें तो फ्लोरीन की आईपी ज्यादा होगी किससे, क्लोरीन से। और ईए की बात करें तो यहां पर हम लोग बोल सकते हैं कि फ्लोरीन की कम होगी और क्लोरीन की ईए ज्यादा होगी, क्लोरीन की ईए ज्यादा होगी। तो यहां पर आप लोग देखिए, ऑप्शन की तरफ देखिए आप लोग, यहां पर क्लोरीन की ईए तो ज्यादा वाली वैल्यू, तो पहली बात तो ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू तो किसकी है, आईपी की वैल्यू है। अब आईपी और फ्लोरीन, फ्लोरीन की आईपी क्या होगी, ज्यादा होगी क्लोरीन से। तो आईपी आपके बात करें तो यहां पर अपन बात करते हैं सी के साथ क्या मैच करेगा, सी के साथ मैच करेगा एस। सी के साथ देखो एस कहां पर मैच कर रहा है, दो ऑप्शन में मैच कर रहा है, इसमें और इसमें मैच कर रहा है। उसके बाद में अपन बात कर सकते हैं सी के साथ में आईपी और फ्लोरीन, क्लोरीन का आईपी थोड़ी कम रहेगी तो यानी क्यू मैच करेगा, क्यू डी के साथ में क्यू मैच कर रहा है, डी के साथ में क्यू मैच कर रहा है, डी के साथ में क्यू मैच कर रहा है, डी के साथ में क्यू मैच, डी के साथ में सी के साथ में यहां पर क्या मैच कर रहा है, एस मैच कर रहा है, सी के साथ में एस मैच कर रहा है, डी के साथ में क्यू मैच करेगा क्योंकि क्लोरीन की आईपी कम है, यानी ए के साथ में मैच किया, ए बी सी डी लिखा आप लोगों ने, तो सी के साथ में मैच किया एस और डी के साथ में मैच कर गया क्यू। अब बच्चे ए और बी, अब ए में आपके फ्लोरीन की ई है और क्लोरीन की आपके ई है बी में, तो क्लोरीन की ई की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा होगी, तो ज्यादा वाली वैल्यू 349 और 328 में से ज्यादा वाली वैल्यू कौन सी होगी, 349, यानी कि यहां पर बी के साथ मैच कर जाएगा पी और सी के साथ ए के साथ मैच कर जाएगा, ए के साथ मैच कर जाएगा आपके आर। तो यहां पर R P S Q, R P S Q, तो यानी फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा आपके, आंसर आ जाएगा फोर्थ, फोर्थ ऑप्शन आपके यहां पर आ रहा है। चलिए अगले सवाल की तरफ जाते हैं। अगले सवाल में बोला गया कि लीस्ट पोलर और मोस्ट पोलर बॉन्ड की बात कर रखी है। लीस्ट पोलर और मोस्ट पोलर बॉन्ड, यानी आपको पता है कि bond polarity directly proportional to bond polarity, bond polarity directly proportional to EN होता है। बॉन्ड पोलैरिटी आपको मालूम है, bond bond polarity polarity directly proportional to delta EN. Bond की पोलैरिटी डेल्टा ईएन पर डिपेंड करती है। बॉन्ड की पोलैरिटी जो है वो डेल्टा ईएन पर डिपेंड करती है। बॉन्ड की पोलैरिटी जो है वो डेल्टा ईएन पर डिपेंड करती है। Bond polarity directly proportional to delta EN, delta EN पर डिपेंड करेगी। तो यहां पर देखिए आप लोग सबसे ज्यादा पोलैरिटी देखिए, सबसे कम पोलैरिटी, सबसे ज्यादा पोलैरिटी की बात करनी है। तो पहला बोला गया लीस्ट पोलर और दूसरा बोला गया मोस्ट पोलर। पहला बोला गया बेटा लीस्ट पोलर और दूसरा बोला गया है मोस्ट पोलर। तो यहां पर अपन बात कर लें, यहां पर बात करें अपन तो लीस्ट पोलर कार्बन आयोडीन की ईएन बराबर होती है, कार्बन आयोडीन की ईएन लगभग बराबर है 2.5 होती है दोनों की, फास्फोरस की 2.1 होती है और फ्लोरीन की 4.0 होती है। तो यहां पर आपके अपन बात कर सकते हैं, तो ये वाला तो आ जाएगा लेस पोलर, ए वाला तो लेस पोलर है और डी वाला मोर पोलर आ जाएगा। आंसर सेकंड आ जाएगा, आंसर आ जाएगा सेकंड।
क्वेश्चन नंबर यहां पर बात करें 53 में, consider the following statement. Statement बता रखे हैं यहां पर, atomic radii decreases across a row of the periodic table when move from left to right. बिल्कुल ठीक बात है, लेफ्ट टू राइट जाते हैं जेड इफेक्टिव बढ़ता है, जेड इफेक्टिव बढ़ता है तो रेडियस घटती है। यानी इस स्टेटमेंट के लिए अपन बात कर ले कि जेड इफेक्टिव बढ़ता है तो रेडियस यहां पर घट जाएगी, बिल्कुल ठीक बात है। अगले वाले में atomic radius increases down the group, ये अपन बात करें तो एन बढ़ता है, नंबर ऑफ शेल बढ़ता है, एटॉमिक रेडियस बढ़ जाएगी, ये भी ठीक बात है। अगली बात, although the arrangement of elements is based on atomic numbers, vertical family share similar chemical property. आपको मालूम है कि एक ग्रुप में आने वाले एलिमेंट की प्रॉपर्टी ऑलमोस्ट सिमिलर होती है, तो तीनों के तीनों करेक्ट है, यानी कि आंसर आ जाएगा फोर्थ, यहां पर आंसर फोर्थ आ जाएगा। अगले सवाल की तरफ अपन मूव करते हैं। अगले सवाल की तरफ यहां पर असर्शन रीजन का सवाल है, question number 54, the atoms in a covalent molecule are said to be share electrons yet some covalent molecules are polar. यानी कि कोवेलेंट बॉन्ड में, कोवेलेंट बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन की क्या होती है, शेयरिंग होती है, और कुछ जो कोवेलेंट मॉलिक्यूल्स है वो पोलर होते हैं। तो पोलरिटी का रीजन क्या है, ईएन का डिफरेंस होना, ईएन का डिफरेंस होना। तो यहां पर रीजन बोला गया है कि पोलर कोवेलेंट मॉलिक्यूल्स में the shared electrons get more attracted towards one of the atoms due to high EN. यानी एक एटम की ईएन ज्यादा है और एक एटम की ईएन कम है। मान लीजिए बी की ईएन ज्यादा तो ये इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा, इस पर डेल नेगेटिव और इस पर डेल पॉजिटिव आ जाएगा। तो यानी कि अपन बात कर सकते हैं यहां पर असर्शन भी सही है और यहां पर अपन बात कर सकते हैं रीजन भी सही है। यहां पर अपन बात करें असर्शन भी ठीक है और रीजन भी ठीक है, तो यानी यहां पर दोनों करेक्ट एक्सप्लेन भी करेगा। तो यहां पर बात कर सकते हैं both assertion reason are correct and reason correct explanation for assertion, यानी आंसर वन आ जाएगा यहां पर। भाई यहां पर पोलर होने का रीजन क्या है, यहां पर पोलर होने का रीजन क्या है, ईएन में डिफरेंस आएगा ही आएगा। अगला सवाल है यहां पर, अगले सवाल पर बात करते हैं। अगला सवाल 55 नंबर, POR3, यानी कि ऐसे बोला गया कि POR3 में P double bond O R R R ये तो एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन ये बोला गया NOR3, यानी यहां पर ये तो एग्जिस्ट करेगा और यहां पर NOR3 यानी ये एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, बिल्कुल ठीक बात है। और रीजन है phosphorus is more electronegative than nitrogen, तो रीजन गलत हो जाएगा, रीजन गलत हो जाएगा। यहां पर आपको मालूम है नाइट्रोजन की वैलेंसी पांच नहीं हो सकती, nitrogen never pentavalent, nitrogen never pentavalent, pentavalent नहीं हो सकता, पेंटावेलेंट नहीं हो सकता। तो पहला वाला असर्शन सही है, असर्शन आपके यहां पर सही है और रीजन गलत है, रीजन गलत है, तो आंसर थर्ड आ जाएगा। अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 56 नंबर, 56 नंबर सवाल में the pi bond ClO in ClO4 minus, यहां पर यदि ClO4 माइनस का हाइब्रिडाइजेशन निकाले तो sp3 आएगा, और जब हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है तो जितने भी पाई बॉन्ड होते हैं, sp3 हाइब्रिडाइजेशन है तो पाई बॉन्ड जितने भी होते हैं वो सारे के सारे पी पाई डी पाई होते हैं, p pi d pi pi bond होते हैं। तो यानी कि यहां पर क्लोरीन का तो थ्री डी ऑर्बिटल और आपके ऑक्सीजन का टू पी ऑर्बिटल, क्लोरीन का थ्री डी ऑर्बिटल, ऑक्सीजन का टू पी ऑर्बिटल, आपके यहां पर थर्ड आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा थर्ड। क्वेश्चन नंबर 57 पर बात करते हैं। 57 पर बात करें तो आप यहां पर आई थ्री माइनस है, आई थ्री माइनस को ऐसे लिख सकते हैं आई आई टू माइनस। अब इसके वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन, सेवन, दो मोनोवैलेंट एटम, नेगेटिव चार्ज एक है, डिवाइड बाय टू, पांच, मतलब हाइब्रिडाइजेशन आ जाएगा एस पी थ्री डी, बिल्कुल ठीक बात है। अगले वाले में XeO3F2, यदि यहां पर बात करें तो जीनॉन के वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन, मोनोवैलेंट कितने हैं, मोनोवैलेंट कितने हैं यहां पर, यहां पर मोनोवैलेंट कितने हैं, दो, कोई चार्ज नहीं है, जीरो डिवाइड बाय टू, पांच, पांच का मतलब एस पी थ्री डी, यानी कि हाइब्रिडाइजेशन निकालने का या नंबर ऑफ हाइब्रिड ऑर्बिटल निकालने का या एन निकालने का एक फॉर्मूला होता है, valence electron minus monovalent atom minus monovalent atom, monovalent terminal atom plus minus charge divide by two, यदि चार्ज नेगेटिव में है तो जोड़ देना और पॉजिटिव में तो घटा देना। SiO2 की आप लोग यदि देखें तो एक पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर होती है कुछ इस तरीके की, यदि यहां पर बात करें तो वहां पर हाइब्रिडाइजेशन आ जाएगा sp3, क्या आ जाएगा वहां पर हाइब्रिडाइजेशन, इस टाइप की स्ट्रक्चर पढ़ते हो आप लोग sp3। और यहां पर BeCl2 का जो हाइब्रिडाइजेशन है, BeCl2 का वो आ जाएगा sp हाइब्रिडाइजेशन आ जाएगा यहां पर, sp हाइब्रिडाइजेशन आ जाएगा यहां पर। तो देख लो अब आप यहां पर पहले में आर आएगा, पहले में भी आर, दूसरे में भी आर, सी में पी, बिल्कुल ठीक बात है, और डी में क्यू, डी में क्यू, बिल्कुल ठीक बात है, तो आंसर फोर्थ आ जाएगा। चलिए अगले सवाल की तरफ करते हैं वो क्वेश्चन नंबर 58। अब आपने देखा N2 and O2 are converted into monoanions, N2 और यहां पर O2 है, N2 में बॉन्ड ऑर्डर तीन है, N2 माइनस बना, बॉन्ड ऑर्डर 2.5 हो गया। ये पहले डायामैग्नेटिक था, और ये पैरामैग्नेटिक हो जाएगा। बॉन्ड ऑर्डर फ्रैक्शनल में आ गया तो ये पैरा हो गया। O2 में बॉन्ड ऑर्डर टू है, ये अभी भी पैरा है, और यदि मोनो एनायन बनाएंगे O2 माइनस तो बॉन्ड ऑर्डर 1.5 आ जाएगा और ये अभी भी अब ये पैरा रहेगा। तो इनकरेक्ट पूछा है, क्या पूछा था आपसे? रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा है। तो रॉन्ग स्टेटमेंट में आप लोग देखो यहां पर एक तरफ मूव करिए, N2 माइनस, N2 से N2 माइनस बन रहा है तो डायमैग्नेटिक थोड़ी बन रहा है, डायमैग्नेटिक था पैरामैग्नेटिक बन जाएगा। तो ये आपके आंसर आ जाएगा फोर्थ, आंसर आ जाएगा फोर्थ, ठीक है ना। अब आप सबको मालूम है, इसको चेक कर सकते हैं कि बॉन्ड ऑर्डर जो है बढ़ता है, बॉन्ड लेंथ घटती है और बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ती है, ठीक है ना। बॉन्ड ऑर्डर बढ़ता है, बॉन्ड लेंथ घटती है, बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ती है। क्वेश्चन नंबर 59, चाल्कोजन फैमिली में ये कुछ ग्राफ दे रखे हैं। ग्राफ की बात करें तो एटॉमिक रेडियस है और नंबर है। आपको मालूम है डाउन द ग्रुप जाते हैं एटॉमिक नंबर बढ़ता है, रेडियस भी बढ़ती है। तो ऑक्सीजन से ज्यादा सल्फर, सल्फर से ज्यादा सेलेनियम, सेलेनियम से ज्यादा टेलुरियम आना चाहिए था। यानी रेडियस का ऑर्डर बात करते हैं एटॉमिक रेडियस का, तो आप लोग लिखते हैं ऑक्सीजन से ज्यादा सल्फर से ज्यादा सेलेनियम से ज्यादा टेलुरियम से ज्यादा पोलोनियम, ये लिखते हैं आप। तो इसका मतलब ये वाला तो नहीं है, ये वाला तो गलत है। आयनाइजेशन एनर्जी की बात करें, डाउन द ग्रुप जाते हैं तो आयनाइजेशन एंथैल्पी कम हो जाएगी, oxygen sulphur selenium tellurium polonium, तो ये वाला भी नहीं होगा क्योंकि सेलेनियम की यहां पर कम बता रखी है, ठीक है ना। ऑक्सीजन सल्फर सेलेनियम यहां तक तो ठीक है, लेकिन टेलुरियम की ज्यादा बता दी यहां पर। आगे बात करें इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, तो ऑक्सीजन की कम है, उससे ज्यादा सल्फर, फिर सेलेनियम, फिर टेलुरियम, ये ठीक बात है, ये ठीक बात है। यानी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो है आपको मालूम हो तो ग्रुप 16 में ऑर्डर आता है सल्फर सेलेनियम टेलुरियम पोलोनियम और ऑक्सीजन, तो ये वाला सही आ जाएगा, ये करेक्ट है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डाउन द ग्रुप डिक्रीज होती है, यहां पर पहले तो डिक्रीज हुई फिर आपके इंक्रीज बता रहा है। ईएन का ऑर्डर भी आपके ऑक्सीजन सल्फर सेलेनियम टेलुरियम इस तरीके से आपके आ जाएगा। आंसर थर्ड आ जाएगा बेटा, आंसर थर्ड आ जाएगा। क्लियर है? यहां पर यदि देखें तो ऑक्सीजन की कम है, सल्फर की ज्यादा है, फिर सेलेनियम की, फिर टेलुरियम की, और ऑक्सीजन की सबसे कम दिखा रखी है। तो ये ग्राफ को फॉलो करेगा, ग्राफ को फॉलो करेगा। Question number 60, incorrect regarding pair atomic number, सारे एटॉमिक नंबर दे रखे हैं और इनकरेक्ट बताना है। तो इनकरेक्ट आप लोग देखिए यहीं पर पता चल जाएगा 105 लॉरेंसियम, आपको मालूम है थोरियम से लेकर लॉरेंसियम तक एक्टिनाइड्स होते हैं, 90 से लेकर के 103 तक ये एक्टिनॉइड्स है, ये ये एक्टिनॉइड्स होते हैं। और यहां पर 105 दे रखा है बेटा, 105 दे रखा है, तो ये अपना 105 दे रखा है बेटा यहां पर। तो लॉरेंसियम का एटॉमिक नंबर कितना आएगा? 103 आएगा। लॉरेंसियम का एटॉमिक नंबर जो आएगा वो 103 आएगा।
लॉरेंशियम का एटॉमिक नंबर 103 आएगा, ठीक है ना। तो आंसर अपना थर्ड आ जाएगा, आंसर थर्ड आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 61, 61 में बात करें, 61 में correct order regarding first ionization enthalpy. आप यदि देखें यहां पर करेक्ट ऑर्डर बताना है तो बेटा यहां पर अपन आयनाइजेशन एंथैल्पी में सेकंड पीरियड की बता देता हूं। लिथियम से बेरिलियम से बोरॉन से कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नियॉन। यदि अपन बात करें तो लिथियम से ज्यादा बेरिलियम होता है, बेरिलियम का बोरॉन से ज्यादा, फिर कार्बन से ज्यादा आपके नाइट्रोजन का ज्यादा ऑक्सीजन से, ठीक है ना, फ्लोरीन और नियॉन। यानी ओवरऑल ऑर्डर लिखे तो आप क्या लिखेंगे, लिथियम का सबसे कम, फिर बोरॉन, फिर बेरिलियम, फिर कार्बन, फिर ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन, बेरिलियम के बाद में नाइट्रोजन, फिर फ्लोरीन और फिर नियॉन। तो बेटा यहां पर आप देखिए करेक्ट ऑर्डर आपको यही दिख रहा है, इस ऑर्डर से फॉलो करेंगे तो करेक्ट ऑर्डर आपको फोर्थ दिख जाएगा, करेक्ट ऑर्डर आपको फोर्थ दिख जाएगा। Question number 62, represent out phase, out phase overlap. Out phase overlap बोले तो बेटा ऐसा बोल सकते हैं, सेम फेज में कंबाइंड हो रहे, इन फेज बोला जाएगा, प्लस प्लस आपस में मिले, माइनस माइनस आपस में मिले, पॉजिटिव ओवरलैप बोल दो, इन फेज ओवरलैप बोल दो, कंस्ट्रक्टिव बोल दो, एक ही बात है। और यहां पर आउट फेज में अपोजिट साइन वाले, तो यहां पर तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव ओवरलैप है, प्लस प्लस मिल रहे, यहां पर आपके जीरो ओवरलैप है, यहां पर भी जीरो है, पी एक्स और पी वाई है तो यहां पर भी जीरो हो जाएगा, और यहां पर माइनस प्लस है तो यहां पर नेगेटिव ओवरलैप बोल दो या आउट फेज बोल दो, ठीक है ना। तो आंसर सेकंड टिक कर सकते हैं। Question number 63, which pair है same bond angle, bond angle same बताना है। तो बेटा यहां पर देखिए, एक इसको देखो और एक इसकी तरफ देखो, जब दोनों का हाइब्रिडाइजेशन सेम हो, दोनों का हाइब्रिडाइजेशन सेम हो, दोनों पेयर में आपके हाइब्रिडाइजेशन सेम हो, लोन पेयर जीरो हो, लोन पेयर यहां पर भी जीरो है, लोन पेयर जीरो हो, लोन पेयर जीरो हो, हाइब्रिडाइजेशन सेम हो, लोन पेयर जीरो हो, और एक मॉलिक्यूल में जैसे बी एफ थ्री में सारे टर्मिनल एटम फ्लोरीन ही है, बी सी एल थ्री में सारे टर्मिनल एटम क्लोरीन ही है, हाइब्रिडाइजेशन सेम हो, लोन पेयर एब्सेंट हो और सारे टर्मिनल एक मॉलिक्यूल में सेम हो, तो बॉन्ड एंगल में कोई चेंज नहीं आएगा। इनका बॉन्ड एंगल वही 120 डिग्री आएगा और इनका बॉन्ड एंगल लगभग वही आपके 109.5 डिग्री आएगा। तो ए और बी का बॉन्ड एंगल आपके बराबर आएगा, सेम बॉन्ड एंगल आएगा ए और बी का, तो आंसर फर्स्ट आ जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 64, एनएफ और सीएसएफ दिया हुआ है बेटा, सीएसएफ। अब आपसे लेटेस्ट एनर्जी पहली बात बोल रहा है आयनिक करेक्टर, आयनिक करेक्टर इसका आईसी वन दिया रखा है और इसका आईसी टू दे रखा है, और लेटेस्ट एनर्जी जो है इसकी लेटेस्ट एनर्जी जो है एल वन दे रखी है और इसकी एल टू दे रखी है। बेटा आयनिक करेक्टर की बात करें तो पोलराइजेशन से सॉल्व करेंगे। कैटायन का साइज यहां पर ज्यादा है, चार्ज बराबर है, यहां पर चार्ज बराबर है, कैटायन का साइज बढ़ता है तो पोलराइजेशन घटता है, आयनिक करेक्टर बढ़ते हैं, यानी कि आईसी टू ज्यादा आएगा और कैटायन का साइज बढ़ रहा है तो लेटिस एनर्जी घट जाएगी, तो लेटिस एनर्जी एल वन ज्यादा आएगी, एल वन ज्यादा एल टू से, ठीक है ना। तो यहां पर आप लोग चेक कर सकते हैं आईसी वन से ज्यादा आईसी टू, आईसी वन से ज्यादा आईसी टू है और एल टू से ज्यादा एल वन है। फोर्थ ऑप्शन चेक कर सकते हैं, तो आपके यहां पर फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आपके यहां पर आ जाएगा, ठीक है ना, फोर्थ ऑप्शन यहां पर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर 65, अब वैल्यू दे रखी है आयनाइजेशन एंथैल्पी की। अब यहां पर देखो 1 2 3 फोर्थ वैल्यू दे रखी है। यदि यहां पर देखें तो फर्स्ट और सेकंड में डिफरेंस बहुत ज्यादा है, फर्स्ट और सेकंड आयनाइजेशन एंथैल्पी में डिफरेंस I one और आई टू में मैक्सिमम है, आई टू मैक्सिमम आ रहा है, मतलब वैलेंस इलेक्ट्रॉन वन है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन वन है, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन वन है तो ये वाला ऑप्शन तो पहले ही हट गया बाहर, क्योंकि यहां पर तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन है, तो ये वाला तो नहीं होगा। अब कंफ्यूज होंगे इसमें, तो आप आंसर इसमें भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन वन है, इसमें भी वन है, आंसर ये वाला टक करते, लेकिन आप गौर कर लेना आराम से, क्योंकि यहां पर वैल्यू चार दे रखी है, यानी उस सिस्टम में तीन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है बेटा, वो सिस्टम में तीन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, जबकि यहां पर तीन ही इलेक्ट्रॉन है टोटल, और वैल्यू कितनी दे रखी है चार, तो चार इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए तो वैल्यू दे रखी है, यानी उस सिस्टम में तीन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, तो आंसर कौन सा आ जाएगा, थर्ड आंसर आ जाएगा यहां, ठीक है। चलिए, which among the following compound has higher hydration energy than lattice energy. बेटा जब हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा होती है लैटिस एनर्जी से तो मतलब कंपाउंड सॉल्युबल होता है, कंपाउंड सॉल्युबल होता है, यानी कि सॉल्युबिलिटी ज्यादा होगी, कंपाउंड सॉल्युबल सॉल्युबल सॉल्युबिलिटी ज्यादा आएगी। तो बेटा यहां पर अपन बात करें सल्फेट कॉमन आयन है, सल्फेट कॉमन आयन हो, सल्फेट कॉमन आयन हो तो अप्लाई करेंगे हाइड्रेशन एनर्जी, और हाइड्रेशन एनर्जी अप्लाई करेंगे तो जो सबसे छोटा आयन होगा, कॉमन आयन सल्फेट है, ये कॉमन आयन है, कॉमन आयन सल्फेट है, तो सबसे छोटा आयन होगा उसकी हाइड्रेशन एनर्जी सबसे ज्यादा होगी, आंसर आ जाएगा सेकंड।
क्वेश्चन नंबर 67 बेटा यहां पर आइसोमर C six H four C L two के दो आइसोमर बताने हैं, equal dipole moment with C six H five. एक का डाइपोल जैसे C C six H four C L two के तीन आइसोमर बना सकते हो, ऑर्थो, एक मेटा और एक पैरा। और ये बोल रहा है कि इसका तो किसके साथ रहेगा और इसका किसके साथ रहेगा। आपको मालूम है कि यहां पर C six H five C L है, यहां पर तो म्यूनेट नॉन जीरो है, और यहां पर जो है म्यूनेट क्या है, जीरो है। तो बेटा यहां पर यदि अपन बात करें तो इसका तो मैच करेगा पैरा के साथ, सॉरी मे, मेटा के साथ, क्योंकि इन दोनों का रिजल्टेंट यहां आएगा। तो यानी इसका जो म्यूनेट आएगा, इसका म्यूनेट मेटा का जो म्यूनेट है, मेटा का म्यूनेट तो इसके बराबर आएगा, और पैरा का जो म्यूनेट होगा, पैरा का जीरो आएगा, पैरा का म्यूनेट क्या आएगा, जीरो आएगा, ये बेंजीन के बराबर होगा। तो C six H five C L के बराबर होगा किसका, मेटा का, और सी सिक्स एच सिक्स के बराबर होगा पैरा का। तो आंसर आ जाएगा सेकंड। ठीक है भाई, इन दोनों का जो रिजल्टेंट आएगा वो एक क्लोरीन के बराबर ही आएगा, तो इसलिए एक क्लोरीन के बराबर आएगा, मतलब इसके बराबर ही आएगा ये। हाँ भाई, the correct relationship for the bond angle of water on dimethyl ether. बेटा ये वाटर है, अब यहां पर हाइब्रिडाइजेशन सेम है, यहां पर हाइब्रिडाइजेशन सेम है, और यहां पर बेटा वाटर से ज्यादा किसका आएगा, आपके डाईमिथाइल ईथर का, क्योंकि यहां पर दो मिथाइल के बीच में जो रिपल्सन है वो रिपल्सन बढ़ेगा, रिपल्सन इनके बीच में बढ़ेगा, बॉन्ड एंगल बढ़ जाएगा। और यदि ऑर्गेनिक की एनसीईआरटी से बात करोगे तो इसका बॉन्ड एंगल लगभग 111 के आसपास आता है, 111 से ऊपर ही आता है, ठीक है ना। तो डाईमिथाइल ईथर का ज्यादा आएगा वाटर से। Second 69 number, hydration hybridise orbital of nitrogen atom. तो बेटा नाइट्रोजन में वैलेंस शेल में पांच इलेक्ट्रॉन, कोई मोनो, कोई चार्ज नहीं है, कोई मोनोवैलेंट नहीं है, चार्ज वन, इसका तो आ गया sp2, इसका आ जाएगा n बराबर वैलेंस शेल में पांच, मोनोवैलेंट जीरो, चार्ज है एक minus one divide by two sp। और NH4 प्लस का यदि अपन चेक करेंगे, नाइट्रोजन के वैलेंस शेल में पांच इलेक्ट्रॉन, मोनोवैलेंट चार हो गए, और नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, क्योंकि ऊपर कैटायन है तो नेगेटिव चार्ज आएगा, और एनायन होता तो पॉजिटिव चार्ज आता, यहां आ जाएगा sp3। तो पहले का sp2, फिर sp, फिर sp3।
70 number, highest occupied molecular orbitals in N2 molecule, यानी होमो पूछ रहा है N2 molecule का हाईएस्ट ऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ठीक है ना, ये पूछा गया है। तो बेटा आप जब इलेक्ट्रॉन भरते हो तो सबसे पहले कैसे भरते हो, N2 में टोटल इलेक्ट्रॉन 14 भरते हैं, टोटल इलेक्ट्रॉन 14, तो sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, sigma star two S two, ठीक है, pi two p x two, pi two p y two, और सबसे लास्ट में भरा जाता है सिग्मा टू पी जेड टू। तो ये वाला जो है ये हाईएस्ट एनर्जी का ऑर्बिटल है, ये हाईएस्ट ऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है इसका, सिग्मा टू पी जेड आ जाएगा। Which of the following sequence contains atomic number only representative element, केवल रिप्रेजेंटेटिव का। आप इनर्ट गैस से आइडिया लगा सकते हो, इनर्ट गैस का atomic number helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, OG, दो, दस, अट्ठारह, छत्तीस, फिफ्टी फोर, एट्टी सिक्स और वन वन एट। अब इससे आप आइडिया लगा सकते हो, हालांकि बताने का तरीका तो और भी बता रखा। एस और पी ब्लॉक वाले जो होते हैं, एस और पी ब्लॉक वाले रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट होते हैं, ध्यान रखना। कई लोग इनर्ट गैस को भी काउंट नहीं करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। एनसीईआरटी उठाना, पैराग्राफ चेक करना, वहां पर लिखा हुआ है P block elements group 13 to 18 together with S block elements are known as representative element, main group element. Clear बात, ये ध्यान रखिए। तो यहां पर आप देखिए 86 के बाद अगला इलेक्ट्रॉन जाएगा 87 एल्कली मेटल, 80, 54 से पहले इन हेलोजन, यहां पर आपके नाइट्रोजन फैमिली का और ये लिथियम। तो यहां पर एस और पी ब्लॉक वाले ये सारे, तो ये आंसर बना जाएगा। देखिए यहां पर, यहां पर ये डी ब्लॉक का है तो ये नहीं होगा। यहां पर देखिए बेटा 22 नंबर, ये भी डी ब्लॉक का है, ये भी नहीं होगा, ठीक है ना। और यहां पर बात कर ले, ये एफ ब्लॉक का तो ये भी नहीं होगा, तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट, एस और पी ब्लॉक वाले। क्लियर? आप इनर्ट गैस से आइडिया लगा सकते हैं, इनर्ट गैस से पहले, इनर्ट गैस के बाद में, एक दो बाद में, तो आपको जल्दी आइडिया लग जाएगा। इनर्ट गैस का एटॉमिक नंबर सबको पता होता है, ठीक है। एस और पी ब्लॉक वाले ये सारे के सारे S and P. Which among the following is not a Lewis base? Not Lewis base, कौन लुईस बेस नहीं है? अब जिसके पास लोन पेयर नहीं है, सेंट्रल एटम के पास, यानी सेंट्रल एटम के पास यहां पर भी लोन पेयर है, यहां पर भी लोन पेयर है, यहां पर भी लोन पेयर है, लेकिन यहां पर इसके पास लोन पेयर नहीं है, इसके पास तो वैकेंट ऑर्बिटल है। एल्यूमिनियम सीएल, सीएल और सीएल, इसके पास तो पी ऑर्बिटल खाली है। समझ में आ रही बात? यानी कि यहां पर ये तो लुईस एसिड है, लुईस बेस नहीं है। अपना आंसर आ जाएगा थर्ड।
अगला सवाल, assertion, fluorine atom has less negative electron gain enthalpy than chlorine atom. बिल्कुल ठीक बात है। डेल्टा एच ई जी जो होती है नेगेटिव साइन के साथ, यानी विद नेगेटिव यदि अपन बात करें तो फ्लोरीन की कम होती है और क्लोरीन की ज्यादा होती है, ये बिल्कुल ठीक है, असर्शन ठीक है। Reason, additional electrons are repelled more effectively by three p electrons and chlorine than by two p electrons. गलत बात बेटा, फ्लोरीन का साइज तो छोटा होता है, तो फ्लोरीन में तो इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन क्या लगेगा, ज्यादा लगेगा। क्लोरीन थर्ड पीरियड का है, वैकेंट डी ऑर्बिटल भी प्रेजेंट होंगे, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन कम लगेगा। तो असर्शन सही है, रीजन गलत है। असर्शन सही है, रीजन गलत है, थर्ड आंसर आ जाएगा। 74, of the following pairs the one containing examples of metalloid element. Metalloid में मैंने आपको एक तरीका बताया था, याद हो तो, सिम्मी जैनी आस्था, सिम्मी जैनी आस्था सब्स्टिट्यूट फॉर टीना पूजा आरती, ये सब के सब मेटलॉइड है, ये सब के सब मेटलॉइड है, ये सब के सब मेटलॉइड है। Simmi Jaini Aastha substitute for, substitute for Tina Pooja Aarti. तो यहां पर देखिए ये आ रहे हैं इसी में, ठीक है ना, तो आंसर आ जाएगा 4। ये सारे के सारे मेटलॉइड है, मेटलॉइड से, ठीक है ना। आगे देखेंगे, हाँ भाई, order of penetration effect. Penetration effect का यदि आप लोग को ऑर्डर बताया जाए तो पेनिट्रेशन इफेक्ट में बेटा यहां पर अपन बोल सकते हैं एस न्यूक्लियस के सबसे ज्यादा क्लोज है, यानी कि एस का पेनिट्रेशन ओवर सबसे ज्यादा, फिर पी का, फिर डी का, और सबसे कम आएगा एफ का, ठीक है ना, सबसे कम आएगा एफ का, आंसर आ जाएगा third. Question number 76, which of the following has no unit. किसकी यूनिट नहीं होती बेटा? ये दोनों एनर्जेटिक टर्म है, ये दोनों एनर्जेटिक टर्म है, इनकी यूनिट होती है, ये एनर्जेटिक टर्म है, इनकी यूनिट होती है। इलेक्ट्रॉन आपके पास ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और मेटालिक कैरेक्टर, इन दोनों की कोई यूनिट नहीं होती है। तो कौन कौन आ जाएगा बेटा? ए और डी। ए और डी कौन से ऑप्शन में? सेकंड में। क्वेश्चन नंबर 77 और 78 के लिए एक कॉलम दिया गया है, आप लोग को पहचानना है। एलिमेंट दे रखे हैं और डेल्टा एच ईजी दे रखा है, इस बेसिस पर आपको बताना है, क्वेश्चन बताने हैं आपको इस बेसिस पर। तो बेटा यहां पर आपसे बताइए, एक तरफ पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी दे रखी है, है ना, पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी दे रखी है, मतलब इनर्ट गैस होगा। देखो आप लोग यहां पर सवाल देखिए, which element may be an inert gas. तो बेटा इनर्ट गैस के लिए जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी कैसी आती है, डेल्टा एच ईजी यहां पर पॉजिटिव आती है, डेल्टा एच ईजी यहां पर पॉजिटिव आती है। तो किसके लिए पॉजिटिव आ रही है वो देखिए आप लोग, पॉजिटिव किसके लिए आ रही है यहां पर, फिफ्थ वाले के लिए। और फिफ्थ वाला के कौन से ऑप्शन में है, आपके फोर्थ ऑप्शन में, तो आंसर आ जाएगा फोर्थ। और अगला वाला सवाल, Which element is most non metallic. अब नॉन मेटेलिक होगा तो डेल्टा एच ई जी यानी इलेक्ट्रॉन आसानी से गेन करेगा, इलेक्ट्रॉन आसानी से जुड़ रहा होगा, एनर्जी ज्यादा रिलीज हो रही होगी। डेल्टा एच ई जी जो आएगा वो नेगेटिव में ज्यादा आएगा, नेगेटिव में मोर आएगा। तो बेटा ये किसके लिए, देखो बेटा अब सबसे पहले देखना किसके लिए आ रहा है सबसे ज्यादा नेगेटिव में, थर्ड वाले के लिए आ रहा है, तो थर्ड वाला सबसे नॉन मेटेलिक हो जाएगा, थर्ड वाला सबसे नॉन मेटेलिक हो जाएगा, थर्ड वाला सबसे नॉन मेटेलिक हो जाएगा। Question number 79, order of size of hydrated ion. Hydrated ion का साइज पूछा गया है, हाइड्रेटेड आयन का, हाइड्रेटेड आयन यानी हाइड्रेटेड रेडियस पूछी गई है आपसे। पहली बात यहां पर हाइड्रेशन एनर्जी बताइए, सबसे ज्यादा hydration energy Na plus, Mg two plus और Al three plus में से सबसे ज्यादा हाइड्रेशन एनर्जी किसकी आएगी, इसकी, क्योंकि आपको पता है कि hydration energy directly proportional to charge और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होती है साइज। तो बेटा जिसका हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा उसकी हाइड्रेटेड रेडियस भी ज्यादा आएगी, जिसका हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा उसके हाइड्रेटेड रेडियस भी ज्यादा है। तो यहां पर आपके अपन बात कर सकते हैं थर्ड ऑप्शन, ठीक है ना, hydrated radius, third option. Match the column, match the column का सवाल है, मैच the column में बात करें। अब देखो क्लोरीन क्या और फ्लोरीन, क्लोरीन की बात करें बेटा तो chlorine highest negative electron gain enthalpy रखता है, बिल्कुल ठीक बात है, यानी ए के साथ मैच करेगा क्यू। क्या फ्लोरीन जो है मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, बिल्कुल, बी के साथ मैच करेगा आर। कॉपर, कॉपर एक मेटल होता है, बिल्कुल ठीक बात है, सी के साथ मैच करेगा पी। और हीलियम का पूरी पीरियोडिक टेबल में हाईएस्ट आयनाइजेशन एनर्जी होता है, बिल्कुल ठीक है, यानी डी के साथ आ जाएगा S, Q R P S, Q R P S, second option. 81, paramagnetic species among the following. आपको मालूम है बेटा ये सब के सब कैसे है, तीनों के तीनों कैसे है, डायामैग्नेटिक, ये तीनों डायामैग्नेटिक है। और यदि मैं बात करूं यहां पर O2 जो है वो पैरामैग्नेटिक है, पैरामैग्नेटिक। और यदि आपको मालूम है तो two unpaired electron present, two unpaired electron present in pi star molecular orbitals, pi star molecular orbitals में दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए कैसा होता है, पैरामैग्नेटिक।
82 number, amphoteric oxide among the following. Amphoteric देखो बेटा, नॉन मेटल का ऑक्साइड है एसिडिक होगा, मेटल का ऑक्साइड है बेसिक होगा, N2O, NO और CO ये न्यूट्रल है। और यदि आपको याद हो तो एक बात, एल्यूमिनियम यानी ये एम्फोटेरिक है, और आपको बताया गया था, सुनो सुनो जनाबे आली, सुनो सुनो जनाबे आली, बेसब पंजाबी मन से गाते हैं ऐश करते हैं, यानी कि S N, P B, A L, Z N, A S, chromium, इन सबके जो ऑक्साइड होते हैं वो आपके amphoteric. 83 number, which of the following pairs are isostructural. बेटा आइसोस्ट्रक्चरल यानी कि स्ट्रक्चर सेम होनी चाहिए। स्ट्रक्चर क्या होनी चाहिए? इसका मतलब स्ट्रक्चर सेम होनी चाहिए, स्ट्रक्चर सेम। अब स्ट्रक्चर सेम देखो तो यहां सी एच थ्री माइनस है और यहां सी एच थ्री प्लस है, ये प्लस है और ये माइनस है, तो एक तरफ तो पिरामिडल होगा और एक तरफ क्या होगा, ट्राइगोनल प्लेनर, तो दोनों की नहीं है, ठीक है ना। यहां पर तो ये तो यदि आप लोग निकालोगे तो ये तो क्या आएगा, पिरामिडल, और ये कैसा आएगा, ट्राइगोनल प्लेनर, ठीक है। चलिए यहां पर अपन बात कर सकते हैं, ये ये दोनों का दोनों ही क्या होंगे, टेट्राहेड्रल, दोनों का hybridisation sp3, lone pair zero, और क्या आ जाएगा, टेट्राहेड्रल। अपना आंसर आ जाएगा थर्ड, थर्ड आंसर आ जाएगा। 84 number, trigonal bipyramidal structure is formed by. बेटा ट्राइगोनल बाइपिरामिडल बना रहे तो इसमें ट्राइगोनल बाइपिरामिडल जब स्ट्रक्चर बनेगी इसका मतलब हाइब्रिडाइजेशन क्या आना चाहिए, sp3d आना चाहिए। और sp3d में कौन कौन से ऑर्बिटल पार्टिसिपेट करते हैं, S, P X, P Y, P Z और डी जेड स्क्वायर। यानी आप लोग देखो तो इस वाले पार्ट को बनाने के लिए ये ट्राइगोनल प्लेनर हो गया, और इस वाला जो पार्ट है ये वाला, ये बनता है पीजेड और डीजेड स्क्वायर से। जो एक्सियल वाला पार्ट है ये बनता है पीजेड और डीजेड स्क्वायर से, और जो इक्वेटोरियल वाला पार्ट है वो बनता है S P X P Y से, ठीक है ना। तो यहां पर आ जाएगा third. 85 number, formal charge on middle oxygen.
Middle oxygen in given molecule. बेटा यहां पर फॉर्मल चार्ज निकालने का एक फॉर्मूला होता है, B minus L minus half S. Valence shell में, मिडल वाले के वैलेंस शेल में छह electron minus non bonding electron कितने हैं, दो, एल बताता नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन को, minus one by two shared electron, यानी चार इलेक्ट्रॉन इसके अराउंड इधर शेयर्ड है और दो इलेक्ट्रॉन इधर शेयर्ड है, यानी टोटल छह इलेक्ट्रॉन शेयर्ड है। सॉल्व करेंगे यहां पर आ जाएगा प्लस वन, आंसर आ जाएगा सेकंड, आंसर आ जाएगा सेकंड। ठीक है, ये फॉर्मूला एनसीईआरटी में गिवन है बेटा, इस फॉर्मूले से आप लोग निकाल सकते हैं। एल बराबर नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन, एल एस बराबर shared electron. 86 number, following statement regarding the periodic table of chemical reactivity of the alkali metal and halogens. आप एक बात बताइए, एल्कली मेटल्स, मेटल की रिएक्टिविटी किससे चेक करते हैं? आयोनाइजेशन एंथैल्पी से चेक करते हैं। एल्कली मेटल में डाउन द ग्रुप जाते हैं, साइज बढ़ता है, आयोनाइजेशन एनर्जी घटता है, रिएक्टिविटी बढ़ती है। हेलोजेंस की रिएक्टिविटी ईएन से चेक करते हैं, डाउन द ग्रुप आते हैं, ईएन घटती है, रिएक्टिविटी भी घटती है। यानी कि मैं यहां पर ग्रुप वन में बात करूं, यदि मैं यहां पर ग्रुप वन में बात करूं, ग्रुप वन में बात करूं तो साइज बढ़ेगा, आईई घटेगी, रिएक्टिविटी बढ़ेगी, इंक्रीज होगी। और ग्रुप 17 में मैं बात करूं तो डाउन द ग्रुप जाते हैं तो ईएन घटती है, रिएक्टिविटी भी घटती है। ठीक है, तो यहां पर अपन बोल सकते हैं एल्कली मेटल में रिएक्टिविटी इंक्रीज होगी बट हेलोजेंस में रिएक्टिविटी डिक्रीज होगी। Fourth option correct. Pick out the incorrect match, pick out the incorrect match, pick out the incorrect match. अब इंटरमॉलिक्यूलर इंटरेक्शन देखना, ये पोलर है, एचबीआर कैसा है? पोलर, और ये भी कैसा है? पोलर। दो पोलर मॉलिक्यूल्स के बीच में लगने वाले फोर्स को डाइपोल डाइपोल बोल सकते हैं या कीसम फोर्स भी बोल सकते हैं। बिल्कुल सही है ये तो। ये है नॉन पोलर और ये भी नॉन पोलर है, ये भी नॉन पोलर है। सेंट्रल एटम पर कोई लोन पेयर नहीं हो, सारे टर्मिनल एटम सेम हो, तो मॉलिक्यूल हमेशा नॉन पोलर होगा। नॉन पोलर नॉन पोलर की जो डिस्पर्शन फोर्स, लंदन फोर्स, ये भी ठीक है। अमोनिया ये पोलर है, ये नॉन पोलर है, और एक पोलर और एक नॉन पोलर हो, उनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं आएगा। यहां पर, यहां पर डेबाई फोर्स आएगा, डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल आएगा, तो अपना आंसर थर्ड आएगा बेटा।
और यहां पर बात करें तो एक तरफ नॉन पोलर और एक तरफ पोलर, आयन इंड्यूस्ड डाइपोल, ये भी ठीक है, तो आंसर थर्ड आ जाएगा। 88 number, which of the following statement regarding NH3 and NF3 is correct? बेटा NH3, NH3 अपन देखें तो एक लोन पेयर के साथ ये भी पिरामिडल है और NF3 भी पिरामिडल है बेटा, NF3 भी पिरामिडल है, बिल्कुल ठीक है। Bond angle in NH3 is small, गलत बात बेटा, टर्मिनल एटम की EN ज्यादा है तो बॉन्ड एंगल कम होगा NF3 का, यानी कि मैं यहां पर बात करूं दोनों पिरामिडल है, दोनों कैसे पिरामिडल, बॉन्ड एंगल बात करें तो NH3 का ज्यादा आएगा NF3 से, टर्मिनल एटम की EN बढ़ती है, बॉन्ड एंगल घटता है। रिजल्टेंट डाइपोल ऑफ NH3, तो NH3 का डाइपोल मोमेंट ज्यादा आएगा क्योंकि इनमें बॉन्ड का और लोन पेयर का एक ही डायरेक्शन में होता है, लोन पेयर और बॉन्ड पेयर का एक ही डायरेक्शन में होगा, यहां पर लोन पेयर का और बॉन्ड पेयर का अपोजिट डायरेक्शन में होगा, तो कुछ ना कुछ कैंसिल आउट हो जाएगा, इसलिए NH3 का जो डाइपोल मोमेंट है, म्यूनेट है, वो हमेशा NH3 का ज्यादा आएगा NF3 से। और they both S are sp2 hybrid, ये भी ये गलत बात है, ये गलत बात है, ठीक है ना, तो थर्ड आंसर आ जाएगा। वैसे थर्ड आंसर अपन टिक कर सकते हैं। 89 number, which of the following properties show given change in NH4 plus NH। यहां पर देखिए, यहां पर देखिए, पहला NH4 से NH3 की तरफ जाते हैं तो क्या लोन पेयर बढ़ रहा है या घट रहा है? NH4 plus में लोन पेयर जीरो है, यहां पर लोन पेयर जीरो, यहां लोन पेयर एक है, यहां लोन पेयर दो है। तो बेटा यदि आप लोग देखें इधर से इधर जा रहे हैं तो लोन पेयर का नंबर, लोन पेयर का नंबर तो बढ़ रहा है, ठीक बात, तो ये वाला नहीं होगा। अगला total number of electrons, total number of electrons, total number of electrons check कर सकते हैं। बॉन्ड एंगल, बेटा यहां पर बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा आएगा, लोन पेयर इसका भी sp3 है, ये भी sp3 है और ये भी sp3 है। अब यदि लोन पेयर यहां पर नहीं है तो यहां बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा, यहां बॉन्ड एंगल और कम, यानी बॉन्ड एंगल का यदि ऑर्डर लिखूं तो NH4 plus, फिर NH3 और फिर NH2 minus, ये बॉन्ड एंगल का ऑर्डर आएगा। तो ये इधर से इधर डिक्रीज हो रहा है, इधर से इधर भी डिक्रीज हो रहा है, और इधर से इधर जाएंगे तो इंक्रीज हो जाएगा, तो बॉन्ड एंगल बढ़ जाएगा। Number of p orbital number hybridization, ये भी आपका सेम ही आएगा क्योंकि सबका हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, टोटल इलेक्ट्रॉन भी नहीं आएगा। चलिए अगला 90 number, correct option for the following statement, the boiling point of He is more than that of H2। गलत बात बेटा, बॉइलिंग पॉइंट जो है H2 का ज्यादा आएगा, boiling point of He, boiling point बेटा He से ज्यादा आएगा H2 का, ये आप चेक कर सकते हैं। Melting point of NaF is less than that of melting point, बिल्कुल ठीक है, NaF का मेल्टिंग पॉइंट कम है और AlF3 का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा है, क्योंकि यहां हाई लेटिस एनर्जी है, यहां हाई लेटिस एनर्जी है। PBr5 and PCl5 are existing as PX4 plus and PX6 minus, तो यानी ये फॉल्स है, ये ट्रू है, ये भी फॉल्स है। यदि आप लोग देखें सॉलिड में तो PCl5 का जो सॉलिड होता है वो कुछ इस तरीके से एग्जिस्ट करता है, PCl4 plus PCl6 minus, लेकिन PBr5 जो सॉलिड होता है वो आपके एग्जिस्ट करता है PBr4 plus और Br minus, ठीक है ना। चलिए, तो ये भी फॉल्स आ जाएगा। The I1 of AS is equal to the numerical value of EA2 of it, गलत, ये भी फॉल्स है। तो F T F F, F T F F one आ जाएगा। अगला 91 number, find the incorrect statement. Number of hybrid orbital produced is equal to the number of atomic orbital that get hybridized. ये बिल्कुल ठीक है, ट्रू है, ये ट्रू स्टेटमेंट है, ट्रू है। जितने एटॉमिक ऑर्बिटल इन्वॉल्व होते हैं उतने ही हाइब्रिड ऑर्बिटल बनते हैं, सही बात है। Hybrid orbitals are equivalent in energy and shape. Hybridization energy और शेप इक्विवेलेंट करने का ही फिनोमेना है, ये भी ट्रू बात है, ये भी ट्रू है। यहां पर hybrid orbitals are more effective in forming sigma bond than pure atomic orbital, आपको बताया भी था और अभी बता रहा हूं। Hybrid orbital pure atomic orbital से इफेक्टिव ओवरलैपिंग करते हैं, इफेक्टिव ओवरलैपिंग करते हैं, ये भी सही बात है, एनसीईआरटी की लाइन है ये भी। और यहां पर यदि अपन देखें इन हाइब्रिडाइजेशन ओनली हाफ फिल्ड, ये गलत है बेटा, हाइब्रिडाइजेशन में तो हाफ फिल्ड, फुली फिल्ड और वैकेंट सभी टाइप के ऑर्बिटल पार्टिसिपेट कर सकते हैं, सभी टाइप के ऑर्बिटल पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो आंसर आ जाएगा फोर्थ, फोर्थ आ जाएगा, ये इनकरेक्ट है। अगला, select the correct order of given property. बेटा यहां पर अपन बात करें ऑक्सी एसिड में, देखो मैंने लिखा four oxy acid comma oxide comma hydroxides, इनके लिए जो एसिडिक स्ट्रेंथ है Directly proportional to EN of central atom, EN of central atom. इस कंसेप्ट से देखेंगे तो ये वाला ऑर्डर गलत है। एसिडिक नेचर हाइड्राइड में यदि अपन डाउन द ग्रुप जा रहे हैं, इसमें ये वाला ऑर्डर बिल्कुल सही बात है। यहां पर बात कर रहे हैं प्लस ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ता जा रहा है, यहां पर पॉजिटिव चार्ज बढ़ता जा रहा है, पॉजिटिव चार्ज बढ़ता जा रहा है। यहां पर प्लस वन है, यहां पर प्लस थ्री है, प्लस फोर है, प्लस फाइव है। नाइट्रोजन पर जितना पॉजिटिव चार्ज बढ़ता जा रहा है उतनी ईएन बढ़ती जा रही है, उतनी एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ती जा रही है। और यहां पर तो आंसर थर्ड आ जाएगा। और हाइड्राइड में अपन बात करें तो ये वाला ऑर्डर गलत है और ये वाला ऑर्डर भी गलत है। हाइड्राइड में ग्रुप में हाइड्राइड इन हाइड्राइड, हाइड्राइड में यदि आप डाउन द ग्रुप आ रहे हैं, डाउन द ग्रुप आ रहे हैं तो साइज बढ़ेगा, releasing tendency of H plus बढ़ेगी, releasing tendency of H plus बढ़ेगा, एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ेगी। तो ये बिल्कुल सही है बेटा। तो ये वाले दोनों गलत हो जाएंगे, केवल थर्ड आंसर आ जाएगा। अगला सवाल 93 number, the correct order of atomic radii. NEET 2018 में भी ये सवाल पूछा जा चुका है बेटा। तो इस टाइप का अच्छा सवाल है, एनसीईआरटी से पूछा हुआ सवाल है। यदि अपन बात करें एटॉमिक रेडियाई की तो बोरॉन से ज्यादा साइज होगा एल्यूमिनियम का, नंबर ऑफ सेल बढ़ता है, नंबर ऑफ सेल बढ़ता है, नंबर ऑफ सेल बढ़ता है तो एटॉमिक रेडियस बढ़ती है। अब गैलियम में क्या होता है, ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन होता है। क्या होता है? Transition contraction. उस वजह से गैलियम की साइज या तो ऑलमोस्ट इक्वल आती है, और एनसीईआरटी के डाटा के अकॉर्डिंग बात करें तो एल्यूमिनियम की साइज गैलियम से ज्यादा बताई गई है। फिर आपके इंडियम नंबर ऑफ सेल बढ़ता है तो इंडियम का साइज बढ़ा, और फिर आपकी थैलियम में लगभग बराबर होता है या ज्यादा बताएंगे तो थैलियम को बताएंगे, थैलियम होता है पुअर शील्डिंग इफेक्ट डी और एफ ऑर्बिटल्स का, तो वहां पर आपके जेड इफेक्टिव बढ़ता है, जेड इफेक्टिव के बढ़ने से साइज घट जाती है, और इंडियम थैलियम की ऑलमोस्ट इक्वल आती है, लेकिन एक की ज्यादा बतानी पड़े तो थैलियम की ज्यादा बताना एनसीईआरटी के डाटा के अकॉर्डिंग। तो यहां पर अपन बात कर सकते हैं, यहां पर आंसर आ जाएगा फर्स्ट। 94 नंबर बेटा, यहां पर ये सी एल एफ थ्री है, एसपी टीबीपी स्ट्रक्चर है, और टीबीपी स्ट्रक्चर में यानी कि जब sp3d हाइब्रिडाइजेशन आ जाए, sp3d हाइब्रिडाइजेशन आ जाए तो आपको बताया गया कि lone pair occupy equatorial position, lone pair occupy equatorial position, तो लोन पेयर इक्वेटोरियल पोजीशन पर होंगे तो वो स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल होगी। पहली स्ट्रक्चर में दोनों लोन पेयर इक्वेटोरियल पर है, ये ज्यादा स्टेबल है।
यहां पर बात कर सकते हैं अपन, ठीक है। नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ जाते हैं। 95 number, which is soluble in water. बेटा डी ब्लॉक की सॉल्युबिलिटी जो होती है, डी ब्लॉक और पी ब्लॉक के कंपाउंड की सॉल्युबिलिटी है, solubility of solubility of P and D block element, D block compound, वो आप लोग चेक कर सकते हैं। Solubility inversely proportional to polarization. अब एजीएफ, एजीसीएल, एजीबीआर और एजीआई, अब कैटायन पर चार्ज सब में कॉमन है, कैटायन सब पर कॉमन है, एनायन का साइज बढ़ रहा है, एनायन का साइज बढ़ता है तो पोलराइजेशन बढ़ता है, पोलराइजेशन बढ़ता है, और पोलराइजेशन बढ़ता है तो सॉल्युबिलिटी वाटर में घट जाएगी, सॉल्युबिलिटी घट जाएगी, सॉल्युबिलिटी घट जाएगी, तो सबसे ज्यादा सॉल्युबल होगा एजीएफ, तो आंसर आ जाएगा फर्स्ट। 96 number, H2O has net dipole moment while BeF2 has zero. बेटा H2O कैसा होता है? यदि अपन बात करें H2O की, तो H2O में dipole moment mu net non zero आने का रीजन क्या है? ये बेंट है या एंगुलर है, जबकि BeF2 कैसा होता है? लीनियर होता है। तो लीनियर होता है तो यहां आपके इसका ये डायरेक्शन आएगा और म्यूनेट क्या हो जाएगा, यहां पर जीरो हो जाएगा, और यहां म्यूनेट जीरो नहीं होगा क्योंकि यहां पर दोनों लोन पेयर और बॉन्ड पेयर दोनों का एक ही डायरेक्शन में आएगा, तो आंसर आ जाएगा फोर्थ। 97 नंबर, बेटा the formation of oxide ion require first exothermic. पहला इलेक्ट्रॉन जुड़ रहा है, एक्सोथर्मिक है, एनर्जी रिलीज हो रही है। दूसरे वाले में एनायन में इलेक्ट्रॉन जुड़ रहा है, यहां इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन लग रहा है, यहां पर क्या लगेगा? इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन, और इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन जो होगा वो O minus में इलेक्ट्रॉन जोड़ने का विरोध करेगा, रेजिस्ट करेगा, उसको रोकेगा। यदि वहां पर इलेक्ट्रॉन जोड़ना है तो आपको एनर्जी देनी पड़ेगी, आपको एनर्जी देनी पड़ेगी। क्लियर बात? तो इसलिए प्रोसेस कैसे आ जाएगा, ये एंडोथर्मिक आ गया। तो यानी यहां पर देखिए ऑक्सीजन is more electronic से कोई मतलब नहीं, ऑक्सीजन हाई इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, यहां पर आपके बात कर रहा है O minus ion will tend to resist the addition, इसके इलेक्ट्रॉन के एडिशन को रोकेगा, तो आंसर थर्ड आ जाएगा।
98 नंबर सवाल, 98 नंबर सवाल में यदि अपन बात कर ले, 98 नंबर सवाल में, सवाल को यदि ढंग से पढ़ते हैं आप लोग, 98 नंबर में, 98 नंबर सवाल में यदि अपन ढंग से पढ़े आप लोग, 98 नंबर सवाल में यदि अपन ढंग से पढ़े तो consider the following representation based on long form of periodic table, here P Q R S up right, ये बता रखा है। तो ये बोल रखा है इनकरेक्ट बताना बेटा, इनकरेक्ट बताना है, इनकरेक्ट। यदि आप लोग चेक करोगे यहां पर, यदि मान लीजिए यहां पर x की जगह, x की जगह आप कोई भी रख लो, यदि मान लीजिए x की जगह आपने जर्मेनियम रखा तो जर्मेनियम से ऊपर कौन आ जाएगा, जर्मेनियम से ऊपर कौन आ जाएगा आपके, जर्मेनियम से ऊपर P की जगह कौन आ जाएगा, सिलिकॉन आ जाएगा। नीचे कौन आ जाएगा, नीचे R, R की जगह कौन आ जाएगा, एसएन आ जाएगा आर की जगह। जर्मेनियम के इधर नाइट्रोजन फैमिली में एएस आ जाएगा, क्यू की जगह कौन आ जाएगा, एएस। और इधर बात करें तो आपके इधर बात करें तो यहां पर कौन आ जाएगा, गैलियम आ जाएगा। तो पहला वाला तो सही है, पहला वाला तो सही है, यानी ये तो करेक्ट है। ऐसे ही यदि आप लोग चेक करते जाएंगे आगे तो दूसरा वाला भी आपके सही आएगा। यदि आप क्यू की जगह टेलुरियम को रखते हो, क्यू की जगह टेलुरियम को रखते हो, क्यू एक्स की जगह टेलुरियम को रखते हो, यहां पर टेलुरियम रखोगे तो टेलुरियम के ऊपर कौन आएगा, सेलेनियम, पी पे। नीचे कौन आएगा, नीचे कौन आएगा, आर की जगह कौन आएगा, पोलोनियम। आपके इधर साइड में कौन आएगा, क्यू की जगह आयोडीन को इधर हेलोजन फैमिली आ जाएगी। और इधर बात करें आपके, इधर बात करें एस की जगह, तो एस की जगह आपके नाइट्रोजन फैमिली आएगी, तो यहां पर आ जाएगा एस बी। तो ये भी ठीक बात है, ये भी करेक्ट है। अगली बार देखिए यहां पर यदि मैं, यदि मैं एक्स की जगह, एक्स की जगह मैं एस भी रख दूं तो बेटा ऊपर कौन आएगा, नाइट्रोजन फैमिली में आर्सेनिक आएगा, नाना पाटेकर असरानी, ठीक है ना, तो एएस आएगा। इसके आर की जगह कौन आएगा, नाना असरानी सब भिखारी, आर की जगह बिस्मथ आ जाएगा, वो भी आ रहा है। फिर आपने बात की कि भैया क्यू की जगह तो ओल्ड स्टाइल से टी, यानी यहाँ टेलुरियम आ जाएगा। और अपन इधर एस की जगह बात करें, यहां पर एस की जगह बात करें, एस की जगह यहां पर बात करें तो बेटा नाइट्रोजन फैमिली है इधर, तो इधर कार्बन फैमिली आएगा, तो कार्बन फैमिली आएगा, तो कार्बन में नाइट्रोजन नाना पाटेकर असरानी, नाना पाटेकर असरानी सब, तो कार्बन सिलिकॉन जर्मेनियम एसएन आ जाएगा यहां पर, क्लियर। तो यहां पर क्या दे रखा है, कैडमियम दे रखा है, और यही गलत है, तो आंसर थर्ड आ जाएगा, ठीक है ना, ठीक है बेटा। चलिए 98 नंबर, 99 number, which of the following statement is are true about lone pair? बताइए। अब बताइए, आप बेंट रूल पढ़ते हो, लोन पेयर को एस कैरेक्टर पसंद है, लोन पेयर वहां जाना चाहता है जहां एस कैरेक्टर ज्यादा हो, एस कैरेक्टर ज्यादा हो। तो लोन पेयर के मोमेंट से अपन बात करते हैं, एस कैरेक्टर यहां सबसे ज्यादा है, एस कैरेक्टर यहां सबसे ज्यादा है, एस कैरेक्टर की वैल्यू यहां पर सबसे ज्यादा है, एस कैरेक्टर यहां पर सबसे ज्यादा है, एस कैरेक्टर की बात करें तो यहां पर सबसे ज्यादा है बेटा, ठीक है ना। एस कैरेक्टर की बात करें तो सबसे ज्यादा है यहां पर, ठीक है। तो अब यहां पर देखिए, which of the following is true about lone pair moment, true about lone pair moment, true about lone pair moment, ठीक है ना, true about lone pair moment. तो यहां पर तो इसका मतलब ये बिल्कुल करेक्ट है, लोन पेयर वहां जाना चाहता है जहां एस कैरेक्टर ज्यादा होते हैं, लोन पेयर वहां जाना चाहता है जहां एस कैरेक्टर ज्यादा होते हैं। The unshared pair residing in pure S and do not contribute the resultant molecular polarity, ठीक है, यानी कि जो अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, यानी कि जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है, वो तो एस में रहना चाहते हैं, प्योर एस ऑर्बिटल में रहना चाहते हैं, तो इसका मतलब ये भी करेक्ट है। आगे बात करें, the unshared pair residing in hybrid orbital contribute to the resultant molecular orbital, resultant molecular orbital. और एक बात कर रहे हैं, the lone pair moment act in opposite direction in which it is it is projected, in which it is projected, in which it is projected. तो the unshared pair residing in hybrid orbital contribute to the resultant molecular polarity, resultant molecular polarity ये ठीक है, यानी कि मॉलिक्यूलर पोलैरिटी में हाइब्रिड ऑर्बिटल कंट्रीब्यूट करते हैं, बिल्कुल करते हैं। और यहां पर बात करें lone pair moments act in opposite direction which in which projected, ये गलत है। अभी आपने देखा था लोन पेयर रखा था यहां पर, तो डायरेक्शन अपन ने यही रखी थी, तो ये आपके गलत हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा A B C. Hundred number, hundred number में which of the following drawback of Lewis octet theory, Lewis octet theory, Lewis octet theory, Lewis octet theory के, और लुईस ऑक्टेट थ्योरी में देखो क्या क्या कमी आती पहले बताइए। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मॉलिक्यूल के बारे में नहीं बताया गया, इलेक्ट्रॉन रिच मॉलिक्यूल्स के बारे में नहीं बताया गया, ठीक है, आपके बोल सकते हैं कि ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के बारे में नहीं बताया गया, ठीक है, कंपाउंड ऑफ जीनॉन क्रिप्टन के बारे में नहीं बताया गया, कंपाउंड के रिलेटिव स्टेबिलिटी के बारे में नहीं बताया गया, शेप के बारे में नहीं बताया गया, तो इन सब बातों के बारे में नहीं बताया गया, इन सब बातों के बारे में नहीं बताया गया। चलिए तो यहां पर देखिए अब क्या क्या है वो आप लोग चेक कर लीजिए। It is based on chemical inertness of noble gas, बिल्कुल ठीक बात है। However it could not explain formation of ये, तो ये इसकी लिमिटेशन है, ड्रॉबैक है, सही है। This theory does not account for the shape of the molecule, shape के बारे में भी नहीं बताया। It does not explain the relative stability of molecule, ये भी ठीक है।
ये तो सारे ही करेक्ट है बेटा, सारे ही करेक्ट है, तो आंसर आ जाएगा 4। तो ये आपके आईओसी के पेपर का कंप्लीट डिस्कशन है। उम्मीद करता हूँ आप सभी को अच्छा लगा होगा, मजा आया होगा। और इस टाइप के पेपर के आपके डिस्कशंस आपके आते रहेंगे, वीडियो सॉल्यूशन आपको मिलते रहेंगे। तो आप मेहनत करते रहिए, 5 मई तक लगे रहिए। मेरी इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप 5 मई को अच्छा करें, बढ़िया करें, शानदार करें। सभी बच्चों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, सभी को प्यार।
चलिए बच्चे अब देखें प्लांट डाइवर्सिटी से क्या-क्या आपको पूछा जाएगा। तो प्लांट डाइवर्सिटी के जो आपने टेस्ट दिया उसके करेक्ट एक्सप्लेनेशन और करेक्ट आंसर क्या होंगे सो देखें। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा रहा है, grouping of any things into convenient category based on some easily observable character is called. तो एनसीईआरटी के लाइन है, अगर आप ऑर्गेनिज्म को इजीली ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर की बेसिस पे अगर आप जो है वो कैटेगराइज कर रहे हैं तो उस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं, क्लासिफिकेशन। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट देखें, आपसे पूछा जा रहा है क्या, in taxonomic hierarchy plants family are characterise by. ये भी एनसीईआरटी की लाइन से आपको लिया गया है कि प्लांट में फैमिली की असाइनमेंट किसकी बेसिस पे होती है, vegetative as well as floral character. Recall करें, जब आप प्लांट की फैमिली देखते हैं तो पहले क्या देखते हैं, किस तरह की रूट है, किस तरह के स्टेम है, किस तरह की लीफ है, मतलब वो प्लांट की कौन सी है, वेजिटेटिव कैरेक्टर। फिर देखते हैं फ्लावर की डेजिग्नेशन क्या है फ्लोरल फार्मूला पे, फिर फ्लोरल डायग्राम बनाते हैं। तो प्लांट्स में फैमिली के असाइनमेंट के बेस क्या है, फ्लोरल कैरेक्टर भी और वेजिटेटिव कैरेक्टर भी। एनसीईआरटी की लाइन है कि प्लांट्स में ऑर्डर की आपको जो है वो क्लासिफाइड होता है फ्लोरल कैरेक्टर की बेसिस पे, बट फैमिली की क्या होगी, floral character as well as vegetative character दोनों की बेसिस पे होगा। तो यहाँ पे हमें ये एनसीईआरटी की लाइन से लिया गया क्वेश्चन है कि आपको जो है प्लांट्स में फैमिली के असाइनमेंट का बेस क्या है, vegetative as well as floral character, मतलब रूट स्टेम लीफ क्या है उसकी बेस वो भी क्लासिफाइड करते हैं, और किस तरह की फ्लावर है, इन्फ्लोरेसेंस कैसे है, फ्लोरल कैरेक्टर कैसा है, फ्लोरल डायग्राम क्या है। तो फैमिली का बेस क्या क्या होगा, vegetative as well as floral character. अब नेक्स्ट है, आपसे पूछा जा रहा है in Ocimum sanctum belongs to the kingdom Plantae as per taxonomic term. आपको किंगडम एंड प्लांटी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो किंगडम किसको बता रहा है, टेक्सोनॉमिक कैटेगरी को, और आपको प्लांटी किसको बता रहा है, टेक्सोन। तो टेक्सोन क्या होता है, टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में प्रेजेंट इन्हीं आपको एनी लिविंग ऑर्गेनिज्म को हम लोग क्या कहते हैं, टेक्सोन। तो taxon is living organism present in any taxonomic category is called taxon. तो हमें पूछा जा रहा है प्लांटी किसको रिप्रेजेंट करेगा, तो आपको जो है, और किंगडम किसको बताएगा, तो प्लांटी बताएगा टेक्सोन को, और किंगडम किसको रिप्रेजेंट करेगा, टॉप मोस्ट टेक्सोनॉमिक कैटेगरी को। तो टेक्सोनॉमिक हायरार्की में जो ऑब्लिगेट टेक्सोनॉमिक कैटेगरी आप 7 पढ़ते हैं उसमें आपको टॉप टेक्सोनॉमिक कैटेगरी कौन सी होती है, किंगडम।
तो हमें किंगडम किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, कैटेगरी को, और प्लांटी किसको बता रहा है, टेक्सॉन को। क्लियर। अब नेक्स्ट देखें, आपसे पूछा जाएगा read the following statement and select the incorrect one. अब क्या क्या यहाँ आपको रिलेट है सो देखिए। फर्स्ट स्टेटमेंट है isolated metabolic reaction in vitro are not living things but surely living reaction. ये एनसीईआरटी की लाइन है कि अगर आप विट्रो कल्चर में किसी रिएक्शन को या मेटाबॉलिक रिएक्शन को करते हैं तो वो लिविंग रिएक्शन होगी, ना कि लिविंग थिंग्स। तो ये स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट। दूसरा क्या है, ये sum totals of all the chemical reaction occurring in our body is metabolism, सही है। जितने भी केमिकल रिएक्शन होते हैं ऑर्गेनिज्म में वो सारे क्या कहलाएंगे, मेटाबॉलिज्म। तो ये भी स्टेटमेंट सही है। थर्ड आइए, क्या दिया हुआ है, all organism from the prokaryotes to the most of the complex eukaryotes have self consciousness. ये स्टेटमेंट हमारा जो है वो गलत है, क्योंकि सेल्फ कॉन्शियसनेस आप जानते हैं किस तक रेस्ट्रिक्टेड होता है, ह्यूमन तक। कॉन्शियसनेस सारे ऑर्गेनिज्म की फीचर है, बट सेल्फ कॉन्शियसनेस किस तक रेस्ट्रिक्टेड है, ह्यूमन, इसलिए हम उसको डिफाइनिंग फीचर नहीं मानते। तो हमसे पूछा जा रहा है इनकरेक्ट कौन होगा, तो ये हमारा इनकरेक्ट है। फिर लास्ट में देखिए क्या दिया हुआ है, metabolic reaction can be demonstrated outside the body in cell free medium, मतलब विट्रो कंडीशन, तो ये भी सही है। तो हमारे पास थ्री स्टेटमेंट सही है बट वन स्टेटमेंट क्या है, इनकरेक्ट। तो हमारा जो करेक्ट आंसर जाएगा वो कौन सा जाएगा, थर्ड। क्लियर। अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट में आपको क्या बना हुआ है, in the following flow diagram identified the correct category. अब करेक्ट कैटेगरी आइडेंटिफाई करने के लिए सारे फ्लो डायग्राम के फिल इन the blanks को फिल कीजिए। समझिए यहाँ पर है स्पीसीज, तो यहाँ क्या होगा, स्पीसीज से ऊपर क्या लिखते हैं, जीनस, जीनस से ऊपर क्या लिखते हैं, फैमिली, फैमिली के ऊपर क्या लिखते हैं, ऑर्डर, ऑर्डर के ऊपर क्या लिखते हैं, क्लास, क्लास के ऊपर क्या लिखते हैं, फाइलम, फाइलम के ऊपर क्या लिखते हैं, किंगडम। तो आप इसको याद रखने के लिए एक पैटर्न याद रखते हैं, सिंपल सभी को पता होगा, keep pot clean otherwise family get sick. तो टॉप पे होगा किंगडम, फिर फाइलम, फिर क्लास, फिर ऑर्डर, फिर फैमिली, फिर जीनस और फिर स्पीसीज। अब क्वेश्चन को कोरिलेट कीजिए, तो क्वेश्चन में क्या क्या आएगा सो देखिए। फर्स्ट क्या है कि wheat and mango belongs to the same category B. अब बी के जगह पर क्या है आपका, बी के जगह पर यहां पर देखिए, बी के जगह पर है क्लास। तो देखिए वीट और मैंगो की क्लास दोनों अलग अलग है। अगर आप वीट की क्लास को कंसीडर करेंगे तो वीट की क्लास कौन सी होगी, मोनोकॉट। बट अगर मैंगो की क्लास देखिएगा तो मैंगो कैसा होगा, डाइकॉट। तो ये लिखना कि वीट और mango belongs to the same category B class गलत है, क्योंकि दोनों की क्लास अलग अलग है। मैंगो की क्लास डाइकॉट, वीट की क्लास मोनोकॉट, तो क्लास के पॉइंट पे दोनों सेम नहीं है। तो ये आपको स्टेटमेंट क्या बता दिया, रॉन्ग। नेक्स्ट देखिए, लिखा है पोटैटो, ब्रिंजल एंड मकोई बिलोंग्स टू सेम सी। सी के जगह पर क्या है? जीनस। तो सबकी जीनस सेम है। पोटैटो की भी जीनस क्या है? सोलेनम। ब्रिंजल की भी जीनस क्या है? सोलेनम। मकोई की भी जीनस क्या है? सोलेनम। आप कहते हैं पोटैटो को सोलेनम ट्यूब्रोसम, ब्रिंजल को कहते हैं सोलेनम मेलोंगजीना, और आपको मकोई को कहते हैं सोलेनम निग्रम। तो सबकी जीनस क्या है? सेम। तो ये हमारा ऑप्शन क्या है? करेक्ट। अब नेक्स्ट आइए, लिखा हुआ है Muscidae, Anacardiaceae and angiosperm belong to the same category A. गलत है। मस्किडी फैमिली का नाम है, एनाकार्डियसी फैमिली का नाम है, बट आपको एंजियोस्पर्म जो है वो क्या है? एंजियोस्पर्म जो है आपको डिवीजन है। तो सबकी सेम कैटेगरी होना ए, ये क्या होगा? गलत होगा। अब नेक्स्ट आइए, gorilla, gibbon and chimpanzee belongs to the same category D. अब डी के जगह पर क्या है आपका? ऑर्डर। तो सही है, गोरिल्ला, गिब्बन और चिंपैंजी और इवन ह्यूमन का भी ऑर्डर सेम है। हमारी ऑर्डर क्या है? प्राइमेट्स। तो ये स्टेटमेंट हमारा सही है। नेक्स्ट है dicotyledon and monocotyledon belongs to the category C. तो सी के जगह पर क्या दिया हुआ है? जीनस। तो ये स्टेटमेंट भी क्या होगा? रॉन्ग, क्योंकि डाइकोट और मोनोकोट अभी हमने मेंशन किया है, क्या है? डाइकोट और मोनोकोट को आपको जो है वो क्लास है, ना कि जीनस है। तो ये स्टेटमेंट भी गलत। तो हमारे पास करेक्ट स्टेटमेंट अभी तक क्या आया बच्चे? बी और डी। तो बी और डी कहाँ है? थर्ड में। तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ से वो कौन सी होगी? थर्ड। अब नेक्स्ट आइए, क्वेश्चन दिया हुआ है man, house fly, mango, wheat, dog, cat, lion, tiger, potato, brinjal, मकोई and leopards किस स्पीसीज, ये सारे स्पीसीज कौन कौन सी फैमिली से कोरिलेट करते हैं। अब सारे की फैमिली आपको याद रखनी होगी तभी ये क्वेश्चन बन सकता है। अब देखिए एनसीईआरटी ने एक टेबल भी दिया है आपको याद करने के लिए, तो आसानी से याद कर सकते हैं। देखिए मैन की फैमिली क्या लिखा है एनसीईआरटी ने? होमिनिडी। आप फैमिली में आप आईसीजेडएन के अकॉर्डिंग कौन सी सफिक्स यूज करते हैं? आईडीएई, तो ये हो जाएगा होमिनिडी। हाउस फ्लाई का क्या दिया हुआ है? मस्किडी। मैंगो का फैमिली जानते हैं क्या है? एनाकार्डियसी। फैमिली आपको जो है ए सी ई ए से रिप्रेजेंट करते हैं प्लांट्स में, और I D A से किस में? एनिमल्स में। वीट की फैमिली आप अभी नया सिलेबस इंट्रोड्यूस किया है आपको पोएसी। डॉग की फैमिली आप जानते हैं डॉग किस फैमिली का है? कैनिडी।
कैट की फैमिली, लायन की फैमिली, टाइगर की फैमिली और लेपर्ड्स की फैमिली, सबकी फैमिली सेम है। मतलब कैट उसी फैमिली का है जिस फैमिली का टाइगर है, उसी फैमिली के आपको जो है लायन है, उसी फैमिली के लेपर्ड्स है, सबकी फैमिली आपको सेम है और उस फैमिली को क्या कहते हैं, फेलिडी। तो इन सब की फैमिली क्या है, सेम। कैट और टाइगर, लायन और लेपर्ड्स की फैमिली सेम हो गया, फेलिडी। अब आपको दिया हुआ है पोटैटो, ब्रिंजल, मकोई, ये सब आप जानते हैं कौन सी फैमिली का है, सोलेनेसी। तो ये आपको हो गए पोटैटो, फिर कौन सा हो गया ब्रिंजल, और फिर कौन सा हो गया मकोई। इन सब की फैमिली कौन सी है, सोलेनेसी। और हमारे पास अब देखिए, अब सारे फैमिली को अगर काउंट करेंगे तो हमारे पास कितने अलग अलग फैमिली आ गए इस क्वेश्चन में। देखिए, एक होमिनिडी फैमिली आ गया, एक मस्किडी फैमिली आ गया, एक एनाकार्डियसी आ गया, एक पोएसी आ गया, एक कैनेडी आ गया, एक फेलिडी आ गया और एक सोलेनेसी आ गया। तो one two three four five six seven, seven family हमारे पास आ गए। तो ये कंडीशन हमारे पास कौन से ऑप्शन को कोरिलेट करेगा? क्लियर हो गया कि मैन की फैमिली कौन सी होगी, होमिनिडी। ये एनसीईआरटी ने टेबल दिया उसमें आपको याद रखना। हाउस फ्लाई की फैमिली मस्किडी, आपको मैंगो की फैमिली एनाकार्डियसी, वीट की फैमिली पोएसी, डॉग की फैमिली कैनेडी, और याद रखना है कैट, टाइगर, लायन और लेपर्ड्स की फैमिली एक सेम ही है, फेलिडी। और पोटैटो, ब्रिंजल और मकोई सब एक ही फैमिली का है, सोलेनेसी। तो यहाँ पर सारे फैमिली की कोरिलेशन से हमें क्या याद रखा कि सेवन डिफरेंट फैमिली में ये सारे स्पीसीज आएंगे। क्लियर? तो आंसर कौन सा होगा, सेकंड। क्लियर हो गया ये क्वेश्चन। नेक्स्ट देखें, अब देखिए आपसे पूछा जाए the family Convolvulaceae and Solanaceae are include in the order Polemoniales mainly on the basis of. NCERT की लाइन है कि फैमिली सोलेनेसी और कॉन्वोल्वुलेसी को कहाँ रखते हैं, एक सेम ऑर्डर पॉलीमोनियल्स में, किसकी बेसिस पे? अभी हमने जस्ट पहले क्वेश्चन में बताया है, बेस ऑफ फ्लोरल कैरेक्टर। याद रखना है कि प्लांट्स में फैमिली के असाइनमेंट वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव दोनों कैरेक्टर की बेसिस पे होता है, बट आपको ऑर्डर के असाइनमेंट किसकी बेसिस पे होता है, on the basis of floral character. तो फ्लोरल कैरेक्टर कौन से ऑप्शन में है, ये फ्लोरल फार्मूला दोनों का सेम है, तभी तो आप क्या रखते हैं, कॉन्वोल्वुलेसी और सोलेनेसी को सेम फैमिली में रखते हैं। सोलेनेसी तो आप जानते हैं पोटैटो की फैमिली है, कॉन्वोल्वुलेसी को याद रखिएगा ये स्वीट पोटैटो की फैमिली है, और स्वीट पोटैटो की फैमिली कौन सी होगी, कॉन्वोल्वुलेसी, और पोटैटो की फैमिली कौन है, सोलेनेसी। दोनों को एक ही ऑर्डर में रखा गया, उसका बेस क्या है कि दोनों की फ्लोरल फार्मूला क्या है, सेम। तो फैमिली के असाइनमेंट वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव दोनों कैरेक्टर की बेसिस पे, जैसे अभी हमने पहले अभी क्वेश्चन में डिस्कस किया है। और ऑर्डर की क्लास आपको क्लासिफिकेशन या ऑर्डर के असाइनमेंट का बेस क्या होगा, फ्लोरल कैरेक्टर। तो दोनों की फ्लोरल फार्मूला सेम है, इसलिए दोनों को कहाँ रखे, सेम ऑर्डर में। ये एनसीईआरटी की लाइन है कि फ्लोरल कैरेक्टर के बेसिस पे ऑर्डर को असाइन करते हैं और फैमिली को vegetative as well as reproductive character. तो दो क्वेश्चन हो गया आपको इससे रिलेटेड। अब नेक्स्ट देखें, read the following statement and select the correct one. आपसे क्या पूछा जा रहा है, increase in mass and increase in number of individual are twin character of growth. NCERT की लाइन ही है, पहली लाइन है कि increase in mass and increase in number को क्या मानते हैं, ट्विन कैरेक्टर किसकी, ग्रोथ की। दूसरा क्या है कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के लिए ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन सिनोनिमस होता है, ये भी सही है। आप जानते हैं कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में जो बातें हम ग्रोथ के लिए यूज करते हैं सेम टर्म यूज करेंगे रिप्रोडक्शन के लिए। सपोज मान लीजिए अमीबा है, अमीबा अगर बाइनरी फिजन कर रहा है तो उसकी नंबर भी बढ़ रही है और उसमें ग्रोथ भी हो रहा है, मतलब रिप्रोडक्शन भी हो रहा है और ग्रोथ भी हो रहा है, दोनों। नेक्स्ट लिखा है कि फील और response to stimuli is the defining property of organism, मतलब किसकी बात कर रहा है यहाँ, कंसियसनेस। तो कंसियसनेस आपने अभी देखा है डिफाइनिंग फीचर होगी, सेल्फ कंसियसनेस नहीं होगी, क्योंकि सेल्फ कंसियसनेस कहाँ तक रेस्ट्रिक्टेड होगा, ह्यूमन तक। तो सेल्फ कंसियसनेस केवल हमारे पास होती है, बट कंसियसनेस यूनिसेलुलर से लेकर मल्टी सेलुलर तक, इवन इवन एनसीईआरटी ने लिखा है प्रोकैरियोट से यूकैरियोट तक सारे ऑर्गेनिज्म में मिलेगा। तो कंसियसनेस भी डिफाइनिंग फीचर है, ये भी आपको करेक्ट स्टेटमेंट है, ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। तो हमारे पास कौन सा ऑप्शन जाएंगे, फोर्थ, कि first second and third all are correct. अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट आपसे सिंपल क्वेश्चन दिया है प्लांट किंगडम से, आपको जो क्लासिफिकेशन का टॉपिक दिया है आपको एनसीईआरटी ने, उसी पर ये क्वेश्चन बेस्ड है। पहले क्लासिफिकेशन एनसीईआरटी ने क्या दिया था, आर्टिफिशियल, दूसरा मेंशन किया है नेचुरल, तीसरा मेंशन किया है फाइलोजेनेटिक, उससे है। तो आर्टिफिशियल में कुछ कंट्रीब्यूटर का नाम है, उसमें आपको याद रखना है लीनियस का नाम और एरिस्टोटल का। तो देखिए यहाँ लीनियस का नाम है। नेचुरल में एक ही नाम एनसीईआरटी ने मेंशन किया है, कौन सा, Bentham and Hooker. But phylogenetic में कोई नेम नहीं सजेस्ट किया है, बट आप याद रखिएगा एक नाम यहाँ पर दिया हुआ है, कौन सा, इकलर। तो हमारा कौन सा हो जाएगा, आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन में कंट्रीब्यूशन कौन से साइंटिस्ट की जाएगी, लीनियस। लीनियस के साथ एक और नाम एनसीईआरटी ने मेंशन किया, एरिस्टोटल। और बेंथम एंड हुकर की क्लासिफिकेशन जिसको नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन कहते हैं, और इंडिया में आप हर्बेरियम इसी के अकॉर्डिंग सबमिट करते हैं, वो भी एनसीईआरटी ने मेंशन किया है कि यूनिवर्सल एक्सेप्टेड सिस्टम के अकॉर्डिंग आप हर्बेरियम सबमिट करते हैं, और वो कौन सी है, Bentham and Hooker. Bentham and Hooker की क्लासिफिकेशन कहाँ अडॉप्ट की जाती है, ब्रिटेन और उसके कॉमनवेल्थ कंट्री। कॉमनवेल्थ कंट्री कौन है, जिसपे ब्रिटेन ने रूल्ड आउट किया है, और भारत में भी 200 साल तक किसकी शासन रही है, आपको इंग्लैंड की। तो आपको याद रखना है कि बेंथम एंड हुकर की क्लासिफिकेशन में नेचुरल, आर्टिफिशियल में लीनियस, और फाइलोजेनेटिक में एक नाम मेंशन नहीं किया, बट आपको यहाँ मैच में याद रखना है कौन सा, इकलर। तो हमारा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, आपको फर्स्ट का सेकंड, बी का फर्स्ट और सी का थर्ड, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट।
क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट देखें, देखिए अब नेक्स्ट क्या है, which of the following incorrect regarding scientific name. अब साइंटिफिक नेम से रिलेटेड इनकरेक्ट कौन है, देखिए आप फर्स्ट क्या है, these are also known as common name. नहीं, आपको जो है ये इनकरेक्ट है तो इनकरेक्ट ही पहचानना है, तभी तक ये इनकरेक्ट मिल गया। दूसरा देखते हैं, these ensure that each organism has one name. सही है, एनसीईआरटी की लाइन है कि ईच ऑर्गेनिज्म की वन नेम होंगे जिसके टू पार्ट्स होंगे, one is generic other specific. Generic name genus को रिप्रेजेंट करेगा और स्पेसिफिक नेम स्पीसीज को। लिखा है generic name as a noun treat होगा तो कैपिटल से स्टार्ट होगा, specific name as an adjective तो स्मॉल से। तो ये नाम आपको जो है क्या इंश्योर करता है, हर ऑर्गेनिज्म के सिंगल नेम को, तो ये सही है। नेक्स्ट है these have two components, अभी जस्ट हमने मेंशन किया one is generic name other specific epithet, सही है। और they are universal accepted, सही है, तभी तो हम बाइनोमियल्स को वर्ल्ड वाइड यूज करते हैं, यूनिवर्सल एक्सेप्टेड सिस्टम है। तो हमारे पास इनकरेक्ट कौन है, वो फर्स्ट। फर्स्ट में है कि ये कॉमन नेम, कॉमन नेम को आप याद कीजिए एनसीईआरटी ने मेंशन किया है, कॉमन नेम जो अकॉर्डिंग टू प्लेस चेंज होता है उसको वर्नैकुलर कहते हैं। तो vernacular name according to place क्या करता है, चेंज करता है। जैसे स्वीट पोटैटो, इंग्लिश में आप उसको स्वीट पोटैटो कहते हैं, हिंदी में उसका नाम शकरकंद है, आपको बंगाली में उसको मीठा आलू कहेंगे। तो जैसे जैसे नाम बदलेंगे, आपको लैंग्वेज बदलेंगे, उसका नाम भी बदलेगा। तो आपसे पूछा जाएगा कॉमन नेम एक्चुअल में कौन सी होती है, वर्नैकुलर। तो बाइनोमियल्स को हम क्या नहीं कहेंगे, कॉमन नेम नहीं कहेंगे। तो ये स्टेटमेंट हमारा क्या है, इनकरेक्ट। तो करेक्ट आपको इनकरेक्ट ही पूछ रहा है, तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट है, <coughs> sorry, which one of the following statement given below is not included in universal rules of nomenclature। ये क्वेश्चन भी नोमेनक्लेचर से है। पहला देखिए, generic name and specific epithet should be Latin word, सही है, आपने देखा ये दोनों कौन से ओरिजिन का होता है, लैटिन ओरिजिन का, और लैटिन ओरिजिन का है और आपको इस कारण से इसमें मॉडिफिकेशन जो है वो लिस्ट हुई है। दूसरा, क्योंकि लैटिन को कौन सी लैंग्वेज मानते हैं, डेड लैंग्वेज। डेड लैंग्वेज कहने का मतलब जिस लैंग्वेज की लिस्ट मॉडिफिकेशन हुई है कब से, ओरिजिन से। दूसरा देखिए, generic name is immediate followed by the name of taxonomy taxonomist who discovered it, गलत है। एनसीईआरटी ने मेंशन किया अगर टेक्सोनॉमिस्ट का नाम लिखना है तो किसके बाद लिखिएगा, आफ्टर स्पेसिफिक नेम। जैसे मान लीजिए एक नाम आप एनसीईआरटी का याद कीजिए, मैंजीफेरा इंडिका। तो मैंजीफेरा इंडिका जब आप लिखेंगे तो मैंजीफेरा इंडिका किसने दी, लीनियस ने। और लीनियस का नाम जब लिखेंगे तो स्पेसिफिक एपिथेट के बाद होगा, और किस फॉर्म में, एब्रीविएट फॉर्म में। एनसीईआरटी ने लिखा है ये रोमन ओरिजिन का होता है तो इसको अंडरलाइन भी नहीं करेंगे, और ये प्रिंटेड भी किस में नहीं होगा, इटैलिक्स में। तो हमारे पास ये स्टेटमेंट क्या है, हमारे पास जो है वो इनकरेक्ट है। अब नेक्स्ट आइए, Generic name must be begin with capital letter. अभी जस्ट हमने बताया कि जेनरिक नेम को एज अ नाउन ट्रीट करेंगे, इसलिए किससे स्टार्ट करेंगे, कैपिटल से। स्पेसिफिक नेम को एज एन एडजेक्टिव यूज करते हैं, इसलिए किससे स्टार्ट करेंगे, स्मॉल से। और है all letters of the specific name must be small, सही है, स्मॉल से स्टार्ट होगा तो सारे लेटर स्मॉल होंगे, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। तो हमारे लिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा, तो ये जो इंक्लूड नहीं होगा बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के रूल्स में, वो कौन सी, सेकंड। क्लियर। अब नेक्स्ट देखें, which of the following is a class. आपसे पूछ रहा है इसमें से क्लास कौन है, तो देखिए मैमेलिया एक क्लास है। आपको एक टेबल दिया हुआ एनसीईआरटी ने, उस टेबल से सारे क्वेश्चन देखिए अभी तक कितनी बार आ चुके हैं, तो वो टेबल अच्छे से याद रखिएगा। देखिए मैमेलिया क्या होगा, क्लास, तो यही आंसर हो जाएगा। सेपेंडल्स ए एल ई एस लगाओ, याद कीजिए ए एल ई एस जिसके बाद लगा होता है वो ऑर्डर होता है, तो ये ऑर्डर है। जैसे देखिए पोएल्स में भी आपको ए एल ई एस लगा है, इसका मतलब ऑर्डर है। सबके सफिक्स आपको थोड़ा सा याद रखना है, हम थोड़ा सा रिकॉल कर देते हैं, आपको रिकॉल कीजिए। आई सी बी एन के अकॉर्डिंग अगर आपके पास डिवीजन है तो डिवीजन के लिए सफिक्स कौन सा यूज करेंगे, तो फाइटा। जैसे ब्रायोफाइटा प्लांट किंगडम की डिवीजन होगी, टेरिडोफाइटा। आपको पूछा जाएगा अगर हमारे पास आ रहे हैं क्लास, तो क्लास के लिए सफिक्स यूज करते हैं हम लोग फाइसी, जैसे क्लोरोफाइसी, रोडोफाइसी, फियोफाइसी, या यूज करते हैं एई मोनोकोटिलेडनी, डाइकोटिलेडनी, या यूज करते हैं ऑप्सीडा। याद कीजिए टेरोप्सीडा, लाइकोप्सीडा जो टेरिडोफाइटा की डिफरेंट क्लास में पढ़ते हैं। पूछा जाएगा हम ऑर्डर के लिए कौन सा सफिक्स यूज करते हैं आईसीबीएन में, तो ए एल ई एस। और फैमिली के लिए कौन सा सफिक्स यूज करते हैं, तो याद कीजिए सोलेनेसी, ये सब में क्या होता है, ए सी ई ए ई। तो हमें यहां पर सेपेंडल्स को देख के क्या लग रहा है, ये ऑर्डर है। पोएल्स को देख के क्या लग रहा है, पोएसी फैमिली का क्या है, ऑर्डर है। सेपेंडल्स किसका ऑर्डर है, मैंगो का, ये भी एनसीईआरटी ने मेंशन किया है। और प्राइमेट्स जानती है हमारे ऑर्डर है, तो हमारा ऑर्डर कौन सा है, प्राइमेट्स। ह्यूमन की ऑर्डर, चिंपैंजी की ऑर्डर अभी जस्ट पीछे देखे थे कि ये कौन सा हो जाएगा आपको ऑर्डर। तो हमारा ह्यूमन का, चिंपैंजी का, ये सब का ऑर्डर है। तो आपसे पूछ रहा है इसमें क्लास कौन है, तो बाकी तीन ऑर्डर है, एक हमारे पास क्लास है, कौन सा, मेमेलिया। तो मेमेलिया हमारे पास कौन सा हो जाएगा, क्लास। एनसीईआरटी ने मेंशन किया, रिकॉल कीजिए, पाइसेज, एम्फीबियन, रेप्टाइल, एब्स और मैमल्स, ये सारे किस फाइलम में जाते हैं, कॉर्डेट्स। और ये इवोल्यूशन की भी ट्रेंड है, वन पाइसेज जिसे मछलियां कहते हैं आप, एम्फीबियन, ये सब क्लास है, रेप्टाइल, रेप्टाइलिया, एव्स जिसको बर्ड्स कहते हैं, एंड मैमल्स।
क्लियर हो गया? नेक्स्ट, तो हमारे पास इसमें क्लास कौन है आपको मेमेलिया, और ये सारे ऑर्डर याद रखने हैं। तो किसी इस क्वेश्चन के थ्रू अगर एक क्वेश्चन भी अगर आपको पूछा जाए, मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि इस क्वेश्चन के थ्रू अगर ये क्वेश्चन ना भी आया, इससे कोई रिलेटेड कोई और भी आया, तो आप आसानी से क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट देखें, अब नेक्स्ट है cat and dog placed in the family. तो कैट की फैमिली अभी जस्ट पीछे हमने लिखा है जब सेवन फैमिली इंडिकेट किया है, तो कैट की फैमिली कौन से लिखे थे, फेलेडी, और डॉग की फैमिली कौन लिखे है, कैनेडी। तो देखिए फेलेडी और कैनेडी क्या आएगा, कैट और डॉग की फैमिली। तो ये ऑप्शन कौन सा जाएंगे, फोर। अगला देखिए फेलेडी तो अभी हमने बताया कैट की फैमिली, होमिनिडी हमारी फैमिली है, ह्यूमन की फैमिली होमिनिडी है। सारे ऑप्शन को कोरिलेट कर ले तो मान लीजिए ये क्वेश्चन नहीं भी आएगा तो हम आसानी से चेंज कर सकते हैं। मस्किडी अभी देखे थे family of house fly, Felidae again family of cat, Poaceae अभी आपने देखा था ग्रास और ग्रेन की फैमिली पोएसी है, कैनेडी आपको अभी देखें डॉग की फैमिली। तो हमारे पास करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, Felidae for family of cat and Canidae for family of dog. तो हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट देखें, आपसे पूछा जा रहा है in taxonomic hierarchy which of the following group of taxa will have less number of similarity as compared compared to other. तो अब हम यहाँ पर देखें, यहाँ पर पहला क्या है, सोलेनेसी, कॉन्वोल्वुलेसी एंड पोएसी। दूसरा क्या है, पॉलीमोनियल्स, पोएल्स एंड सेपिंडल्स। तो सबको हम कैटेगराइज कर ले टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में तो करेक्ट आंसर पर पहुंच जाएंगे। ये सारे ए सी ई ए सफिक्स वाले हैं, जैसा भी हमने हम समझाया है, ये सारे क्या होंगे, फैमिली। ये सभी में ए एल ई एस है, तो ये सारे क्या है आपके ऑर्डर। ये सब सोलेनम, पेटूनिया और एट्रोपा, ये सब क्या बता रहा है, जीनस को। एट्रोपा बेलाडोना जिससे डायलेशन ऑफ पीपल के लिए यूज करते हैं। लेपर्ड्स, टाइगर और लायन, ये सब स्पीसीज लेवल पर आप बता सकते हैं। तो हमारे पास देखिए पूछा जा रहा है क्या कि in taxonomic hierarchy which of the following of the taxa will have less number of similarity. तो जैसे जैसे ऊपर जाते हैं सिमिलरिटी क्या होती है, रिड्यूस। तो सबसे ऊपर की कैटेगरी इसमें से कौन है, ऑर्डर। सबसे ऊपर की कैटेगरी अभी जस्ट याद करवाए हैं, keep pot clean otherwise family get sick. तो सबसे टॉप मोस्ट कैटेगरी कौन है, ऑर्डर। तो हमारा जो है उसमें सबसे कम सिमिलरिटी मिलेगी, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड। तो कैसे क्वेश्चन को अप्रोच करना है वो भी आपको याद रखना है कि अगर ये क्वेश्चन नहीं भी आया तो आप इस अप्रोच से उस क्वेश्चन तक पहुंच सकते हैं जो एक्चुअल एग्जाम में पूछे। नेक्स्ट देखें, organism which can freely interbreed and produce fertile offspring, ये एनसीईआरटी की बायोलॉजिकल कंसेप्ट ऑफ स्पीसीज की डेफिनेशन में यूज किया है। तो ये किसके लिए है, स्पीसीज। और ऐसा किसने दिया, तो जिसका डिस्क्रिप्शन एनसीईआरटी ने दिया है, किसका, अर्नस्ट मेयर ने।
अर्नस्ट मेयर को आप देखिएगा, अर्नस्ट मेयर की डिस्क्रिप्शन इस यूनिट से पहले है। अर्नस्ट मेयर से कुछ बातें याद रखना है कि अर्नस्ट मेयर को हम डार्विन ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी कहते हैं। अर्नस्ट मेयर ने बायोलॉजिकल कंसेप्ट ऑफ स्पीसीज दी। अर्नस्ट मेयर को triple crown of biology award मिला और अर्नस्ट मेयर ने सेवरल वर्क किया है। आपको जो है अर्नस्ट मेयर की वर्क है हिस्टोरिकल एस्पेक्ट्स में और ऑर्निथोलॉजी में। अर्नस्ट मेयर जो है वो सिस्टमेटिक्स में वर्क है, आपको इनकी इवोल्यूशन में वर्क है, जो जियोग्राफी में वर्क है। तो अर्नस्ट मेयर की आपको पूरी लिस्ट ही दी हुई है एनसीईआरटी ने पूरी डिस्क्रिप्शन में, वो सारे आपको अर्नस्ट मेयर से रिलेटेड याद रखना है। और अर्नस्ट मेयर ने जो बायोलॉजिकल स्पीसीज की डेफिनेशन दी उस पर ये क्वेश्चन है। और अर्नस्ट मेयर को हम लोग क्या कहते हैं, डार्विन ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी। अब नेक्स्ट देखें तो इस क्वेश्चन का आंसर क्लियर हो गया स्पीसीज की डेफिनेशन से। अब नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट स्टेटमेंट ए है, member of species are reproductively isolated from the member of other species. सही है ये। दूसरा क्या है आपको, species is the basic taxonomic category, ये भी सही है, बट दोनों अलग अलग बात को कह रहा है। ये अलग स्टेटमेंट बता रहा है, ये अलग आपको जो है रीजन बता रहा है। तो हमारे पास ये कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, both assertion and reason are true but reason are not correct explanation of A, क्योंकि स्पीसीज बेसिक टेक्सोनॉमिक कैटेगरी है ये अलग बात है, और स्पीसीज को हम रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड करते हैं वो अलग बात है। तो ये दोनों स्टेटमेंट तो स्पीसीज से रिलेटेड करेक्ट है, बट दोनों करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो हमारा आंसर कौन सा जाएंगे, सेकंड। क्लियर बच्चे? अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट आपसे पूछा जाएगा a group of closely related family forms a order. एक ही तरह की फैमिली आपस में मिलकर क्या बनाता है, ऑर्डर। और दूसरा क्या है, the family of an order shows close resemblance in certain fundamental feature and also evolutionary trend. तो देखिए आपने अभी याद किया है keep pot clean otherwise family get sick. तो यहाँ फैमिली को मिलाएंगे तो क्या बनेगा, ऑर्डर बनेगा। ऑर्डर को मिलाएंगे तो क्लास बनेगा, रिलेटेड क्लास मिलाएंगे तो फाइलम बनेगा, फाइलम को रिलेटेड मिलाएंगे तो किंगडम बनेगा। तो ये स्टेटमेंट हमारा सही है और इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो आपको ये कौन से ऑप्शन जाएंगे, फर्स्ट। तो सारे टेक्सोनॉमिक कैटेगरी पे जब क्वेश्चन आए तो इस छोटे से लाइन से जो हमने अभी पहले डिस्कस किया है कि pot clean otherwise family get sick से कोरिलेट करके याद रख सकते हैं। अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट है dicot like mango, brinjal and monocot like wheat are placed in common taxonomic category known as. Dicot को कहाँ रख रहा है और मोनोकॉट को कहाँ रख रहा है, तो ये रख रहा है एक डिवीजन में, और उस डिवीजन का नाम क्या है, एंजियोस्पर्म। आपने पढ़ा है एंजियोस्पर्म की टू क्लास होती है, one dicot other मोनोकॉट। तो यही उसी पर ये क्वेश्चन है कि डाइकॉट जैसे मैंगो डाइकॉट है, ब्रिंजल डाइकॉट है, ये दोनों को कहाँ रख रहे हैं और मोनोकॉट को कहाँ रख रहे हैं, सेम कैटेगरी में, उसका नाम क्या है, उसको हम कह रहे हैं डिवीजन। और ये टेक्सोनॉमिक कैटेगरी हमारा कौन है, एंजियोस्पर्म। आपने पढ़ा है कि एंजियोस्पर्म क्या होता है, एक डिवीजन है जिसकी दो क्लास होगी, वन क्लास डाइकॉट और अदर क्लास मोनोकॉट। आपसे पूछेगा डाइकॉट और मोनोकॉट में मोस्ट कॉमन प्लांट कौन है, तो आपको जो अधिक नंबर में कौन है, डाइकॉट, 78% are dicot, 22% are monocot. तो ये मोनोकॉट और डाइकॉट क्या है, एंजियोस्पर्म की टू क्लास है। उसी पर क्वेश्चन है कि डाइकॉट और मोनोकॉट को कहाँ रखिएगा, तो आपको डिवीजन में, उस डिवीजन का नाम क्या होगा, एंजियोस्पर्म। आप जानते हैं फाइलम वर्ड किसके लिए यूज करते हैं, प्लांट के में नहीं, कहाँ यूज करते हैं, एनिमल्स में। तो ये ऑर्थोपोडा वर्ड जो है वो आप कहाँ यूज करेंगे, एनिमल्स के लिए। और एंजियोस्पर्म डिवीजन है ना कि फाइलम। और ये जो वर्ड दिया हुआ है एंजियोस्पर्म, ये क्लास नहीं है, क्या है, डिवीजन है। तो हमारे पास सारे सब कैटेगरी की आपको एग्जैक्ट प्लेसमेंट पता होना चाहिए कि क्या क्लास है, क्या हमारे लिए ऑर्डर है, कौन से फैमिली है, किस जीनस को रिप्रेजेंट कर रहा है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है binomial nomenclature given by which scientist. तो आप जानते हैं एनसीईआरटी ने मेंशन किया है इस लाइन को कि बाइनोमियल नोमेनक्लेचर किसने दिया, कैरोलस लीनियस ने। उन्होंने अपनी नाम भी बाइनोमियल नोमेनक्लेचर की बेसिस पे चेंज कर ली। तो आपसे पूछा जाएगा बाइनोमियल नोमेनक्लेचर गिवन बाय कौन से साइंटिस्ट होंगे, कैरोलस लीनियस। और उसी को अलग अलग चेंज करके ये सारे ऑप्शन में दिया है। तो हमें बाइनोमियल नोमेनक्लेचर एनसीईआरटी की आपको गिवन स्टेटमेंट है कि आपको binomial nomenclature given by which scientist, Carolus Linnaeus. Next है, आपसे पूछा जा रहा है गिवन बिलो टू स्टेटमेंट दिया हुआ है, one is statement one, other statement two. अब इसमें पूछ रहा है कौन करेक्ट कौन इनकरेक्ट है। देखिए पहला आपसे पूछ रहा है the fungus, the fungi constituent a unique kingdom of heterotrophic organism. तो फंगस में क्या होगा, आपको जो है हेट्रोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, सही है। फंगस मोस्टली हेट्रोट्रॉपिक होता है, फंगस का कोई भी मेंबर ऑटोट्रॉपिक है ही नहीं। और हेट्रोट्रॉपिक में भी आप जानते हैं मोस्टली कैसा होता है, सेप्रोफिटिक। तो ये सही है कि फंगस कैसा किंगडम है, हेट्रोट्रॉपिक का। आइदर सेप्रोफिटिक हो सकता है मोस्टली, या पैरासिटिक हो सकता है, या कुछ मेंबर सिम्बायोटिक होंगे, लेकिन होंगे कैसे, हेट्रोट्रॉपिक। दूसरे स्टेटमेंट है chrysophyta includes diatom and golden alga. ये भी एनसीईआरटी की लाइन है कि क्राइसोफाइटा में दो मेंबर आते हैं, एक डायटम्स और एक डेस्मिड्स। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है। तो कौन सा ऑप्शन जाएंगे, करेक्ट ऑप्शन पहचानिए कि both statement A and first and second are correct. तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, फोर्थ। क्लियर। अब नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट है which of the following process are base of taxonomy. तो टेक्सोनॉमी का बेस क्या है? तो टेक्सोनॉमी को अगर आप क्लासिफाइड करेंगे तो एक सिंपल वर्ड याद रखते हैं, ऐसे ही याद रखिएगा। टेक्सोनॉमी को हम में यूज करते हैं कैरेक्टराइजेशन, टेक्सोनॉमी में हम लोग यूज करते हैं आइडेंटिफिकेशन, टेक्सोनॉमी में यूज करते हैं नोमेनक्लेचर, एंड टेक्सोनॉमी में यूज करते हैं क्लासिफिकेशन। तो टेक्सोनॉमी में हम पहले क्या यूज करते हैं? कैरेक्टराइजेशन। कैरेक्टराइजेशन के बाद टेक्सोनॉमी में क्या यूज करते हैं? आइडेंटिफिकेशन। टेक्सोनॉमी में फिर नेक्स्ट क्या यूज करते हैं? आइडेंटिफिकेशन। तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा? आप यूज कर रहे हैं आइडेंटिफिकेशन। एक मिनट, इसको पेन को, पेन का यहाँ है और ये है, पेन सेलेक्ट करना है, ये कलरफुल इस पे, अब ठीक है। चलिए ये पहले तो इरेजर से इसका यूज कर ले। चलिए अब नेक्स्ट आइए। अब नेक्स्ट पूछा जाएगा, नेक्स्ट कंडीशन को क्या कहेंगे? आइडेंटिफिकेशन। थर्ड कंडीशन क्या होगा? नोमेनक्लेचर। और फोर्थ कंडीशन क्या होंगे? क्लासिफिकेशन। तो टेक्सोनॉमी का बेस क्या है? तो हमें याद रखना है सी आई एन और C. C stands for characterization, I stands for identification, N stands for nomenclature और सी क्या बताएगा? क्लासिफिकेशन। तो मैच करें ऑप्शन से, देखिए आइडेंटिफिकेशन है, क्लासिफिकेशन है, नोमेनक्लेचर है और ऑल ऑफ these option भी है। तो हमारे पास कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? फोर। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? फोर। क्लियर। अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट है which of the following are not specific epithet. Specific epithet कौन नहीं है? तो देखिए इंडिका स्पेसिफिक एपिथेट है, ट्यूब्रोसम स्पेसिफिक एपिथेट है, लियो स्पेसिफिक एपिथेट है, सोलेनम नहीं है। सोलेनम किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? रिकॉल करें जीनस को। तो जैसे सोलेनम ट्यूब्रोसम लिखते हैं तो ट्यूब्रोसम आपका स्पेसिफिक एपिथेट है, रोजा इंडिका लिखते हैं या मेंजीफेरा इंडिका लिखते हैं तो इंडिका स्पेसिफिक एपिथेट है। पेंथरा लियो लिखते हैं तो पेंथरा आपको जो है वो जेनरिक नेम है, लियो क्या होगा? स्पेसिफिक एपिथेट। तो थ्री स्पेसिफिक एपिथेट है, इंडिका, ट्यूब्रोसम और लियो। और कौन जेनरिक का जेनस का नाम है? जीनस का नाम कौन है? सोलेनम। तो पूछ रहा है कौन स्पेसिफिक एपिथेट नहीं है, तो आंसर कौन सा होगा? थर्ड। क्लियर। अब नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट है ये जो डायग्राम दिया हुआ है, how many of the following statement are correct with reference to the given diagram. तो ये डायग्राम देखिए किसका है, ये विब्रियो कॉलेरा या कॉलेरा कॉजिंग बैक्टीरिया की डायग्राम है, जो कौन से शेप के होते हैं, कॉमा शेप की। अब यहाँ आपने निकाल लिया कि ये क्या है, विब्रियो कॉलेरा, मतलब कॉलेरा कॉजिंग बैक्टीरिया। अब इससे रिलेटेड फैक्ट्स को देखिए। पहला क्या है, दिस ऑर्गेनिज्म इज प्रोकैरियोट, सही है, बैक्टीरिया है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट, सही है। कॉमा शेप, सही है। और हैव मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनल्स, गलत है, प्रोकैरियोट्स में मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनल्स नहीं होते। तो आपके पास कितने स्टेटमेंट इसके लिए करेक्ट है, थ्री। तो देखिए थ्री कौन से ऑप्शन में है, सेकंड। तो हमारा कौन सा आंसर सही होगा, सेकंड। नेक्स्ट देखें, ये डायग्राम रिकॉल करें, एनसीईआरटी की डायग्राम है नॉस्टक का। तो क्या बता रहा है, which of the following statement are correct about given diagram. अब ये डायग्राम अभी हमने जस्ट बोला कि किसमें है, नॉस्टॉक का। नॉस्टॉक हेट्रोसिस्ट के थ्रू क्या करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन। और ये एक प्रोकैरियोट का डायग्राम है, तो इसमें भी ऑप्शन कौन से सही हो जाएंगे, ऑल ऑफ these, क्योंकि ये नॉस्टॉक की डायग्राम है और नॉस्टॉक में ये जो स्ट्रक्चर आपको मेंशन है वो क्या है, हेट्रोसिस्ट। और एनसीईआरटी ने लिखा है इस पूरे स्ट्रक्चर के राउंड जो कवरिंग है उसको क्या करें, म्यूसिलेजिनस कवरिंग, सॉरी। और यहाँ पर आपको क्या मिलेंगे, फिलामेंटस स्ट्रक्चर। तो नॉस्टस हमारा हेट्रोसिस्टिक फिलामेंट्स का ऑप्शन है जो एनसीईआरटी ने दिया है, तो नॉस्टॉक सही है हमारा। नॉस्टॉक के पास हेट्रोसिस्ट है जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करेगा, और नॉस्टॉक क्या है, एक बीजीए, और बीजीए हमारे पास किस कैटेगरी का आता है, प्रोकैरियोट्स। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, फोर्थ। क्लियर। अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट है bacteria reproduce mainly by which method. तो आप जानते हैं the most common mode of reproduction in bacteria क्या है, बाइनरी फिजन। तो देखिए बाइनरी फिजन कोई ऑप्शन में है, हाँ ये है, फिजन है। फिजन में आपको कौन सी फिजन को रिप्रेजेंट कर रहा है, बाइनरी फिजन। बडिंग आप जानते हैं बैक्टीरिया में रेयर मोड में होता है, राइजोबियम के कुछ मेंबर आपको मिलेंगे या माइकोबैक्टीरियम की जो बडिंग करते हैं। गैम्यूल्स फॉर्मेशन आपने पढ़ा था, गैम्यूल्स फॉर्मेशन किस में होता है, मार्केंसिया में, जिसमें एट शेप की आपको जो है वो स्ट्रक्चर होती है, जो ब्रांच्ड होता है आपको ये टू गेमा की फॉर्मेशन करते हैं, एट शेप का होता है गैम्यूल्स, रिकॉल करें। और ईच गेमा से क्या होते हैं, टू थैलस की फॉर्मेशन। ये स्टॉक्ड होता था, ग्रीन होता था आपको, और ये कहाँ पढ़े थे आपने, मार्केंसिया में। कोनिडिया आप जानते हैं ये एसेक्सुअल स्पोर में आपने एक्सोजीनस स्पोर के एग्जाम्पल में देखा है, जो मिलता है एस्कोमाइसिटीज में और ड्यूट्रोमाइसिटीज में। तो कोनिडिया कहाँ मिलेगा, ये एसेक्सुअल स्पोर है।
और ये सेक्सुअल स्पोर कहाँ आपने देखा है? In a member of ascomycetes, जैसे पेनिसिलियम इस सब में बनेगा, एस्परजिलस में और ड्यूट्रोमाइसिटीज में। तो इस क्वेश्चन के थ्रू आपको सारे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जो मेथड है आपको उसमें कुछ को याद रखना है। और यहाँ पर जो बैक्टीरिया की सबसे कॉमन मोड है वो कौन सा है? Binary fission. तो बाइनरी फिजन बैक्टीरिया की मोस्ट कॉमन मोड। बडिंग जो है हमारा बैक्टीरिया में रेयर होता है, इसलिए हम इस ऑप्शन को नहीं जाएंगे। कॉनिडिया हमारे पास फंगस में मिलता है, और कौन से फंगस? एस्कोमाइसिटीज और ड्यूट्रोमाइसिटीज। और गेमा कप में आपने गैम्यूल्स पढ़ा था किसमें? मार्केंसिया में। और मार्केंसिया के किसकी फॉर्म है? लीवर ओट्स की, जहां आपने देखा ये एट शेप का था और ईच गैम्यूल्स जो है वो टू थैलस की फॉर्मेशन करता है। ये टू एपिकल नॉक से निकला हुआ थैलस है। नेक्स्ट देखें, पूछ रहा है the spore of slime moulds contain. तो एनसीईआरटी ने लाइन लिखा है कि आपको स्पोर ऑफ स्लाइम मोल्ड्स के पास क्या होता है? सेल वॉल होता है, और इस फीचर में वो किससे मैच करता है? प्लांट से। तो यहाँ देखिए आपके पास ट्रू वॉल और ये भी कौन सी? सेलुलोजिक। तो एनसीईआरटी ने लिखा है प्लांट्स के आपको plant like feature slime moulds में क्या होती है? इसके पास ट्रू वॉल मिलेंगे और वो भी सेलुलोजिक, किसमें? स्पोर्स में। एनिमल्स लाइक फीचर इसमें क्या होती है? इसके वेजिटेटिव फॉर्म में प्लाज्मोडियम मिलेंगे, आप स्यूडोपोडिया और प्लाज्मोडियम की कंडीशन होगी और सेल वॉल एब्सेंट। और इसके पास फंगस लाइक कैरेक्टर क्या होता है? जो स्पोरोकार्प बनाता है। मतलब ये आपका स्लाइम मोल्ड्स तीन ऑर्गेनिज्म से मैच करता है, one is fungus, other animals और तीसरा कौन सा हो जाएगा? प्लांट। तो प्लांट लाइक फीचर पे ये क्वेश्चन है कि आप सेलुलोजिक ट्रू वॉल होगी किसमें? स्पोर्स में। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट है the spore of slime moulds are extremely resistant and survive for many years. अब आपको the spores are disperse by which medium, NCERT की लाइन है कि स्पोर डिस्पर्स किससे होता है? एयर करंट से। तो देखिए एयर करंट कौन से ऑप्शन में है? ये। तो स्पोर की डिस्पर्सल का मोड कौन सा हो जाएगा? Air current. वाटर से डिस्पर्स नहीं होंगे, एनिमल्स और प्लांट्स डिस्पर्स करने में हेल्प नहीं करेगा। तो एनसीईआरटी की लाइन है कि स्लाइम मोल्ड्स के स्पोर डिस्पर्सल किससे होती है? तो by help of air current. और एयर करंट हमारे पास कौन से ऑप्शन में है? फोर्थ ऑप्शन में। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट है chlorophyll bearing simple thalloid autotrophic and largely aquatic both fresh water and marine water. ये सारे लाइन एनसीईआरटी ने किसके लिए लिखा है? जो मदर नेचर ने पहली प्लांट्स बनाई, और वो कौन प्लांट्स है? एल्गा। तो ये सारे फैक्ट्स जो आपने लिखा है कि क्लोरोफिल बियरिंग सिंपल, सबसे पहली प्लांट जो मदर नेचर ने बनाई वो कौन है? एल्गा। और एल्गा सबसे सिंपल है, और जब सबसे पहले जो नेचर में फॉर्मुलेट हुआ प्लांट्स वो कहाँ बना? वाटर में। तो इसलिए एनसीईआरटी ने लिखा है ये फ्रेश वाटर और मरीन वाटर दोनों में मिलेगा। तो ये सारी स्टेटमेंट एनसीईआरटी की है जो किस प्लांट को रिप्रेजेंट करती है। इससे आपको दो वर्ड से इसको कोरिलेट कर सकते हैं, सिंपल और थैलॉइड। और ऑटोट्रॉपिक तो सारे प्लांट होते हैं, क्लोरोफिल भी मोस्ट ऑफ द प्लांट में मिलेंगे, बट जो वर्ड हमारे पास है वो सिंपल, थैलॉइड और लार्जली एक्वेटिक, क्योंकि ब्रायोफाइटा से आप देखते हैं टेरेस्ट्रियल हैबिटेट शेयर करना शुरू कर देता है। तो हमारे पास इसमें कौन से प्लांट को रिप्रेजेंट कर रहा है, एल्गा को। तो जो लाइन दिए हुए उससे हमें करेक्ट प्लांट की कैटेगरी तक पहुंचने हैं, और वो कौन से है, एल्गा। नेक्स्ट देखें, in alga reproduction by fragmentation and different types of spore is. तो एल्गा में क्या होता है, आपको फ्रेगमेंटेशन होगा जो वेजिटेटिव मोड का रिप्रोडक्शन है, और जो स्पोर बनता है वो एसेक्सुअल है। तो देखिए पूछा जाएगा जो फ्रेगमेंटेशन हो रहा है वो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है, और एसेक्सुअल स्पोर बनेंगे तो वो क्या है, वो हमारे पास कौन सा बनता है, जू स्पोर। तो पूछा जा रहा है। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कौन से कंडीशन आते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आइसोगैमी, एनाइसोगैमी और ऊगैमी टाइप के गैमेट्स फ्यूज करते हैं। तो हमें पूछ रहा है क्या कि एल्गा रिप्रोड्यूस बाय फ्रेगमेंटेशन, तो फ्रेगमेंटेशन कौन से मोड में जाएगा आपको, जो vegetative, and different types of spore किस में जाएगा, एसेक्सुअल। तो देखिए एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन दोनों ऑप्शन कहां पर मैच कर रहे हैं, फोर्थ में। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। पूछेगा सेक्सुअल क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि सेक्सुअल में आपने देखा है गैमेट्स फ्यूज करते हैं ना कि स्पोर, और वो गैमेट्स कौन से होते हैं, अगर सिमिलर गैमेट्स फ्यूज करती है तो आइसोगैमी, डिसिमिलर गैमेट्स फ्यूज करते हैं तो एनाइसोगैमी, और मेल गैमेट्स मोटाइल और स्मॉलर और फीमेल गैमेट्स लार्जर और नॉन मोटाइल तो ऊगेमस। तो हमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और वेजिटेटिव प्रोपगेशन की मोड यहाँ पर डिसाइड करनी है। तो कौन सा हो जाएगा, जूस्पोर होगा फॉर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और फ्रेगमेंटेशन एनसीईआरटी ने लिखा है किसमें, वेजिटेटिव में। क्लियर? तो आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर। अब नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट पूछा जाएगा in alga algin and carrageenan are obtained from which types of alga. याद कीजिए अगर आप सेल वॉल देखते हैं ग्रीन एल्गा का, कोरिलेट हो जाएगा खुद ब खुद। ग्रीन एल्गा की inner cell inner cell wall क्या होता है, सेलुलोज। इनर सेल वॉल कैसा होता है, सेलुलोज। और आउटर सेल वॉल कैसा होता है, पेक्टिन का। दूसरा कोरिलेट कीजिए ब्राउन एल्गा, ब्राउन एल्गा की इनर सेल वॉल कैसा होगा, तो इनर सेल वॉल यहां भी सेलुलोज, और आउटर सेल वॉल कैसा होगा, तो एल्गिन। तीसरा आइए रेड एल्गा, रेड एल्गा की इनर सेल वॉल कैसा होगा, तो सेलुलोज, और आउटर सेल वॉल कैसा होगा, तो जाइएगा आपको कैरेजिनिन।
और कौन सा होगा? अगर अगर। तो क्लियर हो गया कि हमें इससे जिसके सेल वॉल में ये है उसी से ऑब्टेन होगा, कोरिलेट कर सकते हैं। तो देखिए एल्गिन पूछ रहा है और कैरेजिनिन पूछ रहा है। अभी हमने मेंशन किया एल्गिन कहाँ मिलेगा? ब्राउन एल्गा में, और आपको जो है कैरेजिनिन कहाँ मिलेगा? रेड एल्गा में। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? फर्स्ट। तो आपको कोरिलेट करना है कि जिस एल्गा की सेल वॉल में वो कंपोनेंट्स है उसी तरह से तो एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। जैसे अगर आपको एल्गिन ऑब्टेन करना हो तो ब्राउन एल्गा सोर्सेज होगा, अगर कैरेजिनिन और अगर अगर ऑब्टेन करना है तो रेड एल्गा ऑब्टेन होगा। जिसके सेल वॉल में है उसी से तो एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। क्लियर हो गया? तो सेल वॉल के कंपोजिशन से आप यहाँ इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस को कोरिलेट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट है, अभी जैसे देखा है अभी, agar is a type of chemical and are obtain from which alga and use. तो अभी आपने देखा है अगर किससे ऑब्टेन होता है? रेड एल्गा। अभी हमने लिखा है जस्ट पीछे देखिए कि अगर किससे ऑब्टेन हो रहा है? रेड एल्गा से। और रेड एल्गा के जिस मेंबर से ऑब्टेन होता है उसको हम लोग कहते हैं जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया। तो पूछेगा अगर अगर किसके सेल वॉल में था? रेड एल्गा। और इस रेड एल्गा में स्पेसिफाई करेगा तो कौन सी रेड एल्गा? जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया। और पूछा जाएगा इसके फंक्शन क्या होंगे, तो ये जेली के प्रिपरेशन में हेल्प करता है, माइक्रोब्स को ग्रो करने के लिए टिश्यूज कल्चर में हेल्प करेगा, आइसक्रीम प्रिपरेशन के लिए यूज होगा। तो देखिए सारे ऑप्शन कोरिलेट हो जाएंगे, सारे ऑप्शन हो जाएंगे। जेलिडियम यहाँ है, ग्रेसिलेरिया है, और ये सारे इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में अगर अगर के यूज एनसीईआरटी ने मेंशन किया है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? Fourth. All of these are correct, क्योंकि दो सोर्सेज है, एक जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया, और तीन यूज एनसीईआरटी ने मेंशन किया है जो सारे यहाँ दिया हुआ है। Grow growing of microbes in tissues culture, यहाँ दिया हुआ है प्रिपरेशन ऑफ आइसक्रीम, फिर दिया हुआ है प्रिपरेशन ऑफ जेली। सब किसका यूज है? अगर अगर का। क्यों? क्योंकि इसकी आपको जो है वाटर होल्डिंग कैपेसिटी या इम्बाइबिशन काफी ज्यादा होता है, ये 99 टाइम्स मोर वाटर एब्जॉर्ब कर सकता है अपने बॉडी वेट से। तो ये हमारा सारे यूज आपके अगर अगर के एनसीईआरटी ने मेंशन किया है। आपको सोर्सेज में दो नाम याद रखना है, वन is gelidium, दूसरा ग्रेसिलेरिया। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है in which of the following class alga shows great variation in size and form. ये एनसीईआरटी ने मेंशन किया है कि सबसे अधिक वेरिएशन कहाँ मिलता है? ब्राउन एल्गा में। याद कीजिए ब्राउन एल्गा में होल्ड फास्ट मिलता था, ब्राउन एल्गा में स्टाइप्स मिलता था, ब्राउन एल्गा में फ्रॉन्ड मिलता है। तो ये तीनों कहाँ मिला था? फ्रॉन्ड, स्टाइप्स और होल्ड फास्ट, ये तीनों की प्रेजेंस डायग्राम में याद कीजिए तो हमें कहाँ मिलेगा? ब्राउन एल्गा में। तो ब्राउन एल्गा हमारे पास कौन से ऑप्शन में है? तो देखिए फियोफाइसी, फियोफाइसी को हम क्या कहते हैं? Brown alga.
रोडोफाइसी को आप रेड एल्गा कहते हैं, आपको क्लोरोफाइसी को ग्रीन एल्गा और येलो एल्गा कहते हैं, जेंथोफाइसी को जो अपने सिलेबस में नहीं है। तो हमें रोडोफाइसी, क्लोरोफाइसी और फियोफाइसी में जो है वो एल्गा जो ग्रेट वेरिएशन होगी साइज में एनसीईआरटी ने मेंशन किया है वो कौन सी होगी, साइज एंड फॉर्म में कौन मेंशन करेगा आपको, ब्राउन एल्गा। और ब्राउन एल्गा को हम क्या कहते हैं, फियोफाइसी। क्यों? क्योंकि इसमें होल्ड फास्ट भी होता है, स्टाइप्स भी होते हैं और लीफ लाइक स्ट्रक्चर फ्रंट भी होता है। क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट है, आपसे पूछा जाएगा in member of Phaeophyceae and their gametes and zoospore are respectively. तो एनसीईआरटी ने मेंशन किया है gametes of brown alga and आपको जूस्पोर दोनों कौन से शेप के होते हैं, पियर शेप। तो देखिए पियर शेप कोई ऑप्शन में है ये, तो पियर शेप या पायरीफॉर्म कंडीशन आपको यूज किया एनसीईआरटी ने ये टर्म। तो आपको पूछा जाएगा कि मेंबर ऑफ फियोफाइसी के पास क्या होता है, इसकी गैमेट्स भी होती है पायरीफॉर्म या पियर शेप की, और इसमें जूस्पोर भी कैसे होते हैं, आपको लेटरल फ्लैजिला वाला और हेट्रोकॉन्ट कंडीशन रखते हैं, और इसमें कैसी होगी, पियर शेप। तो गैमेट्स और स्पोर दोनों पियर शेप की कहाँ मिलते हैं, ब्राउन एल्गा में। तो दो ऑप्शन पियर शेप का कहाँ है, थर्ड में। तो करेक्ट ऑप्शन हमारा कौन सा हो जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट आइए, which group of alga occurs in surface of water as well as greatest depth of ocean which are relatively little light penetrates। ये एनसीईआरटी की लाइन है जो किसके लिए यूज किया है, रेड एल्गा के लिए। लिखा है रेड एल्गा के पास क्या होता है, फाइकोबिलिन्स। और फाइकोबिलिन्स दो तरह की आप पढ़ते हैं, वन is phycoerythrin और एक कौन सा पढ़ते हैं, फाइकोसियानिन। तो एनसीईआरटी ने लिखा है रेड एल्गा रेड क्यों होता है, फाइकोएरिथ्रिन के कारण। और एक और वर्ड कोरिलेट कीजिए कि मान लीजिए जो फोटोसिंथेसिस जिस रीजन में होगा उसको विजुअल रीजन कहते हैं, और उसको क्या इंडिकेट करते हैं, विबजियोर से। और आप पढ़ते हैं कि रेड की वेवलेंथ कितनी होती है, 700, और यहां से 400 टू 700 आप वेवलेंथ की रेंज लिखते हैं। तो सबसे अधिक वेवलेंथ किसका है, रेड का, और सबसे कम वेवलेंथ किसका है, वायलेट का। तो पूछेगा जो रेड एल्गा रेड कलर का है वो फोटोसिंथेसिस कहाँ करेगा, ब्लू ग्रीन लाइट में, और जो खुद ब्लू ग्रीन कलर का है वो फोटोसिंथेसिस किसमें करेगा, रेड लाइट में। तो on the basis of pigment red alga top पे भी रह सकता है और बॉटम में भी रह सकता है। तो यही एनसीईआरटी ने लिखा है, जो रिलेटिवली डेप्थ पे भी रह सकता है, ग्रेटेस्ट डेप्थ पे और सरफेस पे, वो कौन रहेगा, रेड एल्गा। और उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल फैक्टर क्या बताया, इसके पास कौन से पिगमेंट है, फाइकोबिलिन्स। फाइकोबिलिन्स दो तरह की आपको याद रखना है, one phycoerythrin, other phycocyanin. Phycoerythrin कौन सी कलर प्रोवाइड करेगा, red colour to red alga, और ये कौन सा कलर देगा, ब्लू ग्रीन कलर। तो आपको याद रखना है कि रेड एल्गा ग्रेटेस्ट डेप्थ पे भी रह सकता है और जा सकता है आपको जो सरफेस पे भी। क्यों? क्योंकि इसके पास दो तरह की वेरिएबल पिगमेंट होगी, एक फाइकोएरिथ्रिन दूसरा फाइकोसियानिन। तो ऑप्शन कौन सा जाएंगे, red alga. Red alga option किसमें है, थर्ड में। क्लियर। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट है which group of plants have first seed habit appears. तो सीड हैबिट आपने देखा था किसमें मिलता है, टेरिडोफाइटा में। तो टेरिडोफाइटा ऑप्शन किसमें है, थर्ड। सीड हैबिट किसको रिलेट करता है कि सीड बनने के लिए तीन चीज चाहिए, पहला चाहिए हेट्रोस्पोरस, दूसरा क्या चाहिए एंटेगुमेंट की प्रेजेंस, और तीसरा मेगास्पोर की रिटेंशन आपको लॉन्ग इंटरवल तक। तो इसमें से एक ही कंडीशन किसके पास मिल रहा है, टेरिडोफाइटा के पास। तो पूछेगा सीड कहाँ से मिलता है, तो जिम्नोस्पर्म में और एंजियोस्पर्म में। बट सीड हैबिट मतलब प्रिकर्सर ऑफ फॉर्मिंग सीड कहाँ मिलेगा, तो टेरिडोफाइटा में। तो टेरिडोफाइटा सीड हैबिट को इंडिकेट करता है। सीड हैबिट कहने का मतलब सीड बनने के लिए जो कंडीशन चाहिए उसमें से एक कंडीशन रख रहा है कौन, टेरिडोफाइटा। तो पूछेगा seed habit first appears in Pteridophyta, और टेरिडोफाइटा में भी जिस मेंबर में सबसे पहले अपीयर है वो है सेलेजिनेला रुपेस्ट्रिस। तो आपको सीड हैबिट पूछा जाए तो कौन सा जाएगा, टेरिडोफाइटा। पूछा जाएगा सीड पहले कहाँ मिलेगा, तो आपको जाएंगे जिम्नोस्पर्म। और जिम्नोस्पर्म में नाम से ही क्लियर है नेकेड सीड, जिम्नो मतलब नेकेड और स्पर्मा मतलब सीड। तो यहाँ नेकेड सीड मिलेंगे, मतलब ओवरी एब्सेंट होगी, केवल ओव्यूल होगा। और एंजियोस्पर्म आप पढ़ते हैं कवर्ड सीड कंटेनिंग होता है जिसमें ओव्यूल भी होगी और ओवरी भी होगी। तो ये सारे कंडीशन आपको, ये काफी इंपॉर्टेंट है, सीड हैबिट काफी आते हैं एग्जाम में, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है taxonomical aids which contain actual accounts of habitat and distribution of plant in given area. ये एनसीईआरटी की लाइन है कि गिवन एरिया के प्लांट्स की जिसमें हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन स्टडी करे उसको क्या कहेंगे, फ्लोरा। अब दूसरे वर्ड पे आइए, एनसीईआरटी ने लिखा है फौना। यही अगर एनिमल से रिलेटेड होता, अगर एनिमल्स की हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ते तो ऐसी बुक को फौना कहते। तो ये फौना एनिमल से रिलेटेड होता है, फ्लोरा प्लांट से। तीसरा ऑप्शन आइए मैनुअल्स। मैनुअल्स में क्या मिलेगा, book having listing and description. इसमें कौन सा वर्ड सर्च करना है, listing and description of plant belonging to particular area. तो पर्टिकुलर एरिया के प्लांट्स की अगर आप लिस्टिंग और डिस्क्रिप्शन देख रहे हैं तो ऐसे प्लांट के बुक को हम लोग क्या कहते हैं, मैनुअल्स। और लास्ट में है मोनोग्राफ, नाम से क्लियर है, मोनो मतलब सिंगल, तो ऐसी बुक जिसमें सिंगल टेक्सॉन की आइडिया मिले क्या कहलाएगा, मोनोग्राफ। तो मोनोग्राफ क्या होगा, सिंगल टेक्सॉन की आइडिया बताएगा। तो हमें पूछ रहा है टेक्सोनॉमिक एड्स जिसमें आप हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन स्टडी करते हैं, कौन सा कंडीशन आएगा, फ्लोरा। फौना में क्या होगा, habitat and distribution of plants की जगह क्या आ जाएगा, animals belonging to particular area. Manuals में दो वर्ड आ जाएगा, इन प्लेस ऑफ हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन, लिस्टिंग और क्या आ जाएगी, डिस्क्रिप्शन। और मोनोग्राफ को याद रखिएगा, आइडिया अबाउट सिंगल टेक्सॉन। तो जो टेक्सोनॉमिक एड्स एनसीईआरटी ने मेंशन किया है उसी में से आपको यहाँ थ्री जो है वो गिवन है। क्लियर। नेक्स्ट आइए, तो टेक्सोनॉमिक एड्स में, टेक्स्ट एड्स में ये सारे आपको है। टेक्स्ट एड्स कहने का मतलब जिसकी रिटर्न स्क्रिप्ट हमारे पास अवेलेबल हो। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट है all living organism are linked to one another because, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से लिंक्ड क्यों है? तो रीजन देखिए, they have common genetic material of same type, संभव ही नहीं है सारे ऑर्गेनिज्म की जेनेटिक मटेरियल एक तरह की हो, ये कोई रिक्वायर्ड नहीं है। दूसरा है they share common genetic material but to varying degree, ये सही है। बायोलॉजिकल स्पीसीज की डिफिनीशन में आप जो है इसको इंक्लूड करते हैं। है all have common cellular organisation, संभव ही नहीं है, कुछ प्रोकैरियोट्स होंगे, कुछ मीजोकैरियोट्स होंगे, कुछ यूकैरियोट्स होंगे, और ऑल ऑफ the above, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो हमारे पास करेक्ट ऑप्शन जो लिविंग ऑर्गेनिज्म को लिंक करेगा वो कौन से हो गए, ये कॉमन जीन पूल या जेनेटिक मटेरियल क्या करेंगे, एक्सचेंज करेंगे, बट कौन से लेवल पे, सर्टेन वेरिंग डिग्री पे। क्लियर हो गया। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट है स्टेटमेंट वन। पहला क्या बता रहा है, natural classification system also based on evolutionary relationship between various organism, सही है। अब दूसरा आइए, in natural taxonomy each character are given importance at same time hundreds of character are considered, सही है, दोनों स्टेटमेंट सही है। और यहाँ पर एनसीईआरटी ने मेंशन भी किया है कि हर कैरेक्टर को क्या दीजिएगा, इक्वल वेटेज, और ईच कैरेक्टर की डेटा एनालिसिस के लिए सर्टेन कोड असाइन होंगे। जैसे कैरेक्टर है तो प्रेजेंट प्लस साइन, अगर कैरेक्टर नहीं है तो माइनस, उसके बारे में हमारे पास डेटा नहीं है तो जीरो। तो ये सारे न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी से रिलेटेड वर्ड एनसीईआरटी ने यूज किया है और ये दोनों स्टेटमेंट सही है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन को भी बता रहा है। तो ये कौन सा कंडीशन आ जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन। अब नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट है हर्बेरियम कंसिस्ट ऑफ। तो एनसीईआरटी ने क्या बताया, हर्बेरियम में क्या करते हैं, प्रेस, ड्राई और प्रिजर्व प्लांट यूज करते हैं। प्रिजर्वेशन किसके लिए यूज करेंगे, डेड स्पेसिमेन के लिए, और कंजर्वेशन लाइव स्पेसिमेन के लिए। तो देखिए वो लाइन से कौन मैच कर रहा है, देखिए हर्बेरियम सीट इज, अभी बताए हम, dried pressed and preserve plant specimen, ये सही है। प्रिजर्व इंसेक्ट गलत है, हर्बेरियम हम प्लांट के लिए यूज करते हैं। कलेक्शन ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं, हमने अभी जस्ट बताया है, we use preservation for dead. क्या याद रखिएगा, प्रिजर्वेशन टर्म किसके लिए यूज करते हैं, डेड के लिए, और कंजर्वेशन टर्म किसके लिए, लिविंग के लिए। कंजर्वेशन टर्म किसके लिए यूज करेंगे, लिविंग के लिए। तो लिविंग के लिए कंजर्वेशन और डेड के लिए कौन सा, प्रिजर्वेशन। तो यहाँ लिखा हुआ है कलेक्शन ऑफ लिविंग प्लांट्स, नहीं होगा क्योंकि हमें हर्बेरियम एक प्रिजर्वेशन टेक्निक है, कंजर्वेशन नहीं। फिर है collection of plants and animals, नहीं, आपको ये वर्ड जो है हम वो यूज करते हैं किसके लिए, म्यूजियम के लिए, कि जहां आप प्लांट्स और एनिमल्स को प्रिजर्व करके रखेंगे कंटेनर में, या आपको जो है वो कल्चरल सॉल्यूशन में जिसको हम फॉर्मेलिन कहते हैं वो किस में यूज करते हैं, म्यूजियम। तो हमें पूछा जाएगा हर्बेरियम के लिए कौन सा वर्ड यहाँ कोरिलेट है, फोर्थ वाला कि herbarium sheet carrying dried, pressed and preserve plants specimen on them. तो हर्बेरियम प्रिजर्वेशन टेक्निक है किसके लिए? प्लांट के लिए। आपको ऐसे याद रखना है कि बॉटेनिकल गार्डन कंजर्वेशन टेक्निक है किसके लिए? लाइव प्लांट के लिए। आपको जो है जूलॉजिकल पार्क लाइव प्लांट्स के लिए कंजर्वेशन टेक्निक है, बट हर्बेरियम प्लांट्स के लिए क्या है आपको? प्रिजर्वेशन। और प्लांट और एनिमल दोनों के लिए प्रिजर्वेशन टेक्निक कौन होगा? म्यूजियम। तो आंसर कौन सा जाएंगे? फोर। नेक्स्ट देखिए, पूछेगा फॉर आइडेंटिफाई ऑर्गेनिज्म टू की। अब की आपने क्या पढ़ा है कि की जनरली एनालिटिकल नेचर का होता है। की में जनरली आप टू कंट्रास्टिंग कैरेक्टर यूज करते हैं। ईच स्टेटमेंट को क्या कहते हैं? लीड्स कहते हैं। और इसमें ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाइड और आइडेंटिफाई करते हैं किसकी बेसिस पे? On the basis of similarity और डिसिमिलरिटी। तो देखिए कौन सा ऑप्शन सही है। देखिए अभी हमने बोला two contrasting character are use, सही है। One similar character is studied, नहीं, अभी आपने बताया टू, टू और more similar character are used. और नेक्स्ट कौन सा है? ओनली वन स्टेटमेंट आपको कॉल लीड्स is use, नहीं, आपने देखा है two contrasting character generally use करते हैं और ये टू कंट्रास्टिंग कैरेक्टर क्या कहलाता है? कपलेट। और ईच स्टेटमेंट को जनरली क्या कहते हैं? लीड्स। तो ये एनसीईआरटी की सारी लाइन है की से रिलेटेड और उसी से ये क्वेश्चन है। तो आप कौन सा ऑप्शन जाएंगे कि की में जनरली कौन सी स्टेटमेंट यूज करेंगे? टू कंट्रास्टिंग कैरेक्टर। और इस टू कंट्रास्टिंग कैरेक्टर को क्या कहिएगा? कपलेट। और ईच स्टेटमेंट को क्या कहते हैं? लीड्स। तो हमारे पास ये है one similar character is studied, गलत हो जाएगा। टू और more similar character are studied, तो मेनली टू होते तो ज्यादा ऑप्शन ये सही होता। और only one statement is called leads, नहीं, both statement are called leads. तो हमारे पास की से रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट यहाँ सही होगा? फर्स्ट। क्लियर। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट है the correct sequence of taxonomic category is. अभी तुरंत आपको बताए हैं, एक लाइन याद रखिएगा, keep pot clean otherwise family get sick. देखिए इससे फिर ये क्वेश्चन आ गया, आसानी से बन जाएगा। देखिए आपको आना है करेक्ट ऑर्डर में। देखिए डिवीजन, क्लास, आप फाइलम या डिवीजन के लिए यूज करते हैं। आपको डिवीजन जो है वो प्लांट में और फाइलम एनिमल्स में। तो देखिए division, class, order, family, genus और स्पीसीज। तो करेक्ट हमारा ऑर्डर कौन हो जाएगा? जो है सेकंड। यहाँ देखिए क्लास, डिवीजन है, क्लास है, फैमिली है, ऑर्डर है, जीनस है, स्पीसीज है। यहाँ ऑर्डर चेंज है, फैमिली पहले दे दिया, ऑर्डर बाद में। यहाँ भी देखिए क्लास और फैमिली और जीनस दिया, ये भी ऑर्डर गलत है। यहाँ भी देखिए ऑर्डर के बाद फैमिली दिया, जीनस दिया, स्पीसीज दिया, बट यहाँ पर क्लास फाइलम से पहले दे दिया। तो हमें एक सिंपल लाइन याद रखना है, keep pot clean otherwise family get sick. और इस तरह के क्वेश्चन आएंगे तो आसानी से हम कोरिलेट कर पाएंगे। क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट है live specimen are used for reference in taxonomic study. अभी बताया हम लाइव स्पेसिमेन कहाँ यूज करते हैं, तो आप बोटेनिकल गार्डन और जूलॉजिकल पार्क में। तो देखिए यहाँ पर live specimen are used for reference in taxonomic, तो एक हो जाएगा जूलॉजिकल पार्क और एक बोटेनिकल। म्यूजियम में क्या यूज करते हैं हम लोग, डेड स्पेसिमेन, तो ये नहीं होगा। और डेड स्पेसिमेन किसका यूज करते हैं, तो अभी हमने बताया है प्लांट्स और एनिमल दोनों का, तो dead specimen of plants and animal. तो हमारे पास लाइव स्पेसिमेन जूलॉजिकल पार्क में यूज करते हैं और बोटेनिकल गार्डन में, और दोनों के लिए हमने अभी वर्ड बताया कौन सा वर्ड यूज करते हैं, कंजर्वेशन। और डेड स्पेसिमेन के लिए कौन सा, प्रिजर्वेशन। तो ये छोटे छोटे वर्ड है जो इस चैप्टर में याद रखेंगे तो आसानी से इसके क्वेश्चन बन जाएंगे। अब यहाँ देखिए ये भी ऑप्शन सही, ये भी ऑप्शन सही, तो हमारा बेस्ट अप्रोप्रिएट आंसर कौन सा हो जाएगा, more than one option is correct. Clear बच्चे? अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट पूछ रहा है match the column one and two. अब देखिए अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन दिया हुआ है, टू किंगडम क्लासिफिकेशन दिया हुआ है, एरिस्टोटल दिया हुआ है और आर एच विटेकर का दिया हुआ है। तो देखिए अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन आपने जो है वो किसकी बेसिस पे होता है, बेस्ड ऑन यूज। दूसरा दिया हुआ है टू किंगडम, किसने दी थी, लीनियस ने। एरिस्टोटल ने क्या बताया था, first scientific basis of classification. Recall करें, प्लांट को क्लासिफाइड किया था हाइट की बेसिस पे, हर्ब्स, श्रब्स और ट्री, और एनिमल्स को क्लासिफाइड किया था on the basis of RBC presence और एब्सेंस। और आर एच विटेकर की कौन सी है, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। तो आप मैच कीजिएगा, हमारे पास इससे कौन सा ऑप्शन मैच होगा, ए का सेकंड, बी का थर्ड, सी का फोर्थ और डी का फर्स्ट। मतलब हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया, फर्स्ट। तो जो सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है उससे रिलेटेड ये हमारा क्वेश्चन है। क्लियर हो गया? नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट है in binomial nomenclature each name has two component, this component is, अभी बताया गया था एक जेनरिक एपिथेट होता है और एक स्पेसिफिक। जेनरिक एपिथेट किसको बताता है, जीनस को, और स्पेसिफिक एपिथेट किसको बताता है, स्पीसीज को। तो देखिए एक होगा जेनरिक नेम या जेनरिक एपिथेट, दूसरा स्पेसिफिक एपिथेट। तो एपिथेट या नेम दोनों एक ही वर्ड है, दोनों सिनोनिमस वर्ड है। तो जेनरिक नेम या स्पेसिफिक नेम किसमें यूज करते हैं, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर में। तभी तो इसका नाम बाइनोमियल्स है, क्योंकि इसमें जेनरिक जीनस का नाम लिखते हैं और स्पीसीज का। जैसे रिकॉल करें आपने एक नाम लिखा था मैंगो, तो मैंगो का नाम क्या लिखते हैं, मैंजीफेरा इंडिका। तो मैंजीफेरा क्या है, इसकी जीनस का नाम है, और इंडिका क्या है, इसकी स्पीसीज का नाम है। तो ये जेनरिक एपिथेट या नेम है और ये स्पेसिफिक एपिथेट है। तो ऑप्शन कौन सा जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट देखें, आपसे पूछ रहा है मैच द फॉलोइंग कॉलम। देखिए एक दिया हुआ है लाइकेन, एक दिया हुआ है आपको एल्गा, फंगस, प्रियॉन और वायरवाइड्स, और मैच कीजिए। देखिए सबसे पहले है एल्गा, एल्गा से कोरिलेटेड आपको कौन सा कंडीशन आएगा, सो देखिए यहाँ पर आपको प्रियॉन से मैच कीजिए तो प्रियॉन हमारा और वायरवाइड्स की डिस्कवरी में आइएगा तो वायरवाइड्स किसने डिस्कवर्ड किया, तो डाइनर ने। एनसीईआरटी ने मेंशन किया है viroids single stranded RNA containing organism होगा जिसके पास प्रोटीनस कोट नहीं होते, और किसने डिस्कवर्ड किया, डाइनर ने। तो हमारे पास ये प्रियॉन आपने देखा था, ये क्या होते हैं, ये बोवाइन स्पॉन्जीफॉर्म डिजीज से कोरिलेटेड होता है और ये प्रोटीनेशियस एजेंट है जिससे डिजीज कॉज होते हैं। तो हमारे पास बीएससी में कौन गया, प्रियॉन। वायरवाइड्स का ऑप्शन कौन मैच किया, डाइनर। नेक्स्ट आइए, लाइकेन में क्या मिलते हैं, फंगस और एल्गा की एसोसिएशन, और यहाँ पर हम सिम्बायोटिक एसोसिएशन में इसको मैच कर सकते हैं। अब है एल्गा को क्या कहते हैं, तो एल्गा को हम लोग कहते हैं फाइकोबायोंट, और फंगस को क्या कहते हैं, माइकोबायोंट। तो हमारे पास लाइकेन क्या हो जाएगा, सिम्बायोटिक एसोसिएशन। तो देखिए कोई मैच किया हमारे पास, देखिए वायरवाइड्स से आपके पास कौन आ गए, तो वायरवाइड से आएगा डाइनर। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन हमारा आना है ई में, ई में फर्स्ट कहाँ कहाँ है, तो ये दो। नेक्स्ट आइए, प्रियॉन किस में है, थर्ड में, तो ये भी सही है। अब है सी, हमारे पास फंगस पार्टनर को क्या कहते हैं, माइकोबायोंट। फिर हमारे पास जो है पूछा जाएगा एल्गल पार्टनर को क्या कहते हैं, फाइकोबायोंट। और लाइकेन कौन सी एसोसिएशन है, सिम्बायोटिक। तो हमारे पास ये कौन सा मैच किया, करेक्ट ऑप्शन जो है हमारा वो थर्ड मैच किया। तो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन से ये मैच है और ये सारे आपको करेक्ट मैच में पहचानना है कि आपको प्रियॉन कहाँ जाएगा, वायरॉइड्स कहाँ आएंगे, फंगल पार्टनर को क्या कहते हैं, एल्गल पार्टनर को क्या कहते हैं, और लाइकेन किस तरह की एसोसिएशन है। तो लाइकेन एक एसोसिएशन है जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन है, किसके बीच, एल्गा और फंगस के बीच। एल्गल पार्टनर को क्या कहते हैं आप, फाइकोबायोंट। कैसे याद रख सकते हैं, एल्गा की स्टडी को फाइकोलॉजी कहते हैं और फंगस के स्टडी को माइकोलॉजी। तो फंगल पार्टनर का नाम क्या होगा, माइकोबायोंट, और एल्गल पार्टनर का नाम आपको जो है एल्गल पार्टनर को फाइकोबायोंट कहेंगे। और मोस्टली कौन सा डोमिनेंट होता है, फंगस। अब नेक्स्ट आइए, पूछा जा रहा है which taxonomic category are real basic unit of classification. तो रियल बेसिक यूनिट जो नेचर में एग्जिस्ट करती है वो कौन सी होगी, आपको स्पीसीज। बाकी सारे हमारे द्वारा फॉर्मुलेट है, बट जो नेचर में मिलेगा वो कौन मिलेगा, स्पीसीज। तो पूछेगा रियल टेक्सोनॉमिक कैटेगरी या रियल टेक्सोनॉमिक बेसिक यूनिट कौन सी होगी, स्पीसीज। तो जो नेचर में हमें मिलती है वो कौन सा मिलता है, स्पीसीज। बाकी जीनस, फैमिली ये सब हम लोग ने फॉर्मुलेट किया है। तो पूछेगा रियल टेक्सोनॉमिक कैटेगरी और basic taxonomic category seven obligate category में कौन है, स्पीसीज। और ये स्पीसीज हमारा कौन से ऑप्शन में है, थर्ड। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट है मैच द फॉलोइंग कॉलम। पहला क्या है? माइकोप्लाज्मा। दूसरा क्या है? डेस्मिड्स। तीसरा क्या है? गोनियोलिक्स। फोर्थ क्या है? ट्रू बैक्टीरिया। और फिफ्थ क्या है? हेलोफाइल। अब मैच कीजिए। हेलोफाइल क्या होता है? हेलो मतलब होता है सॉल्ट लवर, फाइल मतलब होता है लवर और हेलो मतलब सॉल्ट। तो देखिए हेलोफाइल कौन जाएगा? जो एक्सट्रीम सॉल्ट कंडीशन में होगा। तो एक्सट्रीम सॉल्ट कंडीशन में मतलब ई का जाना है सेकंड, तो ई का सेकंड आ गया। देखिए ई का सेकंड, ये ऑप्शन। अब पूछेगा हमारे पास क्या है, ट्रू बैक्टीरिया कौन से होते हैं? तो ट्रू बैक्टीरिया के पास हमारे पास कौन सा कंडीशन आएगा? थर्ड। थर्ड में देखिए ट्रू बैक्टीरिया के पास क्या होगा? ट्रू बैक्टीरिया को क्या कहते हैं? You bacteria. गोनियोलिक्स जानते हैं, गोनियोलिक्स और जिम्नोडीनियम क्या है? टाइप ऑफ डाइनोफ्लैजिलेट। तो डाइनोफ्लैजिलेट्स में कैसे कंडीशन आएंगे? तो ये आपको आएगा यहाँ पर फिफ्थ ऑप्शन डाइनोफ्लैजिलेट्स में। डेस्मिड्स क्या है? तो डेस्मिड्स आपने देखा था, डेस्मिड्स और डायटम्स जो है किसका मेंबर है? क्राइसोफाइटा का। तो आपको क्राइसोफाइटा में मेंशन करना है, तो बी का कौन सा आ जाएगा? गोल्डन एल्गा आपने देखा था। फिर माइकोप्लाज्मा क्या है? इसके पास सेल वॉल नहीं होता। तो देखिए कौन सा मैच कर रहा है? थर्ड ऑप्शन। माइकोप्लाज्मा के पास सेल वॉल नहीं होगा। डेस्मिड्स और डायटम्स आपने पढ़ा था, क्राइसोफाइटा का मेंबर है, और डेस्मिड्स को क्या एनसीईआरटी ने मेंशन किया है? गोल्डन एल्गा। गोनियोलिक्स जिम्नोडीनियम आप पढ़ते हैं, डाइनोफ्लेजिलेट्स है जो रेड टाइड कॉज करता है। और ट्रू बैक्टीरिया कौन सी होगी? You bacteria. You का मतलब ही ट्रू होता है। और हेलोफाइल कौन से होते हैं? जो सॉल्ट लवर है, तो सॉल्ट एक्सट्रीम सॉल्ट एरिया में मिलेगा। तो देख रहे हैं इससे हमारा कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है? थर्ड। तो ये सारे फीचर आपको कोरिलेट कर रहा है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन की जितनी डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है उससे। नेक्स्ट आइए, match the following column and choose the correct option. यहां पर हमारे पास क्या है? प्लांटी, फंजाई, ईस्ट और एमीबा। एमीबा में आप जानते हैं कौन सी कंडीशन आती है? Binary fission. ईस्ट में क्या होता है? बडिंग। तो मैच कीजिए, एमीबा में क्या होगा? Binary fission. ईस्ट में कौन सी कंडीशन आएगी? बडिंग। ईस्ट में कौन सा कंडीशन आएगा? बडिंग। पूछा जाएगा प्लेनेरिया में एनसीईआरटी ने मेंशन किया है ट्रू रिजनरेशन होता है, और फंगस में क्या होगा? आपको एसेक्सुअल स्पोर बनेंगे। तो इससे हमारे पास कौन सा ऑप्शन मैच किया? देखिए ए का हो गया फोर, बी का हो गया सेकंड, सी के हो गए थर्ड और डी के हो गए फर्स्ट। तो कौन सा ऑप्शन मैच किया? देखिए ए का फोर्थ, बी के सेकंड, सी का फर्स्ट और डी का आपको जो है कौन से कंडीशन आ जाएंगे? डी वाले में कंडीशन आ जाएगा हमारा फर्स्ट। एक मिनट, इस ऑप्शन में हमें मैच करना होगा। एक।
देखिए इस ऑप्शन में हम मैच कर रहे हैं तो हमारा क्या होगा, एक मिनट ध्यान दीजिए। देखिए कौन से क्वेश्चन पे थे हम लोग, मैच द फॉलोइंग में ये, हम्म, इस क्वेश्चन में देखिए प्लेनेरिया में हो गया ट्रू रिजनरेशन, मतलब हमारा ए का आंसर क्या हो गया, फोर्थ। चलिए बी में क्या हो गया, एसेक्सुअल स्पोर, फंगस में एसेक्सुअल स्पोर। फिर हमारा सी में कौन सा हो गया, बडिंग, और डी में कौन सा हो गया आपको जो है डी का हो गया फर्स्ट। तो देखिए कोई ऑप्शन मैच कर रहा है हमारा, देखिए ए का फोर्थ, बी का हमारे पास कौन सा ऑप्शन है सेकंड, सी का हमारे पास कौन सा ऑप्शन हो जाएगा थर्ड, और डी का कौन सा हो जाएगा फर्स्ट। तो कोई ऑप्शन हमारा मैच कर रहा है, देखिए ये ऑप्शन मैच कर रहा है, ए का सेकंड, ए का आपको फोर्थ, बी का सेकंड, सी का थर्ड और डी का फर्स्ट, मतलब ये ऑप्शन हमारा मैच करेगा कौन सा, सेकंड। तो आप इस आंसर को सही कर लेंगे, ये आंसर कौन सा हो जाएगा सेकंड। तो सही आंसर कौन से हो जाएंगे, प्लेनेरिया में क्या होगी ट्रू रिजनरेशन, फंगस में क्या होगा एसेक्सुअल स्पोर बनेगा लाइक स्पोरेंजियोस्पोर या कोनिडियोस्पोर, ईस्ट में क्या होगी बडिंग, और एमीबा में कौन सा होगा बाइनरी फिजन। तो ए का फोर्थ, बी का सेकंड, सी का थर्ड और डी का फर्स्ट, और ये ऑप्शन हमारे पास कौन सा मैच कर रहा है सेकंड, तो इसका आंसर कौन सा जाएंगे सेकंड। ये जो थर्ड लिखा हुआ है वो गलत ऑप्शन है, कौन सा जाएंगे सेकंड। अब नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट है how many matching are correct. पहला है spherical bacteria, rod shape bacteria, rod shape bacteria, comma shape और स्पाइरल। तो देखिए रॉड शेप बैक्टीरिया को हम लोग क्या कहते हैं, रॉड शेप बैक्टीरिया को बेसिलस कहते हैं। स्फेरिकल बैक्टीरिया को क्या कहते हैं, कोकस। तो देखिए स्फेरिकल बैक्टीरिया को कोकस कहते हैं, सही है। रॉड शेप बैक्टीरिया को रेडिल, रेडिलस है, ये गलत है, क्या होना चाहिए बेसिलस। रॉड शेप बैक्टीरिया को बेसिलस कहते हैं, सही है। कॉमा शेप को विब्रियम कहते हैं, सही है। और स्पाइरल बैक्टीरिया हमारा जो है वो कौन सा आ जाएगा, फिलामेंटस, ये भी गलत है। स्पाइरल कैसे होने चाहिए, स्पाइरल होने चाहिए स्प्रिंग लाइक। तो हमारे पास कौन सा ऑप्शन सही है इसमें, फर्स्ट, फिर ये आपको रॉड शेप्ड और कॉमा शेप। तो ऑप्शन कितने सही हो गए, थ्री। तो थ्री कौन से ऑप्शन में है, फर्स्ट। तो ये क्वेश्चन में आपको एनसीईआरटी ने जो मैच द फॉलोइंग जो ये बनाया है वो किससे बनाया है, जो शेप दिया है। आपने देखा था स्फेरिकल शेप को क्या कहते हैं, कोकस। बेसिलस किसे कहते हैं, रॉड शेप को। जो कॉमा शेप को होता है उसको विब्रियो कॉलेरा कहते हैं, और जो स्पाइरल होता है वो स्प्रिंग लाइक, यहाँ फिलामेंटस दे दिया। तो जो ऑप्शन करेक्ट मैच कर रहा है वो कौन से है, थ्री, और ये दो इनकरेक्ट है। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट है in oogamous type of sexual reproduction which statement are correct regarding male and female gametes. Oogamous mode में आपने अभी क्या दिख बताया था, हमने पहले बताया है कि oogamous मोड में क्या होता है, मेल गैमेट्स मोटाइल और स्मॉलर और फीमेल गैमेट्स लार्जर और नॉन मोटाइल। तो देखिए oogamous के लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है, देखिए पहला है male gametes are small and motile, सही है। Male gametes are large and non motile, गलत। Female gametes are small and non motile, गलत। And female gametes are large and non motile, सही। तो हमने क्या बताया है, मेल गैमेट्स स्मॉलर और मोटाइल और फीमेल गैमेट्स लार्जर और नॉन मोटाइल, तो मोड को क्या कहेंगे, oogamous. तो हमारा देखिए इसमें ए सही है और डी सही है, ए और डी वाला ऑप्शन हमारे पास कौन सा है, ये। बाकी दो स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि oogamous के लिए क्या याद रखना है, मेल गैमेट्स स्मॉलर और motile and female gametes larger और नॉन मोटाइल। तो ये हमारा हो गया oogamous. मतलब हमने सारे डाइवर्सिटी के क्वेश्चन के थ्रू आपको ये बताने की कोशिश की है कि लिविंग वर्ल्ड, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और प्लांट किंगडम से जो क्वेश्चन आएंगे, अगर ये सेम रहे तब तो बहुत अच्छी बात है, अगर ये सेम ना भी रहे तो आप इस एक्सप्लेनेशन के थ्रू सारे क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, आसानी से कोरिलेट कर सकते हैं जो एग्जाम में आएगा। हो सकता है इससे सेम भी क्वेश्चन आ जाए या इससे मिलते जुलते आएंगे, इसलिए सारे ऑप्शन को हमने डिटेल में डिस्क्राइब कर लिया। क्लियर क्लियर बच्चे? चलिए okay, thank you so much. चलिए बच्चे अब देखें आपको cell as a unit of life और सेल डिवीजन से क्या क्या क्वेश्चन आपको दिए गए हैं और उसके आंसर क्या क्या होंगे उसकी डिस्क्रिप्शन देखें। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है क्या कि आपको एस जो है सेब्डबर्ग यूनिट में वो किसको कोरिलेट करता है। तो आपने देखा था एस को हम क्या कहते हैं, सेब्डबर्ग यूनिट या सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट। और ये सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट या सेब्डबर्ग यूनिट किसको इंडिकेट करेगा, तो सेब्डबर्ग यूनिट या सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट बताएगा किसको, तो आपको ये डिपेंड करता है साइज पे और उसके डेंसिटी पे। मतलब जिसकी साइज जो होगी उस पर डिपेंड करेगा और किस तरह की डेंसिटी वो आपको सब यूनिट परफॉर्म कर रहा है उस पर डिपेंड करेगा। तो हमें शेप, साइज और डेंसिटी में क्या क्या यहाँ दिया हुआ है, सो देखिए यहाँ फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है shape and density, second option में दिया हुआ है size and density, third option में दिया हुआ है फंक्शन एंड साइज और फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ है फंक्शन और शेप। तो हमें अभी हमने देखा कि एस या सेब्डबर्ग यूनिट जो है जिसे हम सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट कहते हैं वो किस पे डिपेंड करता है, तो साइज और डेंसिटी पे। लार्जर सब यूनिट की अलग साइज होगी, स्मॉलर सब यूनिट की अलग साइज, दोनों की डेंसिटी अलग, तो एस की वैल्यू अलग अलग वेरी करता है। जैसे रिकॉल करें आपने देखा था सेवेंटी एस जब देखते हैं तो सेवेंटी एस में लार्जर सब यूनिट क्या देखते हैं, फिफ्टी एस, और स्मॉलर सब यूनिट क्या देखते हैं, थर्टी एस। तो यहाँ यही एस क्या इंडिकेट कर रहा है, सेब्डबर्ग यूनिट या सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट। उसी तरह सिमिलरली याद कीजिए आपने कंडीशन देखा था लार्जर सब यूनिट ऑफ एट्टी एस क्या थे, सिक्सटी एस, और आपको जो है स्मॉलर सब यूनिट क्या था, फोर्टी एस। तो यहाँ एस एडिटिव यूनिट नहीं है, अगर एस एडिटिव यूनिट होता तो फिफ्टी और थर्टी मिलके क्या लिख रहे होते आप, एट्टी, और यहाँ सिक्सटी और फोर्टी मिलके क्या लिख रहे होते, हंड्रेड। लेकिन यहाँ एस क्या है, एडिटिव यूनिट नहीं है, क्या बता रहा है आपको, सेडबर्ग कॉन्स्टेंट या सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट। तो आपसे पूछ रहा है यहाँ एस किस पे डिपेंड करेगा, तो टू फैक्टर पर, साइज और डेंसिटी। तो हमारा करेक्ट एक्सप्लेनेशन कौन सा हो जाएगा, सेकंड। अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है अकॉर्डिंग टू स्वान। तो सीडन एंड स्वान ने आपने देखा था सेल थ्योरी प्रपोज की थी और इनकी एविडेंस से आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि देखिए फर्स्ट एविडेंस क्या दे रहा है कि cell are surrounded by a thick layer. Second evidence क्या दे रहा है, presence of cell membrane is the specificity speciality of plant cell, जो कि गलत है, कौन सा होना चाहिए, एनिमल सेल। और नेक्स्ट आपको जो है दिया हुआ है the body of plants and animals is made up of cell and their product. और फोर्थ दिया हुआ है new cell arises from its pre existing one. तो पूछ रहा है स्वान से रिलेटेड क्या है, तो याद कीजिए स्वान आपको क्या थे, ब्रिटिश जोलॉजिस्ट, जो क्या इंडिकेट किए थे आपको जो है प्लांट्स और एनिमल दोनों सेल के स्टडी करने के बाद क्या एविडेंस बताया कि the plants and animals are made up of cell and their product. तो हमारे लिए स्वान के स्टेटमेंट में इस बेस्ट अप्रोप्रिएट आपको जो है ऑप्शन कौन जाएंगे यहाँ, थर्ड। तो क्लियर हो गया कि स्वान से रिलेटेड कौन सी एविडेंस सही होगी। स्वान ने आपको जो है वो एनिमल सेल भी स्टडी की और प्लांट सेल भी स्टडी की और ये कंक्लूजन निकाला जो हमारे पास आपको कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, थर्ड। अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है select those which are not related with endomembranous system. आपने देखा था एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम कौन होते हैं, जिसकी कोऑर्डिनेटेड फंक्शन होती है, और कोऑर्डिनेटेड फंक्शन में आपने कौन देखा था, ईआर, फिर आपने देखा था गोल्जी, फिर आपने देखी थी लाइसोसोम, और लास्ट में क्या देखा था, वैक्यूल। ये ऐसे फोर ऑर्गेनेल्स थे जिनकी कोऑर्डिनेटेड फंक्शन थी, और थ्री ऑर्गेनेल्स और एनसीईआरटी ने मेंशन किया जो नॉन कोऑर्डिनेटेड का था, क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम और माइटोकॉन्ड्रिया। तो क्लोरोप्लास्ट की आप जानते हैं फोटोसिंथेसिस में इन्वॉल्व करता है। माइटोकॉन्ड्रिया को अगर ब्रॉड सेंस में देखेंगे तो ये एरोबिक पार्ट ऑफ रेस्पिरेशन करेगा, और peroxisome as the name suggest ये क्या करता है, पेरोक्साइड की फॉर्मेशन और पेरोक्साइड की डिस्ट्रॉइंग। तो इन सारे फंक्शन में क्या होंगे, नॉन कोऑर्डिनेशन की कंडीशन है, तो ये इस, इसको हम क्या मानेंगे, नॉन कोऑर्डिनेटेड ऑर्गेनल्स, और इन्हें क्या मानेंगे, कोऑर्डिनेटेड ऑर्गेनल्स। तो कोऑर्डिनेटेड ऑर्गेनल्स को आपने क्या कहा था, पार्ट ऑफ एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम। तो आपसे क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, select those which are not related with endomembranous system. तो एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम में फोर आपको सेलेक्ट करना है, ईआर, गोल्जी, लाइसोसोम और वैक्यूल। और कौन से एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम के पार्ट्स नहीं होंगे, उसमें अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी जाना है क्लोरोप्लास्ट, मतलब इनको छोड़ के जो भी होगा, लेकिन एनसीईआरटी ने थ्री मेंशन किया है, क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम and mitochondria. तो यहाँ पर हमारा क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम और माइटोकॉन्ड्रिया अगर ऑप्शन होगा तो वो एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम के पार्ट्स नहीं होंगे। जैसे यहाँ देखिए ये माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट है, तो ये हमारा ऑप्शन क्या होगा, not a part of endomembranous system. अब दूसरे ऑप्शन पे भी देख लें, यहाँ देखिए ईआर दिया हुआ है और लाइसोसोम एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम के पार्ट्स हैं। फिर यहाँ दिया हुआ है लाइसोसोम और गोल्जी एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम के पार्ट्स है। फिर यहाँ दिया हुआ है लाइसोसोम और वैक्यूल एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम के पार्ट्स है। तो सिंपल याद रखना है, जिनकी कोऑर्डिनेटेड फंक्शन हो वो एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम के पार्ट्स होंगे। और एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम में ये सारे ऑर्गेनेल्स आपको याद रखना है। जो एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम का पार्ट्स नहीं है उसमें रेस्ट ऑर्गेनेल्स सारे आएंगे, बट एनसीईआरटी ने थ्री मेंशन किया है आपको, one is chloroplast, other peroxisome और माइटोकॉन्ड्रिया। तो हमारा इस क्वेश्चन में आंसर कौन सा जाएगा, फोर्थ, मतलब mitochondria, chloroplast along with peroxisome क्या होते हैं, एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम के पार्ट्स नहीं है। तो हमें ऑप्शन कौन सा जाएंगे यहाँ, फोर्थ। क्लियर। अब नेक्स्ट देख, आपसे पूछा जा रहा है क्या एंजाइम ऑफ लाइसोसोम आर। तो आपने पढ़ा था लाइसोसोम में क्या होते हैं, हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं, और ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम किस पे वर्क करता है, एसिडिक पीएच पे। तो देखिए यहाँ पर कौन सा ऑप्शन इससे मैच कर रहा है। फर्स्ट है क्या, hydrolytic active enzyme at basic condition. नहीं, बेसिक कंडीशन के जगह पर यहाँ पर कौन से कंडीशन होने चाहिए, एसिडिक। दूसरा देखिए, able to digest carbohydrate and protein only लिख दिया, एनसीईआरटी ने मेंशन किया है एबल टू डाइजेस्ट क्या होगा, कार्बोहाइड्रेट भी, प्रोटीन भी, लिपिड भी और न्यूक्लिक एसिड भी। तो यहाँ वनली वर्ड के कारण ये ऑप्शन भी हमारा सही नहीं होगा। नेक्स्ट आइए, formed by endoplasmic reticulum by packaging. नहीं, एनसीईआरटी ने पहली लाइन ही लिखी है लाइसोसोम के लिए कि ये किससे बनता है, by packaging of Golgi, not ER. तो ये लाइन भी हमारा क्या हो जाएगा, गलत। अब हमारे पास नेक्स्ट क्या आया, more active at acidic pH. सही है कि लाइसोसोम किस पे वर्क करता है, स्लाइट एसिडिक पीएच पे, और उस पीएच की रेंज आपको याद रखनी है 4.6 टू 5। तो ये स्लाइट एसिडिक पीएच है जिस पे लाइसोसोम के एंजाइम वर्क करता है। तो हमारे लिए जो बेस्ट अप्रोप्रिएट आंसर आएगा आपको वो कौन से होंगे, फोर्थ। क्लियर। अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है exception of cytoskeleton is. NCERT ने साइटोस्केलेटन के कुछ फंक्शन दिया है और उसमें से आपको एक्सेप्शन पहचानना है जो साइटोस्केलेटन के फंक्शन नहीं है। तो साइटोस्केलेटन एक एंडोस्केलेटन है सेल की, जो आपने देखा था थ्री टाइप की होती है, एनसीईआरटी ने मेंशन किया है। One is microtubules, other microfilaments और इंटरमीडिएट फिलामेंट्स। पूछा जाएगा इनकी थ्री फंक्शन एनसीईआरटी ने मेंशन किया और थ्री फंक्शन आपके ऑप्शन में है। देखिए एनसीईआरटी ने मेंशन किया cytoskeleton use for mechanical support है यहाँ, लिखा है साइटोस्केलेटन हेल्प्स इन मोटिलिटी है, और लिखा हुआ है cytoskeleton maintain shape of cell, ये तीनों है। तो कौन सा फंक्शन साइटोस्केलेटन से रिलेटेड नहीं होगा? सेक्रीशन। सेक्रीशन आप जानते हैं मोस्टली सेक्रेटरी सेल में कौन होते हैं? गोल्जी। तो हमारा ये साइटोस्केलेटन की फंक्शन कौन नहीं होगी? तो थर्ड कौन सी? सेक्रीशन। तो क्लियर हो गया कि साइटोस्केलेटन की जो थ्री फंक्शन एनसीईआरटी ने दिया है उसी से ये क्वेश्चन है। और साइटोस्केलेटन आप थ्री टाइप की एनसीईआरटी ने मेंशन किया है। वन is microtubules, नाम से ही क्लियर है ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होगा। एक लिखा है इंटरमीडिएट फिलामेंट्स, जिसकी डायमीटर इन दोनों के बीच होगी, इंटरमीडिएट फिलामेंट्स, इसलिए नाम है इंटरमीडिएट फिलामेंट्स। और एक लिखा है कौन सा आपको जो है माइक्रोफिलामेंट्स। तो इस थ्री साइटोस्केलेटन की थ्री फंक्शन आपको जो एनसीईआरटी ने स्पेसिफाई किया है और इसी स्पेसिफाई से आपको क्वेश्चन है। तो डायरेक्ट आपको एनसीईआरटी से ये थ्री फंक्शन याद रखनी है, उसी फंक्शन में सेक्रीशन इसकी फंक्शन नहीं होगी। सेक्रेटरी नेचर के जो सेल होंगे उसमें मोस्टली कौन सा होता है? गोल्जी। अब नेक्स्ट है, आपसे पूछा जा रहा है flat membrane like sac in stroma of chloroplast are, तो इसको क्या कहते हैं? तो आपने देखा था क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रक्चर में जो थैलेक्वाइड्स होंगे वो कैसे होंगे? क्वाइंस लाइक फॉर्म में आपको स्टक्ट होंगे ऐसे। तो ये थैलेक्वाइड के स्ट्रक्चर है और यही थैलेक्वाइड स्टॉक्ड होके क्या बनाता था? ग्रेनम। और आपने देखा था इस टू ग्रेनम को कंजुगेट करने वाले स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? स्ट्रोमा लेमली या फ्रेट। तो आपसे पूछा जाएगा flat membrane like sac in stroma of chloroplast कौन सी होगी? थैलेक्वाइड। माइटोकॉन्ड्रिया खुद एक सेल ऑर्गेनेल्स है, गोल्जी अपरेटस खुद सेल ऑर्गेनेल्स है, लाइसोसोम भी सेल ऑर्गेनेल्स है। तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो आपको मिलेंगे flat membranous sac like structure जो स्ट्रोमा ऑफ क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होंगे उसको क्या कहेंगे? थैलेक्वाइड। और आपने देखा था ये थैलेक्वाइड क्या बनाएगा? ग्रेनम। और टू ग्रेनम के बीच की जो कनेक्टिंग नेटवर्क थी उसको आपने स्ट्रोमा लेमली या क्या कहा था? फ्रेट कहा था। क्लियर? अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट में आपसे क्या पूछा जा रहा है? Choose the correct statement for ribosome. अब इसमें से राइबोसोम से रिलेटेड कौन सी फैक्ट्स हमारे लिए करेक्ट है? देखिए पहला क्या दिया हुआ है कि राइबोसोम कैसा होता है? ग्लैंडुलर। फिर दिया हुआ है not surrounded by any membrane, सही है कि राइबोसोम कैसा होता है? आपको एनसीईआरटी ने मेंशन किया इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी के बाद ये सबसे पहले ऑब्जर्व किया गया और ये ग्रैनुलर नेचर का होता है, जिसको साइंटिस्ट ने भी मेंशन किया है, जॉर्ज प्लाडे ने पहले ऑब्जर्व किया। तो पहली लाइन ये सही है कि ग्लैंडुलर होगा और आपको सराउंडेड होगा किससे नहीं, एनी मेम्ब्रेन से, मतलब ये कैसे नेचर का होगा? ए मेम्ब्रेनस।
तो ये मेम्ब्रेनस में आपने दो ऑर्गेनेल्स याद किया था, one is ribosome, other centrosome. अब पूछा जाएगा नेक्स्ट क्या लिखा है, eukaryotic ribosome are eighty S, NCERT की लाइन है, and prokaryotic ribosome are seventy S. Prokaryotes में आपने राइबोसोम की कौन सी सब टाइप देखी है, सेवेंटी एस, और यूकैरियोट्स में क्या देखते हैं, एट्टी एस। अब पूछा जाएगा ये लाइन भी एनसीईआरटी की, और अभी आपने जस्ट देखा था फर्स्ट क्वेश्चन में कि S stands for sedimentation coefficient या सैडबर्ग यूनिट। यस, ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि हमारा ऑल थ्री ऑप्शन क्या है, करेक्ट। तो हम बेस्ट अप्रोप्रिएट आंसर कौन सा जाएंगे, ऑल स्टेटमेंट आर करेक्ट। तो राइबोसोम से रिलेटेड ये सारे फैक्ट्स एनसीईआरटी में मेंशन है और इसी पर ये क्वेश्चन बनाया गया है। क्लियर। अब नेक्स्ट देखें, आपसे पूछा जा रहा है क्या, which of the following statement is incorrectly match. अब इनकरेक्टली कौन सी मैच है, तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन की फंक्शन से कोरिलेटेड है। अब देखिए इसमें फर्स्ट क्या दिया हुआ है, ऑस्मोसिस, और क्या लिखा है, movement of water by diffusion. दूसरा दिया हुआ है पैसिव, और पैसिव ट्रांसपोर्ट में क्या दिया हुआ है, movement of molecule without any requirement of energy against concentration gradient. Active में क्या दिया हुआ है, movement of molecules across the plasma membrane by utilize, utilization of energy along the concentration gradient. तो ये थ्री वर्ड आपको इंडिकेट करना है। फर्स्ट क्या है कि अगर आपको वाटर मूव कर रहा है बाय डिफ्यूजन तो उस फेनोमेनन को एनसीईआरटी ने लिखा है क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस। तो ये स्टेटमेंट हमारा क्या है, करेक्ट है। अब दूसरा देखिए, पैसिव में रिवर्स वर्ड यूज कर लिया है। पैसिव क्या होती है, अलोंग कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, और इसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती, तो इसको हम लोग डाउनहिल मानते हैं। एक्टिव कैसा होता है, अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट और अपहिल, और इसके लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये दोनों वर्ड देखिए गलत है कि नहीं। देखिए यहाँ दिया हुआ है passive transport movement of molecule without any requirement of energy against concentration दे दिया। यहाँ अगेंस्ट की जगह पर क्या होना चाहिए था, अलोंग। और एक्टिव में भी देखिए दिया है movement of molecule across plasma membrane by utilising energy along, यहाँ पर क्या होना चाहिए, अगेंस्ट। तो दो वर्ड हमारा चेंज हो गया, यहाँ पर अगेंस्ट की जगह क्या होना चाहिए, अलोंग, और यहाँ अलोंग की जगह क्या होना चाहिए, अगेंस्ट। तो हमारा दो इनकरेक्ट जो होंगे वो कौन कौन से ऑप्शन होंगे, बी और सी, और करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, ए। तो हमें इनकरेक्ट ही पूछा जा रहा है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन है, तो आप जाइएगा बी एंड सी। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। क्लियर। तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन की फंक्शन जो एनसीईआरटी ने मेंशन किया है उससे लिया गया क्वेश्चन है। तो सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी से है, बस आपको उसको सारे को कहाँ पे फोकस करना है वो देखें। नेक्स्ट देखें, अब नेक्स्ट है क्या, according to universal accepted model of plasma membrane, जो आपने देखा था फ्लूइड मोज़ेक मॉडल जिसे सिंगर एंड निकोलसन ने दी, उसके अकॉर्डिंग क्या सही है? तो लिखा हुआ है more extrinsic protein found on the outer surface of the membrane. दूसरा क्या लिखा है, extrinsic protein shows flip flop movement. तीसरा क्या लिखा है, glycocalyx is exclusive present towards the outer face. And fourth क्या लिखा है, certain extrinsic protein also helps in transport across the membrane. अब इसमें करेक्ट स्टेटमेंट आपको पहचानना है। तो देखिए पहली स्टेटमेंट क्या है, more extrinsic protein are found on outer surface of the membrane, ये इनकरेक्ट है। दोनों मेम्ब्रेन पे एक्सट्रिंसिक प्रोटीन की आपको जो है वो जो नंबर होंगी वो सेम होगी, तो ये हमारा स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट। दूसरा क्या है, extrinsic protein shows flip flop, नहीं आप फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट जानते हैं, स्पेसिफाई होता है किसके लिए, लिपिड के लिए, और बाय एक्शन ऑफ एंजाइम कौन सा होता है, फ्लिपेज। फ्लिप फ्लॉप का मतलब क्या होता है, ऐसा ट्रांसवर्स डिफ्यूजन, दोनों लिपिड बाइलेयर अपनी पोजीशन को चेंज कर ले तो इसी मूवमेंट को कहते हैं। ये रेयर मोड ऑफ आपको जो है मूवमेंट है जो केवल कौन परफॉर्म करता है, लिपिड। बट यहाँ ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, एक्सट्रिंसिक प्रोटीन, तो ये स्टेटमेंट भी हमारे लिए क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट। ये सही है कि ग्लाइकोकैलिक्स एक्सक्लूसिवली कहाँ प्रेजेंट होता है, टुवर्ड्स आउटर फेस। रिकॉल करें अगर एनसीईआरटी के डायग्राम को तो आपने देखा था ये इंटरनल प्रोटीन है, ये लिपिड बाइलेयर है, और ये आपको एक्सटर्नल प्रोटीन देखा था। और यहाँ पर एक कंडीशन देखा था कि जो ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड जो एनसीईआरटी ने बनाई है वो कहाँ बनाई है, टुवर्ड्स आउटर फेस। और यही ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन आपको क्या बना के देगा, ग्लाइकोकैलिक्स। तो प्लेसमेंट ऑफ ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड कहाँ है, टुवर्ड्स आउटर फेस, और यही आगे चल के क्या बनाता है, ग्लाइकोकैलिक्स। तो आप उस डायग्राम को देखिएगा तो हमें ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन कहाँ मिलते हैं, आउटर साइड में, और वही दोनों मिलके क्या बनाएगा, ग्लाइकोकैलिक्स। तो ये स्टेटमेंट हमारा सही है कि glycocalyx exclusively present towards outer face of the membrane. पूछा जाएगा इस क्वेश्चन में certain extrinsic protein are helps in transport, नहीं, हमेशा जो है ट्रांसपोर्ट में कौन हेल्प करेगा, इंट्रिंसिक, और इंट्रिंसिक में भी कौन, जो स्पेसिफाई होगा टनल प्रोटीन, जो लिपिड बाइलेयर को पूरी तरह कवर करेगा। अगर मान लीजिए कोई इंट्रिंसिक प्रोटीन है बट लिपिड बाइलेयर को पूरी तरह कवर नहीं कर रहा है, तो इसको आप ट्रांस मेम्ब्रेन या टनल प्रोटीन नहीं कहेंगे, और ये ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प नहीं करेगा। तो एक्सटर्नल प्रोटीन की जगह या एक्सट्रिंसिक प्रोटीन की जगह यहाँ क्या होना चाहिए, इंट्रिंसिक प्रोटीन, और वो भी कौन से इंट्रिंसिक प्रोटीन, जो लिपिड बाइलेयर को पूरी तरह कवर करे। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा, थर्ड, क्योंकि ऑल थ्री स्टेटमेंट जो रेस्ट बच गए वो क्या होगा, इनकरेक्ट। क्लियर। अब नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट है in human cell average 24 hours of in human cell of average 24 hour of cell cycle क्या होता है? सो देखिए, तो ह्यूमन सेल जब 24 आवर में डिवाइड करता है तो आपने देखा था इंटरफेज में रहता है 23 आवर्स के लिए और 1 आवर के लिए जाता है माइटोटिक फेज में, और इसी 1 आवर में क्या होते हैं आपको जो है इसकी कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस दोनों कंप्लीट हो जाती है। तो आपसे पूछ रहा है क्या कि आप इस ह्यूमन सेल की सेल साइकिल से रिलेटेड स्टेटमेंट कौन सा सही है? सो देखिए, पहला क्या लिखा कि cell division complete in more than 3 hours, गलत है। सेल डिवीजन को कंप्लीट होने में कितने आवर्स लगेंगे? 24। दूसरा, maximum growth completes in 10 to 12 hours, ये सही है। मैक्सिमम ग्रोथ जिस फेज में होता है उसको जी वन कहते हैं और जी वन लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन होता है इंटरफेज का। तो ये स्टेटमेंट हमारा सही है जो जी वन से रिलेटेड है, और जी वन में ही एनसीईआरटी ने मेंशन किया है क्या, सेल की मैक्सिमम ग्रोथ होगा। तो आपको ऑर्डर याद रखना है, जी वन में सबसे अधिक ड्यूरेशन, फिर होता है सेल का एस फेज में, और फिर कहाँ होता है जी टू में। तो इंटरफेज में भी मैक्सिमम ड्यूरेशन किसकी होगी? जी वन की, और उससे कोरिलेट कर सकते हैं कि आपका मैक्सिमम टाइम जो है आपको 10 से 12 आवर सेल कहाँ रहेगा? जी वन में। नेक्स्ट है the time duration of interphase is more than 23 hours. आपको तो पूछा जा रहा है क्या कि टाइम ड्यूरेशन कितना दिया हुआ है इंटरफेज की, मोर देन 23 आवर, नहीं आपको 23 आवर्स, 95% से मोर लिखा है, लेकिन अगर आवर्स में जाएंगे तो क्या होगा आपको 23 आवर्स। तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट। नेक्स्ट है during interphase S phase is most long, नहीं आपने अभी देखा है ऑर्डर क्या है, जी वन फेज लॉन्गेस्ट, इसके बाद एस फेज और फिर क्या आएगा जी टू। तो हमें पूछा जा रहा है ह्यूमन सेल की एवरेज 24 आवर के सेल साइकिल से रिलेटेड जो फैक्ट्स एनसीईआरटी ने मेंशन किया है कि ह्यूमन सेल डिवाइड करता है 24 आवर्स में और इस सेल 90 मिनट्स मतलब वन एंड हाफ आवर, तो उसी से ये क्वेश्चन लिया गया है और इसमें करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, जी वन फेज की जो इंटरवल होगी वो कितनी होगी, 10 से 12 आवर। क्लियर। अब नेक्स्ट देखें, चलिए अब सेल बायोलॉजी और सेल आपको जो है सेल साइकिल और सेल डिवीजन के इस क्वेश्चन को देखें। देखिए क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, प्रोफेज क्वेश्चन दिया हुआ है prophase of reduction division is divided into number of stages, the correct chronological sequence. तो आप जानते हैं प्रोफेज वन में क्या क्या कंडीशन आता है। प्रोफेज वन में आपको आता है लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकेटीन, डिप्लोटीन और डाइकाइनेसिस। तो देखिए करेक्ट ऑप्शन इसमें कौन है, देखिए हमारे पास दिया हुआ है फर्स्ट लेप्टोटीन, फिर जाइगोटीन, पैकेटीन, डिप्लोटीन और डाइकाइनेसिस। मतलब करेक्ट एक्सप्लेनेशन इसमें कौन सा दिया हुआ है जो करेक्ट ऑप्शन को बताएगा अकॉर्डिंग टू क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस, वो कौन सी होगी आपको फोर्थ। लेप्टोटीन यहाँ फर्स्ट आपको स्टेज है, इसके बाद आता है जाइगोटीन, फिर आता है पैकेटीन, फिर डिप्लोटीन और डाइकाइनेसिस। और सबके एक एक इवेंट्स याद रखिएगा। लेप्टोटीन में आपको याद रखना है इसमें क्या आता है, बुके स्टेज या क्रोमोसोम ग्रेजुअली विजुअलाइज होता है।
जाइगोटीन के लिए आप जानते हैं एक वर्ड जो सिनेप्सिस होती है, मतलब pairing of homologous chromosome. Pachytene को एक वर्ड में अगर डिफाइन करना है तो ये क्रॉसिंग ओवर के लिए स्पेसिफाई होता है। और डिप्लोटीन को अगर इंडिकेट करना है तो ये क्या बताएगा, ये आपको जो है डीसिनेप्सिस या किसको बताएगा, आपको जो है कैस्मेटा फॉर्मेशन को। और डाइकेनेसिस जो है उसके बारे में एनसीईआरटी लिखा है यहाँ, टर्मिनलाइजेशन ऑफ क्रोमो, आपको जो है टर्मिनलाइजेशन ऑफ कैस्मेटा जो है वो कंप्लीट होते हैं और आपको ट्रांजिशन फेज है किसकी, मेटाफेज की, मतलब मेटाफेज यहाँ पर आपको इसके बाद स्टार्ट होगा और प्रोफेज एंड करेगा। तो क्लियर हो गया, यहाँ करेक्ट एक्सप्लेनेशन कौन सा जाएगा, 4। क्लियर बच्चे, ओके। पूछा जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया एंड बैक्टीरिया सेल दोनों में क्या सिमिलरिटी है, सो देखें। माइटोकॉन्ड्रिया को आप मानते हैं बैक्टीरिया या बैक्टीरिया लाइक एंसेस्टर से क्या हुआ है, इवॉल्व हुआ है। अब पूछा जाएगा यहाँ क्या कंडीशन है, पहली दिया हुआ है shows presence of porin protein in their outer membrane, सही है, दोनों की आउटर मेम्ब्रेन में क्या मिलते हैं, पोरिन प्रोटीन। माइटोकॉन्ड्रिया में भी आउटर मेम्ब्रेन में मिलता है पोरिन प्रोटीन और आपको ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में भी क्या मिलता है, पोरिन प्रोटीन। तो पूछ रहा है कि माइटोकॉन्ड्रिया और बैक्टीरिया सेल में क्या है, तो दोनों के पास पोरिन प्रोटीन की प्रेजेंस है इन आउटर मेम्ब्रेन, ये स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट आइए, दिया हुआ है डिवाइड बाय मल्टीपल फिजन, गलत है। एनसीईआरटी की लाइन है कि बैक्टीरिया आप जानते हैं बाइनरी फिजन से डिवाइड करता है और माइटोकॉन्ड्रिया भी किससे डिवाइड करता है, बाइनरी फिजन। तो in place of multiple fission हमारे पास क्या ऑप्शन होने चाहिए थे बच्चे, बाइनरी फिजन। तो ये स्टेटमेंट भी सही होता, तो ये स्टेटमेंट हमारा क्या हो गया, गलत। अब पूछ रहा है क्या, हैव सेवेंटी एस राइबोसोम, ये भी गलत है। सेवेंटी एस राइबोसोम नहीं होते माइटोकॉन्ड्रिया और बैक्टीरिया में, अभी पीछे आपने देखा है क्वेश्चन में सेवन आपको एट्टी एस राइबोसोम नहीं होते, कौन सा होता है, सेवेंटी एस। तो सेवेंटी एस की प्लेस पर यहाँ क्या दे दिया, एट्टी एस। तो ये क्वेश्चन भी क्या हो जाएगा आपको, ये ऑप्शन भी गलत। अब नेक्स्ट आइए, दे हैव सिंगल लीनियर, नहीं लीनियर के जगह पर कौन सा वर्ड होना चाहिए था, सर्कुलर। तो इस क्वेश्चन में सर्कुलर डीएनए की प्लेस पे क्या दे दिया इस ऑप्शन में, लीनियर डीएनए। तो आपको जो क्वेश्चन प्रोवाइड है उसमें माइटोकॉन्ड्रिया और बैक्टीरिया सेल में जो फीचर सबसे करेक्ट है वो कौन है, दोनों के पास क्या है प्रेजेंट्स, पोरिन प्रोटीन। ये भी गलत है क्योंकि मल्टीपल फिजन की जगह बाइनरी फिजन होना चाहिए। ये भी गलत है क्योंकि एट्टी एस की जगह क्या होना चाहिए, सेवेंटी एस। और ये भी गलत है क्योंकि in place of linear DNA क्या होना चाहिए, सर्कुलर डीएनए। अब नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है in eukaryotic cell non membranous organelles ribosome. अब राइबोसोम यूकैरियोटिक सेल में क्या क्या फीचर परफॉर्म करता है, इससे रिलेटेड फैक्ट्स देखें। फर्स्ट क्या दिया हुआ है, it is found in cytoplasm, सही है।
ईआर आपको के साथ भी एसोसिएट हो सकता है या साइटोप्लाज्म में भी हो सकता है। फिर राइबोसोम आपने देखा था माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में भी हो सकता है। फिर लिखा हुआ है फाउंड इन क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया, तो जो एट्टी एस राइबोसोम होंगे उसकी डेजिग्नेशन क्या पर है कि वो साइटोप्लाज्म में भी हो सकता है और ईआर से एसोसिएट। और जो सेवेंटी एस होते हैं वो कहाँ मिलेंगे, माइटोकॉन्ड्रिया में और क्लोरोप्लास्ट। किसकी तरह, अभी जस्ट देखे बैक्टीरिया की तरह। और पूछा जाएगा are always found in rough, always word या ऑल वर्ड अगर बायो में आ जाता है तो वो वहीं पर गलत हो जाता है क्योंकि एक्सेप्शनल हर जगह है। और यहाँ पर एक्सेप्शन को एक्सक्लूड करके क्या लिखा है, always found in R E R, गलत होगा। ऑलवेज वर्ड और ऑल वर्ड बायो के लिए बना ही नहीं है। तो ये हमारे पास ऑप्शन क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट। ये ऑप्शन करेक्ट और ये ऑप्शन करेक्ट, मतलब कौन सा जाएंगे, बेस्ट अप्रोप्रिएट आंसर कौन सा होगा, both A and first and second are correct, मतलब कौन से ऑप्शन जाएंगे, फोर्थ। ये स्टेटमेंट क्यों गलत हो गया, क्योंकि ऑलवेज वर्ड लिख दिया, और ये सही है और ये सही। क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट देखें, आपसे पूछ रहा है in comparison to prokaryotic cell the eukaryotic cell have, कौन सी ऐसी डिफरेंस है जो प्रोकैरियोटिक सेल को किससे डिफर करता है, यूकैरियोटिक सेल से। पहला देखिए नो राइबोसोम, आपने देखा था एक राइबोसोम ही ऐसी ऑर्गेनेल्स है जो दोनों जगह होता है, आपको प्रोकैरियोटिक सेल में भी और यूकैरियोटिक सेल में भी। रीजन क्या देखा था आपने कि प्रोकैरियोटिक सेल बिना राइबोसोम के क्यों नहीं सर्वाइव कर सकता, क्योंकि राइबोसोम क्या बनाता है, प्रोटीन, और प्रोटीन सेल की मेटाबॉलिक एक्टिविटी के लिए रिक्वायर्ड है, क्योंकि आपने पढ़ी है एंजाइम मोस्टली कौन से नेचर का होता है, प्रोटीनेशियस। अब अगर प्रोटीन ही नहीं बनाएगा तो एंजाइम कहाँ से बना पाएगा, और उस एंजाइम नहीं होगी तो मेटाबॉलिक एक्टिविटी रेगुलेट नहीं होगी। तो पूछेगा नो राइबोसोम प्रेजेंस, ये आपको गलत ऑप्शन है, क्योंकि राइबोसोम मिलते हैं कहाँ, प्रोकैरियोट्स में। तो प्रोकैरियोट्स सारे मेम्ब्रेनस ऑर्गेनेल्स नहीं रखता, बट एक आपको ए मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर रहती है, उसमें कौन सा, राइबोसोम। तो ये स्टेटमेंट हमारे पास गलत है, नो राइबोसोम की प्रेजेंस, राइबोसोम की प्रेजेंस होगी। दूसरा, cytoplasm is present as an important site for different cytoplasmic reaction, ये पूछ रहा है। अब साइटोप्लाज्म जो है डिफरेंट साइटोप्लाज्मिक रिएक्शन के लिए आपको जो है किसमें प्रेजेंट होगा, दोनों में। प्रोकैरियोटिक सेल में भी वही काम करेगा, यूकैरियोटिक में भी करेगा, तो ये डिफरेंस क्रिएट नहीं कर रहा है, तो ये पॉइंट भी हमारा क्या होगा, गलत, क्योंकि एनसीईआरटी ने लिखा है main main arena of cellular activity कौन होते हैं, साइटोप्लाज्म। तो ये प्रोकैरियोटिक के लिए भी सही है और यूकैरियोटिक के लिए भी सही है, तो इसको हम एज अ डिफरेंस की पॉइंट में कंसीडर नहीं कर सकते। अब पूछा जाएगा मेम्ब्रेन बाउंडेड न्यूक्लियस, ये डिफरेंस है। मेम्ब्रेन बाउंडेड न्यूक्लियस एनसीईआरटी ने लिखा है किसकी फीचर होती है, यूकैरियोट्स की। एब्सेंट किस में होता है, प्रोकैरियोट्स में। तो membrane bounded nucleus present in eukaryotes, absent in prokaryotes, तो ये डिफरेंस का पॉइंट होगा। नेक्स्ट आइए, non membranous ribosome are Formed of RNA and protein, ये स्टेटमेंट भी सही है, बट ये दोनों के बीच में डिफरेंस नहीं है, क्योंकि यूकैरियोट्स और प्रोकैरियोट्स दोनों में आपको राइबोसोम होते ही मेम्ब्रेनस है, और किससे बने होते हैं, आरआरएनए और प्रोटीन से। यहाँ पर आरएनए की जगह स्पेसिफाई आरआरएनए कर लिए तो और अच्छा होगा हमारे लिए। तो क्लियर हो गया कि इसमें कंपेरिजन पूछा है, तो करेक्ट कंपेरिजन जो है वो दोनों की कौन सी होगी, मेम्ब्रेन बाउंडेड न्यूक्लियस, जिसके पास है वो यूकैरियोट्स, नहीं है वो प्रोकैरियोट्स। अब नेक्स्ट देखें, आपसे पूछा जा रहा है प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक सेल के पास क्या फीचर होगी, सो देखें लिखा है are similar in composition of cell wall, are similar in structure of plasma membrane, are similar in types of ribosome, और नेक्स्ट लिखा है are similar in presence of cell organelles. तो देखिए एनसीईआरटी की एक लाइन आप देखिएगा कि एनसीईआरटी ने एक लाइन लिखा है कि प्रोकैरियोटिक सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन किससे मैच करता है, यूकैरियोटिक सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन से। और उस लाइन से क्वेश्चन पिक कर गया, किया गया है कि प्रोकैरियोट और यूकैरियोटिक सेल में कौन सा कंपोनेंट सेम होगा, तो कौन सा जाएगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। मेंशन किया है कि plasma membrane of eukaryotic cell resembles with prokaryotic cell, दोनों की प्लाज्मा मेम्ब्रेन किससे बनी होगी, लिपिड, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से। तो पूछा भी जाता है क्वेश्चन, यही यहाँ दिया हुआ है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन की कौन सी स्ट्रक्चर, बैक्टीरियल सेल की कौन सी स्ट्रक्चर यूकैरियोटिक सेल से मैच करती है, तो कौन सा होगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो ये ऑप्शन हमारा सही है। अब आइए सेल वॉल पे। सेल वॉल अगर देखेंगे बैक्टीरिया सेल का, तो आपने देखा था किसका बना है, पेप्टिडोग्लाइकेन या म्यूरिन का। तो पूछेगा बैक्टीरियल सेल का सेल वॉल किसका बना होता है, तो प्रोकैरियोट्स में आपने देखा था ये किसका बना होता है, पेप्टिडोग्लाइकेन का। तो पेप्टिडोग्लाइकेन की सेल वॉल बनी है या म्यूरिन की। अब अगर आप यूकैरियोटिक सेल में फंगस सेल से स्टार्ट करें तो फंगस सेल की सेल वॉल आपको किसका बना होता है, तो काइटिन का। काइटिन की मोनोमर भी नीट में पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखिएगा, N A G, N acetyl glucosamine. अगर आप एल्गल सेल को कंसीडर करेंगे तो एनसीईआरटी ने मेंशन किया है एल्गल सेल का सेल वॉल किसका बना होगा, मैनन का, सेलुलोज का, ग्लू आपको ग्लूटेन का और मिनरल्स का। और लास्ट में लिखा है अदर प्लांट्स एक्सेप्ट एल्गा, तो अदर प्लांट्स में लिखा है कौन से कंडीशन आ जाएंगे, तो लिखा है हेमी सेलुलोज का, सेलुलोज का, पेक्टिन का और प्रोटीन का। तो हमें ये सारे यूकैरियोटिक सेल है और ये प्रोकैरियोटिक सेल। तो देख रहे हैं सेल वॉल की कंपोजिशन दोनों में डिफर कर रहा है। तो आपसे पूछा है similar to in composition of cell wall, तो ये गलत स्टेटमेंट होगा। Are similar in types of ribosome, अभी मेंशन किया है कि यूकैरियोट्स में होते हैं आपको एट्टी एस बी और सेवेंटी एस बी, जबकि प्रोकैरियोट्स में केवल कौन सा होता है, सेवेंटी एस।
तो यूकैरियोटिक सेल के साइटोप्लाज्म में और ईआर से एसोसिएट होगा एट्टी एस, और क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया में क्या मिलेगा, सेवेंटी एस। जबकि प्रोकैरियोट्स में केवल एक ही टाइप की राइबोसोम मिलते हैं, कौन सा, सेवेंटी एस। तो ये लिखना कि are similar in types of ribosome आपको आर प्रेजेंट, तो ये भी क्या होगा, गलत स्टेटमेंट होगी। फिर हमें क्या लिखा है, are similar in presence of cell organelles, गलत है। आपने देखा है बैक्टीरिया के पास या प्रोकैरियोटिक सेल के पास क्या नहीं होते, मेम्ब्रेनस ऑर्गेनल्स होते ही नहीं, जबकि यूकैरियोट्स में होते हैं। सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड भी होता है, डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड भी होता है। तो हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोटिक सेल में दोनों सिमिलर कौन से पॉइंट पे होगा, दोनों की प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होगी, आइडेंटिकल। ये एनसीईआरटी की लाइन है कि आपको plasma membrane of prokaryotic cell resembles with eukaryotic cell. Clear? तो हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन से जाएंगे, सेकंड। अब नेक्स्ट आइए, पूछ रहा है क्या कि ribosome series associated with messenger RNA is called. तो आपने ये टॉपिक देखा है कि मान लीजिए सेवरल राइबोसोम है और सेवरल राइबोसोम जब सिंगल एमआरएनए के साथ कंबाइंड होता है तो उस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, पॉलीसोम या पॉलीराइबोसोम। तो ये हमारे पास हो गया सेवरल राइबोसोम और इसको किसके साथ एसोसिएट किए, एमआरएनए के साथ। तो एमआरएनए प्लस राइबोसोम क्या कहलाएगा, पॉलीसोम। इसी को हम लोग पॉलीराइबोसोम भी कहते हैं या इसी का नाम एर्गोसोम भी होता है। तो इसमें से कोई स्टेटमेंट दिया हो तो वो हमारे लिए सही होगा। देखिए पॉलीराइबोसोम फर्स्ट ऑप्शन ही है, तो ये हमारा सही है। दूसरा है मोनोसोम, नहीं ये वर्ड आप राइबोसोम और एमआरएनए के लिए नहीं यूज करते। पेरोक्सिसोम आपने देखा है ऑर्गेनेल्स ही है, और ग्लाइऑक्सीसोम भी आपने देखा था, आपको माइक्रोबॉडीज में आते हैं। तो ये आपको जो है हमारा किसकी फॉर्म में आएगा, डिफरेंट टाइप की माइक्रोबॉडीज में। माइक्रोबॉडीज आप थ्री टाइप की पढ़ते हैं, वन is peroxisome, glyoxysome और स्फेरोसोम। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन रिलेट करेगा किसको, सेवरल राइबोसोम और एमआरएनए को, उसको क्या कहेंगे, पॉलीसोम, पॉलीराइबोसोम या एर्गोसोम। और इसमें हमारा ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है, फर्स्ट। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा जाएगा इस कंडीशन में, पॉलीराइबोसोम। नेक्स्ट देखें, आपसे पूछा जा रहा है क्या, who gave the term chromatin. तो एनसीईआरटी ने लिखा है क्या कि nucleus first discovered by Robert Brown, और दूसरी लाइन लिखा है क्या कि न्यूक्लियर मटेरियल किससे स्टैंड होते हैं, बेसिक डाई से। और उस बेसिक डाई को हम लोग क्या सब स्टैंड करेंगे तो उस मटेरियल को क्या कहेंगे, क्रोमेटिन। और क्रोमेटिन टर्म एनसीईआरटी ने मेंशन किया है फ्लेमिंग। तो दो साइंटिस्ट आपको वहां मेंशन है, रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस पहले डिस्कवर्ड की और फ्लेमिंग ने किसको ऑब्जर्व किया, क्रोमेटिन को। तो यहां पर ये साइंटिस्ट आपको कोरिलेट है कौन से, फ्लेमिंग। दूसरा है रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक ने आपने देखा था फर्स्ट डेड सेल ऑब्जर्व, और फर्स्ट डेड सेल ऑब्जर्व में कौन से कंडीशन आएंगे? रॉबर्ट हुक ने क्या ऑब्जर्व किया था? Cork cell. और कॉर्क सेल आप जानते हैं ड्यू टू सुबेराइज्ड कंडीशन क्या होता है? डेड होता है। सुबेरिन और लिग्निन अगर एक्सेस में आ जाए तो सेल में क्या होती है? डेथ। ल्यूवेनहुक को कोरिलेट करें तो ल्यूवेनहुक ने आपने देखा था फर्स्ट लिविंग सेल ऑब्जर्व, तो एनसीईआरटी ने मेंशन किया है first living cell observe by Leeuwenhoek. और ल्यूवेनहुक ने कौन कौन सी सेल देखी? तो आपको याद रखने हैं bacterial cell, protozoa, RBC and spermatozoa. तो Leeuwenhoek observe bacterial cell, protozoa, RBC and spermatozoa. और अभी हमने आपको बताया कि एनसीईआरटी ने अपनी न्यूक्लियस में पहली लाइन ही यही लिखी है कि रॉबर्ट ब्राउन डिस्कवर्ड न्यूक्लियस। तो रॉबर्ट ब्राउन ने क्या किया? न्यूक्लियस डिस्कवर्ड किया। तो हमें इससे जो है वो टू फैक्ट्स याद रखना है। न्यूक्लियस में टू साइंटिस्ट की नेम मेंशन है, वन is Robert brown जो न्यूक्लियस की डिस्कवरी से कोरिलेट है, और दूसरा फ्लेमिंग ने आपको न्यूक्लियर मटेरियल को स्टेन किया बेसिक डाई से और क्या नाम दिया? क्रोमेटिन। तो ये टू नेम एनसीईआरटी में मेंशन है, इसी से ये क्वेश्चन लिया गया है। और टू ऑप्शन और आपको दिया हुआ है इसमें, एक रॉबर्ट हुक, दूसरा ल्यूवेनहुक। इससे हमें रॉबर्ट हुक क्या ऑब्जर्व किया? फर्स्ट डेड सेल, जिसको आपको ने देखा था कॉर्क सेल में ऑब्जर्व किया। और ल्यूवेनहुक से पूछा जाएगा क्या ऑब्जर्व किया? First living cell. और कौन कौन से सेल याद रखना है? One is bacterial cell, protozoa, RBC और स्पर्मेटोजोआ। क्लियर? तो ये सारे फैक्ट्स के थ्रू आपको क्या है क्वेश्चन रिकॉल करने हैं कि अगर मान लीजिए मेन एग्जाम में हमारा ये क्वेश्चन नहीं आया कि हाँ आपको क्रोमेटिन ऑब्जर्व बाय, ये आ गया कि न्यूक्लियस डिस्कवर्ड बाय, या पूछेगा first living cell observe by, तो ये सारे क्वेश्चन हम इस क्वेश्चन के थ्रू क्या कर सकते हैं? कोरिलेट कर सकते हैं। इसलिए आपको डिस्कस कराया जा रहा है कि अगर आप एक ऑप्शन के अलावा भी दूसरे ऑप्शन है वो क्यों नहीं होगा, उसको भी कोरिलेट करें, जिससे अगर मेन एग्जाम में हमारा ये क्वेश्चन नहीं आके अगर ये क्वेश्चन आया या ये क्वेश्चन आया, उसको भी आसानी से क्या कर सकते हैं? कोरिलेट। अब नेक्स्ट है राइबोसोम ऑब्जर्व बाय। अभी जस्ट हमने राइबोसोम के डिस्क जब अभी डिस्कवरर का नाम बताया है आपको कि राइबोसोम किसने आपको जो है डिस्कवर्ड किया, तो एनसीईआरटी ने मेंशन किया है जॉर्ज प्लाडे। अभी हमने बताया है कि राइबोसोम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी के बाद ऑब्जर्व हुआ, जो ग्रेनुलर नेचर का था, और किस साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया, तो एनसीईआरटी ने लिखा है कौन सा? जॉर्ज प्लाडे। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? सेकंड। अब दूसरे ऑप्शन पे आए, ये जो कैमिलो गोल्जी है, ये एनसीईआरटी ने मेंशन किया है। कैमिलो गोल्जी ने क्या किया? कैमिलो गोल्जी ने सबसे पहले डेंस रेटिकुलर स्ट्रक्चर ऑब्जर्व किया नियर न्यूक्लियस, और उसी को इनके नाम पर क्या रखा गया आपको? गोल्जी एपरेटस या गोल्जी कॉम्प्लेक्स। ईजी बाल्बेनी क्या किए, तो इनका नाम याद रखिएगा, इन्होंने क्या किया था? पॉलीटीन क्रोमोसोम ऑब्जर्व किया।
पॉलीटीन क्रोमोसोम नाम से ही क्लियर है, जिस पॉलीटीनी कहने का मतलब सेवरल क्रोमेटिन फाइबर आपको एक साथ एक्युमुलेट्स हो जाएंगे विदाउट सेपरेशन। और ये पॉलीटीन क्रोमोसोम में 1024 से 2000 क्रोमोसोम क्रोमेटिन फाइबर एक साथ आपको एक सिंगल पॉइंट से कनेक्ट होता है, और उस सिंगल पॉइंट को हम क्रोमेट आपको जो है सेंट्रोमियर नहीं करके क्रोमोसेंटर कहते हैं। और पूछा जाएगा ये हमारा पॉलीटीन क्रोमोसोम में क्या होते हैं, बाल्बिनी पफ या आपको जो है मिलते हैं बाल्बिनी रिंग, और वो क्या किसकी साइट होती है, एमआरएनए और प्रोटीन की। ये दो बार नीट में पूछा गया है पॉलीटीन क्रोमोसोम के बारे में, एक बार 2014 में, एक बार 2017 में। इसलिए ये ऑप्शन लिया गया है कि ईजे बाल्बिनी ने किसको डिस्कवर किया, पॉलीटीन क्रोमोसोम। ये neet 2014 में भी पूछा गया है पॉलीटीन क्रोमोसोम पे क्वेश्चन, और neet 2020 आपको जो है 17 में भी। तो ये ऑप्शन बाल्बिनी किसको इंडिकेट कर रहा है, पॉलीटीन क्रोमोसोम। तो polytene chromosome as the name suggest क्या इंडिकेट कर रहा है, टीनी मतलब क्रोमेटिन फाइबर और पॉली मतलब several. Several chromatin fibre without separation attached हो तो उस कंडीशन को क्या कहते हैं, पॉलीटीन क्रोमोसोम। तो क्लियर हो गया ये क्वेश्चन। अब नेक्स्ट देखें, पूछा जाएगा डिपेंडिंग अपॉन the आपको दिया हुआ है membrane protein can be classified as integral और पेरिफेरल। ये एनसीईआरटी की लाइन है कि on the basis of ease of extraction, जिसे आसानी से हटा सके या जिसको हटाने के लिए क्रूड मेथड चाहिए, हमें दो तरह के प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है, एक एक्सटर्नल प्रोटीन दिया हुआ है एनसीईआरटी ने, दूसरा इंटरनल। तो एक्सटर्नल और इंटरनल प्रोटीन के क्लासिफिकेशन का बेस क्या है, ईज ऑफ एक्सट्रैक्शन। एक इजीली एक्सट्रैक्ट हो जाएगा तो उसको कहेंगे एक्सटर्नल प्रोटीन, और जिसको एक्सट्रैक्शन के लिए क्रूड मेथड चाहिए उसको इंटरनल। तो आपसे पूछ रहा है depending upon which components protein are classified into integral और पेरिफेरल, तो कौन सा हो जाएगा, ease of extraction. Direct NCERT की लाइन से क्वेश्चन है। क्लियर। नेक्स्ट देखें, आपसे पूछा जा रहा है क्या, important site for the formation of glycoprotein and glycolipid. ये भी एनसीईआरटी से लिया हुआ फंक्शन आपको जो है लाइन है, जो किसकी फंक्शन से कोरिलेट है, गोल्जी से। गोल्जी के लिए एनसीईआरटी ने लिखा है कि गोल्जी क्या बनाता है, गोल्जी बनाता है ग्लाइकोप्रोटीन, और गोल्जी क्या आपको जो है किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ग्लाइकोलिपिड। अब यहाँ दो वर्ड और पूछा जाता है, ग्लाइकोप्रोटीन बनने को क्या कहते हैं, तो याद रखिएगा ग्लाइकोसाइलेशन। दोनों कोरिलेट वर्ड है बट याद रखिएगा। ग्लाइकोप्रोटीन फॉर्मेशन को क्या कहते हैं, ग्लाइकोसाइलेशन, और ग्लाइकोलिपिड बनने को क्या कहते हैं, ग्लाइकोसिडेशन। तो glycosidation is a phenomenon in which glycolipid get formed और ग्लाइकोप्रोटीन बनेगा उसको क्या कहेंगे, ग्लाइकोसाइलेशन। तो एनसीईआरटी ने मेंशन किया है the important site for formation of glycoprotein and glycolipid कौन सी होगी, गोल्जी। तो ये लिपिड और प्रोटीन बनेंगे तो ईआर में, बट मॉडिफिकेशन के लिए जब आएंगे किस में, गोल्जी में, तो प्रोटीन किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ग्लाइकोप्रोटीन में, और लिपिड किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ग्लाइकोलिपिड में। तो एनसीईआरटी ने दो फंक्शन आपको स्पेसिफाई किया है अपने गोल्जी की फंक्शन में। एक क्या बताया कि Golgi packaging centre, processing centre और ट्रांसपोर्ट सेंटर के रूप में वर्क करता है, इसलिए आप इसको कहते हैं पोस्ट ऑफिस बॉक्स या middle man of the cell या traffic police of the cell. और दूसरा मेंशन किया है कि गोल्जी किसकी साइट है, ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड फॉर्मेशन की। और इसलिए हमें और दो वर्ड और याद रखना है कि ग्लाइकोप्रोटीन फॉर्मेशन को ग्लाइकोसाइलेशन और ग्लाइकोलिपिड फॉर्मेशन को ग्लाइकोसिडेशन। अब नेक्स्ट है क्या, एनसीईआरटी की लाइन से ये भी क्वेश्चन है कि the plant cell vacuole can occupy up to how many percentage. तो एनसीईआरटी ने करेक्ट लिखा है कि मैच्योर प्लांट सेल का 90% एरिया कौन एक्वायर करता है, वैक्यूल। तो यहाँ एक वर्ड आपको जोड़ देना है, मैच्योर प्लांट सेल। तो मैच्योर प्लांट सेल का 90% एरिया किससे एक्वायर्ड होगा, 90% एरिया किससे एक्वायर्ड होगा, वैक्यूल से। फिर लिखा था कि वैक्यूल के सिंगल मेम्ब्रेन को आप टोनोप्लास्ट कहते हैं, और टोनोप्लास्ट किसका फैसिलिटेट करता है, आयन का, जिससे इंटरनल कंसंट्रेशन ऑफ वैक्यूल क्या करेगी, इंक्रीज। और तीन तरह की वैक्यूल डिस्क्राइब किया है, एक फूड वैक्यूल बताया है, एक कंटेक्टाइल वैक्यूल बताया है, और एक सेप वैक्यूल के बारे में आप जानते हैं जो प्लांट्स और एनिमल सेल में होते हैं। तो वैक्यूल की डायरेक्ट लाइन पे ये क्वेश्चन है कि वैक्यूल मैच्योर प्लांट सेल का कितना परसेंट अकाउंट करता है, तो 90%। और वैक्यूल के मेम्ब्रेन को क्या लिखा है, टोनोप्लास्ट कहते हैं। और टोनोप्लास्ट क्या फैसिलिटेट करेगा, आयन की मूवमेंट में, जिससे इंटरनल कंसंट्रेशन क्या होगी, वैक्यूल की ज़्यादा होगी साइटोप्लाज्म से। और यहाँ पर मेंशन किया है, एक तो सेप वैक्यूल पूरे डिस्क्राइब किया ही है, फिर लिखा है कंटेक्टाइल वैक्यूल जो ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन में हेल्प करेगा, और लिखा है कौन सा आपको फूड वैक्यूल जिसका काम होगा फूड के स्टोरेज और डाइजेशन। अब नेक्स्ट है the contents of nucleolus is continuous with the rest of membrane as a structure. तो पूछा जा रहा है क्या कि न्यूक्लियस की कंटेंट्स किससे मैच करेगी, तो आपको जो है किससे कंटिन्यूअस होगी, न्यूक्लियोप्लाज्म से। और ऐसा क्यों, क्योंकि न्यूक्लियोलस कौन से नेचर का होता है, मेम्ब्रेनस। तो जब आप न्यूक्लियस की डायग्राम देखते हैं तो न्यूक्लियस में कैसा होता है, डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर। और इस डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर में एनसीईआरटी ने क्या बनाया है, सर्टेन इंटरप्शन है, उस इंटरप्शन को हम लोग क्या कहते हैं, न्यूक्लियर पोर। और फिर क्या बनाया कि न्यूक्लियोलस एक ए मेम्ब्रेनस कंपोनेंट्स है जो न्यूक्लियोप्लाज्म के कंटेक्ट में रहेगा न्यूक्लियस मटेरियल के। क्यों, क्योंकि इसकी नेचर कैसी है आपको ए मेम्ब्रेनस। तो पूछेगा contents of nucleus is continuous with the rest of nucleoplasm as nucleoplasm is, कौन सा स्ट्रक्चर होगा, ए मेम्ब्रेनस। इसलिए लिखा है कि न्यूक्लियोप्लाज्म में दो चीज मिलेगा, एक लिखा है आपको न्यूक्लियोलस और एक क्या लिखा है, क्रोमेटिन फाइबर, जो आगे चल के कंडेंस करके क्रोमोसोम बनाएगा। तो यहाँ एक डिफ्रेंशिएटिंग बाउंड्री नहीं है, इसलिए ये टर्म आपको एनसीईआरटी ने मेंशन किया है कि न्यूक्लियस की मटेरियल न्यूक्लियोप्लाज्म के कंटेक्ट में क्यों रहते हैं आपको, क्योंकि यहाँ पर सारे आपको कंडीशन कैसी है कि न्यूक्लियोलस खुद कैसा होगा, ए मेम्ब्रेनस होगा। तो आपसे पूछा जा रहा है the contents of nucleolus is continuous with the rest of आपको जो है nucleoplasm as it is amembranous. Amembranous हमारा कौन होगा, जो है न्यूक्लियोलस। तो इसलिए मेम्ब्रेनलेस वर्ड लिखा है, मेम्ब्रेनलेस कहने का मतलब ए मेम्ब्रेनस। तो क्लियर हो गया ये सारे कंसेप्ट। अब नेक्स्ट देखें, आपसे पूछा जा रहा है क्या, find out the odd one with respect to number of unit membrane, मतलब किसके पास किस तरह की यूनिट मेम्ब्रेन है सेल ऑर्गेनल्स में, उसकी बेसिस पे। तो देखिए आपने माइटोकॉन्ड्रिया में देखा है डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है, क्लोरोप्लास्ट में देखा है डबल मेम्ब्रेनस ऑर्गेनल्स है, न्यूक्लियस में देखा है डबल मेम्ब्रेनस होते हैं, बट राइबोसोम में कैसा देखा है, ए मेम्ब्रेनस। तो ए मेम्ब्रेनस हमारा राइबोसोम है, बाकी सारे क्या है, डबल मेम्ब्रेनस। तो ऑड कौन हो जाएगा, आप ही बताइए, ऑड कौन हो जाएगा, ऑड हो जाएगा राइबोसोम, क्योंकि बाकी सारे क्या है, डबल मेम्ब्रेनस। न्यूक्लियस भी डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर, माइटोकॉन्ड्रिया और राइबो क्लोरोप्लास्ट भी कौन सा, डबल मेम्ब्रेनस। तो इसमें कैसे मिलेंगे, डबल मेम्ब्रेन। यहाँ भी क्या मिलेगा, डबल मेम्ब्रेन। यहाँ भी क्या मिलेगा, डबल मेम्ब्रेन, बट यहाँ कैसा मिलेगा, ए मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर। तो ऑड कौन हो जाएगा, राइबोसोम। क्लियर। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट आपसे पूछ रहा है the complete disintegration of nuclear envelope marks the start of which phase of cell cycle. तो ये नाम से ही क्लियर है, ये मेटाफेज की पहली लाइन है एनसीईआरटी की, कि अगर आप न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को देख रहे हैं कि डिसइंटीग्रेट हो गया तो हम कौन से फेज में पहुंच गए, मेटाफेज में। तो ये एनसीईआरटी की लाइन है कि अगर कंप्लीट डिसइंटीग्रेट हो गया न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो आप समझेंगे आप कहाँ पहुंच गए, मेटाफेज में। तो यहाँ ऑप्शन में मेटाफेज कहाँ है, ये है। अर्ली प्रोफेज में आपने देखा था chromosome like a ball of wool होता है और यहाँ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आपको इंटेक्ट रहते हैं। लेट प्रोफेज में एनसीईआरटी ने मेंशन किया है कि लेट प्रोफेज में जब आप देखिएगा तो क्या नहीं दिखाई देगा, ईआर नहीं दिखाई देगा, गोल्जी नहीं दिखाई देगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं दिखाई देंगे और न्यूक्लियोलस। और टीलोफेज को तो एक वर्ड में आप याद रख सकते हैं कि टीलोफेज क्या है, रिवर्स प्रोफेज, कि जो इवेंट्स प्रोफेज में होती है उसी को उल्टा कर देना है तो वो क्या होगा, रिवर्स प्रोफेज। किसको कहेंगे, टीलोफेज को। तो ये उसी एनसीईआरटी की फर्स्ट लाइन से आपको ये क्वेश्चन है कि complete disintegration of nuclear membrane किसको बताएगा, मेटाफेज के स्टार्ट पॉइंट को। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, मेटाफेज।
अब ये सारे क्वेश्चन हमारे जो हैं वो आप पहले ही डिस्कस कर चुके हैं आपको अंडर सेक्शन ऑफ जूलॉजी। तो हमें सेल और सेल डिवीजन से रिलेटेड ये सारे फैक्ट्स देखने थे जो हम लोग ने देख लिया। सेल डिवीजन और सेल साइकिल की, सेल साइकिल और सेल डिवीजन और cell as unit of life के जितने क्वेश्चन थे वो हम लोग ने देख लिया। ओके बच्चे, clear? Okay.
Okay students, so today we'll be discussing question paper of part test number 1 that you gave on 25th of February, and, uh, myself Manish Kumar Sharma, and, uh, I'll be discussing zoology portion of this paper. So let's start it. Uh, okay, so as you can see this question number 1, a coolie carries a coolie carry a coolie carries large amount of weight on his head, transporting the luggage of passenger from train to their vehicle. Which connective tissue helps him to sustain the compression between tibia and femur? So students, here you can see that two words are given. First is tibia and second is femur. दो words हमारे पास हैं और आपको पता है कि tibia और femur दोनों ही एक तरीके की bone है. Both of them are bone. और आपने पढ़ा होगा, मान लो let's say this is first bone, ये मान लो दूसरी बोन है, और दो बोन्स के मतलब दोनों बोन्स के आप देखेंगे अगर टर्मिनल सरफेस के ऊपर एक soft spongy cushion like structure होता है, और इस कुशन लाइक स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं आर्टिकुलर कार्टिलेज। इसको बोला जाता है आर्टिकुलर कार्टिलेज। और ऐसे ही आप देख सकते हो इस वाली बोन के टर्मिनल सरफेस पर भी एक सॉफ्ट टिश्यू होता है जिसको हम क्या बोल सकते हैं, आर्टिकुलर कार्टिलेज। अब इस आर्टिकुलर कार्टिलेज का फंक्शन होता है दो हार्ड बोन्स के बीच में फ्रिक्शन को रिड्यूस करना, ताकि मूवमेंट के टाइम पर कहीं वो डैमेज ना हो जाए ज्यादा फ्रिक्शन की वजह से। तो ये आर्टिकुलर कार्टिलेज जो दोनों बोन्स के बीच में होते हैं, ये एक तरीके से सॉफ्ट स्पॉन्जी मटेरियल की तरह काम करते हैं, ये शॉक एब्जॉर्बर का काम करते हैं। तो इसका सबसे अप्रोप्रिएट आंसर होना चाहिए टीबिया और फीमर के बीच में कंप्रेशन को कौन रोकता है, articular cartilage. And here you can see that third option is mentioned as cartilage. So right answer is cartilage. Then next question is, अगला क्वेश्चन आप यहां पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है if ligaments are damaged beyond repair. अगर मान लो लिगामेंट हमारा डैमेज हो जाता है, इररिपेयरेबल डैमेज अगर लिगामेंट के अंदर आता है, तो दिए हुए ऑप्शन में से कौन सी सिचुएशन करेक्ट होगी। तो इससे पहले आपको लिगामेंट के बारे में दो तीन चीजें पता होनी चाहिए। पहला, लिगामेंट एक तरीके का dense dense regular connective tissue है। It is a kind of dense regular connective tissue, पहली चीज। और लिगामेंट का फंक्शन क्या होता है? Its main function is it connects bone to bone. ये बोन को बोन से कनेक्ट करता है। मान लो अगर ये हमारी पहली बोन है, let's say this is second bone, तो ये दोनों बोन्स आपस में एक दूसरे से जुड़ी होती हैं एक फाइबरस टिश्यू के मदद से, और इस फाइबरस टिश्यू को हम क्या बोलते हैं, लिगामेंट। अब अगर हम मान लें कि यहां पर ये लिगामेंट ब्रेक हो जा रहा है किसी इंजरी की वजह से, तो दोनों बोन्स के बीच में ये फिजिकल कनेक्शन टूट जाएगा, जिसकी वजह से इस जॉइंट का मूवमेंट रुक जाएगा।
तो अगर किसी भी दो बोन्स के बीच में लिगामेंट ब्रेक हो जाता है तो उन दोनों बोन्स के बीच में जो मूवमेंट होता है वो रुक सकता है। तो अब हम यहाँ पर ऑप्शंस को पढ़ सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर first option is the joint will become immovable. Joint will become immovable, this is right answer, क्योंकि अगर लिगामेंट ब्रेक होता है तो दोनों बोन्स के बीच में जॉइंट ब्रेक हो जाता है, जिसकी वजह से उन दोनों बोन्स के बीच में जो रिलेटिव स्लाइडिंग हो रही थी, जो मूवमेंट हो रही थी, वो नहीं हो पाएगी। So right answer is first option. Then next question is, अगला क्वेश्चन है हमारा, इन मेल कॉकरोच, यहां पर मेल कॉकरोच की बात हो रही है। In male cockroach sperms are stored in which part of the reproductive system. Male cockroach के अंदर स्पर्म कहां पर स्टोर होता है? अब ये एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, आपने male reproductive system of cockroach में पढ़ा होगा कि फोर्थ एब्डोमिनल सेगमेंट से लेकर के सिक्स्थ एब्डोमिनल सेगमेंट के बीच में वन पेयर ऑफ टेस्टीज होते हैं। So let's say these are testes, और टेस्टीज से, हर एक टेस्टीज से एक डक्ट निकलता है और इस डक्ट को हम बोलते हैं वास डिफरेंस। अब ये दोनों वास डिफरेंस आकर के आपस में फ्यूज हो जाते हैं और जिस पॉइंट पर ये दोनों वास डिफरेंस फ्यूज होते हैं वहां पर एक ग्लैंड होता है और इस ग्लैंड को बोला जाता है सेमाइनल वेसिकल। इसको हम क्या बोलते हैं? Seminal vesicle. Testis का फंक्शन होता है इमेच्योर स्पर्म्स को प्रोड्यूस करना। वास डिफरेंस का फंक्शन होता है इन इमेच्योर स्पर्म्स को टेस्टिस से बाहर लेकर के आना, और जहां पर दोनों वास डिफरेंस मीट हो रहे हैं यहां पर एक ग्लैंड होता है जिसको हम बोलते हैं सेमाइनल वेसिकल, जिसके अंदर इन स्पर्म्स को टेम्परेरीली स्टोर कर लिया जाता है और यहीं पर स्पर्म्स का मैच्योरेशन भी होता है। तो यहां पर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, in male cockroach sperms are stored in which part of the reproductive system? Answer is seminal vesicle. Seminal vesicle is the place where storage as well as maturation of sperm takes place. Then next question is, अगला क्वेश्चन है, in these tissues lacunae are enclosed, in these tissue cells lacunae are enclosed. Lacunae एक तरीके की हॉलो फ्लूइड फिल्ड कैविटी होती है और लेक्यूने कहां पर पाया जाता है? अच्छा, आपने कनेक्टिव टिश्यूज के बारे में पढ़ा होगा, जिसमें से कुछ कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं जिनको हम बोलते हैं skeletal connective tissue, which are responsible for formation of skeleton of our body, जो कि हमारी बॉडी के स्केलेटन को बनाते हैं। स्केलेटल कनेक्टिव टिश्यू दो तरीके के हो सकते हैं, बोन और कार्टिलेज। मैं यहां पर एक बोन का एग्जांपल लेकर के अगर आपको बताऊं तो सबसे पहले तो एक फाइबरस कवरिंग होती है, इस फाइबरस कवरिंग को हम बोलते हैं पेरियोस्टियम, जो कि बोन को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। अब अगर हम इस पेरियोस्टियम को क्रॉस करें तो यहां पर आपको ग्राउंड सब्सटेंस मिलता है और इस ग्राउंड सब्सटेंस को हम और क्या बोल सकते हैं, this ground substance is also called matrix. और इसी मैट्रिक्स के अंदर कुछ जगहों पर आपको फ्लूइड फिल्ड कैविटी मिल जाती है और इन कैविटीज को हम क्या बोलते हैं, these cavities are called lacunae. In cavities को क्या बोला जाता है, लेक्यूने। और इन्हीं लेक्यूने के अंदर, इन्हीं लेक्यूने के अंदर आपको यहाँ पर कुछ कैरेक्टरिस्टिक सेल मिलते हैं और इन सेल्स को बोला जाता है ऑस्टियोसाइट्स। इन सेल्स को हम क्या बोलते हैं, ऑस्टियोसाइट।
तो ये जो हमारी लेक्यूने है, ये जो हॉलो कैविटी है, ये बोन के अंदर भी पाई जाती है और इस लेक्यूने के अंदर अगर हम बोन की बात करें तो ऑस्टियोसाइट सेल मिलता है। ऐसी ही कैविटी आपको कार्टिलेज में भी मिलेगी, लेकिन वहां पर लेक्यूने के अंदर आपको कॉन्ड्रोसाइट सेल मिलते हैं। So lacunae is found in both cartilage as well as in bone. So right answer is third option, both 1 and 2. Both 1 and 2 is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें, so next question is mast cells are linked to. Mast cells कौन से टिश्यू, अगर हम मास्ट सेल की बात कर रहे हैं तो मास्ट सेल ज्यादातर कौन से टिश्यूज में पाया जाता है? Mast cell is the property of areolar tissue. कहां पर मिलते हैं ये? एरियोलर टिश्यू में। और आपको याद होगा that mast cell is responsible for secretion of three important chemicals. First is histamine. ये क्या सिक्रीट करता है? हिस्टामाइन। और हिस्टामाइन एक तरीके का वैसोडाइलेटर है जो कि ब्लड वेसल्स की वॉल को स्ट्रेच करके उसके डायमीटर को वाइड कर देता है, उसके डायमीटर को इंक्रीज कर देता है। और यही हिस्टामाइन एलर्जिक या इंफ्लामेटरी रिस्पॉन्स के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है। दूसरा यहां से क्या सिक्रीट होता है? सेरोटोनिन, जो कि एक तरीके का वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर है जो कि ब्लड वेसल के डायमीटर को रिड्यूस कर सकता है। और तीसरा यहां से क्या सिक्रीट होता है? एक एंटीकोगुलेंट जो कि ब्लड क्लॉटिंग को प्रिवेंट करता है, and we call it as heparin. So mast cells are linked with areolar tissue. और एरियोलर टिश्यू एक तरीके का लूज कनेक्टिव टिश्यू है, ये एक तरीके का लूज कनेक्टिव टिश्यू होता है। So right answer is areolar tissue. Next question is select the correct route, select the correct route for passage of sperm in male frog. अब आपने पढ़ा होगा इसके बारे में। सबसे पहले यहां पर क्या होता है, टेस्टिस के अंदर स्पर्म्स का प्रोडक्शन होता है। उसके बाद टेस्टिस में से इन स्पर्म्स को बाहर लेकर के आते हैं कुछ छोटे छोटे डक्ट्स जिनको हम बोलते हैं वासा एफरेंशिया, और ये वासा एफरेंशिया करीब 10 से 12 होते हैं। Now these vasa efferentia they enter inside kidney, ये किडनी के अंदर एंटर होते हैं और किडनी के अंदर जाने के बाद ये सारे वासा एफरेंशिया एक लॉन्जिट्यूडनल कैनाल के अंदर ओपन हो जाते हैं जिसको हम बोलते हैं बिडस कैनाल। इसको बोला जाता है बिडस कैनाल। फिर फाइनली ये बिडस कैनाल ओपन हो जाती है यूरिनोजेनाइटल डक्ट में, and through urinogenital duct you know that these sperms will be finally released inside rectum. इनको रेक्टम के अंदर रिलीज कर दिया जाता है। तो अगर आप यहां पर सीक्वेंस देखें तो सबसे पहले टेस्टिस में स्पर्म का प्रोडक्शन हुआ, वासा एफरेंशिया से वो बाहर आया, वासा एफरेंशिया किडनी में जाएगी, किडनी में जाने के बाद वासा एफरेंशिया बिडस कैनाल में ओपन हो जाते हैं, बिडस कैनाल यूरिनोजेनाइटल डक्ट में, and finally through cloaca it will be released out of body. So correct answer is fourth option. यहां पर राइट आंसर है हमारा fourth option. Then next question is frog heart, frog's heart. अगर हम फ्रॉग के हार्ट की बात करें, so question is saying frog's heart when taken out of the body continues to beat for some time. अगर हम फ्रॉग के हार्ट को उसकी बॉडी से निकाल भी लें तो भी वो कुछ समय के लिए बीट करता रहता है। अच्छा, आपने एक चैप्टर पढ़ा होगा बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन, और वहां पर आपने पढ़ा होगा दो तरीके के हार्ट होते हैं। The heart which is completely dependent upon brain, ऐसा हार्ट जो ब्रेन के ऊपर पूरी तरीके से डिपेंड करता है, ऐसे हार्ट को हम क्या बोलते हैं? न्यूरोजेनिक हार्ट। यानी कि अगर ब्रेन से इंपल्स आना बंद हुई तो हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन भी बंद हो जाएगा। ऐसे हार्ट को हम क्या बोलते हैं? न्यूरोजेनिक हार्ट, जो कि पूरी तरीके से किसके ऊपर डिपेंड करता है? ब्रेन के ऊपर।
दूसरा जो हार्ट होता है इसको हम बोलते हैं मायोजेनिक हार्ट। और आपने पढ़ा होगा मायोजेनिक हार्ट के अंदर कुछ नोडल टिश्यूज होते हैं जो कि पेसमेकर की तरह काम करते हैं, जो कि अपनी इंपल्स को खुद बना सकते हैं। इनके अंदर सेल्फ एक्साइटेबिलिटी की प्रॉपर्टी होती है, ये पूरी तरीके से ब्रेन के ऊपर डिपेंड नहीं करते हैं। तो अगर हम फ्रॉग के हार्ट को बाहर निकाल भी लें तो आपको याद होना चाहिए कि फ्रॉग का हार्ट कैसा होता है, मायोजेनिक। ये ब्रेन के ऊपर डिपेंड करता ही नहीं है, ये ऑटो एक्साइटेबिलिटी शो करता है, ये अपनी इंपल्स खुद बना सकता है। So even if we are taking out of the body of frog तो भी ये अपनी इंपल्स को बनाता रहेगा, और ये अगर इंपल्स बनाएगा तो हार्ट बीट करता रहता है। तो यहाँ पर अगर हम कुछ ऑप्शंस को देखें, so first reason can be like frog is poikilotherm. Poikilotherm कोई रीजन नहीं है, पोइकिलोथर्म का मतलब cold blooded organism, this is not the reason. उसके बाद frog does not have any coronary circulation, frog के अंदर कोरोनरी सर्कुलेशन होता है, ये भी गलत है। Next, heart of frog is myogenic in nature, this is correct. Frog का हार्ट मायोजेनिक होता है, वो ब्रेन के ऊपर पूरी तरीके से डिपेंड नहीं करता है, वो अपनी इंपल्स को खुद बना सकता है। उसके बाद हार्ट इज ऑटो एक्साइटेबल, यानी कि it has capacity to produce its own impulse, ये भी सही है। So most appropriate options are third and fourth. तो आंसर यहां पर होना चाहिए आपका fourth option, third and fourth statements are correct. Then next question is, अगला क्वेश्चन है choose the correctly matched pair. Correctly matched pair को हमें आइडेंटिफाई करना है यहाँ पर, और आप देख सकते हो टेंडन, टेंडन के बारे में क्या दिया हुआ है, tendon is specialised connective tissue, बिल्कुल नहीं, टेंडन एक तरीके का, टेंडन एक तरीके का डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू है, ना कि स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू, तो ये ऑप्शन हमारा गलत हो गया। सेकेंड ऑप्शन को अगर हम देखें तो एडिपोज टिश्यू क्या होता है, adipose tissue is a kind of loose connective tissue, लेकिन यहां पर क्या दिया हुआ है, डेंस कनेक्टिव टिश्यू, तो ये भी ऑप्शन गलत है। उसके बाद अगर हम एरियोलर टिश्यू की बात करें तो एरियोलर टिश्यू भी एक तरीके का लूज कनेक्टिव टिश्यू होता है जो कि स्किन के नीचे पाया जाता है और इसका फंक्शन होता है स्किन को मसल से कनेक्ट करना। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लूज कनेक्टिव टिश्यू ही मेंशन्ड है। So right answer is third option, third option is our answer. Areolar tissue is a kind of loose connective tissue present below skin, connect skin to muscle. Then next question is, अगला क्वेश्चन है हमारा compare to those of humans. अगर हम ह्यूमंस और फ्रॉग के आरबीसीज को कंपेयर करें, अगर हम ह्यूमन और फ्रॉग के आरबीसी को कंपेयर करें तो ये कैसे डिफरेंट होते हैं। अगर हम ह्यूमंस की बात करें तो आपने पढ़ा होगा that human, human RBCs are biconcave in shape. ये किस शेप के होते हैं, बाइकॉनकेव शेप के होते हैं, राउंड होते हैं और इनके अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, there is no nucleus inside them. जबकि अगर हम फ्रॉग के आरबीसी की बात करें तो फ्रॉग का आरबीसी बाइकॉन्वेक्स होता है, उसके बाद हम कह सकते हैं ओवल होता है, और एक और चीज इसके आरबीसी के अंदर न्यूक्लियस पाया जाता है। तो यहां पर जो मेन डिफरेंस है, ह्यूमंस का आरबीसी नॉन न्यूक्लिएटेड होगा जबकि फ्रॉग का आरबीसी न्यूक्लिएटेड होगा। RBC of frog possess nucleus, it is nucleated.
फ्रॉग के आरबीसी के अंदर न्यूक्लियस पाया जाता है और दोनों के ही आरबीसी के अंदर आपको एक रेस्पिरेटरी पिगमेंट मिलेगा और इस रेस्पिरेटरी पिगमेंट को हम क्या बोलते हैं, haemoglobin. So compare to compare to those of humans, erythrocytes of erythrocytes in frog are, अगर हम यहाँ पर फ्रॉग के आरबीसी की बात करें तो फ्रॉग का आरबीसी न्यूक्लिएटेड होता है और उसके अंदर हीमोग्लोबिन भी होता है, जबकि मैमेलियन या ह्यूमन आरबीसी में न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। So second option is right answer. फिर अगला question, next question is the function of gap junction. यहां पर गैप जंक्शन के फंक्शन की बात हो रही है। The function of gap junction is, अब आपने ये एपिथेलियल टिश्यू के टाइम पर आपने पढ़ा होगा, let's say this is first epithelial tissue, let's say this is first epithelial cell, ये दूसरा एपिथेलियल सेल हो गया। अब अगर मैं कहूं कि इन दोनों एपिथेलियल सेल्स के बीच में एक टनल शेप्ड प्रोटीन है और इस टनल शेप्ड प्रोटीन को मान लो मैंने बोल दिया गैप जंक्शन, तो क्या हम कह सकते हैं that with the help of this gap junction cytoplasmic content of this cell can migrate to this cell and cytoplasmic content of second cell will migrate to first cell. तो क्या हम कह सकते हैं ये गैप जंक्शन दो एडजेसेंट सेल्स के बीच में साइटोप्लाज्म को, साइटोप्लाज्म के बीच में कनेक्शन को मेंटेन कर रहा है, दो एडजेसेंट सेल्स के साइटोप्लाज्म को जोड़ रहा है, उनके बीच में मटेरियल का एक्सचेंज करवा रहा है, इसीलिए हम इसको कम्युनिकेशन जंक्शन भी बोलते हैं। तो यहां पर आप सेकंड ऑप्शन देख सकते हैं, gap junction facilitate communication between adjacent cell by connecting the cytoplasm for rapid transfer of ion, small molecules and some large molecules. So right answer is second option. Second option हमारा राइट आंसर है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अगला क्वेश्चन है हमारा, this is a statement, statement type of question. You can see first statement, यहां पर पहली स्टेटमेंट क्या है, and we are talking about frog right now. These are two statements are given in respect to frog. पहली स्टेटमेंट है they have ability, they have ability to change body colour to hide them from enemies. Frog के अंदर एक यूनिक फीचर होता है कि वो अपने बॉडी के कलर को सराउंडिंग के कलर के हिसाब से चेंज कर सकता है अपने आप को एनिमीज से बचाने के लिए। ये एक तरीके का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है, बिल्कुल सही है। और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, camouflage. So statement one is correct. Then statement two is, statement two यहां पर क्या बोल रही है, they, they undergo summer sleep called hibernation. Summer sleep को हम हाइबरनेशन नहीं बोलते हैं, समर स्लीप को एस्टिवेशन बोला जाता है। Summer sleep is called aestivation. So ये स्टेटमेंट हमारी गलत है। इसका मतलब यहां पर हमारा आंसर होगा statement one is correct and statement two is incorrect. So right answer is second option, only statement one is correct. खाली पहली स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट है, दूसरी वाली इनकरेक्ट है।
Then next question is, you can see this question is, uh, in respect to cockroach Periplaneta americana. Select the correct statement. हमको करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करनी है with respect to Periplaneta americana, and you know that Periplaneta americana is cockroach. तो यहाँ पर हम कॉकरोच की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर पहली स्टेटमेंट अगर हम देखें, so first statement is nervous system of cockroach is located dorsally. Cockroach का नर्वस सिस्टम डॉर्सली नहीं होता है, आपने पढ़ा होगा इसके बारे में। Nervous system of cockroach is located ventrally. आपको याद होगा एक पेयर गैंग्लिया का इसोफेगस के ऊपर होता है जिसको हम सुप्रा इसोफेजल गैंग्लिया बोलते हैं, एक पेयर गैंग्लिया का इसोफेगस के नीचे होता है जिसको हम सब इसोफेजल गैंग्लिया बोलते हैं, और यहाँ से एक double mid ventral nerve cord निकलती है, and this double mid ventral nerve cord run throughout the body, और हर एक सेगमेंट के अंदर आपको सेगमेंटल गैंग्लिया मिलेगा। तो इनकी जो नर्व कॉर्ड होती है वो डॉर्सली ना रन करके वेंट्रल सरफेस के ऊपर रन करती है। तो पहला स्टेटमेंट, पहला, पहला ऑप्शन यहां पर गलत है, nervous system is not dorsal, rather it is ventral. दूसरा ऑप्शन अगर हम देखें यहां पर मेल कॉकरोच के अंदर क्या बोल रहा है ये, male cockroach bears a pair of short thread like structure called anal style. ये बिल्कुल सही है, आपने पढ़ा होगा कि कॉकरोच की बॉडी का abdominal part sexual dimorphism show करता है, यानी कि abdominal part is different in male and different in female. और ये डिफरेंट कैसे होते हैं, मेल, मेल कॉकरोच के, मेल कॉकरोच के एब्डोमेन के अगर मैं नाइन्थ सेगमेंट की बात करूं, let's say this is ninth segment, this is tenth segment. Male cockroach के नाइन्थ सेगमेंट से कुछ पेयर ऑफ कोनिकल एक्सटेंशंस निकलती हैं और इन कोनिकल एक्सटेंशंस को बोला जाता है एनल स्टाइल, जो कि कॉपुलेशन में आगे जाकर के हेल्प करती हैं। सो मेल कॉकरोच के नाइन्थ सेगमेंट में एनल स्टाइल्स पाए जाते हैं। This option is right, so correct answer is second option. उसके बाद अगला क्वेश्चन है, tendon and ligaments are example of tendon और लिगामेंट, दो वर्ड्स यहां पर हैं हमारे पास। टेंडन का फंक्शन होता है मसल को बोन से जोड़ना, और जबकि लिगामेंट का फंक्शन होता है बोन को बोन से जोड़ना। And tendon and ligament both of them are example of dense regular connective tissue. ये दोनों ही एक तरीके के डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू हैं जिनके अंदर फाइबर्स पैरेलली अरेंज्ड होते हैं। Then next question is, next question is choose the correct statement from the following. तो हमको दी हुई स्टेटमेंट में से करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करनी है। पहला, areolar connective tissues are found below skin. बिल्कुल एरियोलर टिश्यूज स्किन के नीचे होते हैं, करेक्ट है, ये स्किन के नीचे होते हैं और इनका फंक्शन होता है स्किन को मसल से जोड़ना। Second is extra, okay, first statement is right, so it is asking correct only, so answer is first option, first option is right answer. Next question is choose the correct statement from the following. यहां पर भी दी हुई स्टेटमेंट में से हमको करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करनी है। और यहां पर अगर आप पहले, पहला ऑप्शन देखें, main function of squamous, squamous epithelium is secretion and absorption.
स्क्वैमस एपिथेलियम की अगर हम बात करें तो स्क्वैमस एपिथेलियम का मेनली फंक्शन होता है डिफ्यूजन बाउंड्री बनाना और डिफ्यूजन में हेल्प करना। It is responsible for making diffusion boundaries. जैसे कि अगर आप एल्विलाई की बात करो so wall of alveoli is made up of simple squamous epithelium, और वहां पर किसका डिफ्यूजन होता है? गैसेस का। अगर हम ब्लड वेसल्स की बात करें तो एंडोथीलियम किसकी बनी होती है? सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम की। वहां पर भी गैसेस का और न्यूट्रिएंट्स का डिफ्यूजन होता है, इवन बोमेन्स कैप्सूल की वॉल में भी। तो ये हमारा गलत है। स्क्वैमस एपिथेलियम का मेनली फंक्शन होता है डिफ्यूजन बाउंड्री बनाना। Second option is proximal convoluted tubule of nephron possess epithelium with cilia. नहीं, PCT is made up of brush bordered cuboidal epithelium, और पीसीटी के अंदर अगर ब्रश बॉर्डर्ड क्यूबॉइडल एपिथेलियम है तो वहां सीलिया नहीं विलाई पाई जाएगी, और विलाई का फंक्शन होता है सरफेस एरिया को बढ़ाना, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्प्शन हो सके। Then third statement is formation of diffusion boundary is the main function of columnar tissue. No, diffusion boundary अभी हमने देखा कि डिफ्यूजन बाउंड्री बनाना सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है स्क्वैमस एपिथेलियम का। Next is squamous tissues has irregular boundary. बिल्कुल स्क्वैमस एपिथेलियल टिश्यू की बाउंड्रीज इरेगुलर होती हैं, तो फोर्थ ऑप्शन हमारा यहां पर right answer. Then next question is okay.